तो गाइज ये वाला जो वीडियो है, जो फर्स्ट वीडियो है इस बैकलिंक रिलेटेड सीरीज का, इसमें हम लोग जो इंट्रोडक्शन है बैकलिंक से रिलेटेड उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। तो पूरे सेशन को मैंने चार मेजर पॉइंट्स के अराउंड जो है वो डिवाइड करके रखा हुआ है। जो सबसे पहला पॉइंट है वो आप देख सकते हो, हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि बैकलिंक्स क्या होते हैं, मतलब बेसिक समझने वाले हैं बैकलिंक्स का, और आज के टाइम में हम क्यों बैकलिंक्स को क्रिएट करते हैं इसको हम लोग समझने वाले हैं। सेकंड जो पॉइंट है उसमें हम लोग बात करेंगे कि एक बेहतर बैकलिंक की डेफिनेशन क्या है, या हम किस टाइप के बैकलिंक को गुड बैकलिंक बोलेंगे, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं, किस तरीके से हम आइडेंटिफाई करेंगे कि ये एक बेहतर बैकलिंक है। तो ये चर्चा होगी सेकंड पॉइंट के अराउंड। और उसके बाद थर्ड पॉइंट में हम लोग बात करने वाले हैं टाइप्स ऑफ बैकलिंक्स, कितने तरीके के बैकलिंक्स होते हैं जिनको हम लोग क्रिएट करते हैं। फोर्थ जो पॉइंट हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो ये करने वाले हैं कि आज के टाइम में भी क्या हमें बैकलिंक्स की जरूरत है, क्या ऐसी सिचुएशंस होती हैं जहां पर बिना बैकलिंक्स के भी कोई वेबसाइट रैंक कर सकती है, और अगर होती है तो वो कौन सी सिचुएशंस हैं और किन सिचुएशंस में हमें बैकलिंक्स की ज़रूरत पड़ेगी ही पड़ेगी, हमें बेहतर बैकलिंक्स बनाने पड़ेंगे वरना हम अपनी वेबसाइट को रैंक नहीं कर पाएंगे। तो ये चार चीज़ें हैं जिनको हम लोग आज के इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। गाइस देखो, बैकलिंक से रिलेटेड एक और चीज़ मैं आप लोगों को स्टार्टिंग में ही क्लियर कर देता हूँ। बैकलिंक्स के फाउंडेशन समझना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को मैं देखता हूं कि वो सीधे प्रोसेस के ऊपर जंप कर जाते हैं और उनको ये सीखना होता है कि बैकलिंक्स किस तरीके से बनाते हैं। फाइन, तो उन्होंने जैसे तीन चार पांच तरीके सीख लिए कि इस टाइप से हमें बैकलिंक बनाना चाहिए, इस टाइप से बैकलिंक बनाना चाहिए, यहाँ पर डायरेक्टरी सबमिशन कर देना चाहिए, यहाँ पर आर्टिकल सबमिशन कर देना चाहिए, यहाँ पर जो है हमें फोरम पोस्टिंग कर देनी चाहिए, यहाँ पर हमें कमेंट बैकलिंक्स बना लेनी चाहिए। तो उनको केवल प्रोसेस समझ में आ गई और वो फटाफट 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 जो बैकलिंक्स है वो बनाना शुरू कर देते हैं। कॉन्सेप्ट तो पता ही नहीं है कि बैकलिंक्स की जरूरत क्यों पड़ती है, कितने तरीके के बैकलिंक्स होते हैं, लिंक जूस का क्या कॉन्सेप्ट है, बैकलिंक्स की रिलेवेंसी का क्या कॉन्सेप्ट है। तो वो फाउंडेशन उतनी मजबूत होती नहीं और वो केवल प्रोसेस के ऊपर ध्यान देते हैं। तो आने वाले टाइम में जब वो टाइप के जो बैकलिंक्स क्रिएशन की प्रोसेसेस हैं जब वो आउटडेटेड हो जाती है तो उन्हें समझ में नहीं आता है, फिर उन्हें लगता है कि हम फिर से कोई नए तरीके सीख लें, जल्दी से कोई हमें बस तरीका बता दे कि इस टाइप से अगर आप बैकलिंक बना दोगे तो आपका बैकलिंक बन जाएगा। इसीलिए मैं डायरेक्टली उस टॉपिक के ऊपर नहीं जंप कर रहा हूं कि किस टाइप से आपको बैकलिंक क्रिएट करने चाहिए। इसीलिए मैं सबसे पहले आपकी फाउंडेशन स्ट्रांग कर रहा हूं कि आप ये समझ जाओ कि बैकलिंक का मतलब क्या है, आखिर बैकलिंक को गूगल क्यों वेटेज दे रहा है और क्या सभी बैकलिंक को गूगल वेटेज देता है। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस के आंसर जब आपको मिल जाएंगे ना, उसके बाद आप जब बैकलिंक बनाने जाओगे कि मैं अपना एक आर्टिकल सबमिशन टाइप का जो बैकलिंक है वो बनाने जा रहा हूं, तो आपको समझ में आएगा कि ये बैकलिंक मेरे लिए वैल्यूएबल है या नहीं है, ये बैकलिंक मेरे लिए अच्छा है या नहीं है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर एक नोट करके पॉइंट लिखा हुआ है जो काफ़ी इंटरेस्टिंग है और जब मैं वीडियो में आगे बढ़ूंगा तो ये पॉइंट आपको और अच्छे तरीके से समझ में आएगा। मैं भी क्लियरिटी कर देता हूं आपको। सबसे पहले आपको ये समझना पड़ेगा, गूगल जो है ना वो दो चीज़ों को पसंद करता है। Google loves two things, one is relevancy and other one is authority. Relevancy का मतलब क्या है? रेलेवेंसी का मतलब यहाँ पर यह होता है कि जैसे यूजर ने कोई क्वेरी करी तो उस क्वेरी के पीछे उसकी इंटेंट क्या है, उसी के रिलेवेंट गूगल जो है वो रिजल्ट दिखाने की कोशिश करता है। मतलब जैसे अगर मैं digital marketing course in India search कर रहा हूं तो गूगल मेक श्योर करेगा कि जो मेरी इंटेंट है उस क्वेरी को करने की या जो भी मैं सर्च करना चाहता हूं उससे रिलेवेंट ही मुझे जो पेज है वो दिखाई दे, ठीक है। उससे रिलेवेंट ही गूगल मुझे जो रिजल्ट्स है वो दिखाने की कोशिश करेगा सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस में। तो अगर मेरे पेज का कंटेंट यूजर की उस क्वेरी के रिलेवेंट होगा तो मेरा पेज रैंक हो जाएगा, दैट इज रेलेवेंसी। तो रेलेवेंसी को आप एक और तरीके से समझ सकते हो। यहाँ पर इसका मतलब है ऑन पेज SEO. कितना बेहतर हम ऑन पेज SEO करते हैं, कितने अच्छे तरीके से जिस भी डिजायर्ड कीवर्ड के ऊपर या क्वेरी के ऊपर हम रैंक करना चाहते हैं, कितने अच्छे तरीके से उसके अराउंड हम लोग कंटेंट जो है अपनी वेबसाइट के पेज के ऊपर रखते हैं, जिस पेज को भी हम रैंक करना चाहते हैं। This is actually relevancy. और जब हम अथॉरिटी की बात करते हैं ना, तो एक वेब पेज की अथॉरिटी बढ़ती है बैकलिंक से। बात क्या समझ में आई कि रेलेवेंसी को कैटर करता है ऑन पेज SEO. अगर हम ऑन पेज SEO जबरदस्त तरीके से कर दें तो रेलेवेंसी वाला मुद्दा खत्म हो जाएगा, रेलेवेंसी हम अचीव कर लेंगे। वहीं पर अगर हम अथॉरिटी बैकलिंक्स बना लें, क्वालिटी बैकलिंक्स बना लें, तो फिर हम तो फिर अथॉरिटी से रिलेटेड जो गूगल का कंसर्न है उसको हम फुलफिल कर लेंगे। तो आपको बात समझ में आ गई होगी कि बैकलिंक्स क्या रोल प्ले करते हैं। अब आ जाते हैं मुद्दे के ऊपर। सबसे पहले समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर बैकलिंक का मतलब क्या है, ठीक है। चाहे हम लोग इसको बैकलिंक क्रिएट करने की प्रोसेस बोलें, चाहे हम इसको ऑफ पेज बोलें, चाहे हम इसको इनबाउंड लिंक बोलें, ये सारी एक ही चीजें होती हैं। अब समझ लेते हैं कि बैकलिंक का मतलब क्या है। देखो, मान के चलते हैं कि ये हमारी एक वेबसाइट है और इसका जो एड्रेस है वो मैं मान के चलता हूँ ये इसका एड्रेस है या ये इसका यूआरएल है, ठीक है। एक वेब पेज मान के चल रहे हैं हम लोग यहाँ पर, a dot com slash A ये एक वेब पेज है और इसका ये यूआरएल है। इंटरनेट के ऊपर और भी बहुत सारी दूसरी वेबसाइट्स हैं। मान लिया यहाँ पर एक और वेबसाइट है जो है हमारी बी डॉट कॉम और इसके ऊपर एक पेज है विच इज स्लैश बी, ठीक है। ये भी एक पेज है इंटरनेट के ऊपर और इस पेज के कंटेंट में हमारा ये वाला जो पेज का लिंक है वो कहीं पर भी मेंशन है। मान लिया वो एक यहाँ पर लिंक मेंशन है, तो हम लोग बोलेंगे हमारी वेबसाइट का एक बैकलिंक बी डॉट कॉम के ऊपर प्रेजेंट है। अगर डोमेन के रिस्पेक्ट में बात करें तो हम बोलेंगे बी डॉट कॉम डोमेन के ऊपर हमारी वेबसाइट का एक बैकलिंक जो है वो प्रेजेंट है। अगर हम पेज की बात करेंगे तो हम बोलेंगे B dot com slash B page के ऊपर हमारी वेबसाइट का या हमारे पेज का एक जो बैकलिंक है वो प्रेजेंट है। तो ये सीधा सा मतलब होता है बैकलिंक का। तो आप लोग भी जब इंटरनेट को ब्राउज करते होंगे तो आप देखते होंगे, आप बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स के ऊपर विजिट करते होंगे जहां पर आप देखते होंगे उस वेबसाइट के कंटेंट के बीच में आपको दूसरी वेबसाइट का जो लिंक है वो दिखता होगा। अगर मैं एग्जाम्पल के तौर पे आपको दिखाना भी चाहूँ इस चीज़ को तो मैं दिखा सकता हूँ यहाँ पर। जैसे यहाँ पर मैं एक इंडिया टाइम्स डॉट कॉम के एक आर्टिकल के ऊपर आ चुका हूँ और मैं इस कंटेंट को ब्राउज कर रहा हूँ। अब अगर आप यहाँ पर देखो तो आपको दिख रहा होगा कार इंश्योरेंस, ठीक है। और अगर मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो आप देखोगे यहाँ पर मैं बजाज एलियांस के ऊपर जाता हूँ। अब ये Website तो इंडिया टाइम्स डॉट कॉम की है, बट इसके कॉन्टेंट के बीच में अगर मैं यहाँ पर जो है आता हूं तो देखता हूं मैं एक लिंक मुझे दिख रहा है जो कि बजाज एलियांस के ऊपर लेकर जा रहा है, विच मीन्स दैट कि बजाज एलियांस का एक बैकलिंक यहां इंडिया टाइम्स डॉट कॉम के ऊपर प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये होते हैं हमारे बैकलिंक्स। अगर मैं टेक्निकली बैकलिंक के सिंटेक्स की बात करूं कि एक्चुअली एक बैकलिंक किस तरीके का दिखता है, जब आप क्रिएट करने जाएंगे तो बैकलिंक्स आपको किस तरीके से बनाने पड़ते हैं। देखो यहां पर देखो ये बैकलिंक का एक सिंटेक्स है, ये आपको यहां पर एच आर एफ दिख रहा है, ठीक है। ये होता है हमारा वो एड्रेस जिसके ऊपर जब कोई यूजर क्लिक करेगा तो जाएगा, ठीक है। तो जिस भी Website का हमें बैकलिंक बनाना होता है वो हम यहाँ पर मेंशन करते हैं। और साथ ही साथ ये जो आपको दिख रहा है this is our anchor text. तो जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो तो Digital Marketing एक एंकर टेक्स्ट हो जाएगा और इस एंकर टेक्स्ट के ऊपर जब कोई क्लिक करेगा तो वो इस यूआरएल के ऊपर जाएगा। तो ये हमारे बैकलिंक का एक तरीके से सिंटेक्स है, फाइन। तो अगर आप इसके ऊपर आएंगे यहाँ पर वापस और अगर आप इसको राइट क्लिक करके इसको आप इंस्पेक्ट करेंगे तो भी आपको यहाँ पर कुछ इसी टाइप का जो सिंटेक्स है वो आपको देखने को मिलेगा। जैसे यहाँ पर अगर आप देखो तो आपको इसी टाइप का जो सिंटेक्स है वो देखने को मिल रहा है। बस बात यह है कि यहाँ पर जो यूआरएल है वो काफ़ी छोटा है, मैंने केवल Umar Tazkeer डॉट कॉम लिखा हुआ है, बट यहाँ पर जो यूआरएल है जिसके ऊपर जा रहे हैं वो काफ़ी बड़ा है। जैसे ये आप देख रहे हो ये यूआरएल यहाँ पर काफ़ी बड़ा है, ठीक है, इसलिए आपको इतना बड़ा यूआरएल दिख रहा है। और यहाँ पर जो मैं टाइप्स ऑफ बैकलिंक्स की जब बात करूंगा तो एक टाइप का बैकलिंक होता है नो फॉलो। तो यहाँ पर जो रिलेशन नो फॉलो दिखा रहा है इसका सीधा सा मतलब ये है कि ये एक नो फॉलो बैकलिंक है। और यहाँ पर जो ये आपको कार इंश्योरेंस दिख रहा है this is basically anchor text, ठीक है, जो यहाँ पर आपको दिख रहा था, ठीक है, जिसके ऊपर हम लोग क्लिक करके उस पेज के ऊपर जा रहे हैं। तो कार इंश्योरेंस हो गया हमारा एंकर टेक्स्ट, ठीक है। तो जो मैं आपको यहां पर बता रहा था ये हो गया हमारा टारगेट यूआरएल जिसके ऊपर क्लिक करके बंदा जाएगा, ठीक है, और ये हो जाएगा हमारा एंकर टेक्स्ट। तो कुछ इस टाइप से अगर हम इसको, इस कोड को यूज करते हैं एच टी एम एल की तरीके से किसी वेब पेज में, तो इस तरीके से हमारा जो बैकलिंक है वो दिखाई देगा, फाइन। तो हम लोग वापस यहाँ पर आ जाते हैं। तो वही चीज़ मैंने यहाँ पर भी मेंशन करी हुई ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए कि एक बैकलिंक एक्चुअली किस तरीके का दिखाई देता है। तो अभी आपको क्लियरिटी हो गई कि एक बैकलिंक होता क्या है, वेब पेज के ऊपर किस तरीके का दिखाई देता है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि बैकलिंक्स की जरूरत क्यों है, वाई बैकलिंक्स, ठीक है। तो आपको समझना पड़ेगा आज के टाइम में भी गूगल का जो एल्गोरिदम है ना वो बैकलिंक को as a vote of trust समझता है। वोट ऑफ ट्रस्ट का मतलब क्या हुआ, आप इसको ऐसे समझो, रिकमेंडेशन, ठीक है, रिकमेंडेशन, ठीक है, या रेफरेंस, फाइन। अब जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम इसको समझते हैं कि मान के चलते हैं ये हमारी Website है which is A dot com, ठीक है, स्लैश ए एक पेज मान लेते हैं, ये हमारा पेज है और ये एज लिंक जैसा मैंने पहले बताया ये एक दूसरी Website के ऊपर प्रेजेंट है एक्स वन के ऊपर, उसी तरीके से एक्स टू के ऊपर प्रेजेंट है, उसी तरीके से एक्स थ्री के ऊपर प्रेजेंट है और उसी तरीके से एक्स फोर के ऊपर प्रेजेंट है। तो ये हमारी Website का लिंक डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट्स के ऊपर प्रेजेंट है। अब जब गूगल का क्रॉलर आएगा, गूगल का क्रॉलर यहाँ पर आएगा और इस Website के कंटेंट को स्कैन करेगा तो वो देखेगा कि यहाँ पर एक Website का जो लिंक है वो यहाँ पर मेंशन है, ठीक है। तो गूगल को लगेगा कि भाई देखो ये वाली Website की ना इंटरनेट के ऊपर बात हो रही है, मतलब ये वाली Website हो सकता है इंटरनेट के ऊपर अच्छा खासा जो है वो पॉपुलर है, तभी बहुत सारी दूसरी Website के ऊपर भी इसका लिंक मेंशन है। उसे एक लिंक मिल गया यहाँ पर, ठीक है, कि ये एक Website के ऊपर एक लिंक है, ओके फाइन। गूगल ने इस चीज़ को नोट किया कि भाई तुम्हारी Website का जो लिंक है वो एक Website के ऊपर मिला हुआ है। उसके बाद जब गूगल दूसरी Website के ऊपर जाता है वहां देखता है कि इस Website के ऊपर भी इस Website का लिंक है। तीसरी Website पे भी फाइंड करता है कि आपकी Website का लिंक यहाँ पर है। चौथी Website पे भी ढूंढ लेता है गूगल कि आपकी Website का लिंक है। इसी तरीके से जितनी ज़्यादा वेबसाइट्स के ऊपर आपका लिंक गूगल को मिलता है, गूगल को लगता है कि ये बहुत सारे लोग ना इसको रिकमेंड करें। जैसे एक कोई स्टूडेंट मेरे पास आता है और मैं उसका रिकमेंडेशन दे देता हूँ, ठीक है, कि भाई ये एक अच्छा स्टूडेंट है, किसी ने अगर उसका रिकमेंडेशन मांगा तो मैं उसको दे देता हूँ, ठीक है। उसका रिकमेंडेशन एक दूसरा ट्रेनर भी दे देता है, तीसरा ट्रेनर भी दे देता है, चौथा ट्रेनर भी दे देता है और बहुत सारे लोग ना उसका रिकमेंडेशन दे रहे हैं, बोल रहे हैं कि ये एक अच्छा पर्सन है, एक अच्छा स्टूडेंट है। तो जो भी उस पर्सन को जज कर रहा है, उस स्टूडेंट को जज कर रहा है, उसकी नज़र में उस पर्सन की अथॉरिटी बढ़ जाएगी। Same is here with backlink also. अगर हमारी Website का बैकलिंक गूगल के क्रॉलर को बहुत सारी वेबसाइट्स के ऊपर मिलेगा तो गूगल समझ जाएगा कि जिस भी Website का ये बैकलिंक है ना, ये Website अथॉरिटी Website है या ये Website वैल्यूएबल Website है। तो यहां पर जो मैंने पॉइंट लिखा हुआ है आप लोगों के सामने, backlinks are vote of trust from other websites, which is like backlinks are recommendations from other website. अब वो एक अलग बात है कि भाई जब इस x1, x2, x3, x4 ये चार Website मैंने मेंशन करी थी, हो सकता है x1 से जो हमें बैकलिंक मिला हो वो उतना क्वालिटी बैकलिंक ना हो, x3 से जो हमें बैकलिंक मिला हो वो काफ़ी क्वालिटी बैकलिंक हो, x4 से जो हमें बैकलिंक मिला हो वो एक क्वालिटी बैकलिंक ना हो। तो ये हो सकता है, ये एक अलग चीज़ है कि हमारे बैकलिंक्स किन किन वेबसाइट्स के ऊपर बने हैं और उन वेबसाइट्स की अपनी अथॉरिटी क्या है, या हमारे बैकलिंक्स वहाँ पर क्वालिटी बैकलिंक्स बने हुए हैं या नहीं बने हुए, वो एक अलग चीज़ है। बट गूगल का एल्गोरिदम जो बैकलिंक्स होते हैं उनको वोट ऑफ ट्रस्ट की तरीके से ट्रीट करता है। फाइन। अब एक और सवाल आता है कि क्या बैकलिंक्स की डायरेक्ट कोई रिलेशन है रैंकिंग से? मतलब अगर बैकलिंक्स ज्यादा हैं या बैकलिंक्स प्रेजेंट हैं तो क्या उन वेब पेजेस की रैंकिंग्स हाई होने की प्रोबेबिलिटी है? क्या ऐसा कभी किसी ने टेस्ट किया हुआ है? क्या ऐसा कभी किसी ने एक्सपेरिमेंट किया हुआ है? तो यहां पर मैंने एक बैकलिंको का एक ग्राफ जो है वो ले रखा है। यहां पर बैकलिंको की स्टडी के अकॉर्डिंग बैकलिंको बोलते हैं कि हमने चेक किया हुआ है कि जिन भी वेबसाइट्स के बैकलिंक्स ज्यादा हैं, जैसे यहां पर आप देखो कि जिन भी वेबसाइट के बैकलिंक्स ज्यादा हैं उनकी जो पोजीशन है उसके हायर होने के चांस। तो यहां पर इन्होंने एक ग्राफ के थ्रू बताने की कोशिश करी है कि जैसे जैसे नंबर ऑफ बैकलिंक्स घटते जा रहे हैं वैसे वैसे इधर देख रहे हो आप पोजीशन भी घटती जा रही। तो there is correlationship between this average number of backlinks and Google position. मतलब बैकलिंक्स के नंबर्स जो है वो गूगल की पोजीशन को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। अभी मैं यहां पर केवल ये मान के चल रहा हूं कि हम एक अच्छे या एवरेज टाइप ऑफ बैकलिंक्स की बात कर रहे हैं। हम यहां पर जो अच्छे बैकलिंक्स नहीं होते हैं, जो बैड बैकलिंक्स हैं उनकी बात नहीं करें, क्योंकि अगर आप बैड बैकलिंक्स की बात करोगे, आपने खराब बैकलिंक्स बना दिए तो उनके कितने भी हाई नंबर होना वो ज़रूरी नहीं है कि वो आपकी रैंकिंग्स को इंप्रूव करे। तो यहाँ पर मैं मान के चल रहा हूँ कि अगर अच्छे बैकलिंक्स हैं और अच्छे बैकलिंक्स की क्वांटिटी जो है वो इंक्रीज हो रही है, अच्छे बैकलिंक्स के नंबर्स इंक्रीज हो रहे हैं, तो डेफिनेटली आपकी जो गूगल की रैंकिंग है वो भी इंप्रूव होगी। And it is proven as you can see over here, जैसा बैकलिंको ने दिखाया हुआ है। ठीक है, यहाँ पर बैकलिंक से रिलेटेड एक और मैं आपको काफी इंटरेस्टिंग चीज बता देता हूं। बैकलिंक्स ना जो गूगल का ओरिजिनल एल्गो था पेज रैंक, उसके फाउंडेशन थे। मतलब गूगल में पेजेस किस तरीके से रैंक होंगे, रैंकिंग किस तरीके से मिलेगी, ऑर्गेनिक रैंकिंग किस तरीके से मिलेगी, ये एल्गोरिदम वाइज डिसाइड होता था स्टार्टिंग में बैकलिंक से ही। मतलब हायर नंबर ऑफ बैकलिंक्स मतलब ज्यादा रैंकिंग, ये गूगल के एल्गोरिदम में फिक्स था। अगर आपकी वेबसाइट को, आपके पेज को बहुत ज्यादा बैकलिंक्स मिल गए ना तो आपको रैंकिंग मिल जाएगी। इसी तरीके से एल्गोरिदम ही डिजाइन था। और यहां पर अगर आप देखोगे काफी इंटरेस्टिंग चीज मैं आपको दिखाने वाला हूं। फरवरी 24, 2020 को एक क्वेश्चन किया यहां पर कि क्या अभी भी आप पेज रैंक को यूज करते हैं। मतलब जॉन मुलर साहब से क्वेश्चन किया गया, आप बोल सकते हो कि गूगल से क्वेश्चन किया गया कि क्या गूगल आज भी पेज रैंक को यूज करता है, जहां पर बैकलिंक केवल और केवल फैक्टर थे। मतलब पहले ऐसा नहीं था कि गूगल बहुत सारे फैक्टर्स को कंसिडरेशन में लेता था और उसके बाद आपकी वेबसाइट को रैंक कराता था, ऐसा नहीं था। Backlinks were the primary factor. तो इसलिए ये सवाल काफी इंटरेस्टिंग हो जाता है। और यहां पर जॉन मुलर साहब का जो रिप्लाई है वो आप देखो यहां पर, yes we do use page rank internally, आज भी पेज रैंक को ये यूज करते हैं। इसका मतलब एक चीज तो क्लियर हो गई कि बैकलिंक्स की इंपॉर्टेंस है।
बट इन्होंने यहाँ पर लिखा हुआ है internally among many many other signals. यहाँ पर इन्होंने ये चीज भी बताई कि देखो भाई अब बैकलिंक ही केवल एक फैक्टर नहीं है। पहले जब एल्गोरिदम बना था, जब सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस में किस टाइप से रैंकिंग होगी उसके एल्गोरिदम बने थे, तो उस पर्टिकुलर केस में स्टार्टिंग में तो बैकलिंक प्राइमरी था, बट अभी नहीं है, ठीक है। It is not quite the same as the original paper, there are lot of quirks, ठीक है, जैसे disavowed links, ignored links, and again we use a lot of other signals that can be much stronger, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि ऐसा नहीं कि आप सीधे बैकलिंक बनाने के ऊपर लग जाओ, बहुत सारे और फैक्टर्स हैं। और इन्होंने जो सवाल किया था वो इसी चीज से रिलेटेड था, समझना चाहते थे कि बैकलिंक्स की आज के भी टाइम में कितनी इंपॉर्टेंस। देखो बैकलिंक्स को लेकर ना मैथमेटिकली कुछ बोल पाना बहुत मुश्किल है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं आपसे ये बोलूं कि भाई बैकलिंक्स का रैंकिंग में 20% रोल है या 30% रोल है, तो ये जस्टिफाई कर पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि और भी बहुत सारे फैक्टर्स हैं। अगर मैं बैकलिंक की बात कर भी दूं तो फिर वो एक गुड बैकलिंक है या बैड बैकलिंक है, अगर एक बेहतर बैकलिंक है तो उसका कितना रोल होगा, अगर एक सॉलिड बैकलिंक एक बहुत ही अच्छी वेबसाइट के ऊपर बना हुआ है तो उसकी कितनी इंपॉर्टेंस होगी। तो इतने सारे वेरिएबल्स हैं ना कि इसको मैथमेटिकली जस्टिफाई ही नहीं किया जा सकता कि बैकलिंक का कितना इंपॉर्टेंट रोल है रैंकिंग में। बट ये बात श्योर है, 200% श्योर है कि आज के टाइम में भी अच्छे बैकलिंक्स एक सिग्नल है, एक इंपॉर्टेंट सिग्नल है गूगल के एल्गोरिदम के लिए जो आपकी रैंकिंग को इंप्रूव कर सकते हैं। फाइन, तो आई बिलीव ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा। यहां से एक और चीज निकल के आती है कि सारे बैकलिंक्स एक जैसे नहीं होते। मैं बार-बार ये बोल रहा हूं कि जैसे मान के चलते हैं ये आपकी वेबसाइट है a dot com slash A और इस वेबसाइट को एक बैकलिंक मिला हुआ है बी डॉट कॉम से, एक बैकलिंक मिला हुआ है सी डॉट कॉम से, एक बैकलिंक मिला हुआ है डी डॉट कॉम से। तो हो सकता है बी डॉट कॉम से जो बैकलिंक मिला हुआ है उसको गूगल कंसिडर करे, बट सी डॉट कॉम से जो बैकलिंक मिला हुआ है उसको गूगल कंसिडर ना करे। या हो सकता है बी डॉट कॉम से जो आपकी वेबसाइट को बैकलिंक मिला हुआ है उसके बेसिस पर आपकी वेबसाइट की अथॉरिटी को गूगल कुछ वेटेज दे, या इस बैकलिंक को कुछ वेटेज दे गूगल और इस बैकलिंक को वेटेज कुछ गूगल ना दे। अगर मैं स्कोर के टर्म्स में बात करूं तो हो सकता है कि 10 में से अगर गूगल नंबर दे रहा है तो इसको देता है 8 नंबर और इसको देता है 5 नंबर या 3 नंबर या 2 नंबर या कुछ भी मान के चलते हैं। सीधा सा कहने का मतलब यह है कि सारे बैकलिंक्स एक जैसे नहीं होते। आपकी वेबसाइट के ऊपर आपने अपनी वेबसाइट के लिए 10 बैकलिंक्स बनाए तो 10 के दसों बैकलिंक्स सेम वैल्यू कैरी करेंगे, ऐसा नहीं होने वाला है, ठीक है। हो सकता है कुछ बैकलिंक्स बहुत अच्छी वैल्यू कैरी कर रहे हो, कुछ बैकलिंक्स बहुत खराब वैल्यू कैरी कर रहे हो। तो इसका मतलब ये हुआ कि गुड और बैड बैकलिंक्स भी होते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि हमें तो ये पहले समझना है कि आखिर गुड बैकलिंक की डेफिनेशन क्या है। अगर हमारी वेबसाइट का बैकलिंक किसी वेबसाइट के ऊपर है तो कौन से ऐसे कंडीशंस हैं जब हम बोलेंगे कि ये वाला जो हमारा बैकलिंक है ये गुड बैकलिंक है। देखो सबसे पहला फैक्टर जो है गुड बैकलिंक का वो है रिलेवेंसी। रिलेवेंसी का मतलब ये है कि फिर से मान के यही चल रहे हैं हम लोग कि a dot com slash A ये हमारा एक वेब पेज है और इसका बैकलिंक एक बना हुआ है बी के ऊपर, और इसका बैकलिंक बना हुआ है सी के ऊपर, इसका बैकलिंक बना हुआ है डी के ऊपर। अब ये वाली वेबसाइट हमारी न्यूज़ से रिलेटेड वेबसाइट है। ये वाली जो हमारी वेबसाइट है ये एंटरटेनमेंट से रिलेटेड है। ये वाली जो हमारी वेबसाइट है लेट्स से ये स्पोर्ट्स से रिलेटेड है। ये वाली जो हमारी वेबसाइट है वो न्यूज़ से रिलेटेड। तो अगर हमें हमारी ही टाइप की वेबसाइट से या हमारे ही टाइप का कंटेंट जिन वेबसाइट्स के ऊपर है उन वेबसाइट से अगर हमें बैकलिंक मिलता है तो हम ये मान के चलते हैं कि यहाँ पर जो हमारे बैकलिंक की रेलेवेंसी है वो काफ़ी हाई है। देखो गूगल भी इस बात को वेटेज देता है कि अगर आपको कहीं से रिकमेंडेशन मिल रही है तो आप ही के निश की वेबसाइट से आपको रिकमेंडेशन मिली। जैसे एग्जांपल के तौर पे मैं फिर से बड़ा बेसिक सा एग्जांपल लेता हूं यहाँ पर। जैसे कोई एक स्टूडेंट मेरे पास आता है, वो Digital Marketing का स्टूडेंट है, अगर मैं एज अ ट्रेनर उसको रिकमेंड करूं तो तो वैल्यू है, बट वहीं पर कोई मेरे पास स्टूडेंट आता है जो लेट्स से फिजिक्स सब्जेक्ट का है और मैं उसको रिकमेंड करूं तो कोई वैल्यू ही नहीं है, भाई मेरा कोई सब्जेक्ट तो है नहीं फिजिक्स। तो बात आपको समझ में आई ना कि रेलेवेंसी कितनी इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो अगर आपकी वेबसाइट का बैकलिंक ऐसी वेबसाइट के ऊपर बना हुआ है, ऐसे वेब पेज के ऊपर बना हुआ है जिसका कंटेंट आपकी वेबसाइट के कंटेंट से मैच करता है। ऐसा नहीं कि दोनों एक ही जैसी वेबसाइट होनी चाहिए या बिल्कुल एक जैसी वेबसाइट होनी चाहिए। मैं Digital Marketing Services अगर प्रोवाइड कर रहा हूँ तो इसका मतलब दूसरी वेबसाइट Digital Marketing Services की होनी चाहिए, उसी से हमें बैकलिंक लेना है, ऐसा नहीं है। अगर मैं Digital Marketing Services प्रोवाइड कर रहा हूं तो हो सकता है कोई Digital Marketing से रिलेटेड ब्लॉग हो, हो सकता है कोई आईटी सर्विसेज से रिलेटेड ब्लॉग हो, और वहां से भी अगर मुझे बैकलिंक मिल जाता है तो वो भी ठीक है, वो भी गड़बड़ नहीं है, बट रेलेवेंसी होनी चाहिए। बिल्कुल ऐसा ना हो कि इररिलेवेंट जगह से हमें बैकलिंक मिल रहा है, ठीक है। तो दिस इज रेलेवेंसी, और अगर रेलेवेंसी रहती है विच मीन्स दैट कि आपका जो एक बैकलिंक है वो एक बेहतर बैकलिंक है, गुड बैकलिंक है। Second is uniqueness of backlink from domain point of view. इसका क्या मतलब हुआ, जैसे ये आपके फ्रेंड की वेबसाइट है a dot com slash A, ठीक है, और ये आपकी वेबसाइट है b dot com slash B. आपको यहां से एक बैकलिंक मिल गया, तो हम लोग क्या बोलेंगे कि इस डोमेन से हमें ए डॉट कॉम डोमेन से हमें एक बैकलिंक मिल गया प्लस वन। अब यहां पर आपने क्या किया, a dot com slash B एक और पेज बनवा दिया, ठीक है, a dot com slash B नाम से, और यहां से भी आपने एक बैकलिंक ले लिया। तो अब आपके इस डोमेन से कितने बैकलिंक हो गए, प्लस टू, ठीक है, दो बैकलिंक हो। तो यहां तो आपके टोटल नंबर ऑफ दो बैकलिंक्स हो गए, बट वो दोनों बैकलिंक्स जो थे वो थे हमारे सेम डोमेन से। तो आपको लग रहा होगा अरे बड़ा अच्छा काम हुआ, दो बैकलिंक्स हमने बना लिए, बट एक्चुअली गूगल की नज़र में अगर आप सेम डोमेन से काफ़ी ज़्यादा बैकलिंक्स जो है वो बनाते हैं तो आपकी जो बैकलिंक्स की वैल्यू है वो डिक्रीज होती है। मतलब शुरुआत में जो आपने एक दो बैकलिंक्स बनाए इस डोमेन के ऊपर, ठीक है, उनकी तो वैल्यू आपको मिल गई, बट उसके बाद अगर आप बार बार इन्हीं डोमेन से, इसी डोमेन से अगर आप ले रहे हैं बैकलिंक, तो गूगल को लगेगा कि भाई बार बार एक ही बंदा रिकमेंड कर रहा है, भाई वही वही स्टूडेंट वाला एग्जाम्पल, वो मेरे पास आता है, मैं उसको रिकमेंडेशन दे देता हूँ।
अगली बार फिर वो आता है मेरे पास, मैं फिर से मैं ही रिकमेंडेशन दे रहा हूँ। भाई उसके जो जज हैं वो उससे बोल रहे हैं कि भाई दस लोगों की रिकमेंडेशन लेकर आओ, वो हर बार मेरी रिकमेंडेशन लेकर चला जाता है। तो एक बार या दो बार तो जज मेरी रिकमेंडेशन सुनेंगे, उसके बाद जज मेरी रिकमेंडेशन नहीं सुनेंगे, बोलेंगे उससे कि भाई तुम एक ही पर्सन की बार बार रिकमेंडेशन लेकर आ रहे हो, एक ही पर्सन तुमसे खुश है, वही तुम्हारी बार बार रिकमेंडेशन दे रहा है, तो इससे क्या होगा। तो same is here also, same domain से अगर आपको बार बार बैकलिंक्स मिलते हैं तो ट्रस्ट मी जो बाकी के बैकलिंक्स हैं वो उतनी वैल्यू नहीं कैरी करते हैं जितने स्टार्टिंग के जो बैकलिंक्स हैं वो कैरी करते हैं। तो आई बिलीव ये कॉन्सेप्ट भी आपको क्लियर हो गया होगा। थर्ड जो है वो नेचुरल प्लेसमेंट ऑफ बैकलिंक्स। देखो ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि लगे यहाँ भी बैकलिंक्स डाल दिया, उसके नीचे भी बैकलिंक्स डाल दिया, उसके नीचे भी डाल दिया, ठीक है। बैकलिंक का जो प्लेसमेंट है ना वो नेचुरल होना चाहिए, एक स्टेटमेंट के बीच में होना चाहिए। ऐसा नहीं लगना चाहिए कि आपने जबरदस्ती प्लेसमेंट कर दिया। कहीं पर भी बैकलिंक बस प्लेस करना था बैकलिंक पूरे पेज के कंटेंट में, तो कहीं पर भी पेस्ट कर दिया गया है, उसका कोई लॉजिक नहीं है पेस्ट करने का, है ना। जैसे यहां पर मैंने अभी आप लोगों को दिखाया था, मैं एक बार फिर से इंडिया टाइम्स ओपन कर लेता हूं। ये देखो यहां पर, if you have finalised the decision to opt for a car insurance plan, तो बड़ा नेचुरल लग रहा है। अगर मैं ऐसा करता हूं कि मैं अपना बैकलिंक कहीं भी रख देता हूं, उसे यहां भी रख दे रहा हूं, ठीक है, इसको मैं अपना बैकलिंक बनाए दे रहा हूं, तो ये वाला जो हमारा बैकलिंक बन रहा है ये नेचुरल नहीं है ना, नेचुरल नहीं है, ये ऐसा लगेगा कि जबरदस्ती का बनाया हुआ बैकलिंक है जो कि गूगल को पसंद नहीं है। रिच एंकर टेक्स्ट, जैसे यहां पर जो कंटेंट है मैं इनके ऊपर अपना बैकलिंक बना दूं, मैं इसको एंकर टेक्स्ट बना दूं, मतलब मैं ऐसे कर दूं इसको, जैसे ये, ठीक है, इसको मैं ऐसे कर दूं, तो ये कोई natural type of anchor text तो है नहीं, है ना, ये तो जबरदस्ती का कुछ भी बनाया हुआ एंकर टेक्स्ट है। तो आपको देखना है कि जो आपके एंकर टेक्स्ट हैं वो भी रिलेवेंट हो, फाइन। तो ये चौथा पॉइंट है जो एक गुड बैकलिंक की कैरेक्टरिस्टिक में होता है। उसके बाद fifth point, backlink can also send traffic to your website. बहुत सारे लोग जो हैं वो इसको वेटेज नहीं देते हैं, इसको नहीं समझते, वो सोचते हैं केवल बैकलिंक हमारे यूजर के लिए। नहीं, आप ये सोचो कि अगर आपका बैकलिंक किसी ऐसी वेबसाइट के ऊपर बन जाए जिसके ऊपर ऑलरेडी ट्रैफिक है, तो देयर आर हाई चांसेस कि वहां से जो ट्रैफिक है वो आपकी वेबसाइट के ऊपर भी आएगा। और जाहिर सी बात है अगर कोई वेबसाइट के ऊपर ऑलरेडी ट्रैफिक है, विच मीन्स दैट कि वो वेबसाइट पहले से अथॉरिटी वेबसाइट है या एक अच्छी वेबसाइट है। तो अगर आपकी वेबसाइट को एक बैकलिंक मिल रहा है पहले से ही एक ठीक ठाक वेबसाइट से, तो वो और भी अच्छी चीज़ है। तो अगर आपकी वेबसाइट को किसी ऐसी वेबसाइट से बैकलिंक मिलता है जो अथॉरिटी वेबसाइट है, जो जेन्युइन वेबसाइट है और जिसके ऊपर ट्रैफिक है, तो आपका भी बैकलिंक एक तरीके से गुड बैकलिंक होगा। उसके बाद अगर मैं बात करूं टाइप्स ऑफ बैकलिंक्स, इसको मैं आगे आने वाले वीडियोस में डिटेल में डिस्कशन करूंगा क्योंकि ये सेपरेट टॉपिक है।
बट जब आप अपने बैकलिंक्स को क्रिएट करने जाएंगे तो आप देखेंगे कि आपको दो तरीके के बैकलिंक्स क्रिएट करने के ऑप्शन दिखाई देते हैं। एक आपके होते हैं डू फॉलो और एक होते हैं आपके नो फॉलो। जब कभी भी आप किसी भी वेबसाइट की बैकलिंक प्रोफाइल को स्टडी कर रहे होंगे, कई बार ऐसा होगा जब आप अपने कॉम्पिटिटर की बैकलिंक प्रोफाइल को स्टडी करते हैं। बैकलिंक प्रोफाइल क्या होती है? बैकलिंक प्रोफाइल का मतलब है जैसे आपके कॉम्पिटिटर की वेबसाइट है सी डॉट कॉम और उनकी वेबसाइट के ऊपर 500 बैकलिंक्स है, तो वो जो बैकलिंक की डेटा होती है ना, that is actually backlink profile. जैसे हमारी वेबसाइट है, अगर मैं बात करूं कि हमारी वेबसाइट की बैकलिंक प्रोफाइल क्या है या कैसी है, तो उसमें ये सारी चीजें इंक्लूड हो जाती हैं कि हमारी वेबसाइट के ऊपर कितने बैकलिंक्स हैं, किन वेबसाइट से हमें बैकलिंक्स मिले हुए हैं, जो बैकलिंक्स हमें मिले हुए हैं उनमें डू फॉलो बैकलिंक्स कितने हैं, नो फॉलो बैकलिंक्स कितने हैं, ये सारी हमारी बैकलिंक्स प्रोफाइल होती है। तो जब आप अपने कॉम्पिटिटर की बैकलिंक प्रोफाइल को स्टडी कर रहे होंगे तब भी आप देखेंगे कि वहां पर लिखा होगा कि टोटल जैसे 1000 बैकलिंक्स, उसमें से 600 बैकलिंक्स जो हैं वो डू फॉलो हैं, 400 जो बैकलिंक्स हैं वो नो फॉलो बैकलिंक्स हैं। तो ये डू फॉलो और no follow are basically types of backlinks. तो जब कभी भी आप बैकलिंक्स क्रिएट करने जाएंगे आपको समझना पड़ेगा कि आपको कितने डू फॉलो बैकलिंक्स बनाने हैं और कितने नो फॉलो बैकलिंक्स बनाने हैं। इसको हम लोग आगे आने वाले वीडियोस में डिस्कस करेंगे। बट यहाँ पर हम लोग क्या बात कर रहे हैं, बेसिक फाउंडेशन ऑफ बैकलिंक्स की। आज के टाइम में क्वांटिटी ऑफ बैकलिंक्स नहीं मैटर करती है, क्वालिटी ऑफ बैकलिंक्स मैटर करती है। अगर क्वालिटी ऑफ बैकलिंक्स के साथ क्वांटिटी ऑफ बैकलिंक्स आपने मेंटेन कर ली तो तो सोने पे सुहागा है। देखो कोई भी चीज ज्यादा बुरी नहीं है, बट अगर वो ठीक नहीं है तो ज्यादा बुरी है। मतलब अगर बैड बैकलिंक्स हैं और बनाते चले जा रहे हो बनाते चले जा रहे हो तो बुरा है। अगर गुड बैकलिंक्स है तो ज्यादा बनाओ ना, प्रॉब्लम क्या है? मतलब अच्छे बैकलिंक्स आप ज्यादा बनाओ। तो बहुत सारे लोग बोलते हैं quality is greater than quantity, I agree totally on that. But मैं एक और पॉइंट यहां पर बोलता हूं कि आप क्वालिटी तो मेंटेन रखो ही, बट क्वांटिटी से भी आप कॉम्प्रोमाइज मत करो। क्वांटिटी भी इंपॉर्टेंट है। अगर आपको अच्छे बैकलिंक्स मिल रहे हैं और हाई नंबर ऑफ बैकलिंक्स मिल रहे हैं तो आपके लिए अच्छा है, ठीक है। बाद में आपको कोई जो बीट करने आएगा ना उसके लिए काफी प्रॉब्लम क्रिएट होगी, वो इतनी आसानी से आपको बीट नहीं कर पाएगा क्योंकि आपके बैकलिंक्स की अथॉरिटी भी बहुत अच्छी है, साथ ही साथ जो आपके नंबर ऑफ बैकलिंक्स है वो भी बहुत ज्यादा है। तो उसको आपको आउट रैंक करने में आपके ही जैसे पावरफुल बैकलिंक्स बनाने पड़ेंगे, तभी वो आपको आउट रैंक कर पाएगा। तो आई बिलीव बहुत सारी चीजें आपको विद रिगार्ड्स टू बैकलिंक्स जो है वो समझ में आई होंगी। और एक और जो पॉइंट था यहाँ पर, जो सबसे लास्ट पॉइंट था यहाँ पर, वो था हमारा क्या आज के टाइम में हमें बैकलिंक्स की जरूरत है? यस, आज के टाइम में भी आपको बैकलिंक्स की जरूरत है। दूसरा सवाल, सर क्या हम बिना बैकलिंक के अपनी वेबसाइट को रैंक करा सकते हैं? यस, बिल्कुल रैंक करा सकते हैं। देखो मान के चलते हैं कि आप ऐसे कीवर्ड के ऊपर, ऐसी क्वेरी के ऊपर अपनी वेबसाइट को रैंक कराना चाहते हो जिसके ऊपर कोई कंपटीशन ही नहीं है, तो आप केवल ऑन पेज का कंटेंट लिखोगे और वो रैंक हो जाएगा, ठीक है। जितना टाइम लगेगा इंडेक्स होने में, इंडेक्स होने में थोड़ा बहुत टाइम लगेगा और उसके बाद जब आपका जो पेज है वो इंडेक्स हो जाएगा तो वो रैंक हो जाएगा, आपको बैकलिंक की जरूरत ही नहीं। अब मान के चलते हैं जो आपने ऑन पेज किया वो सॉलिड ऑन पेज किया, ठीक है। अब एक दूसरा कॉम्पिटिटर भी आ गया, और कॉम्पिटिटर जब आया और उसने भी आप ही की जो कीवर्ड था उसी को टारगेट करके उसने कंटेंट लिखा, उसने भी जबरदस्त कंटेंट लिखा। अब उसने 10 बैकलिंक्स भी बना दिया, आपके जैसा ऑन पेज किया, टक्कर का ऑन पेज किया और 10 बैकलिंक भी बना दिए। तो अब आप बताओ क्या आपकी रैंकिंग जो है वो मेंटेन रहेगी? नहीं, आपकी रैंकिंग मेंटेन नहीं रहेगी। आपकी जो रैंकिंग है फॉल हो जाएगी, क्योंकि उसके पास बैकलिंक्स भी आ गए, वो उसको पुश कर देंगे और, और उसकी रैंकिंग जो है वो इंप्रूव हो जाएगी। अब आप क्या करोगे, अगर आपने 25, उसने 10 बनाए थे, आपने 25 बैकलिंक्स बना दिए, क्वालिटी बैकलिंक्स मैं यहां बात कर रहा हूं, यहां पर जो मैं आपको नंबर बता रहा हूं, नंबर का सीधा सा मतलब यहां पर यह है कि आपने उससे ज्यादा क्वालिटी के बैकलिंक्स अगर आपने बना दिए तो आप उसको बीट कर जाओगे। तो बात समझ में आ रही competition with regards to backlinks किस तरीके से चल रहा है। तो अब फिर से अगर मैं आपसे सवाल पूछता हूं कि क्या Website को रैंक कराने में बैकलिंक्स की जरूरत है? हाँ, Website को रैंक कराने में भी बैकलिंक्स की जरूरत है और Website की रैंकिंग को मेंटेन रखने में भी बैकलिंक्स की जरूरत है, क्योंकि पीछे वाला जो बंदा है ना वो भी बैकलिंक्स बनाते आ रहा है, वो भी क्वालिटी बैकलिंक्स बनाते जा रहा है, वो भी ऑन पेज करते जा रहा है, वो भी ऑफ पेज करते जा रहा है। तो अगर आप रुक गए ना तो वो आपको ओवरटेक करके आगे निकल जाएगा। यही होता है सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस में कि अगर वो एफर्ट करता जा रहा है तो आपको एक ना एक दिन वो ओवरटेक कर देगा। तो I believe बहुत सारे concept with regards to backlinks आपको समझ में आ गए होंगे। बेसिक फाउंडेशन आपकी क्लियर हो गई होगी कि बैकलिंक्स आज से नहीं है, जब से गूगल ने अपने एल्गोरिदम्स बनाए हैं रैंकिंग के लिए तब से बैकलिंक्स एक इंपॉर्टेंट सिग्नल है, ठीक है। बट कंफ्यूजन क्यों होता है हमें? क्योंकि हम लोग बैकलिंक बनाने की प्रोसेस पे ध्यान देते हैं, हम लोग बैकलिंक्स के बेसिक्स पे ध्यान नहीं देते। ये सब हम समझते ही नहीं है कि कितने तरीके के बैकलिंक्स होते हैं। बहुत सारे लोग तो डू फॉलो और नो फॉलो बैकलिंक्स को ही नहीं समझना चाहते, वो सीधे ये देख समझना चाहते हैं कि किस टाइप से ना उनको बैकलिंक बनाने की स्ट्रैटेजी बता दी जाए, और जब उनको बैकलिंक बनाने की स्ट्रैटेजी पता चल जाए बस वो बैकलिंक बनाते जाएं और उनकी Website जो है वो रैंक होती जाए। फिर कोई अपडेट आएगी ये किसी बैकलिंक से रिलेटेड और आपकी Website डाउन हो जाएगी और आपके बेसिक्स क्लियर नहीं होंगे, तो फिर आप फिर से नए तरीके ढूंढने लगोगे कि अब मैं क्या करूं, किस टाइप के बैकलिंक बनाऊं जो हमारी Website रैंक हो। तो ज़रूरी है कि ये बेसिक कॉन्सेप्ट्स को पहले हम कवर कर लें। बैकलिंक बनाने की प्रोसेस तो आप ऐसे भी सीख जाओगे, वो तो प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट है, कोई इतने टफ नहीं होते। दोस्तों I believe बहुत सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी, कॉन्सेप्ट बेसिक मैं उम्मीद करता हूँ क्लियर हो गया होगा। ना क्लियर हो तो एक बार फिर से वीडियो को देख लीजिएगा। गाइज अगर बैकलिंक्स की बात हो और do follow no follow backlinks की बात ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। गाइज आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग सब कुछ समझने वाले हैं with regards to do follow backlinks and no follow backlinks. तो इस पर्टिकुलर वीडियो का जो मेन एजेंडा है वो इन चार पांच पॉइंट्स के अराउंड रहेगा। मैं एक एक करके पॉइंट्स आपको बता देता हूं। सबसे पहले तो हम लोग डिफरेंस समझने वाले हैं कि आखिर ये डू फॉलो बैकलिंक और नो फॉलो बैकलिंक में डिफरेंस क्या होता है। तो जो मेजर डिफरेंसेस हैं उनको हम लोग कवर करने वाले हैं।
SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से हमें कौन से बैकलिंक्स को क्रिएट करना चाहिए, हमें डू फॉलो बैकलिंक्स की तरफ जाना चाहिए या हमें नो फॉलो बैकलिंक्स की तरफ जाना चाहिए, कौन से ऐसे बैकलिंक्स हैं जो रैंकिंग में हमारी हेल्प करते हैं, क्योंकि जहां हम SEO की बात कर रहे हैं ना, सीधा सा मुद्दा यह है कि किस टाइप के हम बैकलिंक्स बनाएं जिनसे हमें रैंकिंग में हेल्प मिले। थर्ड जो पॉइंट है which has more value for SEO, and fourth जो पॉइंट है how many do follow और नो फॉलो बैकलिंक्स टू क्रिएट। मतलब अगर मैं रेशियो की बात करूं, परसेंटेज की बात करूं, तो कितने number of do follow backlinks के ऊपर कितने number of no follow backlinks होने चाहिए। क्या हमें केवल और केवल डू फॉलो बैकलिंक्स ही बनाने चाहिए, नो फॉलो बैकलिंक्स नहीं बनाने चाहिए? क्या हमें केवल और केवल नो फॉलो बैकलिंक्स ही बनाने चाहिए, डू फॉलो बैकलिंक्स नहीं बनाने चाहिए? क्या हमें कॉम्पिटिटर के जो बैकलिंक की प्रोफाइल है, यानी उसके जो do follow no follow backlinks है उनको फॉलो करना चाहिए? क्या हमें हमारी कोई प्रोफाइल बनानी चाहिए इस टाइप की कि हम 50% ही डू फॉलो बैकलिंक्स बनाएंगे, 50% ही नो फॉलो बैकलिंक्स बनाएंगे? क्या इस टाइप के कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस हमें हमारे बैकलिंक स्ट्रैटेजी में डिवाइस करने चाहिए, बैकलिंक स्ट्रैटेजी के लिए बना के रखने चाहिए? इन सारी चीजों को आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं हम लोग। तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है with regards to backlinks and with regards to do follow and no follow backlinks, बहुत ही डिटेल में हम लोग डिस्कशन करेंगे। एक और चीज मैं आपको स्टार्टिंग में यहां पर क्लियर कर देता हूं, वो ये है, पिछले कुछ वीडियोस की अगर मैं बात करूं जो इस प्लेलिस्ट से रिलेटेड है, तो वहां पर मैंने बैकलिंक से रिलेटेड ही वीडियोस बनाए हुए हैं। एक तो इससे जस्ट पहले वाला अगर वीडियो आप देखोगे तो वहां पर हम लोगों ने बेसिक्स ऑफ बैकलिंक्स को डिस्कस किया है कि एक्चुअली एक बैकलिंक क्या होता है और उसकी इंपॉर्टेंस क्या है, उसको हम लोगों ने डिस्कस किया है। तो अगर आप डायरेक्टली इस वीडियो के ऊपर आए तो प्लीज वो वाला वीडियो भी पहले आप देख लीजिएगा, फिर ये वाला वीडियो भी आप देख लीजिएगा। इसके अलावा मैंने इससे पहले जो है वो डीएपीए का भी डिस्कशन किया हुआ था, दो तीन वीडियोस पहले अगर आप जाएंगे इसी प्लेलिस्ट में तो आप देखेंगे डीएपीए वाला जो एक वीडियो था वो भी बैकलिंक से ही रिलेटेड है कि जब हम लोग अपने बैकलिंक्स को क्रिएट करने जाते हैं तो हम ये चेक करते हैं कि जिस भी Website के ऊपर हम लोग बैकलिंक्स क्रिएट कर रहे हैं उसका जो डीए है, डोमेन अथॉरिटी है, या जो पेज अथॉरिटी है जिस पेज से हमें बैकलिंक मिल रहा है वो कितनी है और उसका स्टैंडर्ड क्या होना चाहिए। तो इस रिगार्ड्स में भी मैंने एक वीडियो बनाया था। उसके बाद हम लोगों ने स्पैम स्कोर की भी बात करी थी और वो भी कुछ हद तक जो है वो बैकलिंक से ही रिलेटेड है। तो तीन चार वीडियोस हम लोग बैकलिंक से रिलेटेड डिस्कस कर चुके हैं और ये one of the most important video है with regards to different types of backlinks that we can actually create. तो अगर मैं डू फॉलो और नो फॉलो बैकलिंक्स क्या होते हैं इनकी बात करूं सीधे सीधे, सबसे पहले इसी मुद्दे पे आ जाते हैं। तो ये जो आपके हाइपरलिंक बनाने का सिंटेक्स होता है, या आप इसको ऐसे समझ लीजिए जो आपका एचटीएमएल कोड है, ये एचटीएमएल टैग जो है हाइपरलिंक को क्रिएट करने का, एक लिंक को क्रिएट करने का, इसमें आप देख सकते हो यहां पर हमारी जो Website है उसका जो है एड्रेस वो मेंशन है और साथ ही साथ यहां पर हमारा एंकर टेक्स्ट है। तो अगर यहां पर आपको कुछ इस टाइप से दिख रहा है और रिलेशन नो फॉलो नहीं दिख रहा है तो आप ये बात समझ जाइए कि ये डू फॉलो बैकलिंक है और ये आपको समझ में आ जाना चाहिए। वहीं पर अगर आप देखते हो कि जो आपके बैकलिंक का सिंटेक्स है उसके अंदर अगर आपको relation is equal to no follow इस टाइप से दिख रहा है तो आप समझ जाओ कि ये एक नो फॉलो बैकलिंक है। अब सवाल ये आता है कि हम कैसे चेक करें सर, इंटरनेट के ऊपर तो बहुत सारे बैकलिंक्स, आपने ये तो दिखा दिया था हमें कि बैकलिंक्स किस तरीके से दिखते हैं हमें और उनका जो सिंटेक्स होता है वो क्या होता है, वो कुछ इस टाइप से है। बट अगर हम चेक करना चाहते हैं कि ये वाला बैकलिंक डू फॉलो है या ये वाला बैकलिंक नो फॉलो, तो उसको हम किस तरीके से कर सकते हैं। देखो सबसे सिंपल जो तरीका है वो तो ये है कि जो भी लिंक आपको इंटरनेट के ऊपर किसी भी वेब पेज के ऊपर दिखता है उसके ऊपर जाएं आप सिंपली, और वहां पर जाने के बाद आप उस लिंक पर राइट क्लिक करें, इंस्पेक्ट करें। इंस्पेक्ट करने के बाद जब आप उसका कोड देखेंगे, इंस्पेक्ट एलिमेंट करने के बाद जब आप उसका कोड देखेंगे तो वहां पर आपको इस टाइप से कोड दिख जाएगा उस लिंक का। अगर वहां पर आपको relation equal to no follow दिख रहा है, समझ जाइए नो फॉलो बैकलिंक है, और अगर आपको यहां पर कुछ भी नहीं दिख रहा है तो आप समझ जाइए एक डू फॉलो बैकलिंक है। तो बहुत सारी वेबसाइट्स के अंदर, स्पेशली वर्डप्रेस की अगर हम बात करें तो बाय डिफॉल्ट आपको डू फॉलो बैकलिंक जो है वो देखने को मिलता है, बाद में उसको जो है नो फॉलो में कन्वर्ट कर दिया जाता है। तो बहुत सारी जगहों पर आप देखोगे कि आपको यहां पर कुछ भी नहीं देखने को मिलेगा, और इसका मतलब यह है कि ये एक डू फॉलो बैकलिंक है। ये तो डिफरेंस हो गया कि do follow no follow backlinks किस तरीके से दिखते हैं और अगर हमें चेक करना है तो हम किस तरीके से चेक कर सकते हैं। अच्छा, यहीं पर एक दूसरा ऑप्शन भी हमारे पास, आज के टाइम में क्रोम की बहुत सारे ऐसे एक्सटेंशन हैं जिनको आप यूज कर सकते हैं। उस एक्सटेंशंस को अगर आप इंस्टॉल कर लोगे अपने क्रोम ब्राउजर में तो वो एक्सटेंशंस आपको प्रेडिक्ट करके बता देंगे या आपके वेब पेज के ऊपर हाईलाइट करके आपको बता देंगे कि इस पर्टिकुलर पेज के अंदर कितने डू फॉलो बैकलिंक्स है और कितने नो फॉलो बैकलिंक्स है। देखो मैं पर्सनली बहुत ज़्यादा एक्सटेंशंस के ऊपर रिलाई करता नहीं हूं, मुझे बहुत ज़्यादा एक्सटेंशंस को यूज़ करना पसंद है नहीं, क्योंकि वो थर्ड पार्टी एक्सटेंशंस होते हैं और मैं बहुत ज़्यादा थर्ड पार्टी चीज़ों को नहीं यूज़ करता हूँ। जो कुछ फेमस एक्सटेंशंस हैं मैं उन्हीं को यूज़ करता हूँ। और इस टाइप के डू फॉलो नो फॉलो को आइडेंटिफाई करने के लिए बहुत सारे, मतलब बहुत सारे थर्ड पार्टी एक्सटेंशंस आज के टाइम में अवेलेबल हैं। तो मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगा एक्सटेंशंस वाली चीज़ पर्सनली, क्योंकि मैं उसको नहीं यूज करता हूं बहुत ज्यादा। अगर आपको फिर भी यूज करना है तो आप कर सकते हैं, देखो इसमें कोई रिस्क नहीं है, बट फिर भी मेरा ये नेचर है, मैं बहुत ज्यादा थर्ड पार्टी एक्सटेंशंस नहीं यूज करता हूं। तो वो चीज मैं आपको बता रहा हूं कि अगर आप मैनुअली चेक कर सकते हैं तो आप मैनुअली उस चीज को चेक कर लीजिए। अब फंडा ये आता है कि सर ये तो आपने बता दिया कि ये दोनों चीजें दिखती किस तरीके से और हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, ये तो वो बात हो गई, बट आखिर दोनों में डिफरेंस क्या है। देखो ये एक बड़ा ही कॉन्ट्रोवर्शियल टॉपिक है, ठीक है। अब इसको यहां से आप लोग बहुत ध्यान से समझिएगा। देखो एक्चुअली जो बैकलिंक होते हैं उनका काम क्या होता है, जैसे मान के चलते हैं कि ये हमारी एक वेबसाइट है और इसका कोई एक वेब पेज है, मान लिया ये हमारा वेब पेज है और मैंने इसका नाम दिया वेब पेज वन, ये हमारा एक वेब पेज है। अब इसका जो एक बैकलिंक है वो यहां पर मेंशन है, ये मैं मान के चल रहा हूं। एक दूसरा वेब पेज है वेब पेज एक्स, यहां पर एक बैकलिंक मेंशन है और यहां पर ये मैं मान के चल रहा हूं कि ये एक डू फॉलो बैकलिंक, मतलब इस वाले पेज का बैकलिंक यहां पर मेंशन है और ये कौन सा बैकलिंक है भाई, ये एक डू फॉलो बैकलिंक है। तो इस पर्टिकुलर केस में होता क्या है, देखो यहां पर इस पेज के ऊपर दो चीजें आती हैं, एक तो क्रॉलर भी आता है और एक तो यूजर भी आता है। तो यहां पर अगर कोई डू फॉलो बैकलिंक मेंशन है तो वो यूजर यहां पर आएगा, यूजर को लिंक दिखेगा और यूजर इस लिंक से यहां पर हमारी वेबसाइट के ऊपर आ सकता है। ये तो पॉइंट एक हो गया। दूसरा पॉइंट ये है कि जब क्रॉलर इस पर्टिकुलर पेज के ऊपर आएगा और वो देखेगा यहां पर एक बैकलिंक अवेलेबल है, तो वो बैकलिंक को जब स्टडी करेगा तो देखेगा कि ये एक डू फॉलो बैकलिंक है। और डू फॉलो बैकलिंक का मतलब ये होता है कि हम क्रॉलर से बोल रहे हैं कि इसको फॉलो करो, तो वो इसको फॉलो करके इस वाले पर्टिकुलर पेज के ऊपर भी जाएगा, यानी कि वो उसको फॉलो करता है और जो भी लिंक यहां पर मेंशन होता है उस पेज के ऊपर जाकर उस पेज को भी क्रॉल करेगा, उस पेज के भी कंटेंट को रीड करेगा। वहीं पर अगर यहां पर नो फॉलो बैकलिंक होता इसका मतलब यह है कि अगर क्रॉलर आएगा इस नो फॉलो बैकलिंक के ऊपर तो उसको फॉलो नहीं करेगा, वो लिंक तो आइडेंटिफाई कर लेगा, वो अपने डेटाबेस में इस चीज को तो आइडेंटिफाई कर लेगा कि there is a web page WP1 जिसका जो बैकलिंक है वो यहां बना हुआ है, और तभी तो उसको समझ पाएगा ना कि भाई इस पर्टिकुलर Website के कितने डू फॉलो बैकलिंक बने, कितने नो फॉलो बैकलिंक बने। तो ऐसा नहीं कि वो नो फॉलो बैकलिंक को आइडेंटिफाई नहीं कर पाता, वो नो फॉलो बैकलिंक को आइडेंटिफाई कर लेता है कि ये नो फॉलो बैकलिंक है, बट द पॉइंट इज कि वो उसको क्रॉल करके इस पेज के ऊपर जाता नहीं है और इस पेज को इंडेक्स नहीं करेगा। बट यहां पर यह बात गूगल कहता था, ठीक है, इस बात को समझना, गूगल पहले यह कहता था कि भाई क्रॉलर जो है हमारा वो अगर कोई नो फॉलो बैकलिंक को आइडेंटिफाई करता है तो नो फॉलो बैकलिंक का मतलब यह है कि वो उसको फॉलो नहीं करेगा और फॉलो नहीं करने के बाद वो इस पेज के ऊपर नहीं जाएगा। बट गूगल ये भी कहता है कि in most of the cases ऐसा होता है, मोस्ट ऑफ द केसेस में ऐसा होता है कि वो फॉलो नहीं करता है, बट कुछ केसेस में वो फॉलो भी कर सकता है। इसलिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है इस बात को समझने में कि नो फॉलो बैकलिंक्स को गूगल फॉलो करता है या नहीं फॉलो करता है। गूगल का क्या कहना है कि मेजर केसेस में हम नो फॉलो बैकलिंक्स को फॉलो नहीं करते, अगर नो फॉलो बैकलिंक्स हैं तो उसको फॉलो करके हम नहीं जाएंगे, बट फिर भी हमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन इस Website के बारे में, इस Website के बारे में, इस Website के कंटेंट के बारे में, इस Website के कंटेंट के बारे में, इस बैकलिंक के थ्रू हमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिल जाती है जिसको हम हिंट की तरीके से यूज कर लेते हैं, जिसकी वजह से हम इस पेज को बाद में क्रॉल कर सकते हैं। बात समझ में आ रही है, हम इस पेज को बाद में क्रॉल कर सकते हैं। बट इनिशियली जो मेजर चीज है वो ये है कि भाई ज्यादातर केसेस में हम नो फॉलो बैकलिंक्स से किसी भी पेज को क्रॉल नहीं करते। अब यहां पर बात समझने की कोशिश करो, ये केवल एक ही बात हुई है कि गूगल का क्रॉलर उसको क्रॉल करेगा या नहीं करेगा, बट जैसा मैं बताया आपको कि गूगल का अब आज के टाइम में ये मानना है कि नो फॉलो बैकलिंक से भी हमें कुछ सिग्नल्स मिलते हैं, हमें कुछ हिंट्स मिलती हैं, तो उसके बेसिस पर भी वो उस पेज तक पहुंच सकता है, ठीक है। बट मेजरली वो क्या बोलता है कि मेजरली हम उसको क्रॉल नहीं करते, ठीक है। तो ये एक पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट ये होता है कि अगर कोई भी लिंक किसी भी वेब पेज के ऊपर डू फॉलो लिंक होता है, इसका मतलब क्या है? देखो इसका दूसरा जो पॉइंट है वो ये निकल के आता है। मान लिया यहीं पर मैं उसी केस को बना रहा हूं, यहां पर हमारी Website 1 है या वेब पेज 1 है और यहां पर हमारे पास एक दूसरा पेज है जिसके ऊपर इसका जो बैकलिंक है वो प्रेजेंट है और ये बैकलिंक जो है वो डू फॉलो है। तो एक तो ये बात हो गई कि इसको क्रॉल करेगा या नहीं करेगा, एक तो ये चीज हो गई। दूसरी चीज ये हो गई कि भाई मान के चलो आप कि इस पेज की भी अपनी कुछ अथॉरिटी है। अथॉरिटी का मतलब यहां पर हो गया इस पेज की भी अपनी कुछ वैल्यू है, इसी को हम लोग बोलते हैं इस पेज का भी अपना कुछ लिंक जूस है, इसी को हम लोग बोलते हैं इस पेज की अपनी कुछ पेज अथॉरिटी है। कुछ भी आप बोल लो, यहां पर हम सीधे से बात यह कर रहे हैं कि इस पेज की अपनी कुछ वैल्यू है। फाइन, अगर कोई डू फॉलो बैकलिंक यहां पर प्रेजेंट होता है तो इसके साथ ये वैल्यू भी यहां से यहां ट्रांसफर होती है, ठीक है, वो वैल्यू भी यहां ट्रांसफर होती है। बट अगर ये नो फॉलो है तो इन दैट पर्टिकुलर केस यहां से यहां कोई वैल्यू ट्रांसफर नहीं होगी। अब डिफरेंस इसका समझते हैं कि इसका मतलब क्या है, वैल्यू ट्रांसफर होने का मतलब क्या है। देखो यहां पर मान के चलते हैं दो ट्रेनर्स हैं, ठीक है, दो ट्रेनर्स हम मान के चलते हैं, एक नया ट्रेनर है और एक बहुत ही पुराना ट्रेनर है, बहुत ही सीनियर ट्रेनर है, ठीक है। ये एग्जाम्पल लेकर एक स्टूडेंट आता है, उसको एक नया ट्रेनर जो है वो रिकमेंडेशन देता है, उसको एक नया ट्रेनर रिकमेंडेशन देता है कि भाई ये एक स्टूडेंट एक अच्छा स्टूडेंट है, फाइन। तो अब बात इस बात को समझो कि वो एक नया ट्रेनर भी उसको रिकमेंडेशन दे रहा है, एक पुराना ट्रेनर भी उसको रिकमेंडेशन दे रहा है। अब किसकी रिकमेंडेशन ज्यादा वैल्यूएबल होगी, किसकी रिकमेंडेशन ज्यादा पावरफुल मानी जाएगी उस स्टूडेंट के लिए? आप बोलोगे कि वो जो पुराना वाला ट्रेनर है, पुराना वाला टीचर है, उसकी रिकमेंडेशन ज्यादा अच्छी मानी जाएगी क्योंकि वो पुराना है, उसने अच्छे तरीके से उसको समझा होगा और वो एक एक्सपीरियंस्ड बंदा है, इसलिए हम उसकी रिकमेंडेशन मानेंगे। सेम चीज यहां पर भी होती है। मैं मान के चल रहा हूं कि अगर ये वेबसाइट ज्यादा पुरानी वेबसाइट है तो इसकी अपनी जो अथॉरिटी है वो काफी अच्छी होगी। तो अगर हमें किसी बहुत अच्छी वेबसाइट से बैकलिंक मिलता है जिसकी अपनी अथॉरिटी बहुत ज्यादा है, जो हमारी ही वेबसाइट की निश में, मतलब अगर मैं कंटेंट के रिस्पेक्ट में बात करूं तो अगर मैं Digital Marketing के अराउंड कंटेंट बनाता हूं तो यहां पर भी जो कंटेंट है वो Digital Marketing के अराउंड कंटेंट है। इस पेज पे भी Digital Marketing के अराउंड है, इस पे भी, या इस पे भी Digital Marketing के अराउंड है, यहां पर भी आईटी एजुकेशन के अराउंड है, ठीक है। तो निश है, सिमिलर निश है, सिमिलर टाइप ऑफ कंटेंट है। इन दैट पर्टिकुलर केस अगर ये काफी पुरानी वेबसाइट है और यहां से ये लिंक क्या है, लिंक तो एक तरीके का रेफरेंस ही है ना, लिंक तो एक तरीके का रेफरल ही है। तो यहां से अगर हमें लिंक मिलता है तो यहां से इस लिंक की वजह से, क्योंकि ये इस पुरानी वेबसाइट पे है, इसकी कुछ वैल्यू जो है वो यहां ट्रांसफर होती है। बट नो फॉलो बैकलिंक्स के केस में वो वैल्यू यहां ट्रांसफर नहीं होती। मतलब नो फॉलो में आपको लिंक तो यहां मिल गया, क्रॉलर आ भी गया, देख भी लिया, आइडेंटिफाई भी कर लिया, एक लिंक है, ठीक है, उसको फॉलो भी नहीं करेगा। बट यहां पर जो डू फॉलो होगा उससे इस पेज की जो वैल्यू है वो भी यहां ट्रांसफर होगी। मतलब मैं बोल रहा हूं कि देखो मैंने इसको रेफरेंस भी दिया और साथ ही साथ मैं इसकी सिफारिश भी लगा रहा हूं। बात समझ में आया? तो that is actually do follow. तो डू फॉलो में क्या आपको समझ में आया? दो चीजें कि एक तो वहां से क्रॉलिंग हो सकती है। क्रॉलिंग मतलब किसकी? यहां पर अगर डू फॉलो है तो डू फॉलो के ऊपर जब क्रॉलर जाएगा तो जिस भी पेज का लिंक होगा उस पेज तक चला जाएगा वो क्रॉलर, तो क्रॉलिंग हो सकती है। सेकेंड चीज, यहां से जो लिंक जूस है वो पास होता है। ये दो इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं with regards to do follow. अभी उस पर हम लोग बाद में बात करेंगे कि भाई डू फॉलो हमें बनाने चाहिए या नो फॉलो बनाने चाहिए, कितने डू फॉलो बनाने चाहिए, कितने नो फॉलो बनाने चाहिए, कैसे बनाने चाहिए, वो सब अलग मुद्दा है। पहले तो ये समझ लेते हैं कि डू फॉलो नो फॉलो में डिफरेंस क्या होता है। अब सवाल ये आता है सर क्या ये शुरुआत से ही गूगल ने इस टाइप से बनाया हुआ था कि जितने भी लिंक्स बनेंगे वो या तो डू फॉलो होंगे या तो नो फॉलो होंगे? नहीं, ऐसा नहीं। शुरुआत में जितने भी लिंक्स थे वो डू फॉलो लिंक्स थे। अभी जैसे मैंने आपको बताया कि एक पेज से एक पेज से अगर यहां पर दूसरे पेज के ऊपर डू फॉलो लिंक पहुंच जाता है, ये वाला जो लिंक है वो डू फॉलो पहुंच जाता है और ये काफी पावरफुल Website है, तो यहां से जो इसका लिंक जूस है या जो इसकी लिंक वैल्यू है या इस पेज की जो अथॉरिटी है उसका भी एडवांटेज इस पेज को मिलता है, जो कि रैंकिंग में अल्टीमेटली हेल्प करेगा। ये बात समझ में आ गई हमें, ठीक है। अब एक बात समझो, ये एक वेब पेज है, इसके ऊपर कोई एक कमेंट का सेक्शन है और मैं आया यहां पर और मैंने अपना कमेंट यहां पर डाल दिया। मेरी Website बहुत वाहियात Website है, पुअर Website है, कंटेंट अच्छा नहीं है, स्पैमी टाइप की Website है, और मैं आता हूं यहां पर एक बहुत ही पावरफुल वेब पेज है, उसके नीचे एक कमेंट का सेक्शन है, या फिर बहुत ही पावरफुल यहां पर एक ब्लॉग है, उसके नीचे क्या है, एक कमेंट का सेक्शन है। बड़ी आराम से मैं आता हूं और कमेंट के सेक्शन में अपना बैकलिंक यहां पर चिपका देता हूं, और बाय डिफॉल्ट क्योंकि वो बैकलिंक अगर मैं मान के चलता हूं कि नो फॉलो का एग्जिस्टेंस ही नहीं है, नो फॉलो है ही नहीं दुनिया में, तो वो वाला जो बैकलिंक है वो हमारा कौन सा बैकलिंक बन जाएगा, डू फॉलो। तो इसने क्या मुझे रेफरेंस दिया अपनी तरफ से? नहीं, मेरी Website स्पैमी Website है, फिर भी मैं जाकर एक अच्छी Website से बैकलिंक बनाकर ले आ रहा हूं। और ये चीज लोगों को समझ में आने लगी कि ऐसे ना अथॉरिटी Website से बैकलिंक्स लिया जा सकता है। तो क्या गूगल कोई एक्शन नहीं लेगा? क्योंकि अगर अथॉरिटी Website से बैकलिंक ले लेंगी इस टाइप की Website जो स्पैमी Website है, जो क्वालिटी Website नहीं है, जो अच्छी Website नहीं है, तो ये तो सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस में रैंक कर जाएंगी ना, सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस में रैंक कर जाएंगी, क्योंकि बैकलिंक्स की वजह से रैंक हो जाएंगी। अगर ये रैंक हो जाएंगी तो क्या ये रैंकिंग जस्टिफाइड है? क्या ये रैंकिंग सही है? नहीं, ये रैंकिंग सही नहीं है। तो गूगल इसके लिए कुछ एक्शन लेगा। तो गूगल ने वही एक्शन लिया 2005 के अराउंड, जब गूगल को समझ में आने लगा कि इस टाइप की बहुत सारे जो कमेंट स्पैमिंग है ये सारी चीजें शुरू हो गई हैं, जिससे कि जो एसईआरपी है वो करप्ट हो रही है और वहां पर बहुत सारे स्पैमी वेबसाइट्स भी रैंक हो रही हैं। और वो इसलिए रैंक हो रही क्योंकि उन्होंने जुगाड़ करके हाई क्वालिटी वाली Website के ऊपर जाकर जो है वो कमेंट स्पैम के थ्रू बैकलिंक बना लिया था, इसलिए वो रैंक हो रही। तो गूगल ने कहा देखो भाई एक काम करते हैं हम लोग, अब एक और टाइप का जो बैकलिंक एट्रीब्यूट है वो हम लेकर आ जाते हैं, which is actually no follow tag. तो नो फॉलो टैग कब इंट्रोड्यूस हुआ, दिन तारीख की बात करें 2005 में, किस लिए? ताकि वो स्पैम बैकलिंक से फाइट किया जा सके। तो ये रीजन था नो फॉलो बैकलिंक्स के आने का, ठीक है। ये सारी जो चीजें आज के टाइम में अगर आप जाते हैं और इन सब जगहों पर अपना बैकलिंक्स बनाते हैं, इन दैट पर्टिकुलर केस आपका जो बैकलिंक होगा वो बाय डिफॉल्ट ही जो आपका बैकलिंक होगा वो नो फॉलो होगा। मतलब ब्लॉग के कमेंट्स के सेक्शन में आप बना के देख लीजिएगा, जब बहुत सारे ब्लॉग सेक्शन पे जाइए आप और वहां पर जो लोगों ने कमेंट किया हुआ है उनको आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा, मतलब उनके जो लिंक्स हैं उनको अगर आप इंस्पेक्ट करेंगे तो आप समझ जाएंगे कि वो नो, वो नो फॉलो है। सोशल मीडिया से अगर आपको लिंक्स मिल रहे हैं, लिंक्स जो यूजर जनरेटेड कंटेंट होता है, जैसे अगर मैं बात करूं रिव्यूज की, रिव्यूज इज यूजर जनरेटेड है ना। जैसे ये Website है, और इस Website के ऊपर कोई प्रोडक्ट है या कोई सर्विस है और उसके अगर मैं रिव्यूज यहां पर सबमिट कर रहा हूं तो रिव्यूज क्या Website ओनर सबमिट करता है? नहीं, ये तो यूजर जाकर सबमिट करता है। तो which is actually called as user generated content. तो जितना भी यूजर जनरेटेड कंटेंट होता है that comes under the no follow, ठीक है। जैसे यहां पर फोरम पोस्ट मैंने एग्जांपल भी लिखा हुआ है, they are generally no follow. तो अभी डिफरेंस समझ में आ गया कि do follow क्या है और नो फॉलो क्या है। देखो मैंने पहले भी आपको बताया था कि ये मुद्दा थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल है, बट एक बात मैं आपको स्टार्टिंग में ही क्लियर कर देता हूं, एक अच्छी बैकलिंक प्रोफाइल के लिए do follow as well as no follow दोनों की जरूरत पड़ती है। ये मत सोच लेना कि do follow वैल्यूएबल होते हैं तो केवल इन्हीं की जरूरत पड़ेगी, बिल्कुल वैल्यूएबल होते हैं, 200% ये बात सच है कि do follow backlinks no follow backlink से काफी वैल्यूएबल होते हैं, इनकी वैल्यू ज्यादा होती है। बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप केवल और केवल do follow backlinks ही बनाते जाओगे, नो फॉलो नहीं बनाओगे। ये बात अभी से दिमाग में रख लो। वो एक अलग बात है कि do follow no follow में डिफरेंस क्या है, कैसे दिखते हैं, कब इंट्रोड्यूस हुए, वो एक अलग चीज है, फाइन। इसके बाद एक मैं आपको यहां पर गूगल का जो सर्च सेंट्रल ब्लॉग है उसकी मैं दो चार लाइनें आपको यहां पर दिखाना चाहता हूं, क्योंकि जो लोग ये बोलते हैं कि गूगल जो है वो नो फॉलो बैकलिंक्स को बिल्कुल इग्नोर करता है। कई बार आप ये भी देखोगे, हो सकता है अगर आप बहुत पुराने ब्लॉग्स को पढ़ रहे होगे तो आप देखोगे कि गूगल जो नो फॉलो बैकलिंक्स होते हैं वो यहां पर मेंशन है बहुत सारे ऐसे ब्लॉग्स के ऊपर कि गूगल के नो फॉलो बैकलिंक्स को कंप्लीटली इग्नोर कर देता है, ना उनकी कोई SEO वैल्यू है, ना उनका कोई एडवांटेज है, कुछ भी नहीं, मतलब ऐसा समझ लो दुनिया में है ही नहीं वो, उनका कोई अपना एग्जिस्टेंस ही नहीं है। ये शुरुआत में था, देखो ये शुरुआत में था, बट बाद में गूगल को रियलाइज हुआ कि नहीं भाई नो फॉलो बैकलिंक्स भी होते हैं, हर कोई do follow backlinks नहीं देता या हर Website के ऊपर केवल और केवल do follow backlinks हो, ऐसा नहीं है, नो फॉलो बैकलिंक्स का भी एग्जिस्टेंस है। तो गूगल कहता है भाई नो फॉलो बैकलिंक्स भी अगर एग्जिस्ट कर रहे हैं तो इनसे क्या हम कुछ इंफॉर्मेशन नहीं ले सकते? ले सकते, कुछ हिंट नहीं ले सकते? ले सकते, और उन इंफॉर्मेशन को, उस हिंट को अगर जरूरत पड़ी उस Website की रैंकिंग में यूज करने की, तो गूगल के सिस्टम्स एल्गोरिदम्स उसको यूज करेंगे। बात समझ में आई? अब आ जाते हैं ये जो दो चार लाइनें लिखी हुई है गूगल की, और ये जो मैंने लाइन उठाई है गूगल के ही एक ब्लॉग से निकाली हुई है मेरी लाइन, और ये जो आर्टिकल था ये 2019 का था, कोई बहुत ज्यादा पुराना है नहीं। अब यहां पर देखो क्या लिखा हुआ है, when no follow was introduced, Google would not count any link marked this way as a signal to use in our search algorithm. Starting में नहीं था, this has now changed, यही मैं बताना चाह रहा था आप लोगों को, this has now changed, ये इंपॉर्टेंट है। All the link attributes sponsored, UGC and no follow are treated as hints about which links to consider or exclude within search. बात समझ में? मतलब सर्च का एल्गोरिदम या गूगल का एल्गोरिदम इनको एज हिंट्स लेता है, कंप्लीटली इग्नोर नहीं करता है। और किसी भी चीज को आप थोड़ा सा दिमाग लगा के खुद ही समझने की कोशिश करो, किसी भी चीज को अगर गूगल का एल्गोरिदम कंसीडर कर रहा है। तो गूगल का एल्गोरिथम अगर किसी भी चीज को कंसीडर करेगा तो उसके बेसिस पर कोई ना कोई चीज तो इफेक्ट होगी ना। तो इसका मतलब नो फॉलो भी कुछ हद तक चीजों को इफेक्ट कर सकते हैं। फाइन, इसके बाद क्या लिखा है, we will use this hint along with other signals as a way to better understand how to appropriately analyse and use links within our system. तो I believe अभी आपको बात समझ में आ गई होगी। इतनी कहानी का अगर मैं सार बताने की कोशिश करूं तो वो ये है, डू फॉलो बैकलिंक्स होते हैं, नो फॉलो बैकलिंक्स होते हैं। Do follow generally valuable backlinks होते हैं, बट नो फॉलो को इग्नोर नहीं कर सकते। गूगल का भी आज मानना है कि गूगल भी नो फॉलो बैकलिंक्स को एज हिंट्स लेता है। वो एक अलग बात है कि जब हम नो फॉलो बैकलिंक्स बनाएंगे तो हम देखेंगे कॉन्टेक्चुअल बैकलिंक्स ही हमारे बने, क्वालिटी बैकलिंक्स ही बने, नो मैटर वो डू फॉलो या नो फॉलो, एक अलग बात है, बट सही बैकलिंक्स बने। मतलब स्पैमी Website पे आप बैकलिंक्स ना बना दो, अब पता चला नो फॉलो ही बैकलिंक्स आप बना रहे हो बट स्पैमी Website पे बना रहे हो तो तो बैकफायर कर ही जाएगा। फाइन, आगे बढ़ते हैं हम लोग। कुछ और इंटरेस्टिंग चीज, यहां पर एक डेटा है जो कि एक ब्लॉग से ली गई है, कुछ एनालिसिस है जो लोगों ने करी हुई है। यहां पर एक एनालिसिस है, उन्होंने ये कहा कि हमने हमारी Website के ऊपर बहुत सारे नो फॉलो बैकलिंक्स बनाए, बहुत सारे नो फॉलो बैकलिंक्स बनाए। अब जब हमने बहुत सारे नो फॉलो बैकलिंक्स बनाए तो हमारी रैंकिंग कुछ ही टाइम में 19 से लेकर 1 पे पहुंच गई। मतलब 19 पे जो उनका कीवर्ड जो रैंक कर रहा था वो सीधे सीधे पहुंच गया पोजीशन नंबर 1 पे। अब इसको क्या कहा जाए, देखो ये जो लिया गया है ये लिया गया है बैकलिंको से, ठीक है, बैकलिंको के एक आर्टिकल से लिया गया। अब इसको आप क्या कह सकते हो भाई, ये बात तो प्रूवन है भाई, यहां पर वो ऑथर बोल रहा है या वहां पर जो जिसने भी एक्सपेरिमेंट किया वो बोल रहा है कि जब मैंने एक्सपेरिमेंट किया, मैंने बहुत सारे नो फॉलो बैकलिंक्स बनाए तो मैंने देखा कि मेरी रैंकिंग इंप्रूव हुई। इसका मतलब हो सकता है नो फॉलो बैकलिंक्स को गूगल डायरेक्टली नहीं कंसिडर करता है, और जो हिंट्स वाला पॉइंट था उसके बेसिस पर गूगल नो फॉलो बैकलिंक्स के बेसिस पर भी आपकी Website को कुछ वैल्यू एसोसिएट कर देता है। नो फॉलो बैकलिंक्स डायरेक्टली जिस Website के ऊपर मेंशन है वहां से वैल्यू आपकी Website के ऊपर नहीं ले जाते हैं, बट गूगल ये तो आइडेंटिफाई कर लेगा ना कि इस Website को 100 नो फॉलो बैकलिंक्स मिले या 200 नो फॉलो बैकलिंक्स मिले, तो उसके बेसिस पे जो एडवांटेज आपकी Website को मिलना है वो तो मिलेगा, और जो भी एडवांटेज आपको मिलेगा मे बी वो एडवांटेज आपको इनडायरेक्टली आपकी रैंकिंग में अफेक्ट करे। तो अगर आप मेरे से पूछो सीधा सीधा क्वेश्चन कि क्या sir no follow backlinks ranking को इफेक्ट कर सकते हैं, इसका सीधा सीधा जवाब क्या है? इन सम सिचुएशंस, है ना। इसका सीधा सीधा सवाल जवाब क्या है कि इन सम सिचुएशन, ऐसा नहीं कि हमेशा वो रैंकिंग को इन्फ्लुएंस करेंगे, बट इन सम सिचुएशंस वो कर सकते हैं, जैसे यहां पर हमको देखने को मिला। एक और एक्सपेरिमेंट जो है वो भी ब्लॉग से निकाला गया यहां पर, ठीक है, और ये भी आपको काफी कंफ्यूज करेगा। देखो यहां पर सर्वे मंकी ने एक्सपेरिमेंट किया और उन्होंने बताया कि हमने अपने 404 के ऊपर एक लिंक लगा दिया, एक लिंक लगा दिया और ये नो फॉलो लिंक था, और ये नो फॉलो लिंक था और ये किसी पेज के ऊपर जाता था। भाई ये लिंक है ना तो किसी पेज का लिंक होगा, तो मान लिया ये पेज 1 के ऊपर जाता था, ये कहना है सर्वे मंकी का। उन्होंने कहा जैसे ही मैंने ये लिंक यहां पर नो फॉलो लिंक मेंशन किया, गूगल का क्रॉलर इस पेज के ऊपर आया, ये वाला पेज भी मेरा इंडेक्स हो गया।
अब यहां पर समझो, ये वाला पेज भी मेरा इंडेक्स हो गया, इसका मतलब गूगल ने इस वाले लिंक को फॉलो किया, तो फिर काहे का नो फॉलो। इसका मतलब गूगल कुछ सिचुएशंस में, कुछ कंडीशंस में जो हमारे नो फॉलो बैकलिंक्स हैं उनकी भी बहुत सारी इंफॉर्मेशन या वहां से भी बहुत सारी चीजों को वो पिक करता है और उसके बेसिस पर बहुत सारी चीजें करके देता है। फाइन, तो अभी आपको क्लियर हो गया। तीसरा एक और चीज समझ लो यहां पर, यह भी एक बहुत ही पुरानी आरएफ की केस स्टडी है जिसको मैंने आरएफ के ब्लॉग से निकाला हुआ है, ठीक है। यहां पर आरएफ क्या कह रहा है कि हमने कुछ को रिलेशनशिप बैठाई। देखो इन्होंने कहा कि जो नंबर ऑफ बैकलिंक्स थे किसी भी Website के ऊपर, इनके पास तो बहुत सारी डेटा है ना, थोड़ी बहुत तो डेटा है नहीं, तो इन्होंने कहा कि जो नंबर ऑफ बैकलिंक्स थे उसके हिसाब से जो हमारी रैंकिंग बन रही है वो ये बन रही है। मान के चलते देखो 0.2793 की रैंकिंग का स्कोर, ये समझ लो ऐसे कि रैंकिंग का स्कोर बन रहा है हमारा ये किसकी वजह से, टोटल नंबर ऑफ बैकलिंक्स की वजह से। अब ध्यान से समझना, number of do follow backlinks की वजह से जो हमारा स्कोर बन रहा है वो बन रहा है 0.2576। तो हमारी रैंकिंग का जो स्कोर है वो टोटल बैकलिंक्स का तो ये स्कोर है, डू फॉलो बैकलिंक्स का स्कोर ये है। तो केवल अगर डू फॉलो बैकलिंक्स ही वैल्यू कैरी करते तो जितना डू फॉलो बैकलिंक्स का स्कोर है उतना ही तो टोटल होना चाहिए, नो फॉलो जीरो होना चाहिए। भाई टोटल बैकलिंक्स किससे मिलके बने हुए हैं, नो फॉलो से प्लस डू फॉलो से। तो अगर मैं कह रहा हूं टोटल बैकलिंक का जो स्कोर है वो 0.2793 है, तो नो फॉलो अगर कुछ वैल्यू नहीं कैरी करते तो इसको जीरो कर दो, तो डू फॉलो बाय डिफॉल्ट यही होना चाहिए ना 2793, है ना, समझ में आने वाली बात है। बट ये है नहीं, ये कह रहा है कि ये इससे कुछ कम है, कितना कम है ये बता रहा है 0.2576 है। अगर ये भाई साहब 0.2576 है तो बाकी का कहां गया, बाकी का नो फॉलो में डेफिनेटली कैलकुलेट हुआ होगा, तब तो टोटल ये पहुंच रहा है। बात समझ में आई? इसका मतलब भाई साहब सारे एक्सपेरिमेंट्स किस तरफ इशारा कर रहे हैं कि नो फॉलो बैकलिंक्स में भी कुछ वैल्यू होती है। तो तीन चार मुद्दे हमारे क्लियर हो गए कि बैकलिंक्स के दो टाइप होते हैं, डू फॉलो नो फॉलो, दोनों ही इंपॉर्टेंट है, इसमें कोई डाउट नहीं है कि डू फॉलो जबरदस्त टाइप्स ऑफ बैकलिंक्स होते हैं, लेकिन इसमें भी कोई डाउट नहीं है कि नो फॉलो बैकलिंक्स भी SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ एडवांटेज हमें देते हैं, प्रूवन है बहुत सारे एक्सपेरिमेंट से। फिर भी क्योंकि गूगल इसके ऊपर बहुत ज्यादा डिटेल में कभी बात करता नहीं है, कोई ऐसी चीज नहीं मिली गूगल की तरफ से जो बहुत ज्यादा डिटेल्ड हो, ठीक है, नो फॉलो और डू फॉलो के लिए, इसलिए लोगों ने या जो बड़े-बड़े ब्लॉग्स हैं, जो बड़े-बड़े जिनके पास डेटा है, जैसे आरएफ, आरएफ का टूल बहुत ही पॉपुलर टूल है, एसईएमरश की बात करें बहुत पावरफुल टूल है, तो इन टूल के पास बहुत सारी डेटा है, ये, ये रोज हजारों लाखों करोड़ों वेबसाइट्स को क्रॉल करते रहते हैं, तो इनके पास बहुत सारी डेटा है, तो उसके बेसिस पर उसकी कोरिलेशंस बनाकर, उसके परम्यूटेशंस कॉम्बिनेशंस बनाकर, उस डेटा की एनालिसिस करके ये हमें इस टाइप की कुछ एनालिसिस दे सकते हैं। तो हम लोग भी इसी चीज पे निर्भर करते हैं, क्योंकि हमारे पास कोई ऐसा टूल नहीं है, ऐसा सॉफ्टवेयर नहीं है जो हजारों वेबसाइट्स को या लाखों वेबसाइट्स को रोज जो है वो क्रॉल कर सके, उनको स्टडी कर सके कि अच्छा ये 500 वेबसाइट्स में डू फॉलो बैकलिंक्स का परसेंटेज इतना था तो ये 500 वेबसाइट्स की रैंकिंग इतनी ऊपर थी, या नो फॉलो बैकलिंक्स का परसेंटेज इतना था तो उसकी रैंकिंग इतनी डाउन थी। There are so many factors, और इतने सारे फैक्टर्स के बेसिस पर एनालिसिस कर पाना पर्सन की बात नहीं है, ये कोई मैनुअली होने वाला काम नहीं, ये सॉफ्टवेयर के थ्रू हो सकता है। उसमें भी बहुत सारे वेरिएबल्स हैं, तो इन्होंने बहुत सारे वेरिएबल्स के बेसिस पर ये कुछ कोरिलेशन टाइप की निकाली, जिससे हमें तीन चार चीजें जो अभी मैंने आपको बताई वो सारी चीजें क्लियर हो गई। तो मुद्दा ये है, एक हेल्दी बैकलिंक प्रोफाइल में डू फॉलो और नो फॉलो बैकलिंक्स दोनों ही होते हैं। अगर कोई ये कहता है आपसे कि केवल केवल do follow do follow do follow ही बनाते रहो तो भी क्वेश्चन मार्क है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और भी चीजें हैं जो आपको समझ में आएंगी। अब ठीक है, जब इस बात पे भी हम एग्री कर गए कि डू फॉलो बैकलिंक ही पावरफुल बैकलिंक है, अगर मैं इसको नो फॉलो से कंपेयर करूं तो डू फॉलो ज्यादा पावरफुल है, तो क्यों नहीं सर, क्यों नहीं केवल डू फॉलो, आखिर नो फॉलो क्यों? देखो सबसे पहली बात लिंक डाइवर्सिटी। गूगल को यह पसंद नहीं है कि आपको केवल डू फॉलो बैकलिंक मिल जाए, ठीक है, ये पसंद नहीं है। मतलब अगर कोई स्टूडेंट है, वही स्टूडेंट वाला एग्जाम्पल लेते हैं, बड़ा मजेदार एग्जाम्पल होता है वो। अगर कोई स्टूडेंट है और 500 लोगों से पूछा गया कि कैसा स्टूडेंट है, 500 के 500 लोग कह रहे हैं बहुत अच्छा स्टूडेंट है, बहुत अच्छा स्टूडेंट है, बहुत अच्छा स्टूडेंट, तो सामने वाले को भी ना थोड़ा सा डाउट हो जाएगा कि यार ऐसा क्या चक्कर है कि 500 के 500 लोग ना इसके फेवर में, एक बंदा भी कोई कुछ नहीं बोल रहा है, तो वो नेचुरल नहीं लगेगा, स्क्रिप्टेड टाइप का लगेगा ना कि सब कुछ अच्छा ही अच्छा बताया जा रहा है। तो इसलिए जो आपकी लिंक डाइवर्सिटी है वो नेचुरल होनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपको डू फॉलो ही डू फॉलो मिलते जा रहे हैं या आपको नो फॉलो ही नो फॉलो मिलते जा रहे हैं। तो लिंक डाइवर्सिफाइड होना चाहिए। It can bring good traffic. अगर मैं नो फॉलो के बेनिफिट की बात करूं, देखो जैसे कोरा पे तुमने बैकलिंक बना दिया, ठीक है, तो कोरा पे बैकलिंक कैसा बनेगा? नो फॉलो बनेगा। क्यों? क्योंकि सोशल मीडिया की तरीके से है। बट कोरा के ऊपर अगर कोई मेरा आंसर रैंक कर गया ना मेरे भाई कोरा के ऊपर, तो इन दैट पर्टिकुलर केस बहुत सारा ट्रैफिक ना वहां से हमारी वेबसाइट के ऊपर आ जाएगा। तो ये भी तो एक एडवांटेज है। क्या एक अच्छा ट्रैफिक अगर आपकी वेबसाइट के ऊपर आ रहा है या उस लिंक से एक अच्छा ट्रैफिक सोर्स डेवलप हो गया, तो क्या वो बेनिफिट नहीं है? खाली बेनिफिट वही है कि रैंकिंग हमें मिल जाए, नहीं। तो नो फॉलो बैकलिंक्स एक गुड सोर्स ऑफ ट्रैफिक भी हो सकते हैं। This is point number 2। Point number 3 की बात करते हैं, providing more information about the links nature. जैसे आज के टाइम में जो हमारे नो फॉलो बैकलिंक्स होते हैं, इनमें भी हमारे दूसरे जो एट्रीब्यूट्स हैं वो होते हैं, जैसे स्पॉन्सर्ड का हो गया, यूजीसी का हो गया। तो इससे ना गूगल को और ज़्यादा इंफॉर्मेशन मिल जाती है कि हमारे बैकलिंक का नेचर क्या है, ठीक है। और बैकलिंक स्ट्रैटेजी का एक गुड पार्ट है, जैसे मैंने बताया डाइवर्सिटी, और उसको समझ लो। अगर मैं रेशियो की बात करूं तो 70 टू 75 आप टारगेट करो डू फॉलो और बाकी 20 टू 30 परसेंट या 25 टू 30 परसेंट आप नो फॉलो टारगेट करो। कसम खा के ऐसा नहीं कि यही आप फॉलो करोगे, अगर ये 55 45 भी हो गया तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं, बट डू फॉलो बैकलिंक्स कोशिश करो स्लाइटली ज्यादा हो। अब एक और मजेदार चीज, आप बोलोगे सर मेरा डू फॉलो बैकलिंक्स कम है, आप एनालिसिस करके लाओगे अपनी वेबसाइट की और बोलोगे सर मेरे डू फॉलो बैकलिंक्स जो हैं वो कम है नो फॉलो के कंपैरिजन में, फिर भी मेरी वेबसाइट रैंक कर रही। देखो होता क्या है, आप मेरे पास आओ और मेरे से बोलो सर मेरे 60% मार्क्स आ गए फिर भी मैं क्लास में टॉप कर गया। अब बताओ तो इसका मतलब क्या हुआ कि 61 किसी के नहीं आए थे। तो कहने का मतलब कि आपकी अगर बैकलिंक प्रोफाइल थोड़ी पुअर है, थोड़ी कमजोर है, तो इसका मतलब यह हुआ कि बाकी लोगों की भी बैकलिंक प्रोफाइल कोई बहुत अच्छी नहीं थी। क्योंकि जब आप सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस में जो है कोशिश करते हो अपनी वेबसाइट को रैंक कराने की या अपने वेब पेज को रैंक कराने की, तो बेसिकली आप कॉम्पीट कर रहे होते हो दूसरे लोगों से, तो यहां पर भी कंपटीशन है, फाइन। तो अगर आपकी बैकलिंक की प्रोफाइल थोड़ी सी कमजोर है और तब भी आप रैंक कर गए, विच मींस दैट कि बाकी लोगों की भी बैकलिंक प्रोफाइल कमजोर है। अगर मैं बाकी के फैक्टर्स कांस्टेंट मारूं कि ऑन पेज ऑन पेज भी आपने दमदार किया हुआ है, आ, आपके कॉम्पिटिटर ने भी ऑन पेज दमदार किया हुआ है, अब डिसीजन केवल बैकलिंक के बेसिस पे होगा उस पर्टिकुलर केस में। तो इतने सारे फैक्टर्स होते हैं जिनमें हर एक फैक्टर को स्टडी कर पाना कंपैरेटिवली उतना इजी नहीं होता है। दोस्तों आशा करता हूं कॉन्सेप्ट आपको जरूर समझ में आ गया होगा। डू फॉलो और नो फॉलो में डिफरेंस क्या होता है। गाइस जब कभी भी बैकलिंक्स क्रिएट करने की बात आती है, हमारे पास बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट अप्रोचेज होती हैं जिनकी हेल्प से हम लोग बैकलिंक्स जो है वो क्रिएट कर सकते हैं, या डिफरेंट डिफरेंट Strategies होती है जिसकी हेल्प से हम लोग बैकलिंक्स क्रिएट कर सकते हैं। अब जो different different types of backlinks है ना, इनमें कुछ टाइप ऑफ बैकलिंक्स काफी अच्छे होते हैं, मतलब अगर हम उस स्ट्रैटेजी को या उस टाइप ऑफ बैकलिंक अप्रोच को अगर हम फॉलो कर रहे हैं तो जो बैकलिंक हमें मिलेगा वो क्वालिटी बैकलिंक होगा। कुछ ऐसे बैकलिंक के टाइप हैं जो पहले बहुत ज़्यादा यूज होते थे, but over the period of time जैसे जैसे गूगल ने अपने आप को अपडेट किया, अपने एल्गोरिथम को, सिस्टम्स को अपडेट किया, वो वाले जो टाइप ऑफ बैकलिंक्स हैं उनकी कोई वैल्यू नहीं रह गई, और अगर आज के टाइम में आप उस टाइप के बैकलिंक्स बनाते हो तो वो एज अ स्पैम ही काउंट होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि हमारे पास क्या-क्या अलग-अलग ऑप्शंस हैं या कितने टाइप के बैकलिंक्स हैं जिनको हम क्रिएट कर सकते हैं। फिर आगे हम लोग इस चीज़ को भी देखने वाले हैं किस टाइप से हम लोग प्रैक्टिकली एक-एक बैकलिंक को क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमें सबसे पहले ये समझना होगा कि बैकलिंक को क्रिएट करने की एक्चुअली प्रोसेस क्या है। देखो बैकलिंक का सीधा सा मतलब आपको पता है कि जैसे आपकी कोई पर्टिकुलर वेबसाइट है और मुझे अपनी वेबसाइट का एक बैकलिंक बनाना है, तो मैं आपकी वेबसाइट के ऊपर एक अपना जो लिंक है, हाइपर लिंक जो है, जो भी वेब पेज का हमें बैकलिंक बनाना है या जो भी वेबसाइट का हमें बैकलिंक बनाना है, अगर हमें अपना जो डोमेन है उसी का बैकलिंक बनाना, मतलब होम पेज का अगर बैकलिंक बनाना है, तो वो एज अ हाइपर लिंक मैं आपकी वेबसाइट के ऊपर जो है वो मेंशन कर दूंगा कंटेंट के बीच में, और वहां पर हमारा एक बैकलिंक बन जाएगा। बट बात यह है समझने वाली कि आपकी वेबसाइट का एक्सेस मुझे कैसे मिलेगा। जैसे मैं चाहता हूं अगर आपकी वेबसाइट के ऊपर बैकलिंक बनाना है तो मैं किस तरीके से बना सकता हूं, क्योंकि वो मेरी वेबसाइट तो है नहीं, मेरे पास कोई उसका लॉगिन तो है नहीं कि मैं जाऊंगा एक पेज क्रिएट करूंगा, कंटेंट डालूंगा वहां पर और अपने आप से वहां पर एक बैकलिंक जो है वो क्रिएट कर दूंगा और वो बैकलिंक मेरी वेबसाइट या मेरे वेब पेज को पॉइंट करेगा और हमारा जो बैकलिंक है वो बन जाएगा। ये तो होने वाला है नहीं, दूसरे की वेबसाइट पे किस तरीके से बैकलिंक बनेगा। तो इस बात को समझो, हमारे पास different different types of content हो, जैसे एक फॉर्म ऑफ कंटेंट हो गया हमारा वीडियो, एक फॉर्म ऑफ कंटेंट हो गया पीपीटी, पीडीएफ, एक फॉर्म ऑफ कंटेंट हो गया ब्लॉग, एक फॉर्म ऑफ कंटेंट हो गया रिव्यू, एक फॉर्म ऑफ कंटेंट हो गया कमेंट्स। तो ये सब different different form of content है और बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जो इस टाइप के कंटेंट को एक्सेप्ट करती है। जैसे अगर आप किसी ब्लॉग के ऊपर जाओ तो नीचे आपको कमेंट जो एंटर करने का सेक्शन मिलता है, कमेंट देने का वहां पर सेक्शन मिलता है। तो that is again a form of content, comment भी एक तरीके का कंटेंट ही है। तो आप क्या करते हो, आप एक टाइप ऑफ कंटेंट को पिक करते हो और जो भी वेबसाइट उस टाइप के कंटेंट को एक्सेप्ट कर रही है वो कंटेंट बनाते हो और उस कंटेंट के बीच में अपना जो है लिंक लगाते हो और जाकर वहां पर पोस्ट कर देते हो। तो इस तरीके से हम लोग बैकलिंक्स बनाते हैं। तो अगर हम टाइप्स ऑफ बैकलिंक्स की बात करें, जैसे मैं एग्जांपल के तौर पे बात कर रहा हूं, अगर मैं सबसे पहले मैं बता रहा हूं आपको, जैसे हम अगर गेस्ट पोस्टिंग की बात करते हैं, गेस्ट ब्लॉग पोस्टिंग की बात करते हैं, तो गेस्ट ब्लॉग पोस्टिंग का मतलब ये होता है कि बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स जो ब्लॉग एक्सेप्ट कर रही हैं, है ना, कि हम उनको अपना ब्लॉग लिख कर दें, वो ब्लॉग एक्सेप्ट कर रही हैं, तो वो किस फॉर्म ऑफ कंटेंट को एक्सेप्ट कर रही हैं, ब्लॉग फॉर्म ऑफ कंटेंट को। तो मैं एक सुंदर सा ब्लॉग लिखूंगा, रिसर्च करके किस कीवर्ड वगैरह के ऊपर लिखना है हमें, वो हम रिसर्च करके एक ब्लॉग लिखेंगे, एक वेल ऑन पेज ऑप्टिमाइज्ड एक ब्लॉग लिखेंगे और उसके बीच में हम अपना जो लिंक है वो लगा देंगे और वो ब्लॉग उनकी वेबसाइट के ऊपर जाकर सबमिट कर देंगे, क्योंकि वो उस चीज़ को एक्सेप्ट कर रहे हैं, वो मांग रहे हैं कि आप हमें कंटेंट लिख कर दो। इनसे उसका भी फायदा है, है ना, उन वेबसाइट्स का भी फायदा है, क्योंकि उनको जो है वो प्रिपेयर्ड कंटेंट मिल जाएगा और आपको जो बैकलिंक है वो मिल जाएगा। इसी तरीके से अगर हम ये चाहते हैं कि हमारा एक लिंक जो है वो इन्फोग्राफिक्स वाली वेबसाइट के ऊपर जो है वो पड़ जाए या वहां पर जो है वो मेंशन हो जाए, तो इन दैट पर्टिकुलर केस आपको ऐसी वेबसाइट्स ढूंढनी पड़ेंगी जो इन्फोग्राफिक्स को एक्सेप्ट कर रही हैं। मतलब एक फॉर्म ऑफ कंटेंट जो है आपको वो इन्फोग्राफिक वाला जो फॉर्म ऑफ कंटेंट है वो आपको प्रिपेयर करना पड़ेगा और उस कंटेंट को जब आप उस वेबसाइट के ऊपर पोस्ट करने जाओगे तो उसके साथ साथ आप अपना जो लिंक है वो लगा सकते हो। तो कहने का मतलब यह है कि जब भी हम लोग बैकलिंक क्रिएशन की बात करते हैं ना, उसके साथ कोई ना कोई फॉर्म ऑफ कंटेंट जरूर होता है और इसी के बेसिस पर different different types of backlinks हैं। जैसे मैंने बात बताई आपको कि फोरम बैकलिंक्स हैं, तो वहां पर फोरम टाइप ऑफ कंटेंट जो है, डिस्कशन टाइप ऑफ जो कंटेंट है वो जाएगा वहां पर। इसी तरीके से अगर मैं सोशल मीडिया लिंक्स की बात करूं या प्रोफाइल की बात करूं, सोशल मीडिया प्रोफाइल लिंक्स की बात करूं, तो सोशल मीडिया के ऊपर अकाउंट्स बनाने पड़ेंगे, Facebook, Twitter, जो भी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स हैं और भी बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं, उनके ऊपर अकाउंट बनाने पड़ेंगे, उनके जो प्रोफाइल है उसके अंदर आपको अपना लिंक जो है वो डालना पड़ेगा। तो कहने का मतलब ये है कि जब हम बैकलिंक क्रिएट करने की बात करते हैं तो किस टाइप का बैकलिंक होगा ये इस बात से भी जस्टिफाइड होता है कि आप किस टाइप के कंटेंट के अराउंड जो है वो बैकलिंक बना रहे हैं, किस टाइप के कंटेंट को यूज करके आप जो है वो बैकलिंक क्रिएट करें। इसी के बेसिस पर मैंने यहां पर कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं जो आप देख सकते हो।
ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ बैकलिंक्स है, और भी बैकलिंक्स मैं बताऊंगा आपको, बट अभी आप बेसिक पॉइंट ऑफ व्यू से इन चीजों को समझने की कोशिश करें ताकि आपका बेस स्ट्रांग हो जाए। जो मैंने रेड यहां पर मार्क कर रखा है, आप मान के चलिए आज के टाइम में वो एक अच्छे टाइप ऑफ बैकलिंक नहीं माने जाते हैं। बट अगर मैं अच्छे टाइप ऑफ बैकलिंक की बात करूं तो केवल यही नहीं है कि बस इसी टाइप के बैकलिंक अच्छे नहीं माने जाते। देखो जो अच्छे माने भी जाते हैं, जैसे अगर मैं गेस्ट पोस्ट की बात करूं तो गेस्ट पोस्ट को अगर मैं बोल रहा हूं कि ये एक गुड टाइप ऑफ बैकलिंक है, ये एक good type of backlink strategy है, बट अगर आपने बेकार वेबसाइट के ऊपर बैकलिंक बना दिया या आपने इररिलेवेंट वेबसाइट से बैकलिंक ले लिया तो वही बैकलिंक आपके लिए बेकार हो जाएगा, भले वो guest post type of backlink ही क्यों ना हो। तो बात समझ में आई? तो ऐसा नहीं है कि केवल टाइप ऑफ बैकलिंक के ही बेसिस पे आप बताओगे कि नहीं नहीं ये वाला टाइप ऑफ बैकलिंक अच्छा नहीं है और ये वाला टाइप ऑफ बैकलिंक जो है वो अच्छा है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। टाइप ऑफ बैकलिंक के साथ साथ इस बात पे भी डिपेंड करता है कि आप अपना बैकलिंक जिस वेबसाइट पे बना रहे हो वो वेबसाइट कहीं स्पैमी वगैरह तो नहीं है, वो वेबसाइट ठीक है, वो वेबसाइट जेन्युइन है, उसके ऊपर रेगुलर कंटेंट आ रहा है या नहीं आ रहा है, ठीक है। तो इसके ऊपर भी डिपेंड करता है। तो हो सकता है कि कोई बहुत ही अच्छे टाइप ऑफ बैकलिंक जो है वो आपके केस में बेकार हो जाए क्योंकि आपने उसको एक बहुत ही खराब वेबसाइट के ऊपर बना दिया। तो यहां पर अगर आप देखो, मैं थोड़ी सी गिनती कर लेता हूं, तीन तीन छह तीन नौ दस और छह सोलह एक सत्रह, सेवनटीन टाइप्स ऑफ बैकलिंक्स यहां पर मैंने मेंशन किया। और भी different different types of backlinks होते हैं, बट अभी बेस के लिए जैसे मैंने बताया ये आप समझ लें पहले। सबसे पहला जो टाइप ऑफ बैकलिंक है that is actually link creation using guest posting. को यहां पर दिखा देता हूं इन सभी चीजों को। देखो ये एक वेबसाइट है जो गेस्ट पोस्ट को या गेस्ट ब्लॉगिंग को एक्सेप्ट करती है। ये बोल रहे हैं कि देखो हम Digital Marketing की एक वेबसाइट है, आपको हम कुछ अपने टाइप ऑफ कंटेंट बता दे रहे हैं। जैसे यहां पर अगर आप आओगे, यहां पर इन्होंने मेंशन भी किया होगा कि हम किस टाइप के कंटेंट को एक्सेप्ट कर रहे हैं। यहां पर देखो search engine optimization, social media and paid advertising के अराउंड ये कंटेंट जो है वो एक्सेप्ट करेंगे, ठीक है। तो इस निश में या इस टॉपिक को या इनके रिलेटेड जो टॉपिक है उनसे रिलेटेड अगर आप कोई ब्लॉग लिखेंगे, ठीक है, ब्लॉग लिखें जो ये इन्होंने गाइडलाइंस मेंशन करी यहाँ पर, जैसे your submitted content should be of high quality, वो कहीं से आपने चुराया ना हो, ठीक है, उस टाइप की कुछ गाइडलाइंस है, बेसिक सी गाइडलाइंस है, उनको अगर आप फॉलो करके एक ब्लॉग कंटेंट लिखेंगे और उसके बाद आप इनको वो ब्लॉग कंटेंट देंगे कि भाई हम आपकी वेबसाइट के ऊपर ये कंटेंट पब्लिश करना चाहते हैं, तो डेफिनेटली उसके बदले ये आपको एक बैकलिंक देंगे। और ये यहाँ कहीं इनकी पॉलिसी में भी होगा। अगर आप देखो यहाँ पर देखो, only include non promotional links to relevant sources, maximum two three links in the content body, आप उसको यूज कर सकते हो, ठीक है। कहीं कहीं पर ये मेंशन कर देते हैं कि हम डू फॉलो बैकलिंक देंगे या नो फॉलो बैकलिंक देंगे, बट ज़्यादातर हो सकता है ये डू फॉलो ही बैकलिंक्स दे, बट आप जब इनसे डिस्कशन करेंगे, कम्युनिकेशन करेंगे इन दैट पर्टिकुलर केस, आप ये बात भी क्लियर कर लीजिएगा कि ये डू फॉलो देंगे या नो फॉलो देंगे।
तो these are the one type of backlinks जो हम लोग क्रिएट कर सकते हैं कि हम ऐसी वेबसाइट्स को ढूंढें अपनी निश में। जैसे मैं अगर न्यूट्रिशन सेल करने वाली कोई अगर मैं वेबसाइट हूं तो मैं कहां पर अपना बैकलिंक बनाऊंगा, मैं ऐसी वेबसाइट ढूंढूंगा जो हेल्थ से रिलेटेड, फिटनेस से रिलेटेड कंटेंट लिखते हो, ब्लॉग लिखते हो या ब्लॉग पोस्ट को एक्सेप्ट कर रहे हो। मैं ऐसी वेबसाइट ढूंढूंगा और उन वेबसाइट के ऊपर मैं जाकर अपनी ब्लॉग पोस्ट करूंगा। अब मैं हूं न्यूट्रिशन वाला, मैंने कर दिया जाकर लेट से डांस वाली वेबसाइट के ऊपर गेस्ट ब्लॉगिंग, तो वो रिलेवेंसी जो है वो गड़बड़ हो गई। अब आप बोलोगे सर गेस्ट पोस्टिंग तो करी हमने या गेस्ट ब्लॉगिंग तो करी हमने, और आप बोल रहे थे कि गेस्ट ब्लॉगिंग एक अच्छी बैकलिंक की स्ट्रैटेजी है, बैकलिंक का टाइप है, क्योंकि वो आपने गलत वेबसाइट के ऊपर कर दिया तो वो आपको बैकफायर कर सकता है। I believe ये चीज क्लियर हो गई। सेकेंड इज ब्लॉग कमेंट्स। तो ये जैसे मैंने बताया पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि ब्लॉग कमेंट्स पहले बहुत ही बड़ा सोर्स होते थे बैकलिंक्स को एक्वायर करने के लिए, बट जब से ब्लॉग कमेंट्स को नो फॉलो कर दिया है गूगल ने, ब्लॉग कमेंट्स को बिल्कुल वैल्यू नहीं देता, ये एक तरीके से स्पैम टाइप ऑफ बैकलिंक्स में ही कंसीडर होते हैं। उसके बाद थर्ड टाइप ऑफ बैकलिंक्स की अगर मैं बात करूं तो वो सोशल बुक मार्किंग लिंक्स होते हैं। देखो पहले तो ये समझो कि बुक मार्किंग का क्या मतलब होता है। बुक मार्किंग का सीधा सा मतलब ये होता है, जैसे आप अपने क्रोम ब्राउजर के ऊपर जाते होगे तो आप देखते होगे कि कहीं-कहीं अगर आप किसी वेबसाइट के ऊपर ब्राउज कर रहे हैं तो आपके पास ऑप्शन होता है कि आप उस लिंक को बुक मार्क कर दो। बुक मार्क का मतलब क्या होता है कि आपने उसको अपने क्रोम में कहीं सेव कर दिया ताकि दोबारा अगर आपको उस लिंक तक पहुंचना हो तो बड़ी आसानी से आप पहुंच सको। तो ये हो गया हमारे क्रोम ब्राउजर से रिलेटेड जो बुकमार्क का फीचर है। इसी तरीके से इंटरनेट के ऊपर बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जहां पर आप अपना लिंक ड्रॉप कर सकते हो, मतलब वो आपने वहां पर बुकमार्क कर दिया ताकि आप दोबारा उसके ऊपर विजिट कर सको। अब अगर आपने वहां पर अपना लिंक ड्रॉप कर दिया तो लिंक तो वहां मेंशन हो गया ना, लिंक मेंशन हो गया उस पर्टिकुलर वेबसाइट के ऊपर। तो अगर लिंक वहां पर मेंशन हो गया तो गूगल का क्रॉलर आएगा और उस लिंक को इंडेक्स भी करेगा, उस लिंक को क्रॉल भी करेगा। तो बेसिकली आपकी लिंक बिल्डिंग स्ट्रैटेजी में एक और टाइप जुड़ जाता है जिसको हम लोग बोलते हैं social bookmarking type of link building strategy. ठीक है, तो अगर मैं ये आपको दिखाना चाहूँ तो मैं यहाँ पर आ जाता हूँ। देखो ब्लॉग कमेंटिंग अभी मैंने निकाल रखा था आप लोगों के लिए। यहाँ पर मैं एक ब्लॉग के ऊपर था, नील पटेल के एक ब्लॉग के ऊपर था। नीचे अगर आप आओगे नील पटेल के ब्लॉग के ऊपर, यहाँ पर देखो ब्लॉग खत्म हो गया, यहाँ पर 1125 कॉमेंट्स हैं और कुछ कमेंट्स में मे बी आपको लिंक्स जो हैं वो देखने को भी मिल जाएं। तो मैं देख लेता हूँ एक बार, अगर हमें यहाँ पर लिंक्स देखने को मिल जाते हैं और उसके बाद मैं उसको अगर आपको इंस्पेक्ट करके दिखाऊंगा भी तो आप समझ जाओगे कि वो एक नो फॉलो बैक लिंक है। जैसे यहाँ पर, ठीक है, ये नील पटेल ने ही अपना लिंक डाला हुआ है, बट ठीक है यहाँ पर एक लिंक तो है, हमें मेन लिंक देखना था यहाँ पर। तो what I can do is I can go ahead और मैं इसको इंस्पेक्ट के ऊपर क्लिक करता हूँ, ठीक है, एंड यहाँ पर अगर आप देखो तो आप देख रहे हो relation is equal to no follow. तो आपको यहाँ पर relation is equal to no follow दिख रहा है और साथ में यूजीसी जो है इसके साथ जुड़ा हुआ है, एडिशनल जो एट्रीब्यूट है that is user generated content. तो जो कमेंट्स होते हैं वो हमेशा यूजर जनरेटेड ही होते हैं, इसलिए वो यूजीसी लिखा हुआ है। मैं थोड़ा सा और नीचे आकर देखता हूँ, एक दो अगर मुझे कोई बैकलिंक्स यहाँ पर दिख जाए तो बेहतर होगा, आपको समझ में आ जाएगा। बट आपने उसको इंस्पेक्ट करके देख लिया, आपको समझ में आ गया होगा। तो इस टाइप से अगर आप बैकलिंक्स बनाते भी हो तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा नहीं, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं यहाँ पर नेक्स्ट टाइप ऑफ बैकलिंक की, which is link exchange schemes, बिल्कुल नहीं रिकमेंडेड है कि मैं भाई आपको एक लिंक दे देता हूं, आप हमको एक लिंक दे दो। This is link exchange schemes, it is not recommended at all, Google को बिल्कुल नहीं पसंद है। Fifth is directory page links. देखो इंटरनेट के ऊपर बहुत सारी ऑनलाइन डायरेक्टरीज अवेलेबल है। डायरेक्टरी क्या होती है? जहां पर जो है बिजनेसेस की इंफॉर्मेशन होती है, दैट इज एक्चुअली डायरेक्टरी, ठीक है। जैसे फोन डायरेक्टरी होती है तो वहां पर नेम, फोन नंबर, एड्रेस और ये सारी इंफॉर्मेशन होती है। इसी तरीके से बिजनेसेस की ऑनलाइन डायरेक्टरीज होती है। तो जब बिजनेसेस की डायरेक्टरीज होंगी तो मैं बताऊंगा कि मेरा बिजनेस Umar Tazkeer डॉट कॉम, एक डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी, इसका ये एड्रेस है और इसकी ये Website है। तो जैसे ही मैंने बोला इसकी ये Website है, तो इसका मतलब उस Website का जो यूआरएल है वो उन डायरेक्टरीज के ऊपर हम लोग सबमिट करते हैं जाकर। तो अगर हम सबमिट करेंगे जाकर तो वहां पर हुआ क्या, एक्चुअली क्रिएट तो कर दिया हम लोगों ने एक बैकलिंक ही ना। अब गूगल का क्रॉलर आएगा, उसको क्रॉल करेगा तो वो आइडेंटिफाई करेगा कि ये एक बैकलिंक है। बट ये भी आज के टाइम में एक स्पैम टेक्निक की तरीके से यूज होने वाली चीज है। मैं नहीं रिकमेंड करूंगा कि आप बहुत ज्यादा डायरेक्टरी बैकलिंक्स बनाओ। उसके बाद ऑथर बायो लिंक्स, देखो कहीं कहीं पर आपको ब्लॉग पोस्ट करने का ऑप्शन मिल जाता है, बट वहां पर आपको जो लिंक डालने का ऑप्शन मिलता है वो आपको ऑथर वाले सेक्शन में डालने को मिलता है, ठीक है। बहुत सारे ब्लॉग्स के ऊपर आपने देखा होगा कि ब्लॉग होता है, ठीक है, और उसके बाद नीचे ना ऑथर का सेक्शन होता है, जैसे कंटेंट है और नीचे ऑथर का सेक्शन होता है, तो ऑथर में आप अपना जो लिंक है वो वहां पर मेंशन कर सकते हैं। तो this is again a type of backlink जो कि आप क्रिएट कर सकते हैं। अब पॉइंट ये है कि सर ये ढूंढेंगे कैसे, ये वेबसाइट्स हम लोग किस तरीके से ढूंढेंगे, इसको मैं आपको बताऊंगा जब हम लोग प्रैक्टिकली बनाने के ऊपर जाएंगे एक एक बैकलिंक, तब मैं आपको बताऊंगा। बट अभी आपको समझ में आ रहा है कि ऑथर टाइप ऑफ बैकलिंक्स भी होते हैं, डायरेक्टरी हो गया, लिंक एक्सचेंज स्कीम्स हो गया, सोशल बुकमार्किंग लिंक्स को अगर मैं प्रैक्टिकली आपको दिखाना चाहूँ तो अगर मैं गूगल पे जाकर सर्च करता हूँ, देखो सोशल बुकमार्किंग Website, तो मेरे सामने बहुत सारी वेबसाइट्स आ जाती हैं। इसी में से मैं एक Website को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। आपके पास यहाँ पर ऑप्शन होता है, ठीक है, आप यहाँ पर क्रिएट अ टॉपिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर आप जो है वो अपना एक पोस्ट टाइप की आपको बेसिकली क्रिएट करनी होती है यहाँ पर। जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ, मेरा टॉपिक ऑलरेडी यहाँ पर क्रिएटेड है, ठीक है, मैं ऑलरेडी यहाँ पर लॉगिन हूँ इसलिए तो आपको यहाँ पर लिंक ड्रॉप करना होगा, ठीक है। तो लेट्स से अगर मैं कोई लिंक ड्रॉप करना चाहूँ, जैसे मैं यहाँ पर यही वाला लिंक ड्रॉप कर देता हूँ, मैं इसको काफ़ी डिटेल में आपको बताऊँगा, ठीक है, बट अभी मैं आपको समझाने के लिए बता देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने अगर अपना लिंक जो है वो ड्रॉप कर दिया और उसके बाद आपके पास और भी ऑप्शंस होते हैं, थोड़ा बहुत आप यहाँ पर अपनी इंसाइट्स वगैरह मेंशन कर सकते हैं, टैग डाल सकते हैं, इसको एडिट कर सकते हैं, then you will publish it. तो आपकी यहाँ पर एक सोशल बुकमार्किंग जो है वो हो गई और सोशल बुकमार्किंग का जो आपका बैकलिंक है वो आपका यहाँ पर क्रिएट हो गया। उसके बाद पीबीएन लिंक्स होते हैं, which is private blog network, मतलब आप खुद ही मान के चलते हैं किसी तरीके से आप खुद ही अपनी एक हज़ार वेबसाइट जो है वो ओन करते हैं।
और उन वेबसाइट से आप अपनी वेबसाइट के ऊपर बैकलिंक्स लेने की कोशिश करते हैं। तो इस टाइप की जो Strategies होती हैं, वैसे पीबीएन में भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिनको भी मैं डिटेल में कवर करूंगा आगे। तो पीबीएन का सीधा सा मतलब ये है, जैसे नाम से ही पता चल रहा है आपको, प्राइवेट ब्लॉग नेटवर्क। आपके पास बहुत सारे ऐसे ब्लॉग्स हैं, बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जो आपकी अपनी है और उन्हीं से आप अपनी जिस वेबसाइट के बैकलिंक्स बनाना चाहते हैं वो आप बना रहे हैं। तो इन सब चीज़ों को ट्रेस बैक कर लेता है, रिवर्स इंजीनियर कर लेता है गूगल और समझ जाता है कि आप पीबीएन के थ्रू बैकलिंक्स बनाने की कोशिश कर रहे हैं और ये आपको पेनलाइज भी कर सकती है। कुछ बैकलिंक की Strategies इतनी डेंजरस होती हैं कि वो आपको पेनलाइज कर देंगे। हो सकता है पाँच साल पहले आपकी वेबसाइट को पेनलाइज नहीं करती थी, बट आज के टाइम में वो आपकी वेबसाइट को पेनलाइज कर देंगी। अब पेनलाइज का मतलब यहाँ पर ये नहीं है कि भाई आपके ऊपर कोई कोर्ट केस चलेगा <laughs> और आपको कोई जेल वेल हो जाएगी, ये मतलब नहीं होता है पेनलाइज का। पेनलाइज का सीधा सा मतलब ये होता है कि आप रैंकिंग से बाहर, आपका जो वेब पेज है वो गूगल के सर्च इंजन रिजल्ट पेज से बाहर हो जाएगा, बस यही पेनल्टी होती है, यही पेनलाइज करता है गूगल, आपके ऊपर कोई फाइन वाइन नहीं लगाएगा, ठीक है। Then there are article directory links या आर्टिकल डायरेक्टरी वेबसाइट्स। देखो जैसे बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जो बिजनेस डायरेक्टरी वेबसाइट्स हैं, जैसे यहाँ पर मैंने बताया ना आपको डायरेक्टरी पेज लिंक्स, बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जो बिजनेस डायरेक्टरी वेबसाइट्स होती हैं। उसी तरीके से बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स होती हैं जो आर्टिकल डायरेक्टरी वेबसाइट्स होती हैं कि वो आपसे आर्टिकल्स एक्सेप्ट करती हैं कि हमें बहुत सारे आर्टिकल्स आप लिख कर दो, तो आप एज एन ऑथर उन वेबसाइट्स के ऊपर अपना प्रोफाइल बनाते हो और आप अपने आर्टिकल्स जो है वहां पर जाकर मेंशन करते हो। जब आप खुद वहां पर जाकर कोई कंटेंट डाल रहे होते हो, अपने आर्टिकल्स वहां पर मेंशन कर रहे होते हैं, इन दैट पर्टिकुलर केस आपके पास स्कोप होता है कि बीच बीच में आप लिंक्स जो है वो डाल सको। अब बहुत सारे आर्टिकल सबमिशन वेबसाइट्स ऐसी होती हैं जो आपको डू फॉलो बैकलिंक्स दे देंगी बाय डिफॉल्ट, बहुत सारी ऐसी होती हैं जो आपको नो फॉलो देंगी, ठीक है, आपको थोड़ी सी रिसर्च करनी पड़ेगी। तो आर्टिकल डायरेक्टरी वेबसाइट्स किस तरीके की होती हैं और जो नॉर्मल हमारी डायरेक्टरी वेबसाइट्स हैं बिजनेस डायरेक्टरी, वो किस तरीके से, वो भी मैं दिखा देता हूं आपको। मैं यहाँ पर जाता हूँ, जैसे मैंने यहाँ डायरेक्टरी सबमिशन वेबसाइट डाला था तो बहुत सारी वेबसाइट्स आ गई। अब यहाँ पर देखो मैंने एक डायरेक्टरी सबमिशन वेबसाइट को ओपन कर लिया था। अब यहाँ पर आपके पास सबमिट लिंक का ऑप्शन होता है, तो आप अपना लिंक यहाँ पर सबमिट कर रहे हो। कुछ जगहों पर ये पेड भी लेते हैं, पेड लिंक्स तुरंत इनकी वेबसाइट पे आ जाता है, जो पेड लिंक नहीं होता है, जो रेगुलर लिंक होता है वो इनकी वेबसाइट पे तुरंत नहीं आता है, थोड़ा सा टाइम लगता है इनकी वेबसाइट पे उसको आने में, तो वो फ्री होता है। तो यहाँ पर हम टाइटल, यूआरएल, अपने बिजनेस का डिस्क्रिप्शन और ये सारी चीज़ें मेंशन करेंगे। तो जब यूआरएल हम यहाँ पर मेंशन करेंगे, यही हमारे लिए एक बैकलिंक होता है। This is actually directory submission. उसी तरीके से अगर मैं आर्टिकल सबमिशन वेबसाइट्स की बात करूं, आर्टिकल सबमिशन वेबसाइट्स की मैं सर्च करके दिखा देता हूं आपको आर्टिकल सबमिशन वेबसाइट्स। तो यहां पर आप देखो बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जहां पर हम लोग आर्टिकल्स जो है वो सबमिट कर सकते हैं। तो ये एक वेबसाइट है जहां पर बहुत सारी वेबसाइट्स मेंशन होंगी। तो मैं आपको जैसे एक बहुत ही फेमस है article submission website Assign Articles, तो मैं उसको ओपन करके यहाँ पर दिखा देता हूँ आपको।
अजाइन आर्टिकल्स, तो यहाँ पर देखो आप assign article submission, submit your best quality original article on this website. So there are different categories. तो कैटेगरीज हो गई तो डायरेक्टरी हो गया ना एक तरीके से। यहाँ पर क्या सबमिट हो रहा है भाई, बहुत सारे आर्टिकल सबमिट हो रहे हैं। तो एक तरीके से आर्टिकल्स की ये डायरेक्टरी कि आपको लीगल के आर्टिकल्स देखने हैं कि कौन से आर्टिकल्स देखने हैं, तो यहाँ पर भी आप अपने आर्टिकल्स को सबमिट कर सकते हैं और उसके बीच में आप अपने जो बैकलिंक्स हैं वो आप डाल सकते हैं। बहुत सारे यहाँ पर आर्टिकल्स हैं, जैसे seven Bible reading tips for 2022, तो यहाँ पर आपको एक आर्टिकल दिख जाएगा। तो गूगल जब इस पर्टिकुलर पेज के ऊपर आएगा यहाँ पर, ठीक है, गूगल तो इन वेबसाइट्स को क्रॉल करेगा तो वो देखेगा कि आपकी वेबसाइट का एक लिंक जो है वो यहाँ इस आर्टिकल के बीच में, जैसे यहाँ पर आप देखो आ, ये लिंक बना हुआ है, ठीक है। और मैं अगर आपको इंस्पेक्ट करके दिखाऊं यहाँ पर कि ये डू फॉलो या नो फॉलो है, तो आप देख सकते हो ये एक नो फॉलो बैकलिंक है, बट ये एक यहाँ पर बैकलिंक बना हुआ है, ठीक है। गॉड रोट द बुक, तो मे बी ये अपनी बुक को प्रमोट कर रहे हैं, उसके लिए बैकलिंक्स बना रहे हैं। तो इन्होंने एजाइन आर्टिकल के ऊपर अपना एक जो आर्टिकल है वो लिखा हुआ है यहाँ पर, ठीक है। मैं एक बार इसको पेस्ट करता हूँ यहाँ पर, सोर्स हम लोग हटा देते हैं, उसकी ज़रूरत नहीं है। We we only have to go to the website. केवल आपको ये समझाने के लिए God wrote the book, fine. तो ये यहाँ पर वेबसाइट जो है इनकी दिख रही है यहाँ पर, ठीक है। और उनकी भी वेबसाइट भी एक तरीके का ब्लॉग ही है और इस ब्लॉग के लिए इन्होंने यहाँ पर थोड़ा सा प्रमोशन के लिए SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से इन्होंने यहाँ पर अपना आर्टिकल जो है वो सबमिट किया हुआ है, फाइन। तो ऐसी वेबसाइट्स पे आपको एज एन ऑथर, जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो एज एन ऑथर आपको प्रोफाइल बनानी पड़ेगी, then you can go ahead and submit the different articles यहाँ पर और उनके बीच में आप बैकलिंक्स जो है वो क्रिएट कर लेंगे। उसके बाद अगर मैं बात करूँ सोशल मीडिया लिंक, समझ में आने वाली बात है। आप देखते हो कि बहुत सारी सोशल मीडिया वेबसाइट्स के ऊपर प्रोफाइल्स में आपको लिंक्स बनाने का ऑप्शन मिलता है। ये भी एक तरीके से नो फॉलो होती हैं, ये भी कोई बहुत खास SEO एडवांटेज नहीं रखती हैं, बट ये स्पैम नहीं है एक तरीके से, ना तो ये स्पैम है ना ये आपको पेनलाइज करेगा, ये पेनलाइज कर देगा आपको पीबीएन, ठीक है। ब्लॉग कमेंट्स स्पैम है एक तरीके से, डायरेक्टरी भी एक तरीके से थोड़ा बहुत स्पैम है, ठीक है, बट ये सोशल मीडिया लिंक्स स्पैम नहीं है, ये सोशल मीडिया से आने वाले लिंक्स हैं, तो ये कोई खास SEO एडवांटेज नहीं रखते हैं, नो फॉलो होंगे बट स्पैम नहीं है। उसके बाद पीआर लिंक्स, अब पीआर क्या है, जैसे आपने कोई पीआर एजेंसी है, ठीक है, कोई पीआर एजेंसी, उसको पचास हज़ार रुपये दिए आपने कि भाई आपके जो कंपनी के या आपकी वेबसाइट के चार आर्टिकल्स जो हैं वो निकलेंगे डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट्स के ऊपर, तो उन वेबसाइट्स के बीच में भी जो है वो लिंक्स होते हैं। जैसे आपने कहा कि भाई fifty thousand rupees you are spending to get your article on let's say Times Now dot com, India Times dot com, ठीक है, मैं एग्जाम्पल केवल ले रहा हूँ, ये कुछ भी वेबसाइट्स हो सकती है। तो इन वेबसाइट्स के ऊपर जो आर्टिकल्स जाएंगे उन आर्टिकल्स के बीच में भी तो स्कोप होगा ना कि वहां पर आप अपना बैकलिंक्स डाल सकते हैं। जब आप पीआर एजेंसी से बात करते हैं तब आप उनसे डिस्कशन करते हैं कि कितने हम बैकलिंक्स बना सकते हैं, किन वेबसाइट्स के ऊपर हमारे बैकलिंक्स जाएंगे, तो ये भी एक स्ट्रैटेजी होती है for the backlinks purpose. Then infographics backlinks, बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स होती हैं, बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जो इन्फोग्राफिक को एज कंटेंट, एक्सेप्ट करती हैं इन्फोग्राफिक को। मैं आपको पहले इन्फोग्राफिक वेबसाइट दिखा देता हूँ। यहाँ पर सबमिट इन्फोग्राफिक अगर मैं यहाँ पर मेंशन करूँगा तो बहुत सारी वेबसाइट्स हमें दिख जाएंगी। यहाँ पर हम लोग ले लेते हैं एक बार इन्फोग्राफिक सबमिशन में डालता हूँ कीवर्ड सबमिशन वेबसाइट्स, तो बहुत सारी हम लोग को वेबसाइट्स दिख जाएंगी। तो वो वेबसाइट्स इन्फोग्राफिक को एज अ कंटेंट लेती हैं, तो आप इन्फोग्राफिक के साथ जो है अपना बैकलिंक वहां पर सबमिट कर सकते हैं। तो अगर मैं किसी वेबसाइट के ऊपर जाऊं, जैसे यहाँ पर बहुत सारी हैं, जैसे मैं इस पर्टिकुलर वेबसाइट के ऊपर जाता हूँ, let's say this is the website, ठीक है। बहुत सारी वेबसाइट्स आप कुछ भी ले सकते हैं, मैं केवल आपको समझा रहा हूँ। So this is the website जहाँ पर हम लोग अपने जो इन्फोग्राफिक्स हैं उनको सबमिट कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जिनके ऊपर इन्फोग्राफिक्स को आप सबमिट कर सकते हैं। फाइन, यहाँ पर हम लोग और वेबसाइट्स निकालना चाहें तो निकाल सकते हैं। जैसे ये भी एक वेबसाइट है, मैं कॉपी करता हूँ इसको, इसको मैं यहाँ पेस्ट कर देता हूँ एक बार के लिए। तो ये भी एक वेबसाइट है जिसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर। फाइन, तो मैं इसको एक बार के लिए रिमूव करता हूँ यहाँ से। Now this is the website, इसके ऊपर बहुत सारे इन्फोग्राफिक्स होंगे, आप भी जाकर यहाँ पर देखो इन्फोग्राफिक्स की कैटेगरीज भी हैं, तो you can also go over here और यहाँ पर अपना इन्फोग्राफिक सबमिट कर सकते। कुछ वेबसाइट्स आपसे पैसा मांगेंगी कि इन्फोग्राफिक सबमिट करना है तो आपको कुछ अमाउंट देना पड़ेगा, कुछ वेबसाइट्स आपसे पैसा नहीं मांगेगी। So this is again a type of backlink strategy, इसको आप यूज कर सकते हो, बट इसके लिए आपको इन्फोग्राफिक बनाना पड़ेगा। फाइन, तो infographic as a form of content यहाँ पर जो है वो यूज होगा। तो एक इन्फोग्राफिक टाइप ऑफ बैकलिंक हो गया। उसके बाद फोरम बैकलिंक्स हो गए, जैसे रेडिट वगैरह के ऊपर बहुत ज़्यादा डिस्कशन होता है, ऐसे फोरम्स हैं, तो आप वहाँ पर जो भी आपके टॉपिक से रिलेटेड डिस्कशन हो रहा है वहाँ पर जाकर आप जो अपने बैकलिंक्स हैं वो बना सकते हैं कंटेंट के बीच में। तो ये प्योरली यूजर जनरेटेड कंटेंट है एक तरीके से, ये भी नो फॉलो ही होता है, कोई बहुत ही खास आपको SEO एडवांटेज नहीं मिलती यहाँ से। उसके बाद इमेज सबमिशन, जिस तरीके से इन्फोग्राफिक सबमिशन की वेबसाइट्स होती है उसी तरीके से इमेजेस को एक्सेप्ट करने वाली भी वेबसाइट्स होती है। उसके बाद ब्लॉग सबमिशंस, मतलब यहाँ पर क्या था, आप दूसरे ब्लॉग्स को ढूंढते थे, मतलब गेस्ट ब्लॉगिंग में क्या था, दूसरे का ब्लॉग है, वहां पर आप अपना कमेंट जाकर डाल रहे हो, दैट इज गेस्ट ब्लॉगिंग. वहीं पर अगर मैं ब्लॉग सबमिशन की बात करूं तो यहाँ पर आप अपने ब्लॉग्स बना रहे हो, ठीक है, और उसमें जाकर फिर आप अपने ब्लॉग्स को अपलोड कर रहे हो और वहां से आप बैकलिंक्स ले रहे हो, दैट इज ब्लॉग सबमिशन. उसके बाद क्लासिफाइड सबमिशन, बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जिनके ऊपर आप फ्री क्लासिफाइड पोस्ट कर सकते हैं, एड टाइप का पोस्ट कर सकते हैं, ठीक है, और उसके बीच में आप अपना बैकलिंक लगा दोगे। कॉम्पिटिटर्स ब्रोकन लिंक्स, ये भी एक स्ट्रैटेजी होती है। जैसे यहां पर हमारी एक वेबसाइट है, ठीक है, और ये हमारा एक कॉम्पिटिटर था, इसकी वेबसाइट है, तो टूल्स के थ्रू हमें पता चल जाएगा कि इस कॉम्पिटिटर को बैकलिंक्स कहां कहां से मिल रहे हैं। लेट से इस कॉम्पिटिटर को एक बैकलिंक मिला इस एक्स वेबसाइट से, है ना, ये हमारा कॉम्पिटिटर है, तो हमने देख लिया इसको बहुत सारे बैकलिंक्स मिल रहे हैं, इसको मिला हुआ है एक्स से, बट ये वाला जो बैकलिंक है ना, ये किसी तरीके से ब्रोकन बैकलिंक हो गया, या तो इसने ये जो पेज है ये डिलीट कर दिया, कुछ भी है, उसकी वजह से लिंक ब्रोकन हो गया। मतलब इसके पेज पे इस वाली वेबसाइट का कॉम्पिटिटर का लिंक तो प्रेजेंट है, बट वो यहाँ जाता है तो 404 हो जाता है या कोई जो है वो ब्रोकन लिंक है। तो मैं क्या करूंगा, मैं इसको कॉन्टेक्ट करूंगा, मैं इससे बोलूंगा देखो भाई तुमने इसको लिंक दिया, इसने 404 कर दिया, तुम सेम लिंक ना मेरे को दे दो, मेरे पास भी ऐसा ही कंटेंट है। तो इसको हम लोग बोलते हैं कॉम्पिटिटर के ब्रोकन लिंक्स के थ्रू जो स्ट्रैटेजी है उसको डिवाइस करना। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो पीपीटी और पीडीएफ सबमिशन, जिस तरीके से इन्फोग्राफिक सबमिशन थे, इमेजेस सबमिशन थे, ऐसे बहुत सारी वेबसाइट्स होती हैं जो पीपीटीज को या पीडीएफ्स को in the form of content जो है वो एक्सेप्ट करती। तो हम क्या करेंगे, इस बार अपने कंटेंट को पीपीटी या पीडीएफ के फॉर्म में बना देंगे और वहां पर हम लोग जो बैकलिंक है वो क्रिएट कर देंगे। तो अब इतने टाइप्स ऑफ बैकलिंक्स हैं। अब सही चीज ये है कि इतने टाइप ऑफ बैकलिंक्स को बनाने के लिए हमें स्ट्रैटेजी क्या फॉलो करनी चाहिए, कितने बैकलिंक्स हमें डेली बनाने चाहिए और जो हमें बैकलिंक्स बनाने हैं उनके लिए हमें वेबसाइट्स किस तरीके से ढूंढनी है। देखो वो सारे सोर्सेज मैं आपको बता दूंगा कि आप वेबसाइट्स वगैरह कहाँ से ढूंढें, बट आपको हमेशा ना जेन्युइन बैकलिंक्स ही बनाने। आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि जल्दबाजी के चक्कर में या हायर नंबर ऑफ बैकलिंक्स बनाने के चक्कर में आप ऐसा ना करें कि आप जेन्युइन बैकलिंक्स ना बनाएं। कोशिश करें आप हमेशा जेन्युइन बैकलिंक्स बनाएं, फेक बैकलिंक्स ना बनाएं। मतलब ऐसा बैकलिंक ना बनाएं जहां पर कंटेंट ही नहीं है और आपका बैकलिंक पड़ा हुआ है या नेकेड बैकलिंक बना हुआ है। नेकेड बैकलिंक का भी मैंने एक वीडियो बनाया था, आपका नेकेड बैकलिंक बना हुआ है, वो सब कोई भी वैल्यू नहीं रखते हैं। बैकलिंक जब आप बना रहे हैं तो एंकर टेक्स्ट की क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, वो भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, उसके ऊपर भी वीडियो आएगा और पहले भी मैंने उसके ऊपर वीडियो बनाया हुआ है। गेस्ट ब्लॉगिंग अप्रोच को यूज करके बैकलिंक्स बनाए जाते हैं, प्रैक्टिकली भी हम लोग इस चीज को कवर करेंगे, बट उससे पहले हमें ये समझना होगा कि आखिर गेस्ट ब्लॉगिंग का मतलब क्या है। देखो गेस्ट ब्लॉगिंग कहें, गेस्ट पोस्टिंग कहें, गेस्ट पोस्ट कहें, ये सारी एक ही चीज है। सबसे पहले समझते हैं हम लोग कि इसका मतलब क्या है। देखो हमें हमारी निश की डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट से ब्लॉग को आइडेंटिफाई करना होता है। अगर मैं प्रोसेस की बात करूं कि गेस्ट ब्लॉगिंग में किया क्या जाता है, लेट्स से मैं एग्जांपल के तौर पे अगर आपको बताऊं, हमारी website let's say furniture niche की है, मैं फर्नीचर सेल करता हूं, सोफा, टेबल, चेयर, ये सारी चीजें लेट्स से मैं अपनी वेबसाइट से सेल करता हूं और उसके लिए मुझे बैकलिंक्स बनाने with the help of guest blogging approach, ठीक है। तो मुझे क्या करना है, मैं अपनी ही निश की दूसरी वेबसाइट्स को आइडेंटिफाई करूंगा। अब यहां पर एक चीज आप ध्यान से समझो, जब मैं कह रहा हूं अपनी ही निश की दूसरी वेबसाइट्स को आइडेंटिफाई करूंगा तो इसका मतलब ये नहीं है कि मैं अपने ही कॉम्पिटिटर्स को आइडेंटिफाई करूंगा। जैसे मैं भी फर्नीचर बेच रहा हूं और एक दूसरा बंदा है, उसकी वेबसाइट एक्स है, वो भी फर्नीचर बेच रहा है, तो वो तो मुझे बैकलिंक देगा नहीं ना। तो हमें हमारी निश की दूसरी ऐसी वेबसाइट्स को अप्रोच करना है या ऐसी वेबसाइट्स ढूंढनी है जो इंफॉर्मेशनल कंटेंट लिख रही हो, यानी कि वो ब्लॉग टाइप की, आर्टिकल टाइप की वेबसाइट्स हों। यहाँ पर बहुत सारे आर्टिकल्स फर्नीचर से रिलेटेड, इंटीरियर डिजाइनिंग से रिलेटेड जो आर्टिकल्स हैं वो वहाँ पर प्रेजेंट हो। अब जैसे मैं बात कर रहा हूँ कि मेरी वेबसाइट जो है वो फर्नीचर से रिलेटेड, तो ऐसा नहीं है कि हम उन्हीं ब्लॉग्स को आइडेंटिफाई करेंगे जहाँ पर हमें गेस्ट ब्लॉगिंग करनी है, उन्हीं वेबसाइट्स को मैं आइडेंटिफाई करूंगा जो फर्नीचर के अराउंड ही लिखती हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। रिलेवेंसी की अगर हम बात करें तो वो वेबसाइट्स भी हमारे बिजनेस के, हमारी वेबसाइट के रिलेवेंट हैं जो वेबसाइट्स इंटीरियर डिजाइनिंग के बारे में कंटेंट जो है वो लिखती हैं। फाइन, तो इस टाइप से हमें हमारी निश की, हमारी वेबसाइट से मिलती जुलती जो निश है या जो रिलेटेड निश है जिसके अराउंड इंटरनेट के ऊपर लोग कंटेंट लिख रहे हैं, उनकी वेबसाइट्स को हैंड पिक करना है। मतलब उनकी वेबसाइट को हम खुद मैनुअली जाकर सेलेक्ट करेंगे कि भाई देखो ये एक वेबसाइट है और इस पर्टिकुलर वेबसाइट से मैं बैकलिंक लेना चाहता हूं। अब जो मैंने तरीका बताया, तरीका क्या है, कौन सा बैकलिंक हमें बनाना है, हमें जो बैकलिंक बनाना है that is actually guest blogging. तो गेस्ट ब्लॉगिंग का मतलब यह है कि बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स होती हैं इंटरनेट के ऊपर जो कहती है कि भाई आपको अगर बैकलिंक चाहिए, मतलब वो हमसे बोलेंगे अगर आपको एक बैकलिंक चाहिए तो सीधी सी बात है आप 1500 वर्ड्स का एक ब्लॉग लिखकर एक SEO ऑप्टिमाइज्ड, एक SEO on page optimised perfectly जिस तरीके से एक ब्लॉग कंटेंट होना चाहिए, रियल बिना कॉपी पेस्ट किया गया कहीं से, एक रियल हमें ब्लॉग लिख कर दे दें और उसमें आप अपने हिसाब से जहां पर भी समझें वहां पर भी आप एक बैकलिंक लगा दें और हम आपको एक डू फॉलो बैकलिंक दे देंगे। तो आपको बैकलिंक मिल जाएगा और हमें एक कंटेंट मिल जाएगा, हमें एक ब्लॉग मिल जाएगा और हमें एक ऑथर मिल जाएगा। भविष्य में आपको जरूरत पड़े तो और ज़्यादा आप कंटेंट जो है हमारी वेबसाइट के ऊपर डालते जाना, हमें एक ऑथर मिलता जा रहा है, हमारी वेबसाइट का कंटेंट बढ़ता जा रहा है। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा मेरा तो फायदा है, मतलब मेरी अगर फर्नीचर की वेबसाइट है तो मुझे उसकी वेबसाइट से अगर बैकलिंक मिलेगा तो मेरा तो फायदा है और डू फॉलो बैकलिंक भी मिलेगा तो भी मेरा फायदा है। उस बंदे का क्या फायदा? देखो आर्टिकल लिखने में या कंटेंट लिखने में भी रिसोर्सेज यूज होती हैं, रिसर्च करी जाती है, उसके बाद कोई जो कंटेंट राइटर है उस ब्लॉग को लिखता है तो उसकी भी कॉस्ट होती है। तो जो भी वेबसाइट ओनर है जहां से हम लोग बैकलिंक ले रहे हैं, जो भी वेबसाइट ओनर है अगर वो खुद से ब्लॉग वगैरह लिखवाएगा तो ऐसा नहीं कि उसकी कॉस्ट नहीं आएगी, उसको भी कुछ खर्च करना पड़ेगा और वो इतने सारे ब्लॉग्स लिखवा नहीं सकता। तो उसने क्या कहा, उसने कहा देखो भाई हमारी थोड़ी सी नई वेबसाइट है, थोड़ी बहुत रेपुटेशन भी है मेरी वेबसाइट की, थोड़ा बहुत ट्रैफिक भी आता है मेरी वेबसाइट के ऊपर, तो अगर आप हमारी वेबसाइट से बैकलिंक लेना चाहते हो और आप कह रहे हो, आपने रिसर्च करी, आपने ढूंढा है हमारी वेबसाइट को कि हमारी वेबसाइट आपकी जो बिजनेस है या वेबसाइट है उसके रिलेवेंट है, तो आप बैकलिंक ले लो, बदले में हमें बस आप जो ब्लॉग है वो लिखकर दे दो। बट कुछ टर्म्स एंड कंडीशन होती हैं जो भी वेबसाइट गेस्ट पोस्टिंग या गेस्ट ब्लॉगिंग एक्सेप्ट करती हैं, उनकी अपनी कुछ कंडीशंस होती हैं। ऐसा नहीं कि उन्होंने बस सीधे आपसे बोला कि आप लिख के दे दो और कुछ भी आप लिख के दे दोगे, ऐसा भी नहीं है। वो चेक करेंगे, उन, उनकी जो एडिटोरियल टीम होगी वो प्रॉपरली चेक करेगी कि सारी गाइडलाइंस वगैरह को आपका आर्टिकल या ब्लॉग मीट करता है, उसके बाद वो आपके आर्टिकल को अपनी वेबसाइट के ऊपर पब्लिश करेंगे। तो फायदे की अगर मैं बात करूं दोनों एंड पे, तो आपको तो एक बैकलिंक मिल जाएगा और उनको कंटेंट मिल जाएगा, तो विन विन सिचुएशन है। अब यहाँ पर एक और पॉइंट, कई वेबसाइट्स के ऊपर जब आप जाएंगे जो ब्लॉग पोस्ट को एक्सेप्ट करती तो आप देखेंगे वो कुछ आपसे अमाउंट जो है वो भी मांगेंगे। देखो बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जिनकी अथॉरिटी बहुत ज़्यादा है और बहुत सारे लोग लगे हुए हैं कि उनकी वेबसाइट के ऊपर उनको गेस्ट पोस्ट मिल जाए। वो कहते हैं आप गेस्ट पोस्ट भी लिख के लाइए, साथ ही साथ आप कुछ हमको एक्स अमाउंट भी दीजिए क्योंकि हमारी वेबसाइट की अथॉरिटी बहुत ज़्यादा है, और अगर आपको यहाँ से बैकलिंक मिलेगा और डू फॉलो बैकलिंक मिलेगा तो आपको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट मिल होगा, ठीक है। तो ऐसी भी बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जो इस टाइप से भी चीज़ें कर रही हैं। फाइन, कुछ मैंने पॉइंट्स लिखे हुए हैं यहाँ पर। जैसे पहला जो पॉइंट है, अभी मैं पहले आपको गेस्ट पोस्टिंग का फंडामेंटल बता देता हूँ और उसके बाद प्रैक्टिकली देखेंगे किस टाइप से आपको गेस्ट पोस्टिंग के लिए जो डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट्स हैं उनको किस तरीके से ढूंढना है, किस तरीके से अप्रोच करना है और फिर किस टाइप से आपको बैकलिंक्स मिलेंगे। तो यहाँ पर आप देखो जैसे लिखा हुआ है choose guest post website wisely, make sure you are writing for website users. अब यहाँ पर एक चीज आपको ध्यान देने वाली, जैसे मैंने आपको बताया कि जैसे ये आपकी फर्नीचर की वेबसाइट है, ठीक है, ये आपकी फर्नीचर की वेबसाइट है लेट से, और आपने यहाँ पर इंटीरियर डिजाइन वाली जो वेबसाइट है इस वाली वेबसाइट को पिक किया और यहाँ पर आप अपना बैकलिंक जो है वो लगाना चाहते हैं। ये बात तो समझ में आ गई। अब इस बात को समझिए, आप इस वेबसाइट के लिए लिख रहे हो, मैंने कई बार देखा है लोग गलती क्या करते हैं, वो इस टाइप का कंटेंट लिख देते हैं ब्लॉग के अंदर कि लगता है कि वो अपनी वेबसाइट के लिए लिख रहे हैं, सारा कुछ प्रमोशनल लिख देते हैं। नहीं, आप इस वेबसाइट के लिए लिख रहे हो, बेसिकली आप इनके जो यूजर्स हैं उनको टारगेट करो, क्योंकि यहां से ऐसा नहीं कि क्रॉलर इस वेबसाइट के ऊपर आएगा और केवल आपके बैकलिंक को क्रॉल करेगा। एक और फायदा आपको मिलेगा, वो ये मिलेगा कि यहाँ पर यूजर्स भी तो आ रहे हैं। तो आप हमेशा मेक श्योर करें कि जब आप ब्लॉग पोस्ट लिख रहे हैं या ब्लॉग का जो आप कंटेंट लिख रहे हैं तो आप हमेशा मेक श्योर करें कि आप जिस वेबसाइट के ऊपर जो है बैकलिंक बनाने वाले हैं या जहां से आप बैकलिंक लेने वाले हैं उस वेबसाइट के अकॉर्डिंग आप लिखें कंटेंट, ठीक है। तो ये मैंने पहला पॉइंट लिखा था क्योंकि मैंने देखा है बहुत सारे लोग ये गलती करते हैं। Create backlinks on authority website, और ये होगा ही होगा क्योंकि यहां पर आपके पास मैनुअली ना वेबसाइट्स को पिक करने का ऑप्शन है कि भाई ये मैंने वेबसाइट पिक करी, इस वेबसाइट के ऊपर मैं बैकलिंक जो है वो बनाना चाहता हूं। Third is create author bio. देखो जब कभी भी आप अपना ब्लॉग लिखो ना, मेक श्योर करो कि नीचे आपका ऑथर का सेक्शन भी हो। ऑथर के सेक्शन को गूगल काफी सीरियसली लेता है। इस बात को समझो भाई, कोई ब्लॉग होगा ना तो कोई मशीन तो लिखेगा नहीं वो ब्लॉग, ठीक है, ऑटोमेटिकली वेबसाइट तो लिख नहीं देगी, ब्लॉग तो कोई ना कोई पर्सन ही लिखेगा। और जब कभी भी कोई ब्लॉग लिखा जाता है ना तो उसका अपना कोई ना कोई एक्सपर्टाइज जरूर होता है। भाई जैसे मैं एक रीडर की बात करता हूँ, मैं नॉर्मली आप लोगों को बता रहा हूँ, जैसे मैं एक रीडर हूँ, मैं ब्लॉग्स, डिफरेंट डिफरेंट ब्लॉग्स जो है इंटरनेट के ऊपर, मैं उन ब्लॉग्स को रीड करता हूँ। तो आप एक बात बताओ, एक ब्लॉग जिसके नीचे प्रॉपर ऑथर है, उसकी क्रेडिबिलिटी है, उस वाले ब्लॉग को मैं ज़्यादा सीरियसली लूंगा, उस वाले ब्लॉग को मैं ज़्यादा अच्छे से रीड करूंगा, या उस ब्लॉग को रीड करूंगा जिसकी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है, यहाँ पर ऑथर ही गायब है। तो definitely as a user perspective अगर मैं बात करूं तो वो कंटेंट, वो ब्लॉग्स, वो आर्टिकल्स जिनके नीचे ऑथर है उनको यूजर भी वैल्यू देते हैं, एज वेल एज ईट के अंदर अगर मैं बात करूं ईट, ठीक है, ईट कॉन्सेप्ट्स के अंदर बात करूं मैं, जो कि गूगल फॉलो करता है, तो उसके हिसाब से भी गूगल रिकमेंड करता है कि आपका जो ऑथर सेक्शन है वो होना चाहिए। तो जब आप आर्टिकल लिखेंगे या जब आप अपना ब्लॉग लिखेंगे तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। एज वेल एज एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, जो ब्लॉग आप लिख रहे हैं ना, जैसे आप लिख रहे हैं लेट्स से एग्जाम्पल के तौर पे केवल 5 प्लेसेस टू ट्रैवल, मैं यहाँ पर मेंशन कर दूँ, मतलब ब्लॉग का टाइटल मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आप ब्लॉग लिख रहे हैं five places to travel in India, let's say आप ट्रैवल एजेंसी हैं और आप इस टाइप का ब्लॉग लिख रहे हैं गेस्ट ब्लॉगिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो अगर आपने इसको हज़ार वर्ड का लिखा हुआ है ना, तो आप मेक श्योर है जो भी ऑन पेज के जो भी पॉइंट्स हैं, जो भी चेकलिस्ट है, वो आपको यहाँ पर फॉलो करनी है, जो भी ऑन पेज से रिलेटेड है। अगर आपको इमेजेस लगानी तो आप इमेज लगाएं, इमेजेस लगा रहे हैं तो आप ऑल टेक्स्ट लगाएं। तो क्योंकि आप ये कंटेंट लिख रहे हैं और वो एक वेबसाइट के ऊपर जाएगा, तो आप मेक श्योर करेंगे कि जो भी ऑन पेज की गाइडलाइंस है या जो भी ऑन पेज के फैक्टर्स हैं उनको आपको गड़बड़ नहीं करना है, उनके ध्यान में रख के आपको ये सारी चीज़ें जो है वो करनी है और अपना कंटेंट जो है वो लिखना है। फाइन। उसके बाद आप कोशिश करें कि आपको डू फॉलो बैकलिंक्स मिले, क्योंकि नो फॉलो बैकलिंक्स तो आपको बहुत सी जगहों से मिल जाएगा, प्रॉब्लम असली आएगी डू फॉलो बैकलिंक्स की। तो अगर आप इतनी मेहनत करके वेबसाइट्स को ढूंढ रहे हैं जिनके ऊपर आपको गेस्ट पोस्टिंग करनी है, ऐसी वेबसाइट्स को ढूंढ रहे हैं, तो आप कोशिश करें जब उनसे आप कम्युनिकेशन करेंगे वाया ईमेल वगैरह, तो आप कोशिश करें कि आपको डू फॉलो बैकलिंक मिल जाए। कई बार जैसे मैंने बताया वेबसाइट्स इस चीज़ के लिए चार्ज भी करती हैं, तो वो भी एक्सेप्टेबल है और लोग देते भी हैं, क्योंकि अगर कोई अथॉरिटी वेबसाइट है और वहाँ से आपको बैकलिंक मिल रहा है तो डेफिनेटली जो है वो काफ़ी आपको हेल्प करेगा और काफ़ी आपके SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से भी एडवांटेज आपको प्रोवाइड करेगा। तो ऐसे में अगर कुछ लोगों को कुछ पैसा देने की ज़रूरत भी पड़ती है तो वो हिचकिचाते नहीं, वो पैसा देते हैं। ठीक है, तो ये हो गई कुछ बेसिक्स सी बातें। अब बात ये आई कि सर मान लेते हैं आपका जो वेबसाइट है, जैसे फर्नीचर वाला आपने एग्जाम्पल लिया, आपकी फर्नीचर से रिलेटेड वेबसाइट है, अब आपको गेस्ट पोस्ट के लिए वेबसाइट्स ढूंढनी है, तो किस तरीके से आप ढूंढेंगे? तो देखो मैं गूगल के ऑपरेटर्स की हेल्प लेता हूँ। आपको क्या करना है, जैसे फर्नीचर है तो मैंने आपको बताया था ना, इंटीरियर डिज़ाइन आप यहाँ पर टाइप करो, प्लस मैं यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ जैसे इन टाइटल, और यहाँ पर मैं मेंशन कर देता हूँ राइट फॉर अस। देखो आप कैसे पहचानोगे कि ये वेबसाइट या ये ब्लॉग गेस्ट पोस्टिंग या गेस्ट ब्लॉगिंग एक्सेप्ट करता है? तो ज़रूर उसने अपनी वेबसाइट के किसी पेज के ऊपर write for us, accepting guest post, accepting guest blogs, इस टाइप की चीज़ें मेंशन कर रखी होंगे। भाई अगर आपको कोई घर या मकान किराए पर लेना होता है, आप रोड पे जाते हो और देखते हो ये बहुत सारे जो है हाउसेज हैं, घर हैं, और आपको अगर उसे किराए पे लेना है, रेंट पे लेना है, तो आप देखते होगे वहाँ पर वो एक स्लेट लगा देते हैं या वो मार्क लगा देते हैं कि भाई यहाँ पर रेंट पे रूम्स अवेलेबल हैं या घर अवेलेबल है, है ना, रेंट पे अवेलेबल। तो वही चीज़ यहाँ पर भी होती है। अगर कोई वेबसाइट गेस्ट पोस्ट एक्सेप्ट कर रही है, गेस्ट ब्लॉग्स एक्सेप्ट कर रही है, तो लोगों को कैसे पता चलेगा कि वो गेस्ट पोस्ट या गेस्ट ब्लॉग एक्सेप्ट कर रही है? तो कहीं ना कहीं उससे रिलेटेड उसने अपनी वेबसाइट के ऊपर एक पेज भी बनाया होगा, उसके अंदर उसने उसकी गाइडलाइंस और वो सारी जो चीज़ें हैं वो भी वहाँ पर मेंशन करी होंगी। तो हमें ये आइडेंटिफाई करना होगा कि भाई ऐसी कौन सी वेबसाइट्स हैं जिनके इन टाइटल में राइट फॉर अस है या एक्सेप्टिंग गेस्ट पोस्ट है या गेस्ट पोस्ट है या ब्लॉग पोस्ट है। ये बहुत सारे, क्योंकि अलग-अलग वेबसाइट बहुत सारी चीज़ों को यूज़ कर सकती हैं, बहुत से तरीकों से ये मेंशन कर सकती हैं कि हम भाई गेस्ट पोस्ट या गेस्ट ब्लॉग जो है वो एक्सेप्ट कर रहे हैं। तो मैंने केवल एक एग्जाम्पल लिया हुआ है यहाँ पर राइट फॉर अस, आप अपने हिसाब से अलग-अलग एग्जाम्पल ले लेते हैं और, और मैं इसको सर्च मारता हूँ। इसके बाद अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आप देखो सेवन फोर टू जीरो रिजल्ट्स आपको यहाँ पर दिख रहे हैं, seven four to zero results, मतलब बहुत ज़्यादा रिजल्ट्स आपको नहीं दिख रहे हैं और ये फिल्टर आउट होके आए हुए रिजल्ट्स हैं। तो जैसे यहाँ पर देखो होम डेकोर का कुछ है तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। आर्किटेक्चर इंटीरियर डिजाइनिंग है, write for us home decor से रिलेटेड है, इसको भी मैं ओपन कर देता हूँ। Interior designer write for us opportunity, इसको भी मैं ओपन कर लेता हूँ। Fine, write for us home decor, इसको भी मैं ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं आ जाता हूँ। अब यहाँ पर देखो who can write for us, इन्होंने पूरी गाइडलाइंस जो है वो मेंशन करी हुई है। यहाँ पर topic suggestions for guest posting, fine, house do it yourself write for us, architecture, home interior. तो इस कैटेगरी के अंदर, होम इंटीरियर कैटेगरी के अंदर अगर आप जो है फर्नीचर सेल करते हो तो उसके अंदर आप कोई ना कोई ब्लॉग लिख सकते हो। अब आपको बहुत ध्यान से ये सेलेक्ट करना पड़ेगा कि आपके जो ब्लॉग का टॉपिक है वो क्या है। आपके ब्लॉग का टॉपिक भी यूनिक होना चाहिए। अब जो टॉपिक है वो सर्चेबल है या नहीं है, इस सब चीज़ों के लिए आपको टूल्स की तरफ जाना पड़ेगा। जैसे आपने एक टॉपिक सेलेक्ट किया furniture ideas for home decor, right, या फर्नीचर आइडियाज फॉर ऑफिस, इस टाइप से आपने टॉपिक जो है वो सेलेक्ट किया, तो उससे रिलेटेड आपको प्रॉपर कंटेंट लिखना पड़ेगा और आपको समझना पड़ेगा कि जो भी आपने टॉपिक सेलेक्ट किया है ना उसकी क्या सर्चेज है। तो ऐसे में आपको जो टूल्स है डिफरेंट, चाहे वो अरब्स की बात करें हम लोग, चाहे वो आप नील पटेल के ऊबर सजेस्ट की बात करें, कोई भी टूल आप यूज़ कर लें, ठीक है, उस टूल से आपको कुछ ना कुछ इंसाइट्स पहले निकालनी पड़ेंगी कि ये जो मैंने कीवर्ड सेलेक्ट किया है ना इसके सर्च वॉल्यूम वगैरह कितना। अगर आप वहाँ पर सेटिस्फाई हैं तो प्रॉपर एक आर्टिकल लिखें और उस आर्टिकल को दूसरी दूसरी जो वेबसाइट्स हैं उन लोगों को उस आर्टिकल को दे कि देखिए भाई हमने ये आर्टिकल लिखा हुआ है, now we want to do guest posting on your website. अगर वो एक्सेप्ट करते हैं देन वेल एंड फाइन, अगर नहीं एक्सेप्ट करते हैं यू कैन मूव फर्दर और दूसरी वेबसाइट्स को आप सर्च करना शुरू कर देंगे। कहीं कहीं आपको रिजेक्शन भी आएंगे, बट और जो रिजेक्शन है उसका मेन रीजन यही होता है कि आपने ऑन पेज वगैरह प्रॉपर नहीं किया या उनकी जो गाइडलाइंस है वो प्रॉपर नहीं फॉलो करी। तो यहाँ पर आप देख लो जैसे गेस्ट पोस्टिंग गाइडलाइंस मेंशन है, every article should be well focused on specific topic. For example if a post is written for furniture it should define furniture only. House integral teams does not accept topics that are irrelevant from our blog categories. बात समझ में आती है। We do not entertain any kind of self promotion and we only accept niche blogs that provide knowledge to the audience. It should not be manipulative and wrong information. ठीक है, पता चला फैक्चुअली ही आपने कोई चीज़ गलत कर दी, वो तो गड़बड़ी है। The number of words in an article must be more than 800 words. ठीक है, article range should be from 800 to 2000 words. The blog should be written only after proper research and development, as we do not entertain any kind of a wrong information. सही है, we only accept 10% plagiarism, मतलब कॉपी पेस्ट करके नहीं करना है यहाँ पर, ठीक है। If the writer is using someone's content, the writer should mention the source website. कहीं कहीं अगर आपने अपने ब्लॉग में किसी दूसरी वेबसाइट के कंटेंट को यूज़ किया, इन दैट केस आप वहाँ पर सोर्स को भी मेंशन करें, ठीक है। ये सारी अच्छे प्रैक्टिसेस हैं जो बेस्ट प्रैक्टिसेस होनी चाहिए वो हैं। We do accept post with one or more than one backlinks, but it should not redirect to one of our competitors. बात समझ में आई?
We do accept backlinks that redirect the writer's websites or the sales page. Do not forget to mention meta description and it should be SEO friendly blog. Use keywords properly to gain heavy traffic. Kindly value this guideline from a business perspective. सही है, बाकी सारा इन्होंने यहाँ पर दिया हुआ है। बाकी आप इनके जो ईमेल वगैरह दिया हुआ है उसके ऊपर भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर हम दूसरे पे आ जाएं, दूसरा राइट फॉर अस, ठीक है, तो you can write for us on these topics, इन्होंने मेंशन किया हुआ है। इन्होंने भी 800 words, we allow one link per post. कहीं पर इन्होंने उसका नेचर नहीं लिखा हुआ है कि हम किस टाइप का जो बैकलिंक है वो आपको प्रोवाइड करेंगे, ठीक है, बल्कि इन्होंने अपना जो ट्रैफिक है उसकी भी डिटेल यहाँ पर दे रखी है कि हमारी Website के ऊपर जो ट्रैफिक आ रहा है उसकी भी, और जो भी थोड़े से SEO रिलेटेड मैटर्स हैं उनकी भी इन्होंने इंसाइट्स यहाँ पर दे रखी है। तो ठीक है, काफ़ी ओपन होकर ये काम कर रहे हैं, फाइन। उसके बाद अगर हम एक और Website के ऊपर आ जाएं यहाँ पर, तो यहाँ पर भी आप देखोगे उसी टाइप से you get a do follow backlink on your brand और personal name to the home, no keywords allowed, you become a trusted advisor on your topic, ठीक है। तो एक और चीज़ मैंने यहाँ पर देखी। अब यहाँ पर भी आप देखो, for do follow backlink and sponsored post contact this, तो मे बी मे बी यहाँ पर जो है वो पैसे की बात करें। तो इस टाइप से आपको इनकी गाइडलाइंस वगैरह को प्रॉपरली देख लेना है। बहुत टफ नहीं है रिलेवेंट गेस्ट पोस्टिंग की वेबसाइट्स को ढूंढना, बट ये मान के चलिए ये उतनी आसान type of backlink creation strategy नहीं है जितना आप समझते हो कि आपने सोचा कि बस हम गए यहाँ पर और हमें एक बैकलिंक उठाना है और हमने ड्रॉप कर दिया, काम हो गया। नहीं, ये आपको यहाँ पर कम्युनिकेशन करना पड़ेगा, तभी आपको वैल्यूएबल बैकलिंक्स मिलेंगे, वरना डायरेक्टिव सबमिशन आप वो कर सकते हो बट कोई वैल्यू नहीं है उसकी। जो है कमेंट बैकलिंक्स आप वो कर सकते हो, कोई वैल्यू नहीं, आप बिना मतलब उसको करोगे और आपका टाइम भी वेस्ट होगा, रिसोर्सेज भी वेस्ट होंगी और कोई वैल्यू उससे आपको मिलने वाली नहीं। मतलब एज सच बैकलिंक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूँ कोई वैल्यू नहीं, वो स्पैम टाइप की चीज़ें। यहाँ पर थोड़े से आपको एफर्ट्स करने पड़ेंगे। चलिए मैं कुछ और निश भी यहाँ से एक बार उठा के देखते हैं हम लोग। जैसे मैं फिटनेस के ऊपर जाता हूँ यहाँ से, तो फिटनेस से रिलेटेड 2970 रिजल्ट्स मुझे यहाँ पर दिख रहे हैं, तो ठीक है, राइट फॉर अस पे मैं चला गया। अब अच्छा, राइट फॉर अस को मैं यहाँ पर जैसे गेस्ट ब्लॉग जो है वो मैं डालना चाहूँ तो वो भी मैं डाल दूंगा। यहाँ पर 11,000 से ज़्यादा जो रिजल्ट्स है मुझे देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो टेन टू रीड मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ लेट से, ठीक है। तो हेल्थ गेस्ट पोस्ट साइट्स मुझे यहाँ पर दिख रही हैं, ठीक है। तो अच्छा, इन्होंने तो एक पूरा आर्टिकल लिखा हुआ है यहाँ पर। दिस इज़ नॉट एक्चुअली वो Website जो ब्लॉग्स को एक्सेप्ट करे, वो पूरा प्रॉपर उन्होंने आर्टिकल्स लिखा हुआ है, ठीक है। और यहाँ पर ये हैं हेल्थ गार्डनर्स डॉट कॉम जो एक्सेप्ट करें, इन्होंने पूरा बताया कि प्लेगरिज्म की हमारी क्या टर्म्स एंड कंडीशन है, एवरीथिंग इज़ here, right. तो सारे इनके डिटेल्स होंगी यहाँ पर, आप देख सकते हो कि इनकी क्या पॉलिसीज़ वगैरह होंगी और ये किस टाइप के बैकलिंक्स आपको प्रोवाइड करेंगे। तो बस आपको यही करना है कि सिंपली आपको अपनी निश डालनी है, यहाँ पर आपको इंटाइटल गेस्ट ब्लॉग पोस्टिंग ये सब चीज़ें डालनी है और उसके बाद आप थोड़ा सा एक ओवरव्यू ज़रूर ले लें। जैसे किसी भी वेबसाइट के ऊपर आप जा रहे हैं तो थोड़ा सा आप उस वेबसाइट की इंसाइट्स ले लें। अगर आपके पास कोई पेड टूल है तो उसमें भी डालकर इस वेबसाइट की थोड़ी बहुत आप इंसाइट्स ले सकते हैं कि इस वेबसाइट की जो परफॉर्मेंस है वो क्या है, कितने बैकलिंक्स हैं अभी इसके ऊपर, ठीक है, किन किन कीवर्ड्स के ऊपर ये वेबसाइट रैंक हो रही है, तो थोड़ा बहुत आपको ट्रैफिक वगैरह का आइडिया हो जाएगा। बट जनरली ये वेबसाइट्स उतनी गड़बड़ होती नहीं है, आपको देख के समझ में आ जाएगा कि हाँ ये एक ठीक ठाक वेबसाइट है और अगर हमें यहाँ से बैकलिंक मिलेगा तो वो वैल्यूएबल होगा। वैसे मॉज की मैट्रिक को मैं इतना ज़्यादा ध्यान देता नहीं हूँ, बट बैकलिंक के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप उसको फॉलो करना चाहें तो उसका डीएपीए आप फॉलो कर सकते हैं। मेक श्योर करें कि डीएपीए आपकी जो वेबसाइट है उससे थोड़ा सा ज़्यादा ही हो, ठीक है। वैसे अगर स्टैंडर्ड की बात करूँ तो anything above thirty with respect to DA and PA is fine, आप वहाँ से बैकलिंक ले सकते हो। बट फिर भी मैं रिकमेंड करूँगा कि ये ज़रूर मेक श्योर करो कि जिस भी पेज के लिए आप बैकलिंक ले रहे हो, ठीक है, वो आपकी वेबसाइट का जो डीएपीए है वो हमेशा थोड़ा सा कम हो जिस वेबसाइट से आप बैकलिंक ले रहे हो उसके कंपैरिजन में, ठीक है। तो अगर किसी वेबसाइट से आप बैकलिंक ले रहे हो उसका अगर डीएपीए अच्छा है, उसका डीएपीए हाई है, तो ये आपके लिए एक अच्छी चीज़ है। तो I believe अभी आपको क्लियरिटी हो गई होगी कि ये गेस्ट ब्लॉगिंग क्या होता है, इसके फंडामेंटल्स क्या हैं, किन चीज़ों का हमें ध्यान रखना है और किस टाइप से गेस्ट ब्लॉगिंग के लिए हमें डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट्स मिलती हैं। इसके बाद आप कोई भी बैकलिंक बनाते हो उसका आपको एक डेटाबेस भी क्रिएट करना होता है, उसका मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगा कि सारे बैकलिंक्स का जो डेटाबेस है वो आप किस तरीके से क्रिएट करते हो, उसमें जो क्लाइंट को आप शेयर करते हो या नहीं करते हो, क्या क्या चीज़ें क्लाइंट को शेयर करी जाती है, वो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। बट अभी आप ये समझें कि गेस्ट ब्लॉगिंग का मतलब क्या है और किस टाइप से गेस्ट ब्लॉगिंग की हेल्प से जो बैकलिंक्स हैं वो क्रिएट किए जा सकते हैं। गाइस, जब हम बैकलिंक्स क्रिएशन की बात करते हैं, हमें पता है कि बहुत सारी Strategies होती हैं, डिफरेंट डिफरेंट तरीके होते हैं जिनके हेल्प से हम लोग अपनी वेबसाइट या वेब पेज के लिए जो बैकलिंक्स हैं उनको क्रिएट करते हैं। उन्हीं में से एक तरीका है आर्टिकल सबमिशन का तरीका, काफी पॉपुलर तरीका है ये, और डू फॉलो और नो फॉलो दोनों ही तरीके के बैकलिंक्स हमें यहाँ से मिलते हैं। ये ध्यान देने की जरूरत है कि किस टाइप की वेबसाइट्स के ऊपर जो है हम लोग आर्टिकल सबमिशन कर रहे हैं। अब सबसे पहले आर्टिकल सबमिशन का मतलब समझते हैं और उसके बाद देखते हैं प्रैक्टिकली किस तरीके से हम लोग आर्टिकल सबमिशन कर सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है और आर्टिकल सबमिशन से रिलेटेड सारे डाउट्स आपके इस पर्टिकुलर वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। तो सबसे पहले ये समझते हैं आर्टिकल सबमिशन का मतलब क्या होता है। देखो, आर्टिकल बोलें या हम ब्लॉग बोलें, जैसे अगर हमारी कोई वेबसाइट है, लेट से अगर हमारी Digital Marketing Services को प्रोवाइड करने की वेबसाइट है और उसके लिए हम एक बैकलिंक जो है वो क्रिएट करना चाहते हैं with the help of article, तो जो हमारी वेबसाइट है Digital Marketing Services प्रोवाइड करती है, तो हम एक आर्टिकल लिखेंगे या हम एक ब्लॉग लिखेंगे जो बेसिकली Digital Marketing के अराउंड होगा। हम ये मान के चल सकते हैं कि हम जैसे Digital Marketing के स्कोप के ऊपर एक ब्लॉग लिख सकते हैं, कंटेंट बेसिकली आर्टिकल हम लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं Digital Marketing के फ्यूचर के ऊपर, ठीक है, एक ब्लॉग लिख सकते हैं, हम Digital Marketing में जो डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स यूज होती है उसके ऊपर लिख सकते हैं। तो there can be different topics जिनको हम पिक कर सकते हैं और उसके बेसिस पर हम एक जो है परफेक्ट जो आर्टिकल है वो लिखेंगे। जब हम अपना आर्टिकल लिख लेते हैं और उसके बाद क्या होता है, बहुत सारी ऐसी आर्टिकल सबमिशन की वेबसाइट्स हैं जो बेसिकली आर्टिकल्स को एक्सेप्ट करती हैं। वो बोलती हैं कि आप आर्टिकल्स जो है वो लिखें और हमारी वेबसाइट के ऊपर आप उन आर्टिकल्स को सबमिट करें। अब ध्यान देना, आप बोलोगे कि सर ये तो बिल्कुल वैसी ही चीज़ है जैसा हम लोग जो है हमारी गेस्ट ब्लॉगिंग में करते हैं। नहीं, गेस्ट ब्लॉगिंग में वेबसाइट्स होती थी जहां पर आप अपना ब्लॉग जो है वो सबमिट करते थे जाकर, वो वेबसाइट्स होती थी या वो ब्लॉग्स होते थे जहां पर आप अपना ब्लॉग जो है वो सबमिट करते थे। जो विन विन सिचुएशन होती थी, आपको बैकलिंक मिल जाता था, उनको एक कंटेंट मिल जाता था इन टर्म्स ऑफ ब्लॉग। पर जब मैं आर्टिकल सबमिशन की बात कर रहा हूं तो आर्टिकल सबमिशन में जो आपका आर्टिकल सबमिट होता है वो ब्लॉग्स के ऊपर नहीं सबमिट होता है, वो आर्टिकल डायरेक्टरीज हैं। मतलब ऐसी वेबसाइट्स जो बहुत से तरीके के आर्टिकल्स को एक्सेप्ट कर रही हैं, हर तरीके के आर्टिकल्स को एक्सेप्ट कर रही हैं। मतलब वो फैशन से रिलेटेड भी, एजुकेशन से रिलेटेड भी, कॉलेज से रिलेटेड भी, लेट्स से म्यूजिक से रिलेटेड भी, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड भी, आर्किटेक्चर से रिलेटेड भी, हर टाइप के आर्टिकल्स को एक्सेप्ट कर रही हैं। तो बेसिकली वो कोई स्पेसिफिक निश का ब्लॉग नहीं हुआ जैसा कि हम लोग गेस्ट ब्लॉगिंग में करते थे। गेस्ट ब्लॉगिंग में क्या करते थे, अगर हमारी Digital Marketing एजेंसी है तो हम ऐसे ब्लॉग को ढूंढते थे जो Digital Marketing के अराउंड लिखना है और वहां पर फिर हम अपना ब्लॉग जो है वो सबमिट करते थे, गेस्ट ब्लॉग सबमिट करते थे और फिर वहां से हम बैकलिंक लेते हैं। बट यहां पर आर्टिकल सबमिशन की जो वेबसाइट्स हैं बेसिकली वो डायरेक्टरीज ही हैं, वो आर्टिकल्स ही एक्सेप्ट करती है और हर निश के आर्टिकल्स एक्सेप्ट करती है। मतलब आपकी एक समस्या का सॉल्यूशन हो गया कि आपको अब ये नहीं चेक करना है कि भाई ये वाली वेबसाइट ना हमारे टाइप के आर्टिकल्स को एक्सेप्ट करेगी या नहीं। जो आर्टिकल सबमिशन वाली वेबसाइट्स होती हैं, जो आर्टिकल्स एक्सेप्ट करने वाली वेबसाइट्स होती हैं, टू बी वेरी प्रिसाइज, जैसे मैंने बताया डायरेक्टरी हैं, वो आर्टिकल डायरेक्टरीज ही हैं। और अगर मैं टेक्निकल सही शब्दों में बोलना चाहूं तो आर्टिकल डायरेक्टरी सबमिशन ही ये प्रोसेस का नाम होना चाहिए, बट लोग उसको आर्टिकल सबमिशन बोलते हैं, ठीक है, वो भी ठीक है, but technically article directory submission websites के ऊपर हम लोग बैकलिंक्स बनाते हैं। तो ये वो वेबसाइट्स होती हैं जो हर तरीके के जो आर्टिकल्स हैं उनको एक्सेप्ट करती हैं। अब हमें जो आर्टिकल लिखना है वो किस तरीके का होना चाहिए, सबसे पहले मैं आपको आर्टिकल दिखा देता हूं और उसके बाद हम लोग देखेंगे प्रैक्टिकली उसको हम किस तरीके से सबमिट करेंगे। तो यहां पर मेरे पास एक डेमो आर्टिकल है, देखो सबसे पहले आप देखो यहां पर मैंने टॉपिक लिखा हुआ है एडवांटेजेस ऑफ Digital Marketing, ये टॉपिक मैंने सेलेक्ट किया। इसके अराउंड हम लोगों ने यहाँ पर एक कुछ इंट्रोडक्शन वाला कॉन्टेंट लिखा हुआ है, एक छोटा सा पैराग्राफ लिखा हुआ है। उसके बाद जो भी हमारे एडवांटेजेस ऑफ Digital Marketing है उनको मैंने प्रॉपर स्ट्रक्चर करके लिखा हुआ है, हेडिंग है, फिर उससे रिलेटेड कंटेंट है, फिर हेडिंग है, मतलब प्रॉपर हमने स्ट्रक्चर किया हुआ है, बिल्कुल वैसे ही जैसा मैं आपको जब आपके वेब पेजेस का ऑन पेज सिखा रहा था कि उसमें हमें किस टाइप का स्ट्रक्चर फॉलो करना है, प्रॉपर एच वन देना है, प्रॉपर एच टू देना है, ठीक है, जिस चीज़ को बोल्ड करना है हमें उसे बोल्ड करना है, तो उस तरीके से हमने पूरा प्रॉपर यहाँ पर जो आर्टिकल है वो मेंशन किया हुआ है। अब इसमें एक चीज़ है जो बहुत ध्यान देने वाली है, देखो जब कभी भी आप आर्टिकल लिखो उसका इंट्रोडक्शन जरूर होना चाहिए, जैसे आप यहाँ पर देख रहे हो, और उसके नीचे वहां पर कंक्लूजन भी होना चाहिए, और उसके साथ साथ यहाँ पर ऑथर की जो प्रोफाइल है वो भी होती है, ठीक है। जैसे मैं अपनी अगर प्रोफाइल लिखना चाहूँ, Umar Tazkeer मैं नाम लिख देता हूँ यहाँ पर, ठीक है, एंड यहाँ पर मैं लिख दूंगा Umar Tazkeer is digital marketing expert, ठीक है, having seven plus years of experience in digital marketing, ये मैं लिख सकता हूँ। तो जो भी ऑथर होगा उसकी आपको यहाँ पर बायो या जो प्रोफाइल है वो यहाँ पर मेंशन करनी पड़ेगी, ठीक है। एक टाइप की प्रोफाइल होगी, दो तीन लाइन आपको यहाँ पर मेंशन करनी पड़ेगी, क्योंकि जो आर्टिकल्स लिखते हैं ना वो ऑथर ही लिखेगा, कोई पर्सन ही लिखेगा। ऐसा नहीं कि आर्टिकल अपने आप वेबसाइट के ऊपर आ जाएगा। तो जहां कहीं पर भी आप आर्टिकल सबमिट करोगे, आप देखोगे वहां पर आपको ऑथर के बारे में भी इंफॉर्मेशन देना पड़ेगा, तो उसकी तैयारी आपको पहले से करनी पड़ेगी। अब ये हमारा आर्टिकल हो गया जो प्रॉपर हमने स्ट्रक्चर करके रखा हुआ है। अब आर्टिकल के बीच में हमें बैकलिंक बनाना है, ठीक है। तो अब बहुत ध्यान से समझो, कुछ आर्टिकल सबमिशन वेबसाइट्स आपको आर्टिकल के बीच में डू फॉलो बैकलिंक्स नहीं देती हैं, बट कुछ ऐसी वेबसाइट्स होती हैं जो बीच में आपको डू फॉलो बैकलिंक्स दे देती हैं। कुछ ऐसी वेबसाइट्स होती हैं जो आपको यहाँ पर जो आप ऑथर प्रोफाइल बनाते हो इसके बीच में अगर आप बैकलिंक्स यहाँ से लेते हो तो यहाँ से वो आपको डू फॉलो बैकलिंक्स दे देती हैं। तो आपको ये समझना पड़ेगा कि आप किस टाइप की आर्टिकल डायरेक्टरी सबमिशन वाली वेबसाइट के ऊपर गए हो और उसके रूल्स एंड रेगुलेशंस क्या हैं, उस चीज़ को ध्यान में रख के आप थोड़ा सा ट्वीक बैकलिंक में कर सकते हो। अब आ जाते हैं हम लोग आर्टिकल सबमिशन की वेबसाइट्स के ऊपर। तो गाइज अगर आप गूगल पे भी जाओगे ना नॉर्मली, और गूगल पे जाने के बाद आप यहाँ पर आर्टिकल सबमिशन वेबसाइट्स अगर आप मेंशन करोगे तो आप देखोगे आपको बहुत सारी आर्टिकल सबमिशन की वेबसाइट्स दिख जाएंगी, बहुत सारी आपको वेबसाइट्स दिख जाएंगी। उन्हीं वेबसाइट्स में से मैंने एक जो वेबसाइट है वो यहाँ पर निकाली हुई है, जैसे आप देख रहे हो ये एक सुपर आर्टिकल नाम से एक वेबसाइट है। अब जो मैं आपको बता रहा था ये बेसिकली एक आर्टिकल डायरेक्टरी वेबसाइट है। तो आप लेफ्ट में देखो, यहाँ पर यहाँ पर देख रहे हो आप, ये सब आपको जिस भी कैटेगरीज के अंदर आर्टिकल्स लिखे गए हैं वो सारी कैटेगरीज आपको यहाँ पर दिख रही है। हम अपनी कैटेगरी सेलेक्ट कर लेंगे। लेट्स से अगर हमारी कैटेगरी इंटरनेट होगी तो उसके अंदर हम लोग आर्टिकल्स लिख लेंगे। बट उससे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर आपको अपना जो अकाउंट है वो क्रिएट करना पड़ेगा। जैसे अगर आप सबमिट आर्टिकल्स के ऊपर जाओगे तो यहाँ पर देखो, क्योंकि मैं ऑलरेडी इसके अंदर लॉगिन हूँ, मैंने अपनी प्रोफाइल जो है वो बना रखी है, इसलिए मुझे इस टाइप का इंटरफेस दिख रहा है। अगर मैं यहाँ से लॉग आउट कर जाऊँ तो मैं नॉर्मल वेबसाइट के ऊपर आ जाऊँगा, ठीक है। और अब मैं अगर सबमिट आर्टिकल करता हूँ तो यहाँ पर देखो ये मुझे लॉगिन करने को प्रॉम्प्ट कर रहा है, या फिर मुझे ये बोल रहा है कि अगर आप नए ऑथर हो तो फिर आप अपनी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर मेंशन करो। फाइन। तो गाइज यहाँ पर मैं अपना ऑथर नेम रख दूंगा। देखो ये सारी चीजें आप जेन्युइन ही रखो, वो ज्यादा अच्छा है। अगर आप किसी क्लाइंट के लिए काम कर रहे हो ना तो आप उनसे बोलो कि आप हमें अपना नाम दो, ईमेल एड्रेस दो प्रॉपर, ये सारी चीजें जेन्युइन होनी चाहिए। अदरवाइज हाई चांसेस हैं कि ये जो वेबसाइट्स हैं ये आपको अप्रूवल ना दें और आपका जो प्रोफाइल है वो ही ना यहाँ पर बन पाए। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूरी है, ठीक है। तो ऑथर का नेम आप रखेंगे, रियल नेम, जैसे मैं Umar Tazkeer रखना चाहूँ। ईमेल एड्रेस अगर मेरे को अपना रखना है तो मैं यहाँ पर अपना ईमेल एड्रेस रख दूंगा। वैसे मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, बट मैं आपको केवल बताने के लिए बता रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है।
इस टाइप से हम लोग कर देंगे। हमें अपना पासवर्ड रखना है, वेरीफाई करना है, कंट्री रखना है, बिजनेस की अगर हमारी कोई Website है तो वेल एंड फाइन, नहीं है तो कोई बात नहीं। यहाँ पर हमारा जो ऑथर बायो होगा वो हम यहाँ पर मेंशन कर देंगे, अपनी फोटो लगा देंगे, I am not robot, that's it, complete registration कर देंगे। जो भी ईमेल आप यहाँ पर भेजोगे उसके ऊपर एक कंफर्मेशन के रिलेटेड, वेरिफिकेशन के रिलेटेड एक ईमेल जाएगा, ठीक है, और वहां से फिर आप कंफर्म करके फिर आप यहाँ पर जो है वो लॉगिन कर सकते हैं। तो मैं अब सीधे मुद्दे पे आ जाता हूँ लॉगिन करने का। फाइन, मैं एक बार क्विकली यहाँ से लॉगिन कर लेता हूँ। तो अब मैंने देखो यहाँ पर लॉगिन कर लिया है, तो अब मेरी प्रोफाइल यहाँ पर ओपन हो गई है, ठीक है। अगर मैं कोई आर्टिकल्स वगैरह लिख चुका होता तो यहाँ पर मैनेज आर्टिकल्स के अंदर दिखता, बट मुझे क्या करना है, सबमिट करना है आर्टिकल्स। अब यहाँ से ध्यान देने वाली चीज़ है कि हमें क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखना है। तो यहाँ पर अगर आप जाएंगे तो आप देखो प्लीज़ चूज अ कैटेगरी आपको दिख रही है। अब यहाँ से आप अपनी कैटेगरी जो है वो सेलेक्ट कर लें। तो हमें जैसे इंटरनेट अगर सेलेक्ट करना है, इंटरनेट या ई कॉमर्स या ईमेल मार्केटिंग या इंटरनेट मार्केटिंग, तो मैं इंटरनेट मार्केटिंग यहाँ पर सेलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद हमारे आर्टिकल का क्या टाइटल है वो हमें सेलेक्ट करना है, तो वो तो हमने यहाँ पर लिखा ही हुआ था, तो मैं यहाँ से टाइटल जो है वो कॉपी कर लेता हूँ और उसको हम लोग यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। आर्टिकल की समरी, मतलब आर्टिकल के बारे में थोड़ी सी हाईलाइट्स टाइप की, आर्टिकल किस बारे में, तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ। Digital Marketing से रिलेटेड मैं दो लाइनें यहाँ पर लिख सकता हूँ, ठीक है। 300 कैरेक्टर्स आपको मिलते हैं यहाँ पर, तो मैं यहाँ पर जैसे इसको इतना कॉपी कर लूँगा मैं, और यहाँ पर मैं एक टाइप से समरी टाइप से लिख दूंगा यहाँ पर। और उसके बाद जो आपके कीवर्ड्स हैं वो आप लिख दोगे यहाँ पर। जैसे अगर आपका कीवर्ड Digital Marketing था तो वो हम लोग लिख देंगे यहाँ पर, अगर Digital Marketing Services था तो वो हम लिख देंगे। देन कम्स द आर्टिकल का बॉडी वाला पार्ट, तो आप यहाँ से आर्टिकल्स का जो बॉडी है पूरी वो यहाँ से मैं कॉपी कर लूँगा, ठीक है, कॉन्क्लूजन तक, ठीक है। ऑथर हमें यहाँ नहीं कॉपी करना है, कॉन्क्लूजन तक मैं कॉपी कर लूँगा और वो मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो देखो हमारे सारी चीज़ें यहाँ पर जो है वो प्रॉपरली पेस्ट हो चुकी हैं, ठीक है। कहीं पर बोल्ड करना है अगर आपको, कहीं पर अंडरलाइन करना है वो आप कर सकते हैं। अब देखो इन्होंने यहाँ पर क्या मेंशन किया हुआ है, links in the article body are not do follow, you can add do follow links in your author signature. तो यहाँ पर जो आप अपनी ऑथर सिग्नेचर मेंशन करेंगे, जो मैंने यहाँ पर मेंशन किया हुआ था, तो यहाँ पर देखो मैं ये डिजिटल मार्केटिंग एक्सपर्ट को सेलेक्ट कर लेता हूँ। अगर मुझे लगता है कि ये मेरा एंकर टेक्स्ट है और इससे मुझे बैकलिंक चाहिए तो मैं इसको सेलेक्ट कर लूंगा। और यहाँ पर देखो लिंक का सिंबल है, इसको आप सेलेक्ट कर लो यहाँ से, और लिंक का आप जो यूआरएल है वो कर दोगे यहाँ पर, ठीक है, दैट्स इट. और उसके बाद सिंपली आपको इंसर्ट कर देना है। टारगेट में यहाँ पर मतलब कोई इस पर क्लिक करे तो नए विंडो में खुले या सेम विंडो में खुल जाए, तो मैं नए विंडो में जनरली ओपन करता हूँ। तो आप यहाँ से open link in a new window जो है वो सेलेक्ट कर लीजिएगा और उसके बाद सिंपली आप इंसर्ट कर देंगे तो आपका जो एक डू फॉलो बैकलिंक है वो यहाँ पर ऑथर सिग्नेचर या जो ऑथर की बायो होती है उसमें आपको यहाँ पर मिल जाएगा एक तरीके से। तो इस टाइप से आप अपने आर्टिकल सबमिशन की जो प्रोसेस है वो कर सकते हैं। तो मैंने आपको एक Website के ऊपर बताया, जनरली जितनी भी आप आर्टिकल सबमिशन की वेबसाइट्स देखेंगे उन सभी वेबसाइट्स के ऊपर आपको इसी टाइप की जो प्रोसेस है वो करनी है। अब सवाल ये आता है, सर मैंने एक आर्टिकल लिखा हुआ है, क्या मैं ये डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट्स के ऊपर मेंशन कर सकता हूँ? नहीं, बिल्कुल नहीं। आप डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट्स के ऊपर मेंशन कर सकते हैं क्योंकि ये एक तरीके की डुप्लीकेसी है। देखो, अगर एक ही आर्टिकल्स को आप दो डिफरेंट वेबसाइट्स के ऊपर डालते हो तो दो डिफरेंट डोमेन से दो डिफरेंट पेजेस के यूआरएल बन जाएंगे। अब दो डिफरेंट पेजेस के यूआरएल बन गए, कंटेंट उनके ऊपर सेम है, तो गूगल इसको किस तरीके से कंसिडर करेगा? एक तरीके से वो इसको कॉपीड कंटेंट कंसिडर करेगा। तो ये रिकमेंडेड नहीं है, आप यूनिक आर्टिकल्स ही लिखें, सही तरीका यही है। यहाँ पर दूसरा सवाल ये भी आता है कि क्या हम सर एआई से जो कंटेंट है वो जनरेट कर लें और उसके बाद उसको यहाँ पर पुट कर दें। देखो, एआई से अगर आप जनरेट कर रहे हो ठीक है, बट आप देख लो कि वो एआई भी नेचुरल हो और प्लेगरिज्म वगैरह ना हो। वैसे एआई में नहीं होगा, अगर एआई टूल्स की हेल्प से आप कर रहे हो तो प्लेगरिज्म वगैरह नहीं होगा, बट फिर भी आप ध्यान रखो कि वो नेचुरल तरीके से दिखे। और अगर एआई से आप जनरेट करो तो उससे केवल आप थोड़ी बहुत हेल्प लो, ये नहीं है कि पूरा का पूरा आर्टिकल आपने उसी से जो है लिख दिया। अब आप बोलोगे ये तो फिर थोड़ी सी जो है काम करने वाली प्रोसेस है। हाँ भाई, बिल्कुल काम करने वाली प्रोसेस है। अगर आपको आर्टिकल सबमिशंस करने हैं, आर्टिकल डायरेक्टरी वेबसाइट्स के ऊपर आर्टिकल्स डालने हैं, डू फॉलो बैकलिंक्स लेने हैं, तो आर्टिकल तो लिखना ही पड़ेगा, उसको आप इग्नोर नहीं कर सकते। और आर्टिकल अगर आप अच्छा लिखोगे तो अच्छी बात है, और अगर आप उसको ठीक तरीके से नहीं लिखोगे तो वो वैल्यूएबल नहीं होगा। फिर आप बोलोगे हमें अच्छा बैकलिंक नहीं मिल रहा है, वैल्यूएबल बैकलिंक नहीं मिल रहा है। तो मैं तो आपको यही रिकमेंड करूंगा कि सारी चीज़ें आपको ठीक तरीके से करनी। तो आई बिलीव अभी आपको चीज़ें क्लियर हो गई। कुछ एक दो पॉइंट्स मैंने और स्टार्टिंग में यहाँ पर लिखे हुए हैं जो मैं आपको बता दूं देता हूँ, ठीक है। Choose topic of your article. तो स्टार्टिंग में ही आपको आपकी निश से रिलेटेड, आपकी वेबसाइट से रिलेटेड, आपके क्लाइंट की वेबसाइट से रिलेटेड बहुत सारे जो टॉपिक्स हैं वो चूज कर लेने चाहिए। मैं क्या करता हूँ जनरली, मैं जो है वो डॉक बना लेता हूँ, एक प्रॉपर जो है डॉक्यूमेंट बना लेता हूँ और उसमें जो है हम लोग डिफरेंट डिफरेंट जो टॉपिक्स हैं वो लिखते जाते हैं और हमारे जो कंटेंट राइटर्स हैं वो फटाफट उसके ऊपर जो आर्टिकल्स हैं वो लिखते चले जाते हैं, ठीक है। तो हमारे पास जनरली शॉर्टेज नहीं होता है। Create unique article with all on page guidelines, जो मैंने आपको बताई कि ये जो आप आर्टिकल लिख रहे हो आप मेक श्योर करो कि इसका भी आपको प्रॉपर SEO करना है। आप समझ के चलो कि ये आर्टिकल आपकी वेबसाइट के ऊपर जा रहा है और उस तरीके से आपको इसको परफेक्टली सही लिखना है, ठीक है। ऑन पेज के पॉइंट ऑफ व्यू से, मतलब टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी as well as grammatical point of view से भी। और मैं रिकमेंड करूंगा 800 प्लस वर्ड्स तो होने ही चाहिए, ये चीज़ें हैं। उसके बाद जब आपका आर्टिकल यहाँ पर सबमिट होता है तो आपको कोई लिंक मिलेगा, ठीक है। हो सकता है आपका आर्टिकल तुरंत ना सबमिट हो, और जनरली यही होता है कि तुरंत नहीं सबमिट होगा। और अगर आप यहाँ पर देखोगे भी तो इन्होंने इस चीज़ को मेंशन किया हुआ है यहाँ पर कि हमें कुछ टाइम लगेगा, ठीक है। जनरली हर वेबसाइट पे होता है। देखो, we only publish unique and well written post, your post must not be published elsewhere. Our editors manually check each post depending upon the queue size. Sometimes it may take up to 24 to 48 hours to review your post, excluding weekends. तो थोड़ा सा टाइम लगता है। तो इसका आपको डेटाबेस भी बनाना पड़ता है, मतलब आपने कहाँ कहाँ आर्टिकल सबमिशंस किए हैं उसके लिंक का आपको एक डेटाबेस भी बनाना पड़ता है। तो आपको कुछ इस टाइप का जो फॉर्मेट है वो बना के रखना पड़ेगा। जैसे मैं बता देता हूँ आपको, आप आज की डेट हम डाल देते हैं, ठीक है, और किस Website के ऊपर हमने आर्टिकल सबमिट किया है वो हम यहाँ से मेंशन कर लेंगे। जैसे इस पर्टिकुलर Website के ऊपर किया हुआ है तो मैं इसको कॉपी कर लूँगा यहाँ से, ठीक है, और ये मैं यहाँ पर मेंशन कर दूंगा। इस Website का DAPA कितना है वो आप मॉज से निकाल के कर लेंगे। जो आपका लिंक जनरेट होगा आर्टिकल का वो आप यहाँ पर पेश करेंगे। क्या आपका टारगेटेड कीवर्ड था या एंकर टेक्स्ट क्या था वो आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। इस Website में लॉगिन करने के लिए जो मैंने शुरुआत में प्रोफाइल बनाई थी उसका यूजर नेम पासवर्ड आप यहाँ पर मेंशन करेंगे और आपके लिंक का स्टेटस क्या है, वो लाइव हो चुका है आपका लिंक या अभी लाइव नहीं हुआ है या डिसअप्रूव हो गया, जो भी आपका स्टेटस है that you can put over here. तो ये यूजर नेम पासवर्ड्स वगैरह आप ध्यान रखिएगा इस चीज़ का कि जो भी आप ईमेल आईडी भी अगर कोई यूज़ कर रहे हो तो उसको भी आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हो। तो मैं वो भी यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ ईमेल आईडी, ठीक है। अब ये सारी चीज़ें आर्टिकल सबमिशन में होती हैं, बट बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स होती हैं जहाँ पर आपको यूज़र नेम और पासवर्ड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कोई बात नहीं, हम उस टाइप की वेबसाइट्स के लिए जो ऑप्शन है उसको हम ब्लैंक छोड़ देंगे, वहाँ पर यूज़र नेम पासवर्ड नहीं होगा। तो ये एक टाइप का फॉर्मेट है जिसके बेसिस पर आपने जो भी बैकलिंक्स बनाए हैं उनको आपको यहाँ पर मेंशन करना होता है। जैसे जैसे हमारी ये सीरीज आगे बढ़ती जाएगी वैसे वैसे ये सारी डेटा पॉपुलेट हो जाएगी और फिर एक फाइनल मैं आपको रिपोर्ट दिखाऊंगा बैकलिंक्स की एक्चुअल जो रिपोर्ट या फॉर्मेट जो हम यूज़ करते हैं वो कौन सा रिपोर्ट या फॉर्मेट है, तो आपको चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। बट अभी मैं एक एक चीज़ बता रहा हूँ तो एक एक चीज़ का ही केवल हम लोग देख रहे हैं कि किस टाइप से आप उसका डेटाबेस जो है वो प्रिपेयर करते हैं, किस टाइप के उसके रिकॉर्ड्स जो है वो प्रिपेयर करते हैं। ये क्लाइंट के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट होता है, आपके पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट होता है, जो आपकी टीम काम कर रही है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये इंपॉर्टेंट है कि आप डेटा को यहाँ पर सेव करके रखें अपने पास, ताकि भविष्य में आप उसको रेफर कर सकें जरूरत पड़ने पर। दोस्तों आशा करता हूँ आर्टिकल सबमिशन से रिलेटेड जो भी डाउट्स थे आपके क्लियर हो गए होंगे। अगर फिर भी कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट करें, मैं कोशिश करूंगा कि आपको रिप्लाई कर सकूं या फिर संडे चर्चा वाली सीरीज में मैं उसका रिप्लाई कर सकूं। सोशल बुकमार्किंग को यूज करके किस टाइप से हम लोग बैकलिंक्स बना सकते हैं, इसको हम लोग प्रैक्टिकली यहाँ पर देखेंगे। बट उससे पहले एक चीज हमें क्लियर होनी चाहिए कि आखिर सोशल बुकमार्किंग का मतलब क्या है, ये जो शब्द है सोशल बुकमार्किंग, इसको हम किस तरीके से समझते हैं। तो देखो मैं इसको आपको एक एग्जांपल से बताता हूँ। यहाँ पर देखो मैं आ चुका हूँ गूगल के ऊपर और मैं ये मान के चलता हूँ कि ये कोई भी नॉर्मल Website है। ऐसा हो सकता है कि मैं किसी भी Website का कॉन्टेंट जो है वो कंज्यूम कर रहा हूँ और ये उस टाइप की एक नॉर्मल Website है जिसके ऊपर मैं ब्राउज कर रहा था। और अगर अब मुझे इस Website का जो लिंक है वो बुकमार्क करके रखना है, यानी कि सेव करके रखना है, तो मैं क्या करूंगा, अगर मुझे क्रोम ब्राउजर में ही सेव करके रखना है तो मैं क्रोम ब्राउजर का एक शॉर्टकट फीचर यूज कर रहा हूं। यहाँ पर कंट्रोल डी में डालूंगा और यहाँ पर मैं लिख देता हूं जैसे न्यू बुकमार्क टेस्ट, ठीक है। और ये वाला हमारा यूआरएल है जिसको हम लोग बुकमार्क कर रहे हैं, तो यूआरएल इज गूगल डॉट कॉम, ठीक है। तो न्यू बुकमार्क टेक्स्ट लिखा हुआ है यहाँ पर, मैं इसको डन कर दूंगा। तो अब देखो यहाँ पर एक हमारा बुकमार्क जो है वो क्रिएट हो गया। अब अगर मैं इसके ऊपर होवर करता हूं तो देखो यहां आपको लिंक दिख रहा होगा। इसका मतलब क्रोम में हमारे इस पेज का जो एक लिंक है वो स्टोर है। इसी तरीके से इंटरनेट के ऊपर बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जहां पर आप अपना जो लिंक है वो ड्रॉप कर सकते हैं एज बुकमार्क। मतलब इस बार हम लिंक अपने क्रोम ब्राउजर में नहीं सेव करें, बल्कि इंटरनेट के ऊपर बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जिनको हम लोग यूज़ करेंगे और उन वेबसाइट्स के ऊपर जाकर हम लोग हमारा जो लिंक है उसको ड्रॉप कर देंगे। अब लिंक का यहाँ पर मतलब क्या हुआ, जिस भी वेब पेज का या जिस भी वेबसाइट का या जिस भी होम पेज का हम लोग जो है SEO कर रहे हैं उसी का तो बैकलिंक हम लोग बनाते हैं, तो उसी का लिंक हम लोग उन सोशल बुकमार्किंग वेबसाइट्स जो हैं, जो साइट्स हैं, उनके ऊपर जाकर हम लोग ड्रॉप कर देंगे। दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज with regards to social bookmarking है, जो कि आप यहाँ पर भी देख रहे हो, मैंने पॉइंट लिखा हुआ है, सोशल बुकमार्किंग करने की बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, बट सोशल बुकमार्किंग कोई ऐसी टेक्निक नहीं है जो हम बोलेंगे कि बैकलिंक्स अगर आप इसके थ्रू बना रहे हो तो बहुत ही सॉलिड, बहुत ही क्वालिटी बैकलिंक्स आपको मिलेंगे। देखो, सोशल बुकमार्किंग एक नॉर्मल सी चीज़ है कि आप किसी भी वेबसाइट के ऊपर जाते हो और वहां पर आप अपना लिंक जो है ड्रॉप कर देते हो। तो SEO की बहुत ही पावरफुल Strategies में से सोशल बुकमार्किंग नहीं आती, ये बात आप नोट कर लीजिएगा। दूसरी चीज़ ये कि जैसा मैंने बताया, बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जिनके ऊपर आप सोशल बुकमार्किंग कर सकते हैं, अपने लिंक ड्रॉप कर सकते हैं। तो जो बहुत सारी वेबसाइट्स हैं वो सभी वेबसाइट्स क्वालिटी नहीं है, बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जो लो क्वालिटी की वेबसाइट्स हैं। अगर आप वहां से जो बैकलिंक है वो ले रहे हैं, सोशल बुकमार्किंग नेचर का बैकलिंक, तो आपको कोई एडवांटेज मिलेगा नहीं एज सच। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा जो टॉप की कुछ सोशल बुकमार्किंग वेबसाइट्स हैं, आप उन्हीं वेबसाइट से बैकलिंक्स को लें। Social bookmarking type of backlinks अगर आप बना रहे हैं तो उन वेबसाइट्स को ढूंढना कोई बहुत टफ काम नहीं है, ठीक है। आप यहाँ पर जाएं सीधे गूगल के ऊपर और गूगल के ऊपर जाने के बाद आप यहाँ पर सोशल बुकमार्किंग वेबसाइट्स एंटर कर दें, आपको बहुत सारी वेबसाइट दिख जाएंगी। देखिए टेन तो आपको यहीं पर दिख रही है, थाउजेंड प्लस आपको यहाँ पर दिख रही है, थाउजेंड प्लस आपको यहाँ पर दिख रही है। अगर मैं इसको ओपन भी करता हूँ तो आप देखो यहाँ पर बहुत सारी आपको ऐसी वेबसाइट्स दिखेंगी जहाँ पर सोशल बुकमार्किंग के लिंक्स आप बना सकते हो, ठीक है। ये देख रहे हो आप, बहुत सारी वेबसाइट्स हैं और इनका इन्होंने डीए भी यहाँ पर मेंशन कर रखा है, बट मैंने देखा है कुछ वेबसाइट्स में आपको जो डीए यहाँ पर देखने को मिलता है वो उतना परफेक्ट नहीं होता है। तो आप प्लीज़ जाकर ये चेक ज़रूर कर लीजिएगा कि जो डीए अगर आप यहाँ पर देखकर किसी वेबसाइट के ऊपर बैकलिंक बनाने जा रहे हो तो वो रियल है या नहीं है, ठीक है। तो बहुत सारी यहाँ पर जो वेबसाइट्स हैं जिनके ऊपर आप सोशल बुकमार्किंग कर सकते हो। मुझे कुछ वेबसाइट दिख रही हैं, जैसे स्कूपिट देख रहे हो, ये काफ़ी फेमस वेबसाइट है और अगर आप यहाँ से लेते हो तो आपको एक अच्छा सोशल बुकमार्किंग का बैकलिंक मिलेगा। रेडिट यहाँ पर दिख रहा है, रेडिट से भी आपको एक बेहतर जो है वो बैकलिंक मिल जाएगा। डिगो से, प्लग से, ठीक है, टम्बलर से, इन सब जगहों से आपको बहुत ही अच्छे अच्छे बैकलिंक्स जो है वो मिल जाएंगे। तो बहुत सारी यहाँ पर वेबसाइट्स हैं जिनके ऊपर आप बैकलिंक्स बना सकते हो। बहुत सारे लोग ये भी करते हैं, देखो जब आप बहुत सारे प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम करोगे ना तो आपको आइडिया हो जाएगा कि अच्छा ये वेबसाइट एक अच्छी वेबसाइट है। जैसे मैंने आपको देखते ही बता दिया कि देखो ये वाली एक वेबसाइट एक अच्छी वेबसाइट, इसके ऊपर आप सोशल बुकमार्किंग का बैकलिंक बना सकते हैं। तो कुछ लोग क्या करते हैं over the period of time, क्योंकि वो बहुत सारे प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम करते हैं, तो वो अपने लिए इस टाइप की एक लिस्ट बना के रख लेते हैं कि भाई ये मेरी 500 या 250 या 300 सोशल बुक मार्किंग की वेबसाइट्स है जो कि अच्छी सोशल बुक मार्किंग की वेबसाइट्स हैं और मैं रेगुलर बेसिस पे प्रोजेक्ट करता रहता हूँ, तो मेरे पास कोई क्लाइंट आएगा तो मैं इन्हीं वेबसाइट्स को यूज़ करके उसके लिए भी जो बैकलिंक्स है वो बना लूँगा। तो बहुत सारे लोग इस टाइप से सर्च नहीं करते हैं, बल्कि वो अपने लिए जो है टाइम देकर अपने लिए एक डेटाबेस क्रिएट कर लेते हैं कि भाई ये हमारी सोशल बुक मार्किंग की 200 टॉप वेबसाइट्स हैं जिनका डीए अच्छा है और जिनके ऊपर अगर हम बैकलिंक्स बनाते हैं किसी भी क्लाइंट का तो हमें अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। तो इस टाइप से वो अपने लिए उस चीज़ को भी जो है वो सेव करके रख लेते हैं, डेटा बना के रख लेते हैं। अगर आप भी ऐसा करते हो तो आपको भी इससे बेनिफिट ही होगा, नुकसान कोई नहीं होने वाला है, ठीक है। उसके बाद जैसे मैंने बताया था आपको कि जब कभी आप SEO की एक्टिविटीज़ करते हो या ऑफ पेज एक्टिविटीज़ करते हो तो जो भी आप एक्टिविटी करोगे उसकी आपको डेटा चाहिए होगी, ठीक है। तो उसके लिए जो फॉर्मेट है वो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। सोशल बुक मार्किंग का सीरियल नंबर वन, ठीक है, यहाँ पर आ गया। यहाँ पर जो हमारी डेट है वो आ जाएगी, जैसे मैं आज की डेट डाल देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। Website की अगर मैं बात करूँ तो किस Website के ऊपर हम सोशल बुक मार्किंग कर रहे हैं, उसका डीए क्या है, उसका पीए क्या है। और बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स होंगी जिन वेबसाइट्स में लॉगिन करने के लिए आपको ईमेल एड्रेस की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो वो ईमेल आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हो, यूज़र नेम क्या है, पासवर्ड क्या है, और जो आप लिंक क्रिएट करोगे, जो आप सोशल बुकमार्क बनाओगे वो लिंक यहाँ पर आप डालोगे, किस कीवर्ड को टारगेट किया और वो लिंक पब्लिश हुआ है या नहीं। तो इस टाइप से जो है आप अपना डेटाबेस मैनेज करोगे, डेटाबेस क्रिएट करोगे, और डेटाबेस काफ़ी यूजफुल भी होता है। देखो इसी डेटाबेस के बेसिस पर ही आपका क्लाइंट समझता है कि आपने क्या वर्क किया, इसी डेटाबेस के बेसिस पर आप समझते हो कि आपकी टीम क्वालिटी वर्क कर रही है या नहीं, इसी डेटाबेस के बेसिस पर आप ये ट्रैक बैक कर पाते हो कि हमारे बैकलिंक्स कहाँ कहाँ बने हुए हैं। क्योंकि इस बात को भी आप समझने की कोशिश करो कि जब हम बैकलिंक्स की बात करते हैं तो हमारी कोशिश ये होती है कि हमारे बैकलिंक्स हमेशा यूनिक डोमेन्स पे बने। यूनिक डोमेन्स मतलब अगर आप एक बार ए डॉट कॉम के ऊपर बैकलिंक बना चुके हो तो फिर आपको B dot com, C dot com ढूंढना चाहिए, दोबारा आप ए डॉट कॉम के ऊपर बैकलिंक्स ना बनाए तो बेहतर है, ठीक है। क्योंकि जितने ज़्यादा यूनिक डोमेन्स होंगे उतना जो आपकी बैकलिंक की प्रोफाइल है वो उतनी सॉलिड होगी। तो अब आप ये चेक कैसे करोगे कि मैंने पहले जो बैकलिंक है वो बनाए हैं ए डॉट कॉम पे या नहीं बनाए हैं, तो आपको याद तो रहेगा नहीं कि भाई मैंने ए डॉट कॉम के ऊपर बैकलिंक बनाया। तो आप यहाँ पर आकर कंट्रोल एफ करके वो सर्च भी कर सकते हो कि मैंने वहाँ पर कोई बैकलिंक बनाया हुआ है या नहीं बनाया हुआ है, बनाए हुए हैं तो कितने बैकलिंक्स बनाए हुए हैं। तो वो डेटाबेस अगर आपके पास होगा तो बहुत सारी चीज़ों में आपको हेल्प मिल जाती है। तो ये तो थोड़ी सी थ्योरेटिकल बातचीत हो गई, कॉन्सेप्ट्स को समझने वाली बातचीत हो गई कि सोशल बुकमार्किंग होते क्या हैं, किस टाइप से डेटाबेस बनाना है, किस टाइप से हम वेबसाइट्स को ढूंढ सकते हैं। अब शुरुआत में अगर आप बिगिनर हैं तो देखिए सारी चीज़ें आपको पकी पकाई नहीं मिलेंगी, <laughs> कुछ आपको मेहनत करनी पड़ेगी। तो अगर आपको अपना जो है साइट्स की लिस्ट बनानी है तो आपको जब आप एक दो प्रोजेक्ट कर रहे होंगे ना, उसी वक्त जो आप क्वालिटी की वेबसाइट्स सेलेक्ट करेंगे, सोशल बुकमार्किंग की हम बात कर लेते हैं। सोशल बुकमार्किंग की जो आप क्वालिटी वेबसाइट सेलेक्ट करेंगे उन्हीं वेबसाइट्स को आप अपने शीट में सेव करते जाइए, उसकी डेटा बनाते जाइए कि ये सारी हमारी क्वालिटी वेबसाइट्स हैं, भविष्य में भी अगर हमारे पास कोई प्रोजेक्ट आएगा तो हम यहीं से यूज़ करेंगे, है ना। अदरवाइज आपको इंटरनेट के ऊपर बार बार इस टाइप से सोशल बुक मार्किंग की वेबसाइट्स या वो सब चीज़ें आपको ढूंढनी पड़ेंगी, ठीक है। अब जैसे मैंने आपको कुछ यहाँ पर अच्छी सोशल बुक मार्किंग की वेबसाइट्स भी बताई थी मैंने यहाँ पर, तो उसी में से मैंने यहाँ पर आपका टाइम बचाने के लिए टम्बलर के ऊपर ऑलरेडी लॉगिन कर रखा है। Tumblr is very good website, ठीक है। अनदर वन इज स्कूपिट, मैं चाहूँ तो और मैं भी अभी लॉगिन करके मैं दिखा सकता हूँ आपको, बट ठीक है, दो से आपको समझ में आ जाएगा। अब हमें सोशल बुक मार्किंग का लिंक बनाना है, तो हमें क्या करना है, हमें लिंक के ऊपर यहाँ पर क्लिक करना है, ठीक है। और आपका जो भी यूआरएल है वो आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है, ठीक है। मैं अपना कोई यूआरएल यहाँ पर एक तरीके से पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो जैसे ही आप इस यूआरएल को डालोगे यहाँ पर, तो उस यूआरएल के बेसिस पर ऑलरेडी यहाँ पर आपको कुछ कंटेंट दिख जाएगा, ठीक है। अगर ये यूआरएल किसी पेज का होता, लेट से मैं यहाँ इंडिया टाइम्स डॉट कॉम के ऊपर आ जाता हूँ, ठीक है, क्योंकि Umar Tazkeer डॉट कॉम के ऊपर अभी तो कोई डेटा है नहीं, तो इसलिए यहाँ पर आपको कुछ दिख नहीं रहा है। वहीं पर अगर मैं इसको क्लोज कर दूं और यहाँ पर इंडिया टाइम्स डॉट कॉम का लूँ तो दिख रहे हो आप, यहाँ पर आपको प्रॉपर जो है ना चीज़ें दिख जाएंगी, आपको टाइटल दिख जाएगा, यहाँ पर आपको बैनर इमेज भी आ जाएगी और यहाँ पर आप अपना जो डिस्क्रिप्शन है वो आप मेंशन कर सकते हो। तो अगर मुझे इस पर्टिकुलर पेज के लिए बैकलिंक बनाना होता तो वो आप देख रहे हो यहाँ पर कि हम लोग इस पर्टिकुलर पेज के लिए यहाँ पर बैकलिंक जो हम अपना बना रहे हैं, हम अपना यहाँ पर डिस्क्रिप्शन लिख देंगे। Description is basically two three lines which are related to the page for which you are creating backlinks, और यहाँ पर टैग्स आ जाएंगे, ठीक है। तो आप अपने पेज के अकॉर्डिंग जो टैग्स हैं वो यहाँ मेंशन कर सकते हैं, जैसे Digital Marketing. इसके बाद आपको क्या करना है, सिंपली आपको यहाँ पर पोस्ट के ऊपर क्लिक कर देना है, दैट्स इट. आप देखो यहाँ पर तो आपकी यहाँ पर ये एक पोस्ट हो गई। अगर आप इसके ऊपर क्लिक करोगे so this is actually your post. तो आप अगर यहाँ पर जाओगे ना तो आप यहाँ से कॉपी लिंक कर सकते हैं, दिस इज द लिंक, ठीक है। और मैं अगर इस लिंक को यहाँ पर पेस्ट करता हूँ तो आप देखो ये वो आपका लिंक है, ये वो आपका बैकलिंक का सोर्स है। तो आप इसको कॉपी मारोगे यहाँ से और यहाँ पर आ जाओगे और ये लिंक आप यहाँ पर मेंशन करोगे and the keywords that you are targeting वो आप यहाँ पर मेंशन कर दोगे। जो आपका स्टेटस है अगर ये पब्लिश हो चुका है, you will go ahead and mention it over here. और जो मैंने यहाँ पर लॉगिन करने के लिए टम्बलर में जो यूजर नेम पासवर्ड यूज किया था, जो ईमेल यूज किया था, you can put that thing over here. तो इस टाइप से आप सोशल बुक मार्किंग का एक बैकलिंक क्रिएट कर सकते हैं और उसका जो डेटाबेस आपको क्रिएट करना है वो आप इस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद जो हमारी दूसरी वेबसाइट थी उसको भी हम लोग देख लेते हैं यहाँ पर, स्कूप इट को, ठीक है। तो स्कूप इट पे भी मैंने ऑलरेडी यहाँ पर लॉगिन करके रखा हुआ है, ठीक है। और इसमें आपको क्या करना है, यहाँ पर देखो आप paste a link to create a new scoop आपको दिख रहा है। आप रीड पे भी जाओगे तो भी यहाँ पर भी आपको ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पर आता हूँ, ठीक है, देखो paste a link to create a new scoop. तो मैं यहाँ पर भी जो हमारा इंडिया टाइम्स का लिंक था आपको समझाने के पॉइंट ऑफ व्यू से, उसी को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ पर और हम लोग उसको यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं उस लिंक को, ठीक है। और मैं इसको क्लिक करूंगा तो ये भी लिंक के बेसिस पर कुछ इन्फॉर्मेशन को फेच कर लेगा यहाँ पर, ठीक है।
उसके बाद अगर आप इसको फर्दर कुछ एडिट करना चाहते हैं you can go ahead and edit it. Otherwise आप यहाँ पर सिंपली टैग्स मेंशन कर देंगे, काइंड ऑफ हैशटैग्स या काइंड ऑफ टर्म्स जिससे रिलेटेड आपका ये पेज है, और आपका लिंक यहाँ बन गया। मतलब ये मत सोचें आप कि आपको यहाँ पर फिर से कोई बैकलिंक बनाना है, नहीं, जो लिंक आप पेस्ट करते हो ना यहाँ पर वही आपका बैकलिंक के तरीके से एक्ट होता है। तो अगर मैं एडिट मोड पे जाऊं तो आपके पास यहाँ पर कुछ चीज़ें एडिट करने का भी ऑप्शन है। अगर आपको लगता है कि आपको एडिट करने की जरूरत है you can edit it, आपको इमेज वगैरह चेंज करने की जरूरत है you can also do that, but link will remain same, you can go ahead and publish it, और उसी तरीके से आप वहां से लिंक ले लोगे और वो जाकर अपनी डेटाबेस में सेव कर दोगे। तो ये मैंने कुछ आपको वेबसाइट्स बताई जो अच्छी वेबसाइट्स हैं, इनका डी ए पी ए भी अच्छा है, और अगर आप देखोगे तो इन वेबसाइट के ऊपर ट्रैफिक भी बहुत अच्छा है। अगर आप देखोगे तो इन वेबसाइट से आपकी वेबसाइट पर भी अच्छा ट्रैफिक आ सकता है। तो these websites are good source of creating social bookmarking type of backlinks. तो I believe ये चीज आपको क्लियर हो गई होगी। हम लोग देखने वाले हैं कि डायरेक्टरी सबमिशंस किस तरीके से किया जाता है, बट उससे ज़रूरी जो चीज़ है वो ये है कि क्या डायरेक्टरी सबमिशन आज के टाइम में एक important type of backlink creation strategy है। क्या गूगल इसको कंसीडर करता है? क्या हमें डायरेक्टरी सबमिशंस करने चाहिए? क्या हमारी ये वेबसाइट के लिए फ़ायदेमंद है? नहीं, बिल्कुल नहीं। गाइस, आज के टाइम में डायरेक्टरी सबमिशन की ज़ीरो वैल्यू है। आप अगर मेरे से 100 बार भी पूछोगे ना तो मैं 200 बार इस बात का रिप्लाई करूंगा कि आज के टाइम में डायरेक्टरी सबमिशन की वैल्यू जो है वो बिल्कुल ज़ीरो है। बहुत सारे लोग आज के टाइम में भी आपको बोलते हैं कि डायरेक्टरी सबमिशंस की कुछ वैल्यू है, बट मैं थोड़ा सा वहां पर डिसएग्री करता हूं, और उसके पीछे जो रीज़न है वो ये है क्योंकि गूगल स्ट्रेट फॉरवर्ड तरीके से ये कहता है कि हम डायरेक्टरी सबमिशंस को कोई वेटेज नहीं देते हैं। अगर गूगल ये बात कह रहा है तो फिर मैं फर्दर किसी बहस में जाता नहीं हूं कि डायरेक्टरी सबमिशंस की वैल्यू होती या नहीं होती। भाई हमारे पास बहुत सारे दूसरे तरीके हैं जिनके थ्रू हम लोग बैकलिंक्स बना सकते हैं, तो मैं उस तरफ जाऊं ही क्यों कि directory submission type of backlinks मुझे बनाने चाहिए। गूगल कह रहा है डायरेक्टरी सबमिशन की कोई वेटेज नहीं है, कोई वैल्यू नहीं, इसके बाद भी कुछ लोग बोलते हैं कि इसकी वेटेज है, इसकी वैल्यू है, तो मैं बना के देखता हूँ, मैं नहीं बनाता हूँ। अगर गूगल ने स्ट्रेट फॉरवर्ड मना कर दिया तो फिर मैं नहीं बनाता हूँ। मेरे पास दूसरे बहुत सारे तरीके हैं बैकलिंक्स बनाने के, उनके ऊपर हम लोग काम कर लेंगे। बट आज भी बहुत सारे लोग जो हैं वो डायरेक्टरी सबमिशंस करते हैं। ठीक है, अगर आपको लगता है तो आप कर सकते हो, मेरी अगर माने तो मैं डायरेक्टरी सबमिशंस को 100% अवॉइड करता हूं। अब जो आज के टाइम में भी लोग डायरेक्टरी सबमिशंस कर रहे हैं वो भी गलत कर रहे हैं। ठीक है, एक्चुअली आप सबसे पहले समझो कि डायरेक्टरीज का मतलब क्या होता है। डायरेक्टरीज बेसिकली उन बिजनेसेस के लिए बनाई गई थी जो बिजनेसेस लोकल बिजनेस थे। जैसे अगर कोई मेरा Digital Marketing का इंस्टीट्यूट है, लेट्स से वो इंस्टीट्यूट इंडिया में है, और जो मैं डायरेक्टरी सबमिशन कर रहा हूँ वो कर रहा हूँ मैं ऑस्ट्रेलिया की किसी डायरेक्टरी सबमिशन Website के ऊपर, वहां पर ऑस्ट्रेलिया के कुछ बिजनेसेस जो हैं वो लिस्टेड हैं। ऐसे में जो हम बात करते हैं रिलेवेंसी की, क्या उस Website से अगर आपको बैकलिंक मिल रहा है तो क्या कोई रिलेवेंसी होगी? नहीं होगी। अगर उस Website से कोई ट्रैफिक भी आपकी Website के ऊपर आ रहा है तो क्या कोई रिलेवेंसी होगी? कोई रिलेवेंसी नहीं होगी। तो गूगल के पॉइंट ऑफ व्यू से भी आप ट्रस्ट फैक्टर को मिस कर रहे हो, यानी कि रिलेवेंसी को मिस कर रहे हो। और अगर मैं यूजर के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो यूजर भी अगर आपकी Website पर आता है तो क्या गारंटी है कि वो कन्वर्ट होगा, क्योंकि वो तो ऑस्ट्रेलिया का है, ठीक है, वो डायरेक्टरी ऑस्ट्रेलिया की लेट्स एग्जांपल मैं केवल ले रहा हूं, और आप जिस बिजनेस को वहां पर प्रमोट कर रहे हो वो जो बिजनेस है वो इंडिया का है। तो लॉजिकली अगर आप समझने की कोशिश करेंगे तो आपको खुद समझ में आएगा कि डायरेक्टरी सबमिशन आज के टाइम में कोई खास वैल्यू नहीं रखती, बल्कि मेरे हिसाब से तो जीरो वैल्यू रखती है। और अगर आप बहुत ज़्यादा डिबेट में नहीं पढ़ना चाहते हैं और सीधे गूगल की बात मानना चाहते हैं तो फिर गूगल की बात मान लीजिए। मैं आपको यहाँ पर दिखा भी देता हूँ, एक रिसेंट यहाँ पर कोई एक Twitter के ऊपर ट्वीट है जिसमें जॉन मिलर साहब को टैग किया गया। Now Google give any weightage to directory submissions, article submissions and bookmarking. यहां पर देखो, those are generally all seen as artificial links and considered against the webmaster guidelines. और मैं अपने भी एक्सपीरियंस से बताता हूं, मैंने भी देखा है, मैंने भी इस चीज़ को फील किया कि डायरेक्टरी सबमिशंस में आज के टाइम में कोई खास जो एडवांटेज है वो नहीं। देखो ये जो टेक्निक है ना 2006-7 के आसपास की टेक्निक है, 8 के आसपास की टेक्निक है, मतलब 10 साल पहले की टेक्निक है। बट आज के भी टाइम में बहुत सारे लोग जो हैं वो डायरेक्टरी सबमिशंस बनाते हैं, ठीक है। तो कुछ पॉइंट्स मैं उससे भी रिलेटेड यहाँ पर आपको बता देता हूँ। जैसे यहाँ पर आप देखो, according to Google directory submission has no value, और इसके ऊपर मैं 100% एग्री करता हूँ। सेकेंड इज, जो डायरेक्टरी सबमिशंस यूज भी होते थे ना, वो वेबसाइट्स को लोकली रैंक करने के लिए यूज होते थे। तो अगर आज भी अगर आपकी Website इंडिया की है और आप किसी बहुत ही हाई अथॉरिटी Website के ऊपर या high authority directory submission website के ऊपर बैकलिंक बनाते हो जो इंडिया की वेबसाइट्स है, वहां पर इंडिया से ट्रैफिक आ रहा है, वहां पर इंडिया के बिजनेसेस जो है वो लिस्टेड है, तो वहां से रिलेवेंसी तो आपको मिलेगी ही मिलेगी, और अगर कोई ट्रैफिक वहां से आता है तो वो भी आपके लिए रिलेवेंट होगा। तो डायरेक्टरी सबमिशंस अगर आप कर रहे हो तो लोकेशन का एज वेल एज निश का, दोनों ही चीजों का आपका ध्यान रखना है, ठीक है। तो it should be niche and location specific. And जो फोर्थ पॉइंट है वो है pick a directory which has lesser number of categories. तो अगर आपको किसी डायरेक्टरी के ऊपर बनाना भी है तो ऐसी डायरेक्टरी आप पिक करो जिसमें जो कैटेगरीज है वो काफ़ी कम हो। ज़्यादा कैटेगरीज होंगी तो ज़्यादा डाइवर्सिफाइड Website होगी, और ज़्यादा डाइवर्सिफाइड Website का मतलब ये हो गया कि निश जो है वो डाइल्यूट हो जाती है। तो जहां पर भी निश डाइल्यूट हो जाएगी वहां पर आपको रिलेवेंसी वाला जो एडवांटेज है वो नहीं मिलता है। तो आई बिलीव ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। अब अगर आपको लग रहा हो कि सर फिर भी हम बनाएंगे डायरेक्टरी सबमिशन, तो ठीक है, मैं बता देता हूं आपको कि किस टाइप से आप डायरेक्टरी सबमिशंस कर सकते हैं। देखो डायरेक्टरी सबमिशंस करना या जो blog commenting type of backlinks होते हैं ये बनाना, ये दोनों ही टाइप ऑफ बैकलिंक्स बनाना बहुत ईजी है, इसलिए लोग इसके पीछे भागते हैं और बहुत सारे जो बैकलिंक्स हैं वो बना देते हैं। बट इस बात को समझो, थोड़ा ध्यान से समझने की कोशिश करो, अगर हमारे पास दूसरे तरीके हैं बैकलिंक्स बनाने के, तो हम क्यों इसके पीछे जाएं और क्यों डिबेट करें, मतलब मैं ये मानता हूं, बाकी आपकी मर्जी। तो यहाँ पर हम लोग सिंपली टाइप कर लेते हैं डायरेक्टरी सबमिशंस, ठीक है, वेबसाइट्स, ठीक है, ये मैं मेंशन करता हूँ, बहुत सारी वेबसाइट्स आपके पास आ जाएंगी जो डायरेक्टरी सबमिशन से रिलेटेड होंगी। तो मैं कोई भी अगर जो लिस्ट है वो ओपन कर लेता हूँ, डायरेक्टरी सबमिशन वेबसाइट्स होंगी वहाँ पर। तो यहाँ पर आप देख रहे हो बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, ठीक है। तो लेट से हमें अगर कोई वेबसाइट यहाँ पर दिख जाती है डायरेक्टरी सबमिशंस की, ठीक है, तो उसको हम लोग पिक कर लेंगे और फिर वहाँ पर हम लोग जो है वो अपना बैकलिंक जो है वो बनाने का ट्राई करेंगे। फाइन, तो ये देखो यहाँ पर ये हमें डायरेक्टरी सबमिशन की एक वेबसाइट दिख रही है, तो will copy it, will paste it over here, ठीक है, और ये हमारी डायरेक्टरी सबमिशन की वेबसाइट हो गई। फाइन, तो अब आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर देख रहे हो कॉर्नर में सबमिट यूआरएल दिख रहा है। इसी टाइप से जिस भी डायरेक्टरी सबमिशन की आप वेबसाइट पे जाओगे कहीं ना कहीं आपको सबमिट जो यूआरएल है उसका ऑप्शन दिखाई देगा। तो मैं एक और डायरेक्टरी सबमिशन की वेबसाइट जो है इसको ओपन कर लेता हूँ और अगर आप यहाँ पर भी जाओगे, देखो ये तो सिक्योर भी नहीं है, ठीक है, इसके ऊपर तो एच टी टी पी एस वाला भी आपको नहीं दिख रहा है, मतलब एस एस एल सर्टिफिकेट भी इसके ऊपर नहीं है। फाइन, इसको तो मैं ऐसे ही क्लोज कर देता हूँ यहाँ पर। फाइन, तो बहुत सारी डायरेक्टरी सबमिशन वेबसाइट्स को गूगल ने भी over the period of time penalise किया, उनको भी सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस से जो है ना वो बाहर कर दिया। तो ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अगर डायरेक्टरी फ्री पे आ जाता हूँ, ठीक है, यहाँ पर मैं आ जाता हूँ डायरेक्टरी फ्री पे, तो यहाँ पर भी आप देख रहे हो सबमिट साइट आपको दिख रहा है। यहाँ पर आप क्या देख रहे हो, सबमिट यूआरएल या सबमिट लिंक या कुछ भी आपको दिखेगा, तो आपको समझ में आ जाएगा कि बेसिकली यहाँ पर जो लिंक ड्रॉप करने की बात हो रही है। दूसरी चीज़, अगर आपको मॉस का डी ए पी ए चेक करना है तो वो भी आप कर सकते हो, ठीक है। मैंने यहाँ पर क्रोम एक्सटेंशन नहीं लगाया हुआ है, इसलिए मैं आपको वेबसाइट से चेक करा के दे, दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। तो मैं डी ए पी ए चेकर जो है वो मॉस का, उसको मैं यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ। वैसे आप जो है मॉस का जो एक्सटेंशन है, मॉस बार जिसको बोलते हैं, मॉस का जो क्रोम एक्सटेंशन है उसको आप इंस्टॉल कर लीजिएगा, उससे आप बड़ी क्विकली जो है ना इन सब चीज़ों को टेस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर अगर हम लोग किसी दूसरी वेबसाइट के थ्रू जो डोमेन अथॉरिटी चेक चेक है वो अगर हम करना चाहें तो वो हम कर सकते हैं। तो लेट से अगर मैं इसका करना चाहता हूँ यहाँ पर, तो मैं कॉपी कर लेता हूँ इसको यहाँ से, ठीक है, and then we will paste it over here. Fine, और चेक अथॉरिटी मैं कर देता हूँ यहाँ पर। ये काम नहीं कर रही वेबसाइट, तो इसको एक बार के लिए हम लोग क्लोज कर देते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो अगर आप देखोगे तो इसकी पेज अथॉरिटी 52 है और इसकी जो डोमेन अथॉरिटी है वो आपको यहाँ पर 35 दिख रही है, ठीक है। मोर इन्फॉर्मेशन हमें आज सच चाहिए नहीं, तो हमें पेज अथॉरिटी और डोमेन अथॉरिटी दिख रही है। तो अगर आप लॉजिकली देखो तो पेज अथॉरिटी और डोमेन अथॉरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से तो ये ठीक है, बट द पॉइंट इज कि directory submission as a technique ही आज के टाइम में बहुत ज़्यादा पॉपुलर नहीं है। तो यहाँ पर अगर मैं मान के चलता हूँ कि मुझे इसी पर्टिकुलर वेबसाइट के ऊपर जो है डायरेक्टरी सबमिशन करना है, तो मैं सबमिट साइट के ऊपर जाऊँगा, ठीक है। एंड यहाँ पर आप देखो, एक तो आपको ये फीचर्ड लिस्टिंग दिख रही है और आपको एक ये रेगुलर लिस्टिंग दिख रही है। Regular listing is basically free और जो फीचर्ड आप देखते हो इट्स बेसिकली पेड, ठीक है। इनकी कुछ ये एक फ़ीस है, बट अगर आप ये फ़ीस पे करते हैं तो आपका जो लिंक है वो तुरंत का तुरंत यहाँ पर अपीयर हो जाएगा विद इन 24 आवर्स। अदरवाइज कुछ टाइम लगेगा, जो भी आप ईमेल एड्रेस डालोगे उसके ऊपर आपको अगर अप्रूवल मिल जाता है, आपकी जो लिस्टिंग है, जो लिंक है, तो फिर वो वहाँ पर नोटिफिकेशन मेल आ जाएगा बेसिकली आपको कि आपकी जो लिस्टिंग है वो अप्रूव हो गई। तो मैं यहाँ से अपनी कैटेगरी सेलेक्ट कर लूँगा। लेट से अगर मेरी कैटेगरी बिजनेस है, बिजनेस एडवर्टाइजिंग है, तो that I will select and submit regular site. अब साइट का टाइटल आप यहाँ पर लिख सकते हो, जैसे मैं लिख दूंगा बेस्ट Digital Marketing एजेंसी, ठीक है। अगर आपकी Digital Marketing Services देने वाली Website है then you can go ahead and put your your URL. अब यहाँ पर ध्यान रखना जरूरी नहीं कि आप डोमेन का यूआरएल यहाँ पर डालोगे, जो भी पेज का आप बैकलिंक बना रहे हो उस पेज का आप यूआरएल डालोगे। डिस्क्रिप्शन ऑफ दैट पेज वो आप मेंशन करोगे, कुछ कीवर्ड्स हाईलाइट करोगे, आपका email address, verification and that's it, add URL करोगे। यहाँ पर बोल देंगे कि आपका जो बैकलिंक है वो सबमिशन के लिए हमने ले लिया है और once it will approved you will be notified on your email through mail, ठीक है। तो आपको क्या करना है, अब इसका आपको डेटाबेस भी बनाना है, तो आपको इसको कॉपी करना है यहाँ से, यहाँ पर वापस आ जाइए, मैं यहाँ पर Website मेंशन कर देता हूँ और यहाँ पर जो है वो अवेटिंग अप्रूवल जो है हम लोग स्टेटस अपना यहाँ पर मेंशन कर देते हैं और यहाँ पर जो हमने ईमेल एड्रेस मेंशन किया है वो ईमेल एड्रेस भी हम यहाँ पर मेंशन कर देंगे, ठीक है। इसी ईमेल एड्रेस के ऊपर हमें नोटिफाई होगा कि हमारा जो लिंक है वो अप्रूव हुआ है या नहीं। तो इस टाइप से आप इसका डेटाबेस जो है वो बना सकते हैं, बट हम बहुत ज़्यादा डायरेक्टली सबमिशंस करते नहीं हैं, ठीक है, करते ही नहीं है, अवॉइड करते हैं, तो फिर हमारे पास ऐसा कोई डेटाबेस आपको देखने को मिलेगा नहीं। बट इन केस अगर आपको बनाना है तो आप इस तरीके से बना सकते हैं। गाइस, हम लोग समझने वाले हैं कि आखिर ये इन्फोग्राफिक सबमिशन किस तरीके से प्रैक्टिकली किया जाता है, बट उससे पहले हमें ये समझना होगा कि आखिर इन्फोग्राफिक का मतलब क्या होता है, क्योंकि जब हम लोग आर्टिकल सबमिशन कर रहे थे तो हम लोगों ने देखा था कि आर्टिकल्स क्या होते हैं और उसको किस टाइप से हम दूसरी वेबसाइट्स के ऊपर सबमिट करते हैं और फिर वहां से हम लोग बैकलिंक्स लेते हैं। तो यहाँ पर हमें ये समझना है कि इन्फोग्राफिक्स क्या होते हैं। तो अगर हम लोग नाम से समझने की कोशिश करें तो सीधी सी बात समझ में हमें आती है, information in the form of graphic is actually infographic. But ये दिखते किस तरीके से, अगर मैं ये बताना चाहूँ आपको तो हम लोग गूगल पे आ जाते हैं एक बार के लिए और यहाँ पर मैं एक क्वेरी कर रहा हूँ इन्फोग्राफिक Digital Marketing और मैं सर्च करता हूँ। तो अगर आप देखोगे यहाँ पर तो आपको कुछ इस टाइप के इन्फोग्राफिक्स दिख रहे होंगे, देख रहे हैं आप यहाँ पर, there is some information in the form of graphic. तो अब आपको ना इस टाइप से कंटेंट और ग्राफिक ना पहले से बना के रखने होंगे, तभी आप इनको सबमिट कर पाएंगे। दूसरी बात ये कि आपका सवाल ये होगा कि सर अगर हमें ग्राफिक डिजाइनिंग नहीं आती तो क्या हम इन्फोग्राफिक नहीं बना सकते? बिल्कुल बना सकते हैं। अगर आप कैनवा के ऊपर जाएंगे तो कैनवा में आपको बहुत सारी प्री मेड टेम्पलेट्स मिल जाती है इन्फोग्राफिक की, आप उसको यूज़ कर लीजिएगा। और भी किसी प्लेटफॉर्म के ऊपर अगर आप जाएंगे, कैनवा टाइप के ही जो प्लेटफॉर्म्स होते हैं उनके ऊपर जाएंगे तो आपको ज़रूर जो है उसके अंदर टेम्पलेट्स मिल जाएंगे और वो भी फ्री होंगी टेम्पलेट्स, तो उनको यूज़ करके आप जो इन्फोग्राफिक है वो बना सकते हैं। अब एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़, जब आप अपना इन्फोग्राफिक बना लेंगे और जब आप उस इन्फोग्राफिक को आप इन्फोग्राफिक सबमिशन वाली वेबसाइट्स के ऊपर जाकर सबमिट करने जाएंगे तो वो पूछेगा ठीक है हम आपका इन्फोग्राफिक ले लेंगे, बट इस इन्फोग्राफिक का सोर्स क्या है, ये इन्फोग्राफिक इंटरनेट पे कहाँ प्रेजेंट है, या बस केवल आप इन्फोग्राफिक ही सबमिट करने आ गए हो, ठीक है। तो वो आपसे सोर्स मांगेगा। बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जो सोर्स मांगेगी। तो ऐसे में लेट से मेरी Website है A B C dot com और इसके ऊपर ब्लॉग है कोई, तो आप ना कोई ना कोई एक ब्लॉग लिखें, उस ब्लॉग के अंदर इस इन्फोग्राफिक को आप यूज करें इस ब्लॉग के अंदर, उसके बाद इस सेम इन्फोग्राफिक को आप किसी इन्फोग्राफिक सबमिशन Website के ऊपर सबमिट करें। बात समझ में आ रही है? समझ में आ रहा है कि आखिर इन्फोग्राफिक सबमिशन आपको किस तरीके से करना है। तो आपको उस इन्फोग्राफिक के रिलेटेड कोई ब्लॉग या कंटेंट थोड़ा सा तैयार करना पड़ेगा जिसको आप अपनी Website के ऊपर सबमिट कर सकते हैं। तो वहां पर भी आप उसका SEO कर सकते हैं। अगर मैं उस ब्लॉग की बात करूं जिसके ऊपर आपने इन्फोग्राफिक लगाया और ब्लॉग तो आपका ही है, तो वहां पर भी आप उसका SEO कर सकते हैं। और कंटेंट रीपर्पजिंग के अंडर वो जो आपका इन्फोग्राफिक था उसको आप इन्फोग्राफिक सबमिशन वेबसाइट्स के ऊपर सबमिट कर सकते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि जब आप इन्फोग्राफिक सबमिशन वेबसाइट्स के ऊपर जाएंगे तो बहुत सारी वेबसाइट्स आपको ऐसी देखने को मिलेंगी जो बेसिकली पेड होंगी, ठीक है। तो वहां पर आप इन्फोग्राफिक तभी सबमिट कर पाएंगे जब आप कुछ अमाउंट देंगे, otherwise there are high chances कि आपके इन्फोग्राफिक जो है वो रिजेक्ट हो जाए फ्री Website के ऊपर। ये भी हो सकता है कि आपका इन्फोग्राफिक सबमिशन होने में बहुत ज़्यादा टाइम ले ले, और ये भी हो सकता है कि आपका केवल इन्फोग्राफिक सबमिट हो जाए और वहां से आपको कोई बैकलिंक ना मिले। तो ये आपको ढूंढना पड़ेगा, बट बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स आपको मिल जाएंगी जहां से आपको बैकलिंक भी मिल जाए और आपका इन्फोग्राफिक भी सबमिट हो जाए। तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी, उन वेबसाइट्स की लिस्ट बनानी पड़ेगी और उसके बाद उन वेबसाइट्स के ऊपर इन्फोग्राफिक जो है वो सबमिट करना पड़ेगा। चलिए देखते हैं कि कौन-कौन सी ऐसी वेबसाइट्स हैं, किस तरीके की दिखती हैं और कैसे हम उसके ऊपर जो इन्फोग्राफिक है वो सबमिट कर सकते हैं। I believe process समझ में आ रही होगी कि इन्फोग्राफिक तैयार करना है, उसके अराउंड कंटेंट लिख कर अपने ब्लॉग के ऊपर डालना है, उसके बाद इन्फोग्राफिक को इन्फोग्राफिक सबमिशन वेबसाइट्स में सबमिट करना है जाकर, ठीक है। तो मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ इन्फोग्राफिक सबमिशन वेबसाइट्स। तो यहाँ पर गाइस आप देखो बहुत सारी वेबसाइट्स आ चुकी हैं। मैं कुछ यहाँ पर जो ब्लॉग्स वगैरह हैं जिनके अंदर इन्फोग्राफिक सबमिशन वेबसाइट्स होंगी वो मैं ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर आप देखो बहुत सारी वेबसाइट्स आपको दिख रही हैं। जैसे मैं ओनली इन्फोग्राफिक डॉट कॉम एक Website जो है इसको ओपन कर लेता हूँ। और वो जो बेसिक चीज़ है ना आपकी कि आप जिन भी वेबसाइट्स के ऊपर सबमिट कर रहे हो वो क्वालिटी वेबसाइट्स हैं या नहीं है, ठीक है, वो तो आपको बेसिकली देखना ही है, ठीक है। एंड यहाँ पर मैं इसको भी सम जो है वो एंटर कर देता हूँ। और यहाँ पर देखो, firstly the list of submission website, secondly title of image up to 70 characters, third and most image must be related to your project, informative with your project URL in it, वही जो मैं सोर्स की बात कर रहा हूँ। Moreover description with anchor text tags 3 to 4, then the second last thing to consider the website URL and the last keywords for the anchor text. ये तो बैकलिंक्स बनाने की एक्चुअली प्रोसेस हो गई। तो अगर मैं जो वेबसाइट्स निकाली वो मैं अगर आपको दिखाऊं, यहाँ पर ये वेबसाइट्स आ गई हैं हमारी, ठीक है। आप देखना यहाँ पर कहीं सबमिट इन्फोग्राफिक दिख रहा होगा, ये आप देख रहे हो, ठीक है। तो मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ सबमिट इन्फोग्राफिक के ऊपर एक बार के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कुछ लेटेस्ट जो इन्फोग्राफिक्स हैं वो दिख रहे हैं, बट मैं वापस सबमिट इन्फोग्राफिक के ऊपर सेलेक्ट करूंगा एक बार के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखो इन्फोग्राफिक के सबमिशन टर्म्स प्रॉपर यहाँ पर मेंशन हुए हैं, ठीक है। और यहाँ पर ये आपको पता चल जाएगा कि ये आपको बैकलिंक्स देंगे या नहीं देंगे। तो यहाँ पर आपको नेम डालना है, अपना ईमेल डालना है, जो आपके इन्फोग्राफिक का टाइटल होगा वो डालना है, और where can we find the infographic, सीधा सा मतलब है जहां पर आपका इन्फोग्राफिक है उसका लिंक। तो वो इन्फोग्राफिक अगर आपकी वेबसाइट के ऊपर नहीं है in the form of blog, तो आप लिंक कैसे डालोगे, देन कॉमास और उसके बाद जो भी आपका इन्फोग्राफिक की इमेज है वो आप अपलोड कर दोगे, उस इन्फोग्राफिक से रिलेटेड एक छोटा सा डिस्क्रिप्शन, दैट्स इट, और उसके बाद captcha code send, that's it. और जो ईमेल आप डालोगे फिर वहां पर आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि आपका जो इन्फोग्राफिक है वो रिव्यू के लिए सबमिट हो चुका है, बट वो अप्रूव हुआ या नहीं वो आपको वहां से ईमेल के ऊपर पता चल जाएगा। सिमिलरली अगर मैं दूसरी वेबसाइट के ऊपर जाता हूं तो देखो यहाँ पर भी सबमिट एंड इन्फोग्राफिक का आपको ऑप्शन दिख रहा है। आप नीचे आइए, ठीक है, सबमिट एंड इन्फोग्राफिक का आपको ऑप्शन यहाँ पर दिख रहा है। देखो यहाँ पर भी सेम चीज़ है, name, email, infographic titles और description, category, infographic URL, backlink URL, ठीक है, और ये सारा <laughs> पेड प्रमोशन है, ठीक है, तो आप इसको इग्नोर मारिए। तो आपको ये वेबसाइट्स इस टाइप से ढूंढनी पड़ेंगी। जैसे यहाँ पर भी कुछ वेबसाइट्स हैं, ठीक है, ये आप देख रहे हो बहुत सारी वेबसाइट्स हैं। इन्फोग्राफिक आर्काइव एक वेबसाइट है, so we'll open this website also. बहुत सारी वेबसाइट्स हैं यहाँ पर, कूल इन्फोग्राफिक्स भी हम लोग ओपन कर लेते हैं, इन्फोग्राफिक्स शोकेस, तो बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, ठीक है। तो आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी और उसके बाद डेटाबेस बना के रख लीजिएगा कि ये वो वेबसाइट्स हैं जिनके ऊपर मैंने किया हुआ है इन्फोग्राफिक सबमिशंस, और वो आपको भविष्य में भी काम आएगा कि ये वो वेबसाइट्स थी जिसमें मैंने क्लाइंट ए के लिए इन्फोग्राफिक सबमिशन किया था, then there is another client, client B, तो उसके लिए भी हम यहाँ पर इन्फोग्राफिक सबमिशन जो है वो कर सकते हैं। अब ये बात तो आपको बताने की जरूरत नहीं है कि जो आपका इन्फोग्राफिक है वो हाई क्वालिटी का इन्फोग्राफिक होना चाहिए, ठीक है। जैसे यहाँ पर ही हम लोग एक इन्फोग्राफिक आर्काइव वाली वेबसाइट है, इसके ऊपर आ चुके हैं। सबमिट इन्फोग्राफिक करता हूँ यहाँ पर, तो आप देखोगे कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होंगे यहाँ पर। देखो, how to submit infographics, infographic archive makes it easy to submit an infographic on your on our infographic submission site, and the best part is we have a Pinterest account with over 2.7 million views per month, ठीक है। तो ये मतलब बोल रहे हैं कि अगर हमारे पास अकाउंट है तो आपको वहां से भी बेनिफिट मिल सकता है, वहां पर उसको शेयर कर सकते हैं, ठीक है। Is it possible to submit infographic free? Yes, we accept free submissions. Please send us your free submissions at your convenience. To be eligible, please be sure to adhere our submission guidelines. Read the guidelines in detail to avoid your infographic from being rejected, ठीक है।
तो गाइडलाइंस फॉर इन्फोग्राफिक सबमिशन है यहाँ से कि पूरी सारी चीज़ें आपको मेंशन, तो फ्री में भी होता है, बट देखो पब्लिश्ड के लिए ये ना दो महीने से ज़्यादा का टाइम ले रहे हैं। एंड देन ऑल्सो कोई गारंटी नहीं है पब्लिकेशन की, यहाँ पर विद इन सेवन डेज, यहाँ पर विद इन सेवन डेज, यहाँ पर विद इन टू डेज, बट ये काफ़ी कॉस्टली है, डेढ़ सौ डॉलर नो वन गिव्स एक इन्फोग्राफिक को सबमिट कराने के लिए। ज़्यादातर लोग इसी तरीकों को यूज़ करते हैं। तो आई बिलीव अभी आपको क्लियरिटी हो गई होगी कि इन्फोग्राफिक सबमिशन क्या है और किस टाइप से हम डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट्स के ऊपर इन्फोग्राफिक सबमिशन कर सकते हैं। गाइस इमेज सबमिशन मुझे एक दो रीजंस की वजह से बहुत ज़्यादा पसंद है। पहले मैं वो आपको बता देता हूं ताकि आपको इसके बेनिफिट समझ में आ जाए। देखो, मान के चलते हैं कि हम एक इमेज टाइप के कंटेंट को प्रिपेयर करते हैं, कंटेंट को बनाते हैं और उसको हम इमेज सबमिशन करवाने वाली वेबसाइट्स के ऊपर जाकर उसको हम अपलोड कर देते हैं। और बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जो इमेजेस को एक्सेप्ट करती हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मान के चले, लेट से हमने पिंटरेस्ट की बात करी कि पिंटरेस्ट के ऊपर जाकर हम हमारा जो क्रिएटिव है उसको अपलोड कर सकते हैं और उस क्रिएटिव के साथ उसका टाइटल, उसका डिस्क्रिप्शन और वहां पर हम अपना लिंक, ठीक है, जो भी हम बैकलिंक बनाना चाहते हैं वहां पर हम अपना लिंक लगाएंगे। यही प्रोसेस होती है जब कभी हम लोग बैकलिंक्स बनाने की बात करते हैं, यही प्रोसेस हम लोग करते हैं। अगर हम आर्टिकल सबमिशन कर रहे हैं तो वहां पर जो हमारा कंटेंट टाइप है वो आर्टिकल हो जाता है, इमेज सबमिशन कर रहे हैं तो इमेज हो जाता है, वीडियो सबमिशन करते हैं तो वीडियो हो जाता है। तो कंटेंट का नेचर बदलता है, टाइप बदलता है बेसिकली, बट हमें उस कंटेंट के साथ अपने बैकलिंक को चिपकाना होता है। यही प्रोसेस होती है ऑफ पेज की। तो मैं मान के चल रहा हूं, सिनेरियो ये बनाया मैंने कि पिंटरेस्ट के ऊपर मैं एक क्रिएटिव को अपलोड करता हूं, अलॉन्ग विद दैट मैं जो एक लिंक है अपनी वेबसाइट का वो भी मैं वहां पर अपलोड कर देता हूं। यहां पर मैं मान के चल रहा हूं कि वो जो लिंक है वो हमारे होम पेज का लिंक है, ठीक है। अब यहां पर मानते हैं हम लोग कि मैं आ जाता हूं गूगल के ऊपर और लेट से जो इमेज मैंने अपलोड करी वो Digital Marketing से रिलेटेड थी या ऑफ पेज SEO से रिलेटेड वो इमेज थी, तो मैं यहाँ पर ऑफ पेज SEO जो है वो मेंशन करता हूँ और मैं इमेजेस के ऊपर आता हूँ। अब ये मान के चलते हैं लेट से ये वो हमारी इमेज थी, ठीक है, केवल एग्जाम्पल हम लोग ले रहे हैं कि ये वो हमारी इमेज थी। अब ये इमेज जो हमने अपलोड करी ये कहाँ पर हमने अपलोड करी, पिंटरेस्ट के ऊपर। और ये भी मैं मान के यहाँ पर चल रहा हूँ कि अगर हमारी वो इमेज जो हमने पिंटरेस्ट के ऊपर अपलोड करी वो अगर गूगल ने इंडेक्स कर ली और गूगल ने इंडेक्स करने के बाद उस इमेज को हमारी यहाँ पर शो करा दिया तो क्या होगा। तो ये वाली हमारी इमेज यहाँ पर प्रेजेंट है। अब वो बंदा इस इमेज के ऊपर क्लिक करेगा, लेट से जो यूजर है वो इस इमेज के ऊपर क्लिक करेगा, तो जब इमेज के ऊपर क्लिक करेगा तो वो कहाँ जाएगा, क्योंकि ये जो इमेज है जो रैंक हुई है तो पिंटरेस्ट की इमेज रैंक हुई ना, हमने अपलोड करी वो एक अलग बात है, बट जो इमेज रैंक हुई वो पिंटरेस्ट की इमेज रैंक हुई, तो वो पहुंच गया लेट से ये वाला जो पेज है ये पिंटरेस्ट का पेज है, वो पिंटरेस्ट के पेज पे पहुंच गया। अब यहां पर एक इमेज भी है, यही वाली इमेज, क्योंकि यहां हमने पिंटरेस्ट के ऊपर अपलोड करी थी, तो उस इमेज के साथ हमारा एक बैकलिंक भी है।
उस जब बैकलिंक के ऊपर यूजर क्लिक करेगा तो वो हमारी Website के ऊपर आएगा। तो ट्रैफिक का नेचर कौन सा है? अगर मैं आपसे पूछूं ये ऑर्गेनिक ट्रैफिक है या ये रेफरल ट्रैफिक है, तो सही जो आंसर है वो ये है कि ये एक रेफरल ट्रैफिक है। किसी Website से हमारी Website के ऊपर एक ट्रैफिक आ रहा है तो ये प्योर ऑर्गेनिक ट्रैफिक नहीं है। तो दूसरा सवाल ये आता है कि सर क्या अगर इस टाइप का ट्रैफिक हमारी Website के ऊपर आ रहा है तो क्या हमें उससे बेनिफिट होगा? नहीं, कोई भी बेनिफिट नहीं होगा। मतलब रैंकिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बात कर रहा हूं, रैंकिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको कोई भी बेनिफिट नहीं होगा। तो दूसरा सवाल यह आता है कि सर अगर हमारी Website के ऊपर रेफरल ट्रैफिक आ रहा है जैसा आप बता रहे हो, तो क्या अगर हमारी Website के ऊपर बहुत ज्यादा रेफरल ट्रैफिक आएगा तो क्या हमारी रैंकिंग इंप्रूव होंगी? देखो इनडायरेक्टली तो हमारी रैंकिंग इंप्रूव हो सकती है। जैसे कोई विजिटर हमारी Website के ऊपर आता है, अच्छा टाइम बिताता है, Website के कॉन्टेंट को कंज्यूम करता है, कुछ पॉजिटिव सिग्नल्स गूगल को वहां से देता है, तो गूगल को लगेगा ये Website एक इंफॉर्मेटिव Website है, तो इनडायरेक्टली जो आपकी रैंकिंग है वो इफेक्ट हो सकती है। बट अगर आप ये सोच रहे हैं कि अगर रेफरल ट्रैफिक बहुत ज़्यादा हमारी Website के ऊपर आ जाता है, बहुत ज़्यादा रेफरल ट्रैफिक अगर हमारी Website के ऊपर आता है तो इसका मतलब हमारी रैंकिंग इंप्रूव हो जाएगी, तो ये डायरेक्ट रिलेशंस नहीं है, ठीक है। रेफरल ट्रैफिक आता है और वो कोई ऐसी एक्टिविटी करता है जो गूगल के हिसाब से अच्छी एक्टिविटीज है, गूगल को एक पॉजिटिव सिग्नल देती है, तो उस पर्टिकुलर केस में आपकी Website की जो रैंकिंग है वो इंप्रूव होने के चांसेस हैं, बट डायरेक्टली ये हो पाए ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो अब आप बोलोगे सर फिर इसका बेनिफिट क्या? देखो डायरेक्ट रैंकिंग का एडवांटेज हमें नहीं मिलेगा, बट एडवांटेज जरूर मिलेगा। फिर एक और सवाल आता है कि सर फिर डायरेक्ट एडवांटेज कहां मिलता है? डायरेक्ट एडवांटेज इस केस में इसको मिलेगा, इस वाली Website को। लेट से यहां पर मैंने ऑफ पेज SEO डाला, यहां पर ये वाली Website रैंक हुई, ये Website यहां पर ऑर्गेनिकली रैंक हुई है, ठीक है, कीवर्ड डालते ही वो Website वहां पर आ गई, तो वो वाली Website ऑर्गेनिकली रैंक हुई, तो उस Website के ऊपर कोई यूजर जाएगा तो वो जो ट्रैफिक है that is organic traffic to this website, pure organic traffic. But उस Website के अंदर लिंक लगा था पिंटरेस्ट के ऊपर, मैंने क्या बताया आपको, लिंक लगा था हमारा, तो उस लिंक से जब कोई हमारी Website के ऊपर जाएगा that is not pure organic traffic, that is referral. Referral भी एक तरीके का ऑर्गेनिक ट्रैफिक ही है, बट अगर मैं क्लासिफिकेशन करना चाहूं तो that is actually referral traffic, ठीक है। तो प्योर ऑर्गेनिक नहीं होगा वो रेफरल ट्रैफिक। तो रेफरल ट्रैफिक डायरेक्ट रैंकिंग में कंट्रीब्यूट नहीं करता है, लिख लो कहीं, ठीक है। तो जो मैं एडवांटेजेस की बात कर रहा था आपसे, तो जो मैंने पहला पॉइंट यहां पर लिखा है जो मैंने आपको समझाया इतनी देर में, it helps in bringing referral traffic to your website. Second is these images can rank in Google images, जैसा मैंने आपको बताया। Third is it helps crawler to find your backlinks, it helps crawlers to find your backlinks. भाई क्रॉलर भी तो उस इमेज को इंडेक्स करेगा तो आपके बैकलिंक्स को भी तो फाइंड करेगा, तो बैकलिंक के पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपको एडवांटेज मिलता है, एज वेल एज ट्रैफिक के पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपको एडवांटेज मिलता है। बट आज के टाइम में ज्यादातर लोग ट्रैफिक के पॉइंट ऑफ व्यू से एडवांटेज ज्यादा लेने की कोशिश करते हैं। दूसरी चीज ये कि कितना ट्रैफिक हम ले सकते हैं, क्या हम एक भर भर के ट्रैफिक ले सकते हैं? बिल्कुल। आप अगर बहुत सारी इमेजेस को different different image submission websites के ऊपर अपलोड कर रहे हैं और उस इमेज का एक प्रॉपर जो है SEO कर रहे हैं। प्रॉपर SEO का यहाँ पर मतलब ये कि इमेज का जो आप टाइटल लिख रहे हैं वो सही हो, इमेज का जो डिस्क्रिप्शन लिख रहे हैं वो सही हो, इमेज का जो ऑल टेक्स्ट है वो आपको वहाँ पर मेंशन करना है, अलॉन्ग विद इमेज अगर कुछ वो कीवर्ड्स वगैरह आपसे पूछते हैं तो वो आपको प्रॉपरली वहाँ पर मेंशन करना, मतलब प्रॉपर तरीके से इमेज आपको वहाँ पर अपलोड करनी है, तो उसके एडवांटेजेस हैं। अब बात करते हैं सर करेंगे किस तरीके से इसको, देख लो यहाँ पर। तो टाइम बचाने के लिए मैंने क्विकली ना यहाँ पर पहले से ही ऑलरेडी सर्च करके रख लिया था आप लोगों के लिए। यहाँ पर अगर आप गूगल के ऊपर जाकर सर्च करेंगे इमेज सबमिशन वेबसाइट्स तो आपको बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स मिल जाएंगी, उनके ऊपर आप जाएंगे और ज़्यादातर वेबसाइट्स के ऊपर आपको अकाउंट बनाना पड़ता है। तो मैंने यहाँ पर एक पिक भी कर लिया था एक वेबसाइट, ठीक है, और इसके ऊपर मैंने अकाउंट बना दिया था। अब बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स होंगी, आपको इसी तरीके से करना है। यहाँ पर देख लो ना, बहुत सारी लिस्ट ऑफ वेबसाइट्स हैं यहाँ पर, ठीक है, तो इनको आप यूज़ कर सकते हैं। तो अगर मैं अपलोड के ऊपर यहाँ जाऊँ, क्योंकि अब हमें इमेज सबमिट करना है, तो यहाँ पर देखो सेलेक्ट फोटो आ रहा है और तो यहाँ पर मैंने एक फोटो जो है वो सेलेक्ट कर लिया, वो फोटो यहाँ पर अपलोड हो रही है, ठीक है। फोटो प्राइवेसी आपकी पब्लिक रहेगी और जो टाइटल है, तो जो भी आपका टाइटल है, जैसे learn digital marketing in Hindi, ठीक है, वो आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। हंड्रेड कैरेक्टर्स मिलते हैं आपको, तो अच्छा खासा यहाँ पर आपको जो है लिमिट है वो मिल जाती है। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ digital marketing course. Now you can write description also, and description के बीच में आपको लिंक लगाना है, ठीक है। तो मैं जैसे यहाँ पर लिख रहा हूँ एक description, learn digital marketing from India's best digital marketing trainers, right. मैं रैंडम सा लिख देता हूँ यहाँ पर digital marketing agency in India. Let's say if this is my keyword, यही मेरा अगर कीवर्ड होता, और यहाँ भी मैं लिख देता हूँ टाइटल में भी मैं थोड़ा सा एक बार के लिए कीवर्ड जो है वही मेंशन कर देता हूँ यहाँ पर। तो ये जो आप देख रहे हो digital marketing agency in India, ठीक है। अब इससे मुझे अगर जो है लिंक बनाना है तो डायरेक्टली मुझे यहाँ पर लिंक मेंशन करने का तो ऑप्शन मिल नहीं रहा है, तो मैं कॉपी करता हूँ इसको, ठीक है, और यहाँ पर मैं जल्दी से इसको लिंक बना देता हूँ, ठीक है, ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए, ठीक है। तो मैं इसको कॉपी कर लूँगा, ये एच एफ टैग को मैं यूज़ कर लूँगा यहाँ से, ठीक है, और यहाँ पर हम लोग वापस आ जाते हैं और इसको मैं इससे रिप्लेस कर देता हूँ। लोकेशन आप मेंशन कर दोगे, कीवर्ड्स जो हैं आपके वो मेंशन कर दोगे आप यहाँ पर, जैसे Digital Marketing, ठीक है, Digital Marketing. यहाँ पर हम लोगों को सेलेक्ट करना पड़ेंगे बेसिकली कीवर्ड्स, ठीक है। तो यहाँ पर भी आप देख रहे हो इसे बिजनेस एक कीवर्ड है, ठीक है, टैग्स टाइप के होते हैं ये, बिजनेस स्ट्रैटेजी हो गया, तो इस टाइप से आप सेलेक्ट कर लोगे। कैटेगरी आप देख लेना किस कैटेगरी में फॉल करता है, तो बिजनेस वगैरह से रिलेटेड है क्या अगर कोई कैटेगरी, तो वी विल सेलेक्ट दैट. अगर नहीं भी है तो कोई बात नहीं, हम छोड़ देंगे उसको। अब ये सारी चीज़ें ना आपकी इमेज का ऑप्टिमाइजेशन है एक्चुअली।
ठीक है। तो मैं अनकैटेगराइज रख देता हूँ। वाटरमार्क अगर आपको ऐड करना है तो यू कैन डू दैट, नहीं करना है तो आप छोड़ सकते हैं इसको। मैं अपलोड कर देता हूँ। Now our image submission will be done, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर Website के ऊपर हमारा इमेज सबमिशन जो है वो हो चुका है। अब अगर मैं इस इमेज को ओपन करता हूँ एक बार के लिए, ठीक है, इस इमेज को क्लिक करके मैं इस इमेज को ओपन करता हूँ तो अब आप देखोगे ये हमारा जो इमेज का यूआरएल है वो है, ठीक है, this is the URL. Along with that अब आप बोलोगे सर वो लिंक कहाँ गया जो आपने बनाया था, ठीक है, हेयर इज द लिंक. अगर आप देखो ये हमारा लिंक है, digital marketing agency in India नाम से मैंने बनाया था ना, ये हमारा लिंक है, ये टाइटल आ गया। और आप जब अपना अकाउंट बनाओगे तो प्रॉपर प्रोफाइल वगैरह यहाँ पर मेंशन कर देना है, जैसे जैसे आपको इंप्रेशंस वगैरह मिलते जाएंगे वो भी आपको यहाँ पर दिखता जाएगा। अब ये वाली image it can rank in Google, तो वहां से आपको बेनिफिट मिलेगा, अदरवाइज आपका एक बैकलिंक तो बन ही गया। तो आई बिलीव अभी आपको इमेज सबमिशन की प्रोसेस जो है वो समझ में आ गई होगी, किस टाइप से आपको इमेज सबमिशन जो है वो करने हैं। गाइस दो तीन चीजें हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है क्लासिफाइड सबमिशन से रिलेटेड, उनको मैं पहले डिस्कस कर देता हूं। सबसे पहले तो आपको ये समझना पड़ेगा कि क्लासिफाइड सबमिशन का मतलब क्या है। जैसे कि हम लोगों ने बात करी थी आर्टिकल सबमिशन की, तो समझ में आता था कि एक आर्टिकल लिखेंगे और बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जो आर्टिकल एक्सेप्ट करती हैं, उन वेबसाइट्स के ऊपर जाकर चेक करके कि वो वेबसाइट सही है या नहीं है, उनके जाकर हम आर्टिकल जो है वो सबमिट कर सकते हैं। उसी तरीके से बहुत सारी क्लासिफाइड सबमिशन की जो वेबसाइट्स हैं वो अवेलेबल हैं इंटरनेट के ऊपर, जहां पर हमें हमारे जो क्लासिफाइड्स हैं उनको सबमिट करना है। बट इसका मतलब क्या है, देखो कई बार आपने ऐसा देखा होगा कि आप न्यूज़पेपर देखते हैं तो आप देखते हैं उसमें एक क्लासिफाइड एड का सेक्शन आपको दिखता है और उसमें नीचे आप देखते हैं बहुत सारे आपको डिफरेंट डिफरेंट बिजनेसेस के एड्स दिख रहे होते हैं। तो बेसिकली बात सिंपल है कि जिस तरीके से न्यूज़पेपर में बहुत सारे जो बिजनेस ओनर्स हैं, बिजनेस पर्सन्स हैं, बिजनेसेस हैं, वो अपने ऐड डालते हैं इन द क्लासिफाइड सेक्शन, उसी तरीके से इंटरनेट के ऊपर बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जिनके ऊपर हम लोग ऐड जो है उनको पोस्ट करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं बात करूं तो OLX एक क्लासिफाइड Website है, इसी तरीके से सुलेखा एक क्लासिफाइड Website है, ऐसे बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जो क्लासिफाइड वेबसाइट्स हैं। अब ये जो मतलब था क्लासिफाइड सबमिशन का, इससे आपको एक चीज क्लियर हो गई होगी कि सर ये Website तो इसका मतलब लोकेशन स्पेसिफिक जो है काम करती है, क्योंकि अगर मेरा बिजनेस है और मुझे अपने बिजनेस का ऐड देना है तो ऐसा नहीं मेरा बिजनेस इंडिया में मैं ऐड दूंगा जाकर ऑस्ट्रेलिया में या यूएस में, फाइन। तो पहली चीज जो नोट करने वाली है वो ये है कि क्लासिफाइड सबमिशन करते वक्त आपको इस चीज का ध्यान रखना है कि आप जहां पर भी क्लासिफाइड सबमिशन कर रहे हैं वो Website आपकी कंट्री की हो, आपकी लोकेशन की हो, तभी आपको उससे बेनिफिट मिलेगा। अब बात आई बेनिफिट की, तो बेनिफिट जनरली दो तरीके के मिलते हैं आपको क्लासिफाइड सबमिशन टेक्निक या प्रोसेस को यूज करके। पहला जो बेनिफिट मिलता है आपको वो ये होता है कि एक आपको बैकलिंक जो है वो मिल जाता है, बट मैं आपको बताऊं रियलिटी में वो बैकलिंक बहुत ज्यादा वैल्यूएबल होते नहीं है, ठीक है। दूसरा जो बेनिफिट आपको मिलता है वो ये मिलता है कि आपको वहां से ट्रैफिक मिलता है, और ट्रैफिक तभी मिलेगा आपको जब आप बहुत ही अच्छी जो क्लासिफाइड सबमिशन वेबसाइट्स हैं, जब आप उनके ऊपर अपना जो ऐड है उसको पोस्ट करेंगे तभी आपको अच्छा ट्रैफिक मिलेगा। अब पता चला कोई नई क्लासिफाइड सबमिशन वेबसाइट है या क्लासिफाइड एक्सेप्ट कर रही है, वहाँ पर ट्रैफिक ही नहीं है, पहले से ही वहाँ पर कोई ट्रैफिक नहीं है, अगर आप वहाँ पर ऐड पोस्ट करते हैं तो आपको जो है वहाँ से कोई ट्रैफिक के फॉर्म में कोई एडवांटेज नहीं मिलेगा। एक और चीज़ जो इंपॉर्टेंट है वो ये, बहुत सारी क्लासिफाइड सबमिशन वेबसाइट्स के ऊपर जब आप सबमिशन करने जाएंगे तो आप देखेंगे कि कुछ जो वेबसाइट्स हैं वो बैकलिंक्स का ही ऑप्शन नहीं देते हैं, मतलब वहाँ पर आप बैकलिंक्स नहीं डाल सकते, वेबसाइट जो है वहाँ पर आप नहीं डाल सकते। ऐसी भी बहुत सारी वेबसाइट्स हैं। एक और चीज़ है जो भी इंपॉर्टेंट है वो ये कि बहुत सारी क्लासिफाइड सबमिशन वेबसाइट्स जो है फ्री जो पोस्ट है उसको एक्सेप्ट तो करती हैं, फ्री जो ऐड है उसको एक्सेप्ट तो करती है, बट कुछ टाइम के बाद उस ऐड को रिमूव कर देती हैं। तो अगर आपको उनकी रेगुलर सर्विस चाहिए, ठीक है, या ज़्यादा टाइम के लिए सर्विस चाहिए, इन दैट पर्टिकुलर केस आपको उनका जो पेड सब्सक्रिप्शन वगैरह है वो आपको लेना पड़ता है। तो इन्हीं सब चीज़ों को समराइज करके मैंने तीन चार पॉइंट्स यहाँ पर मेंशन किए हुए थे। अब देखते हैं कि किस टाइप की वेबसाइट दिखती हैं और अगर हमें सबमिशन करना है तो किस तरीके से हम कर सकते हैं। बट क्लासिफाइड सबमिशन आपकी SEO बैकलिंक स्ट्रैटेजी में या प्लानिंग में प्राइमरी में नहीं होना चाहिए, ठीक है। जिस तरीके से हम बात करते हैं कि हाई क्वालिटी बैकलिंक्स की, तो ये बहुत ही ज़्यादा हाई क्वालिटी बैकलिंक नहीं है, ठीक है। तो ये आपकी बैकलिंक क्रिएशन स्ट्रैटेजी की प्राइमरी जो पार्ट है उसमें नहीं होना चाहिए। तो अगर हम लोग यहाँ पर गूगल पे आ जाएं और यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ जैसे क्लासिफाइड सबमिशन वेबसाइट्स, सिंपली आपको सर्च करना है, थोड़ा सा अगर कंट्री का नाम भी आप आगे जोड़ देंगे तो ज़्यादा बेहतर हो जाएगा आपके लिए। तो बहुत सारे आप देखोगे यहाँ पर तो आपको क्लासिफाइड सबमिशन वेबसाइट दिख रही है, जैसे क्विकर है, OLX है, ठीक है, लोकेंटो है, तो बहुत सारी आपको फेमस भी क्लासिफाइड सबमिशन वेबसाइट जो है वो दिख जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं उठा लेता हूँ कुछ वेबसाइट्स को, देखो यहाँ पर स्पॉन्सर्ड साइट्स है, मतलब यहाँ पर आपको मे बी अमाउंट दे के जो अपना ऐड है वो सबमिट करना पड़े। और यहाँ पर अगर आप देखो तो फ्री क्लासिफाइड सबमिशन साइट्स हैं ये, ठीक है, बहुत सारी हैं, क्विकर है और ओडेल है, हुबली है, ठीक है, और बहुत सारी आपको अगर देखेंगे तो आपको बहुत ही कॉमन जो नेम है वो दिखाई देंगे यहाँ पर, ठीक है। जैसे सुलेखा है, Sulekha is also a very famous classified submission website, तो मैं यहाँ सुलेखा जो है वो टाइप कर देता हूँ एक बार के लिए, ठीक है। तो इस टाइप से जो बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट्स होंगी उनके ऊपर आपको जाना है और यहाँ पर बेसिकली आपको एक क्लासिफाइड सबमिशन करना है। क्लासिफाइड सबमिशन मतलब आपको अपना जो ऐड है वो यहाँ पर पब्लिश करना है। इसी तरीके से एक और बहुत फेमस वेबसाइट है विच इज़ लोकांटो, तो मैं यहाँ लोकांटो जो है वो सर्च कर लेता हूँ एक बार, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देखो तो फ्री क्लासिफाइड्स की जो वेबसाइट है वो आपको यहाँ पर दिख रही है, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, जैसे पोस्ट फ्री ऐड के ऊपर अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा और यहाँ से आप अपना जो ऐड है वो फ्री में पोस्ट कर सकते हैं। तो जैसे मैं टाइटल मेंशन कर देता हूँ यहाँ पर, Digital Marketing एजेंसी इन इंडिया, ठीक है। मैं प्रोसीड करूंगा। फिर ये आपसे कैटेगरी पूछेगा कि आपका जो ऐड है वो किस कैटेगरी में है, स्पेसिफिकली आपका जो बिजनेस है वो किस कैटेगरी में है। तो हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं सर्विस अगर हमारा बिजनेस है, और यहाँ पर हम देख लेते हैं कोई मार्केटिंग वगैरह से रिलेटेड है, वेब सर्विसेज हैं, ठीक है। तो मैं वेब सर्विसेज को पिक कर लेता हूँ यहाँ पर, ठीक है। एंड उसके बाद ये आपको लॉगिन करने के लिए बोल रहा है, तो मैं यहाँ पर गूगल से लॉगिन कर लूँगा, ठीक है। अब इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि अगर आप क्लासिफाइड सबमिशन किसी क्लाइंट के लिए कर रहे हैं तो आप बिल्कुल इस चीज़ का ध्यान रखें कि आप उनकी ही आईडी को यूज़ करें, उनके ही पासवर्ड को यूज़ करें, ताकि जब जब डेटाबेस बनाएंगे तो उसमें भी आपको मेंशन करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने वेब सर्विसेज जो है उनको सेलेक्ट कर लिया। अब वेब सर्विसेज में लेट से हम देखते हैं यहाँ पर कि हमारे मतलब की सर्विस है या नहीं है। तो अगर नहीं है तो मैं एक बार अदर सर्विसेज कर देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। आप देख लीजिएगा डिटेल में, कैटेगरी बहुत ध्यान से आप सेलेक्ट करिएगा। मैं केवल आपको पढ़ा रहा हूँ इसलिए मैंने यहाँ पर जल्दबाजी में थोड़ी सी कैटेगरी जो है वो सेलेक्ट कर ली है। बट द पॉइंट इज कि now you have to put your description over here, ठीक है। मैं डिस्क्रिप्शन पुट करेंगे आप, और उसके बाद अपनी Website यहाँ पर पुट करेंगे, एक इमेज आप यहाँ पर ऐड करेंगे, फ़ोन नंबर ऐड करेंगे, एड्रेस ऐड करेंगे, और उसके बाद आप अपना जो ऐड है उसको पोस्ट कर देंगे। अब आप यहाँ पर देखो क्या लिखा हुआ है, your ad will remain active for 42 days. उसके बाद जो है वो आपका ऐड यहाँ से रिमूव हो जाएगा क्योंकि ये 100% फ्री नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ है। और यहाँ पर जो आप Website जो अपना एंटर करते हो that will act as a backlink for you, तो आप इसके ऊपर जाकर कर सकते हैं। उसी तरीके से अगर मैं सुलेखा की बात करूं, पोस्ट अ फ्री एड मैं करता हूं, देखो ये अभी नहीं तो बाद में ये आपसे आईडी वगैरह पूछेगा ही पूछेगा, ठीक है। तो मैं बात करता हूँ जैसे लिस्ट, यहाँ पर अगर हम प्रॉपर्टी की बात करेंगे, हम अगर प्रॉपर्टी जो है या रियल इस्टेट बिजनेस के लिए कर रहे हैं, तो अगर हम रियल इस्टेट बिजनेस को सेल करना चाहते हैं, न्यू रेजिडेंशियल एड हम अपना चलाना चाहते हैं, सिटीज़ लखनऊ, अब कॉन्टैक्ट नंबर है, ईमेल है जो है, अब यहाँ पर नेम है, कॉन्टैक्ट नंबर है, फ़ोन नंबर है, ठीक है। तो इसको मैं कुछ रैंडम सा मेंशन कर देता हूँ एक बार यहाँ पर, ठीक है। और उसके बाद मैं यहाँ पर एक फ़ोन नंबर जो है वो मेंशन कर दूंगा and I click on proceed, ठीक है। तो ये नंबर मेरे फ़ोन पे आ जाएगा एक ओटीपी, तो मैं ओटीपी से एक बार के लिए इसको वेरीफाई कर लेता हूँ यहाँ पर, ठीक है, हेयर इट इज़. तो यहाँ पर आपको और ज़्यादा डिटेल जो है वो मेंशन करनी है। अपार्टमेंट्स हैं आपके, रेजिडेंशियल अपार्टमेंट है, ठीक है। मैप की लोकेशन जो है वो आपको सेलेक्ट करनी है, सब लोकेलिटी, सब लोकेलिटी का टाइप, बिल्डिंग नेम, लैंडमार्क, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर फिल करनी है, ठीक है। काफ़ी डिटेल्ड है यहाँ पर फॉर्म टाइप का। और उसके बाद आपको इसको सबमिट कर देना है, तो आपका जो ऐड है वो यहाँ पर पब्लिश हो जाएगा। तो this is actually the process of classified submission. I believe समझ में आ गया होगा कि आपको कि क्लासिफाइड सबमिशन क्या होता है और किस टाइप से इसको बैकलिंक की स्ट्रैटेजी में जो है वो यूज किया जाता है। अगेन मैं आपको ये भी बोलना चाहूंगा कि अगर आप क्लासिफाइड सबमिशन की तरफ जा रहे हैं तो पहली बात तो इसको उतनी प्रायोरिटी पे ना रखें अगर आप बैकलिंक की स्ट्रैटेजी में इसको यूज़ कर रहे हैं। एक चीज़ ये है। दूसरी चीज़ ये है कि आप कोशिश करें कि जो आपकी बहुत ही फेमस वेबसाइट्स हैं क्लासिफाइड सबमिशन की, उन्हीं पे आप जो है सबमिशन करें। हर किसी क्लासिफाइड सबमिशन Website के ऊपर आप सबमिशन ना करें, ठीक है। और मेजरली मैं अगर आपको बताऊं तो ये ट्रैफिक के पॉइंट ऑफ व्यू से यूज होता है, बैकलिंक में बहुत ज़्यादा आपको एडवांटेज नहीं मिलेगा।
गाइस, हम लोग देखने वाले हैं किस टाइप से हम लोग प्रोफाइल बैकलिंक्स क्रिएट कर सकते हैं अपने ऑफ पेज SEO एक्टिविटी के अंदर। अब किस तरीके से हम लोग इसको क्रिएट करेंगे उससे पहले इसका मतलब समझ लेते हैं कि प्रोफाइल बैकलिंक्स का मतलब क्या है और क्या ये वास्तव में एक बहुत ही पावरफुल बैकलिंक की स्ट्रैटेजी है या नहीं है। देखो, जैसे नाम से आपको पता चल रहा है प्रोफाइल बैकलिंक, सीधा सा मतलब यह है कि आपको बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म्स देखने को मिल जाएंगे जहां पर आप अपनी प्रोफाइल बना सकते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पे आप Facebook पे अपनी प्रोफाइल बना सकते हैं, आप गिटहब पे अपनी प्रोफाइल बना सकते हैं, कोरा पे अपनी प्रोफाइल बना सकते हैं। और जब आप इन प्लेटफॉर्म्स के ऊपर अपनी प्रोफाइल बनाते हैं तो वहां पर जनरली आपको जो है वो अपनी Website मेंशन करने का भी ऑप्शन मिलता है कि भाई Umar Tazkeer की प्रोफाइल कोरा के ऊपर है तो आप अपनी Website भी वहां पर मेंशन कर दें। तो जो आप अपनी Website का लिंक वहां पर क्रिएट करते हैं that is actually your profile type of backlink, इसी को बोलते हैं प्रोफाइल बैकलिंक। अब समझते हैं इस चीज को कि क्या ये इतने पावरफुल बैकलिंक स्ट्रैटेजी है या हमें बहुत सारे प्रोफाइल बैकलिंक्स बनाने चाहिए। देखो, अगर हम बात करें प्रोफाइल बैकलिंक्स क्रिएशन की, तो अगर आपकी नई Website है तो आप इनिशियली कुछ प्रोफाइल बैकलिंक्स जो है वो क्रिएट कर लें और आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि जो आप प्रोफाइल बैकलिंक्स क्रिएट कर रहे हैं वो अथॉरिटी बड़ी वेबसाइट्स के ऊपर ही क्रिएट करें आप। एक और बात प्रोफाइल बैकलिंक से समझ में आती है वो ये कि प्रोफाइल बैकलिंक्स आपको मिलेंगे generally social media type of websites के ऊपर या सोशल मीडिया पोर्टल्स के ऊपर या फिर फोरम वेबसाइट्स जो होती हैं उनके ऊपर आपको प्रोफाइल बैकलिंक्स जो है क्रिएट करने की अपॉर्चुनिटी मिलती है। तो अगर उन वेबसाइट से हमें बैकलिंक मिलता है तो क्या हमें कोई वैल्यू भी मिलती है? क्योंकि वो Website अपने आप में तो बहुत ही पावरफुल है। अगर हम Facebook की बात करें तो Facebook एज अ Website अगर हम केवल देखने की कोशिश करें तो एक काफी पावरफुल Website है। तो क्या वहां से जो आपको बैकलिंक मिल रहा है वो एक पावरफुल बैकलिंक होता है? अब इस बात को समझने के लिए आपको इस चीज की क्लैरिटी होना जरूरी है कि गूगल कहता है कि अगर कोई बैकलिंक आपको किसी सोशल मीडिया Website से मिलता है तो वो बैकलिंक कोई खास वैल्यू नहीं रखता है जब तक कि आपका बैकलिंक दूसरी वेबसाइट्स जो नॉर्मल वेबसाइट्स हैं, हाई डीएपीए की वेबसाइट्स हैं, वहां से आपको बैकलिंक नहीं मिलेगा तब तक आपको उस बैकलिंक का उतना ज्यादा एडवांटेज नहीं मिलेगा। और मोस्ट ऑफ द केसेस में ये जो बैकलिंक्स होते हैं वो आपके जो बैकलिंक्स होंगे वो नो फॉलो बैकलिंक्स होंगे। तो लिंक जूस का जो कॉन्सेप्ट है वो भी वहां पर लागू नहीं होगा, लिंक जूस से भी आपको बेनिफिट वहां पर नहीं मिलने वाला है। तो वही पॉइंट्स मैंने पहले यहां पर लिखे हुए हैं। They are generally created on social media as profile, so the backlink is not that much powerful. हाँ, बट ये सोशल सिग्नल जरूर प्रोवाइड करते हैं, मतलब वहां से आप ट्रैफिक जरूर अपनी Website के ऊपर ला सकते हैं। तो अगर आपकी सोशल मीडिया की प्रोफाइल के ऊपर कोई बैकलिंक है और वहां से आपको बहुत ज्यादा रेफरल ट्रैफिक मिल रहा है तो उसका आपको एडवांटेज मिल सकता है, अच्छा एडवांटेज मिल सकता है। तीसरा जो फायदा है वो ये है कि प्रोफाइल बैकलिंक्स आपकी लिंक डाइवर्सिटी जो है उसको मेंटेन रखते हैं। गूगल का ये कहना होता है कि ऐसा नहीं है कि आपकी Website के ऊपर जो लिंक आ रहे हैं वो एक ही टाइप के हो, भले हम बोलते हैं कि जो डू फॉलो बैकलिंक्स होते हैं वो काफ़ी पावरफुल बैकलिंक्स होते हैं, और ये सही भी है, सच्चाई भी है कि do follow backlinks in comparison to no follow backlinks SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी पावरफुल होते हैं। बट गूगल का ये भी कहना है कि बहुत सारे आपको डू फॉलो बैकलिंक्स मिल जाए और नो फॉलो बैकलिंक्स ना मिले, ये भी जो है नेचुरल नहीं लग रहा है। ये लग रहा है कि आपने इसको प्लान किया हुआ है कि बहुत सारे जो है डू फॉलो बैकलिंक्स ले लिए आपने और नो फॉलो बैकलिंक्स आपने नहीं क्रिएट करे, तो ये नेचुरल नहीं लग रहा होता है। तो लिंक प्रोफाइल की जो डाइवर्सिटी है that is again a very important thing कि आपकी जो लिंक प्रोफाइल है वो डाइवर्सिफाइड होनी चाहिए, हर टाइप के लिंक्स जो है उसके अंदर प्रेजेंट होने चाहिए, तभी उन लिंक्स का जो कलेक्टिव इफेक्ट है वो आपको अपनी Website पे देखने को मिलेगा। डायरेक्ट रैंकिंग में बेनिफिट नहीं करते हैं, बट इनडायरेक्टली दो चार चीजों में हमारी हेल्प करते हैं, जैसे मैंने आपको बताया यहाँ पर, उसके हेल्प से आपको SEO में भी थोड़ा बहुत एडवांटेज मिल सकता है। अब किस तरीके से बनाएंगे तो मैं आपको कुछ एग्जांपल दिखा देता हूं। जैसे कोरा के ऊपर मेरी प्रोफाइल है, तो जब आप कोरा के ऊपर अपनी प्रोफाइल बनाने जाएंगे तो यहाँ पर अगर आप देख रहे हैं तो यहाँ पर आप देखो मेरे पास लिंक जो है वो पेस्ट करने के ऑप्शन है। ये मेरा ऑफिशियल Website का लिंक है। अगर मैं इसको इंस्पेक्ट करूं तो यहाँ आप देख लोगे, आपको क्लियर दिख जाएगा, यहाँ पर नो फॉलो बैकलिंक जो है वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा। अगर मैं दिखाऊं आपको यहाँ पर, ठीक है, तो ये आप देख सकते हो यहाँ पर आपको छोटा सा नो फॉलो जो है वो दिख रहा होगा। मैं लेफ्ट में लाकर आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर कि आपको यहाँ पर एक नो फॉलो दिख रहा होगा, जैसे ये देखो आप, ठीक है, तो ये एक नो फॉलो बैकलिंक है। उसी तरीके से अगर मैं गिटहब के ऊपर अपनी प्रोफाइल बनाने जाऊं, जैसे मैं यहाँ पर जो है प्रोफाइल के ऊपर हूँ, गिटहब प्लेटफॉर्म के ऊपर भी आप अपनी प्रोफाइल बना सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप आएंगे तो नेम मेंशन करने का ऑप्शन है, बायो जो है वो यहाँ पर मेंशन करने का ऑप्शन है, अलॉन्ग विद दैट आप यहाँ पर अपनी Website जो है उसको भी मेंशन कर सकते हैं। तो जब आप प्रोफाइल क्रिएशन की प्रोसेस करते हैं उसके साथ साथ जो आप Website मेंशन करते हैं, यहाँ पर जो लिंक डालते हैं, that is actually your profile backlink, ठीक है। तो मतलब समझ में आ गया। अब किस तरीके से क्रिएट करना है तो आप सीधे गूगल के ऊपर चले जाएं और प्रोफाइल बैकलिंक्स सर्च कर लें यहाँ पर, ठीक है। जैसे मैं जो है ईयर भी यहाँ पर मेंशन कर दे रहा हूँ, ठीक है। और आप देखेंगे तो बहुत सारी आपको ऐसी वेबसाइट्स मिल जाएंगी जहाँ पर आपको प्रोफाइल बैकलिंक से रिलेटेड वेबसाइट्स की लिस्ट मिल जाएगी। तो ये सारी बहुत सारी वेबसाइट्स आप देख रहे हैं। अबाउट डॉट मी आपको एक Website दिख रही है, बिहांस आपको एक Website दिख रही है, अकेडमिया डॉट ई डी यू आपको, कोरा जो मैंने अभी आपको दिखाया, देखो गिटहब भी यहाँ पर आपको दिख रही है। अब गिटहब की तो डोमेन अथॉरिटी काफ़ी हाई है, ठीक है, बट जैसे मैंने आपको बताया कि ये Website एक्चुअली SEO में डायरेक्टली उतनी हेल्प नहीं करते हैं, क्योंकि ये वेबसाइट्स एक टाइप से सोशल मीडिया वेबसाइट्स हैं या फोरम वेबसाइट्स हैं। तो सोशल मीडिया वेबसाइट से या फोरम वेबसाइट से आने वाला जो ट्रैफिक है वो डायरेक्टली SEO की मैट्रिक को नहीं जो है हिला सकता। हाँ, सोशल सिग्नल्स के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको बेनिफिट मिलता है। तो इसी तरीके से बहुत सारी यहाँ पर वेबसाइट्स हैं, जैसे ट्रस्ट पायलट है, लाइव जर्नल है, फ्लिकर है, हब पेजेस है, बहुत सारी वेबसाइट्स हैं। तो जिन भी वेबसाइट्स के ऊपर आप जाएंगे, जैसे ये डिवियन आर्ट एक Website है, काफ़ी फेमस Website है, ठीक है, मिक्स एक Website है यहाँ पर। तो इन वेबसाइट्स के ऊपर जब आप अपनी प्रोफाइल बनाएंगे और प्रोफाइल के साथ आप बैकलिंक बनाते हैं, that is actually your profile backlink. तो आई बिलीव अभी आपको प्रोफाइल बैकलिंक का जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो गया होगा।
गाइस, SEO Course के आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं किस तरीके से हम लोग ब्रोकन लिंक्स को यूज करके हमारी जो लिंक बिल्डिंग है उसको हम लोग कर सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है ये। और एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज कि ये टूल बेस्ड वीडियो है। अब टूल्स की जब मैं बात करूं तो आप किसी भी टूल को यूज कर सकते हो, आप एचरेफ्स को यूज कर सकते हो, आप SEMrush को यूज कर सकते हो। मैं भी आपको प्रैक्टिकली भी दिखा दूंगा कि किस तरीके से SEMrush को यूज करके आप इस स्ट्रैटेजी को फॉलो कर सकते हैं। पावरफुल बैकलिंक्स आप यहां से बना सकते हैं क्योंकि बैकलिंक्स को आप खुद सेलेक्ट करते हैं कि मुझे किस टाइप के बैकलिंक्स बनाने हैं, तो अच्छे बैकलिंक्स, क्वालिटी बैकलिंक्स आपको यहां से मिल सकते हैं। बट इसमें थोड़ा सा एफर्ट्स करना पड़ता है क्योंकि थोड़ा सा आपको आउटरीच करनी पड़ती है, उसके बारे में मैं अभी आपको बता दूंगा सारी चीजें। अब स्टेप्स क्या क्या है, किस तरीके से आपको ब्रोकन लिंक्स को यूज करके अपनी लिंक बिल्डिंग करनी है। अब इसके लिए आपको कुछ वेबसाइट्स जो है ना वो फिगर आउट करनी पड़ेंगी, ढूंढने पड़ेंगे। किस टाइप की वेबसाइट्स मैं आपको बता देता हूं। देखो, एक टाइप की वेबसाइट्स आपको समझनी पड़ेंगी जो आपके कॉम्पिटिटर्स होते हैं, ठीक है। आपको अपने कॉम्पिटिटर्स की वेबसाइट्स को फिगर आउट करना पड़ेगा या सर्च करना पड़ेगा एक बार के लिए। और ये बहुत ही आसान है, ये कोई टफ चीज नहीं, क्योंकि बात समझो यहां पर आपका कॉम्पिटिटर कौन है। आपका कॉम्पिटिटर वो है जिस कीवर्ड पे आप रैंक करना चाहते हो, अगर उसी कीवर्ड पे आपका जो कॉम्पिटिटर है वो आपसे ऊपर रैंक कर रहा है, या कोई भी वेबसाइट या वेब पेज जो आपसे ऊपर रैंक कर रही है वो बेसिकली आपकी कॉम्पिटिटर है। तो SEO में कॉम्पिटिटर की डेफिनेशन कोई बहुत टफ नहीं है और बहुत सारे टूल्स आपको तुरंत बता देंगे कि आप किस कीवर्ड पे रैंक कर रहे हो और उससे ऊपर कौन से वेबसाइट्स रैंक कर रही हैं और उसके नीचे कौन सी वेबसाइट्स रैंक कर रही हैं, तो आपको आपके कॉम्पिटिटर्स के बारे में पता चल जाएगा। तो कहने का टोटल मतलब यह है कि स्टार्टिंग में हमें क्या करना है, हमारे पास कुछ हमारे कॉम्पिटिटर्स की वेबसाइट होनी चाहिए। लेट से मैं यहां पर मान के चलता हूं कि 5 वेबसाइट्स आपने निकाल ली। अब ये जितनी ज्यादा होंगी उतना स्कोप आपके पास बढ़ जाएगा ब्रोकन लिंक स्ट्रैटेजी को यूज करके लिंक बिल्डिंग करने का। बट वो डिपेंड करता है कि कितने लिंक्स आपको बनाने हैं, कितनी आसानी से आप लिंक्स बना पा रहे हैं। अभी के लिए मैं मान के चलता हूं जैसे आपने 5 वेबसाइट्स को फिगर आउट कर लिया। सेकंड जो टाइप ऑफ वेबसाइट्स आपको चाहिए वो इस टाइप की वेबसाइट्स होंगी जो बेसिकली आप ही की निश या कैटेगरी की वेबसाइट है। अब इसका क्या मतलब है यहां पर देखो, इसका मतलब ये होता है कि मान के चलते हैं कि एग्जांपल ले रहे हैं कि अगर इस पर्टिकुलर वेबसाइट को किसी एक वेबसाइट से बैकलिंक मिल रहा है, लेट से ए डॉट कॉम से इस वाली वेबसाइट को, जो एक दूसरी वेबसाइट है जो आप ही की निश, आप ही की कैटेगरी की वेबसाइट है, हो सकता है उससे आपका डायरेक्ट कंपटीशन ना हो बट वो रिलेवेंट है, आप ही की कैटेगरी की वेबसाइट है। इस वेबसाइट को अगर ए डॉट कॉम से बैकलिंक मिल रहा है और आपको लगता है कि जिस भी वेबसाइट से इसको बैकलिंक मिल रहा है उस वेबसाइट से अगर हमें भी बैकलिंक मिल जाए, this is our website, अगर उस वेबसाइट से हमें भी बैकलिंक मिल जाए तो ये हमारे लिए एक तरीके से बेनिफिशियल है या रिलेवेंट है। तो इस टाइप की वेबसाइट्स को आपको फिगर आउट करना है, जो कि मुश्किल नहीं है। किसी भी टूल को यूज करके आप बड़ी आसानी से इन सारी चीजों को जो है वो फिगर आउट कर लेंगे, इस टाइप की वेबसाइट जो है वो फिगर आउट कर लेंगे। अब इसके आगे क्या होगा, देखो इसके आगे ये होगा कि आपको, जैसे मैंने बताया, आपको SEMrush टूल यूज करना है। अभी मैं दिखा भी दूंगा इसको प्रैक्टिकली। मैं यहां पर SEMrush का एग्जांपल ले रहा हूं, बहुत सारे टूल्स हैं जिनको आप यूज कर सकते हैं। उसके बाद जैसे आपकी कॉम्पिटिटर की एक वेबसाइट थी, उस वेबसाइट को आपको SEMrush के अंदर एंटर करना है। अब SEMrush टूल आपको इस वेबसाइट की, जो कि हमारे कॉम्पिटिटर की वेबसाइट थी, इसके जो पेजेस हैं वो आपको दिखा देगा बड़ी आसानी के से कि इस वेबसाइट में कितने पेजेस हैं। अब साथ ही साथ आप फिल्टर लगाकर ये भी देख सकते हैं कि कौन से ऐसे पेजेस हैं जो 404 हैं, यानी कौन से ऐसे पेजेस हैं जो एग्जिस्ट नहीं कर रहे हैं। ठीक है, अब वो पेज है, मान लिया ये हमारे कॉम्पिटिटर की वेबसाइट थी c.com और इसका एक पेज था ए जिसका स्टेटस 404 है, यानी कि ये पेज अब एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। अब इस पेज के जो बैकलिंक्स हैं वो भी आप देख सकते हो। कहने का मतलब कि इस पेज को किन डिफरेंट वेबसाइट से बैकलिंक मिला है। तो मान के चलते हैं आपने कुछ वेबसाइट्स आइडेंटिफाई करी कि एक वेबसाइट एक्स थी, एक वेबसाइट वाई थी और एक वेबसाइट जेड थी। ये तीन वेबसाइट्स थी जिससे इस वाली वेबसाइट को बैकलिंक मिले हुए थे। अब आप बात समझो, ये जो जेड वेबसाइट थी इसके पॉइंट ऑफ व्यू से तो ये कोई बैकलिंक वैल्यूएबल हुआ ही नहीं। ठीक है, इसने इसको बैकलिंक तो दे रखा था, बट ये बैकलिंक अब क्या हो चुका है, ब्रोकन बैकलिंक हो चुका है, क्योंकि ये एग्जिस्ट ही नहीं करता है। तो या तो इस बंदे के अंदर थोड़ी सी समझदारी होगी तो इसने पहले ही उस लिंक को रिप्लेस कर दिया होगा, क्योंकि जैसे इसने अपने वेबसाइट का टेक्निकल ऑडिट या बैकलिंक ऑडिट किया होगा इसको पता चल गया होगा कि देखो भाई मेरे पेज के ऊपर एक बैकलिंक बना हुआ है जो कि एक ऐसे पेज को पॉइंट कर रहा है जो कि अब एग्जिस्ट नहीं करता है, तो मेरा बैकलिंक हो गया ब्रोकन बैकलिंक। तो वो बड़ी समझदारी से उस बैकलिंक को हटा दिया होगा और एक दूसरा बैकलिंक उसकी जगह लगा दिया होगा। अगर उसने ये काम नहीं किया तो फिर आपके पास अपॉर्चुनिटी बन जाती है, आप जेड के पास जाओ, इनको मेल लिखो, ठीक है, इनको आप मेल लिखो। अब यहीं पर मैं कह रहा हूं ये थोड़ा सा मेहनत का काम है क्योंकि आपको यहां पर आउटरीच करनी पड़ेगी। आप जेड के पास जाओगे और बोलोगे देखो भैया आपने एक वेबसाइट को बैकलिंक दिया था, ठीक है, क्योंकि ये आपके कॉम्पिटिटर की वेबसाइट थी, तो आप इनसे बोलोगे कि देखो भाई आपने जो है एक वेबसाइट को बैकलिंक दिया था और उसी से मिलती जुलती हमारी भी वेबसाइट है, ये हमारी वेबसाइट है, अब ये बैकलिंक तो एग्जिस्ट करता नहीं है, तो आप ना जो आपने कंटेंट लिखा है उससे इस हमारे बैकलिंक्स को रिप्लेस कर दो, मतलब हमारे बैकलिंक को वहां पर मेंशन कर दो, या अगर आप चाहते हो हम कोई दूसरा कंटेंट दे दें तो हम आपको एक दूसरा कंटेंट दे देंगे, उस कंटेंट में जो है आप बैकलिंक लगा दो और हमको जो है वो आप बैकलिंक यहां पर दे दो। तो ये बेसिकली आप क्या कर रहे हो, जो आपके कॉम्पिटिटर के पेजेस थे, ठीक है, जिनके ऊपर ब्रोकन लिंक था, आप उन लिंक्स के सोर्सेस को ढूंढ रहे हो एक्चुअली, और उन सोर्सेस से बोल रहे हो कि देखो भाई आपने उनको बैकलिंक दिया था, उससे अच्छा हमारा कंटेंट है, उससे बेहतर हम कंटेंट दे सकते हैं और आप हमको बैकलिंक दे दो। तो यहां से आप जो है वो बैकलिंक्स बना सकते हो। तो खेल शुरू कहां से होगा? यहां से। इसमें भी मेहनत है, आउटरीच में भी मेहनत है, यहां सब मेहनत करनी पड़ेगी। लेकिन आप खुद समझो, वेबसाइट को आप प्रॉपरली देख पा रहे हो, समझ पा रहे हो कौन सी वेबसाइट है, कहां से बैकलिंक मिलेगा, बैकलिंक की लोकेशन क्या होगी, पोजीशन क्या होगी, ये सारी चीजें आपको समझ में आ रही। इसी स्ट्रैटेजी को कहा जाता है ब्रोकन लिंक को यूज में लेकर किस तरीके से हम लोग बैकलिंक्स बनाते हैं। तो निश कैटेगरी वाली वेबसाइट में वही करना है। जैसे निश कैटेगरी वाली वेबसाइट जो है हमने यहाँ पर SEM रश में रखी और SEM रश में उस वेबसाइट को रखने के बाद हमें पता चल गया कि उसके पास कौन-कौन से पेजेस हैं। साथ ही साथ हमें यह भी पता चल गया, ये भी देख लेंगे कि वो पेजेस इंडेक्स होने चाहिए, वो पेजेस इंडेक्स हो और साथ ही साथ वो पेजेस 404 हो। अगर ऐसा है तो उन पेजेस को कहां से बैकलिंक्स मिल रहे हैं वो देख लेंगे। तो कुछ हमें पेजेस दिखेंगे, अच्छा ये बड़ा ही रिलेवेंट पेज है हमारा, ये बड़ा ही रिलेवेंट पेज है हमारा, और ये रिलेवेंट पेज मतलब पेज रिलेवेंट का मतलब ये हमारा पेज तो है नहीं, बट जो भी हमारी निश कैटेगरी वाली वेबसाइट थी उसके, उसका जो पेज है वो हमारी कैटेगरी के रिलेवेंट है। हमें ये मान के चलो ना, हमारे कंटेंट के रिलेवेंट है। तो वो जो रिलेवेंट पेज है हमने देखा कि अच्छा ये तो रिलेवेंट पेज है, इसके जैसा हमारे पास भी कंटेंट है, तो इसका देखते हैं कि इसके ऊपर जो लिंक्स पॉइंट कर रहे हैं वो कौन से ब्रोकन लिंक्स हैं। तो ये टूल्स की हेल्प से आपको दो मिनट में पता चल जाएगा। अभी मैं दिखा भी दूंगा आपको तो कितनी क्विकली आपको पता है। ये स्ट्रैटेजी अगर वीडियो ना समझ में आए तो एक बार फिर से देखिएगा, क्योंकि थोड़ा सा आप कंफ्यूज हो सकते हैं इसमें, बट प्रोसेस यही है ब्रोकन लिंक्स की हेल्प से बैकलिंक्स बनाने की। प्रोसेस ये है। अब हम लोग प्रैक्टिकली देख लेंगे, ठीक है। तो मैं एक एग्जाम्पल मान के चलूंगा स्टार्टिंग से कि मान लिया मेरे कॉम्पिटिटर जो वेबसाइट थी वो इंडिया टाइम्स वेबसाइट थी, ये मैं मान के चलता हूं। कोई भी वेबसाइट जो आपको लगता है आप मान लें, ठीक है। तो ये बात आपको क्लियर हो गई। अब सीधे लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर हम लोग प्रैक्टिकल देख लेते हैं। तो अब इंप्लीमेंटेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं SEM रश के ऊपर आ चुका हूं और मुझे यहां पर अपना जो डोमेन है या जो हमारी वेबसाइट है वो मेंशन करनी है। तो मैं मान के चलता हूं मैंने इंडिया टाइम्स डॉट कॉम जैसा मैंने एग्जाम्पल में आपको बताया था वो मैंने यहाँ पर मेंशन कर दिया, ठीक है। अब हमें क्या करना है, हमें जाना है बैकलिंक से रिलेटेड जो यहाँ पर हमारे पास ऑप्शंस हैं, जैसे ये बैकलिंक एनालिटिक्स है, इसके ऊपर हम लोगों को जाना है, ठीक है। और बैकलिंक्स एनालिटिक्स में हमें जाना है इंडेक्स पेजेस के ऊपर, मतलब हमें उन पेजेस के बैकलिंक्स स्टडी करने हैं जो पेजेस ऑलरेडी इंडेक्स हो चुके हैं। फिर बाद में देखेंगे कि जो इंडेक्स हो चुके हैं उन पेजेस में 404 पेजेस कौन से हैं, ठीक है। तो मैं इंडेक्स पेजेस के ऊपर आ जाता हूं, ठीक है। बहुत ही सिंपल से स्टेप्स हैं। इंडेक्स पेजेस के ऊपर आने के बाद आप यहां पर देख सकते हो एक एक पेज के ऊपर कितने सारे बैकलिंक्स बने। बड़ी वेबसाइट है इसलिए आपको इतने बैकलिंक्स दिख रहे हैं, छोटी वेबसाइट होगी तो आपको इतने बैकलिंक्स नहीं दिखेंगे, ठीक है। अब हमें यहाँ पर फिल्टर लगाना है ब्रोकन पेजेस का, तो मैं ब्रोकन पेजेस का एक फिल्टर लगा लेता हूँ यहाँ पर। तो अब आपको यहाँ पर बहुत सारे स्टेटस दिख रहे होंगे, है ना। आपको क्या करना है, 404 वाले स्टेटस देखने, ठीक है। तो जैसे मैंने देखा यहाँ पर, अब देखो यहाँ पर आपको रिसर्च करनी पड़ेगी, ठीक है।
तो मैंने जैसे देखा यहाँ पर कि ये एक पेज है, ठीक है, मान के चलते हैं कि ये कोई एक पेज है, ठीक है, और ये पेज फोर ओ फोर है, फोर है, यानी कि ये पेज अब एग्जिस्ट नहीं करता है, नॉट फाउंड वाले स्टेटस के अंदर है, बट इस पेज को 526 बैकलिंक्स जो हैं वो पॉइंट कर रहे हैं। और अगर मुझे लगता है कि ये पेज ना रिलेवेंट है और इस पेज को जो बैकलिंक्स पॉइंट कर रहे हैं, अगर मैं मेरी वेबसाइट के किसी कंटेंट को वो बैकलिंक्स पॉइंट करने लगे तो मुझे बेनिफिट होगा। तो ये आपको समझना पड़ेगा कि भाई इसके ही जैसा आपका भी कंटेंट है या नहीं है। तो रिसर्च है यहाँ पर, ठीक है। तो जैसे मैं और नीचे आ जाता हूँ, आपको लगता है ये वाला भी कोई आर्टिकल है, ठीक है, जो अभी 404 में, इसके ऊपर देखो आप कितने सारे बैकलिंक्स पॉइंट कर रहे हैं। इसी तरीके से हम एक और 404 देख लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर भी हमें कोई स्टॉक वॉच टाइप का दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको आइडेंटिफाई करने पड़ेंगे, मिल जाते हैं आपको, इतना टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। एक और आर्टिकल से जैसे यहाँ पर, ठीक है, तो ये ratio of male girls child का कुछ आर्टिकल है यहाँ पर, और इस आर्टिकल को पॉइंट कर रहे हैं 306 बैकलिंक्स, और ये वाला जो पेज है ब्रोकन है। तो अगर मुझे लग रहा है कि ये वाला जो पेज है इससे ही मिलता जुलता हमारे वेबसाइट के ऊपर भी पेजेस हैं या कंटेंट है, तब तो इसके जो बैकलिंक्स हैं वहां से बैकलिंक्स लेने में हमें फायदा है, है ना। तो मैं क्या करूंगा, मैं सिंपली यहाँ पर जो आपको दिख रहा है इतने सारे बैकलिंक्स दिख रहे हैं, मैं इनके ऊपर जाऊंगा। तो इस पेज को इतने डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट से बैकलिंक्स मिल रहे हैं, जैसे इस वेबसाइट से मिल रहे हैं, देख रहे हो आप, बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट से बैकलिंक्स मिल रहे हैं, जैसे आइडियाज डॉट टाइम डॉट कॉम से बैकलिंक मिल रहा है, ठीक है, इस वाली वेबसाइट से इसको मिल रहा है पेज बैकलिंक, ठीक है। तो आपको क्या करना है, जैसे अगर आप यहाँ पर जाओगे तो आप देख लो कि ये वाला जो आर्टिकल है वो सही है या नहीं है, फिर आप इनको अप्रोच कर सकते हो कि भाई आपने वहाँ पर बैकलिंक्स दे रखा है, बट वो तो अब एक ब्रोकन बैकलिंक आपको हो गया, तो हमारे पास भी ऐसा ही कॉन्टेंट है, आप हमें बैकलिंक दे दो। तो इस टाइप से थोड़ी सी रिसर्च करके आप ब्रोकन जो लिंक्स होते हैं उनकी हेल्प से आप अपने लिए बैकलिंक्स जो है उनको क्रिएट कर सकते हैं। आई बिलीव अभी आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। अब ये जो इंडिया टाइम्स डॉट कॉम मैंने आपको ढूंढ के बताया था, आपके पास अलग-अलग तरीके हो सकते हैं, आप अपने कॉम्पिटिटर्स के डोमेन्स डाल सकते हैं, कॉम्पिटिटर्स की वेबसाइट डाल सकते हैं, निश वाली बताई, वो आपके ऊपर है कि वो वेबसाइट्स को आप किस तरीके से रिसर्च करते हैं और ढूंढ के लाते हैं यहाँ पर, ठीक है। आई बिलीव कॉन्सेप्ट्स आपको क्लियर हो गए होंगे। बड़ा ही सिंपल है, हर डिफरेंट डिफरेंट टूल के अंदर इसी टाइप से कुछ आपको ऑप्शंस देखने को मिलते हैं जिनकी हेल्प से आप ब्रोकन लिंक्स फाइंड करते हैं पहले, ठीक है, जो ब्रोकन लिंक्स पॉइंट कर रहे होते हैं उस वेबसाइट के पेज के ऊपर, और फिर जो सोर्स होता है उस लिंक का, उससे आप कांटेक्ट करते हैं, आउटरीच करते हैं, ईमेल भेजते हैं और वहां से फिर आपको बैकलिंक्स मिल जाते हैं। तो आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। गाइस आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं किस टाइप से हम लोग पीडीएफ और पीपीटी सबमिशन टाइप्स ऑफ जो बैकलिंक्स होते हैं हमारे, उनको हम लोग क्रिएट कर सकते हैं। गाइस कुछ लोग इन्हीं टाइप के बैकलिंक्स को doc submission types of backlinks भी बोलते हैं, क्योंकि पीपीटी और पीडीएफ एक तरीके से डॉक्यूमेंट या डॉक ही हैं। तो गाइस जब कभी हम लोग बैकलिंक्स को क्रिएट करने की बात करते हैं, किसी वेबसाइट के ऊपर अपने वेब पेज का हम बैकलिंक्स लगाने जाते हैं, तो ऐसा नहीं होता है कि वहां पर केवल हमें बैकलिंक ही मेंशन करना होता है या हमारा जो वेब पेज का लिंक है वही मेंशन करना होता है। लिंक के साथ साथ हम कुछ कंटेंट को भी यूज़ करते हैं। जब हम ब्लॉग सबमिशन करते हैं तो वहाँ पर हम आर्टिकल्स यूज़ करते हैं, जब हम आर्टिकल सबमिशन करते हैं तो वहाँ पर दूसरे टाइप का हम आर्टिकल्स को यूज़ करते हैं। इसी तरीके से जब हम डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के बैकलिंक्स बनाते हैं तो जहाँ पर भी हम बैकलिंक्स बना रहे हैं वहाँ पर हम उसके सपोर्ट में कुछ कंटेंट भी डालते हैं ताकि कंटेंट के अराउंड रेलेवेंसी बिल्ट हो सके और वो कंटेंट हमारे वेब पेज के रिलेवेंट हो जहाँ से भी हम लोग बैकलिंक्स ले रहे हैं। तो जिस भी कंटेंट के अराउंड हमारा बैकलिंक होगा या जिस भी कंटेंट के साथ हम लोग बोलें ज़्यादा सही होगा, जिस भी कंटेंट के साथ हमारा जो बैकलिंक होगा उस पेज के ऊपर मेंशन होगा, अगर उसी टाइप का कंटेंट हमारी वेबसाइट वेब पेज के ऊपर भी है, उसी निश का कंटेंट जो है हमारी वेब पेज के ऊपर है, तो वो एक रेलेवेंसी मेंटेन होगी, जो कि हम जानते हैं कि SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो यहाँ पर जो कंटेंट की बात हो रही वो यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं पीपीटी और पीडीएफ के फॉर्म में। तो आई बिलीव ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। अब एक एग्जांपल मैं आपको बता रहा हूँ। लेट से मैंने एक ब्लॉग लिखा, यहाँ पर मैं केवल आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि रेलेवेंसी आपको किस तरीके से मेंटेन करनी है। लेट से मैंने अपनी वेबसाइट के ऊपर एक ब्लॉग लिखा और उस ब्लॉग का जो टाइटल है वो ये है, फ्यूचर और scope of digital marketing in India. मैं यहाँ पर ये मेंशन कर देता हूँ, future and scope of digital marketing in India. मान लिया मैंने इसके ऊपर अपनी वेबसाइट के ऊपर एक ब्लॉग सेक्शन के अंदर मैंने ब्लॉग लिखा है और इस ब्लॉग को मैं कुछ स्पेसिफिक कीवर्ड्स के ऊपर रैंक कराना चाह रहा हूं, इसलिए मैं चाहता हूं कि इस ब्लॉग के जो बैकलिंक्स हैं वो मैं डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट्स के ऊपर बनाऊं। तो अब मैं क्या करूंगा, मैं एक पीपीटी बनाऊंगा, राइट, मैं एक प्रॉपर पीपीटी बनाऊंगा जिसमें जो कंटेंट मैंने इस ब्लॉग के अंदर लिखा है उसी के जो कुछ पॉइंट्स हैं या उसी के जो हाईलाइट्स हैं, राइट, उसी से रिलेटेड जो इमेजेस हैं वो सारी चीज़ें मैं उस पीपीटी के अंदर मेंशन करूंगा, तो रेलेवेंसी हो जाएगी। भाई जैसे मैंने ब्लॉग में जो आप यहाँ पर देख रहे हो, जैसे मैंने ब्लॉग में भी future and scope of digital marketing in India जो है वो लिखा हुआ है, तो उसी कंटेंट के अराउंड मैं एक पीपीटी बनाऊंगा। कुछ पॉइंटर्स मैं हो सकता है मेंशन कर दूं, ऐसा भी नहीं करना है कि जो ब्लॉग में ही कंटेंट लिखा है उसी को पूरा कॉपी करके हमें यहाँ पर पेस्ट कर देना है, ऐसा भी नहीं करना है। उसी के रिलेवेंट या उसी टाइप का जो कंटेंट है वो हमें वहाँ पर तैयार करना है अपनी पीपीटी के अंदर। कोशिश करना है पाँच छः पेजेस की मिनिमम आप पीपीटी बनाएं। बहुत सारे लोग एक दो पेज की भी बनाते हैं, बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप पाँच से छः पेज की जो है वो पीपीटी बनाएं और प्रॉपर थोड़ा सा कंटेंट जो है उस पीपीटी के अंदर आप मेंशन करें, प्रॉपर स्ट्रक्चर करके आप उस पीपीटी के अंदर जो कंटेंट है वो मेंशन करें। जहां पर ज़रूरत है इमेजेस वगैरह की, वहां पर आप इमेजेस वगैरह को भी पीपीटी के अंदर यूज़ करें। मतलब जितना अच्छे इंफॉर्मेशनल तरीके से आप उस पीपीटी को बना सकते हैं आप बनाएं। ऐसा मत सोचे कि आप उसको बैकलिंक के पॉइंट ऑफ व्यू से यूज़ कर रहे हैं तो फिर आप उसको बहुत ही अच्छा कंटेंट नहीं देंगे उस पीपीटी में, ऐसे मत सोचें। अगर आप बैकलिंक्स के पर्पज से भी उस पीपीटी को यूज़ करें फिर भी आपको एक बेहतर कंटेंट जो है उस पीपीटी में डिवाइस करना होगा, बनाना होगा। आपने पीपीटी बना ली, जैसे मैं मान के चलता हूँ यहाँ पर आपने पीपीटी बना ली, ठीक है, मैं केवल एक एग्जाम्पल आपको बता रहा हूँ। जैसे हम लोगों ने यहाँ पर जो है अपनी पीपीटी तैयार कर ली। अब इस पीपीटी में बैकलिंक कहाँ से आएगा?
क्योंकि बैकलिंक भी तो हमें मेंशन करना है। तो सवाल आपके दिमाग में ये आ रहा होगा कि सर जिन वेबसाइट पर जाकर हम पीपीटीज को अपलोड करेंगे और वहां पर हम लोग बैकलिंक्स लगाएंगे, तो क्या पीपीटी के अंदर भी बैकलिंक होगा? हाँ, आपको पीपीटी के अंदर भी, पीपीटी कह लें हम या पीडीएफ कह लें या डॉक्यूमेंट कह लें, कुछ भी आप कह लें उसको, उसके अंदर भी आपको जो है वो लिंक जो है वो यूज़ करना है, हाइपर लिंक जो है वो यूज़ करना है। ये बहुत ही ईजी होता है, ये टफ नहीं है। आपको क्या करना है, जैसे मैं यहाँ पर आ जाता हूँ, इंसर्ट के ऊपर आप आ जाएँ तो यहाँ पर मैं कोई भी एंकर टेक्स्ट अगर बनाना चाहूँ तो मैं बना सकता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर लिख दिया digital marketing scope in India, और उसके बाद हमें इसको हाइपर लिंक बनाना, मैं सिंपली यहाँ चला जाऊँगा, वापस इंसर्ट पे जाकर हम लोग हाइपर लिंक में जाकर जिस भी यूआरएल का हमें हाइपर लिंक बनाना है वो यहाँ पर हम लोग बना देंगे। ठीक है, वो चीज़ हमने मेंशन कर दी। यहाँ पर केवल मार्केटिंग के ऊपर ही हुआ है अभी हाइपर लिंक, बट आप समझ जाए इसको पूरे के ऊपर हमें करना है। जैसे आप देख सकते हो ना, यहाँ पर जब मैं होवर कर रहा हूँ तो मुझे दिख रहा है कि ये किस लिंक के ऊपर जो है वो रिडायरेक्ट होगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पर लिंक जो है वो बना लेंगे। तो आपने एक बार तो आपका जो कंटेंट जो पीपीटी के फॉर्म में उसके अंदर भी आपने लिंक प्लेस कर दिया। अब आपको ऐसी वेबसाइट्स के ऊपर जाना है जो पीपीटी या पीडीएफ सबमिशंस को एक्सेप्ट करती हैं। बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं, आपको सिंपली यहाँ गूगल के ऊपर जाना है और यहाँ पर आप टाइप कर लें हाई DAPA एंड यहाँ पर पीपीटी सबमिशन वेबसाइट्स, बहुत ही फेमस फेमस वेबसाइट्स आपको मिल जाएंगी यहाँ पर। तो जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पर 99 plus free high DAPA PPT submission sites हैं। एक बार के लिए मैं इसी को ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर आपको वेबसाइट्स की लिस्ट मिल जाएंगी और कुछ वेबसाइट्स को आप देखते ही समझ जाओगे काफ़ी पॉपुलर वेबसाइट्स हैं। ठीक है, अगर आप चाहते हैं तो over the period of time जो भी आपको अच्छी अच्छी वेबसाइट्स मिलती जा रही हैं उनका डेटाबेस आप खुद बनाते जाएं। ऐसा बहुत सारे लोग करते हैं, उनको जो लगता है कि ये बहुत ही अच्छी वेबसाइट है, अच्छी हाई अथॉरिटी वेबसाइट है, तो उसके लिए लोग अलग से ना अपनी गूगल शीट या एक्सेल शीट बनाते जाते हैं और उसके अंदर उन वेबसाइट्स को जो हाई अथॉरिटी वेबसाइट्स होती हैं उनको वो मेंशन करते जाते हैं। तो if you want you can also do that. जैसे आप देखो यहाँ पर स्लाइड शेयर डॉट नेट है, तो मैं इसके ऊपर जाता हूँ एक बार स्लाइड शेयर डॉट नेट के ऊपर। फाइन, यहाँ पर आ जाने के बाद आपको लॉगिन कर लेना है इसके ऊपर। ठीक है, एक बार के लिए वेबसाइट लोड हो जाने देते हैं हम लोग। यहाँ पर आने के बाद आप लॉगिन कर लें एंड लेट से मैं यहाँ पर जैसे ईमेल से लॉगिन करना चाहूँ तो वो कर सकता हूँ मैं। और भी डिफरेंट सोर्सेज हैं, लेट से मैं Facebook से या LinkedIn से अगर मैं करना चाहूँ that I can also do. तो मैं एक बार LinkedIn से करके दिखा देता हूँ आपको क्विकली। ठीक है, यहाँ पे हम लोग पासवर्ड मेंशन कर देते हैं अपना। तो ओके, मैंने अभी ना लॉगिन कर लिया है, यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने लॉगिन कर लिया। अब आपको क्या करना है, अगर आप देखना चाहते हो तो बहुत सारे यहाँ पर कंटेंट है, आप उनको भी देख सकते हो एक बार के लिए। जैसे यहाँ पर बहुत सारा कंटेंट आपको दिख रहा है, बट आपको क्या करना है, आपको अपलोड के ऊपर जाना है और यहाँ पर शेयर डॉक्यूमेंट्स टू अपलोड करना है। तो लेट से मैं डेस्कटॉप से कोई पीपीटी ऐसे ही उठा लेता हूँ आप लोगों को बताने के लिए केवल, ठीक है। और यहाँ पर मैंने एक पीपीटी को सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद जो भी आपका टाइटल होता है पीपीटी का वो यहाँ पर आ जाता है। आप मेक श्योर करें कि टाइटल को आप थोड़ा सा रिलेवेंट बनाएं। और यहाँ पर देख रहे हो आप जो हमारा कंटेंट है वो यहाँ पर आ चुका है। ठीक है, पीपीटी जो है हमारी वो आ चुकी है। आपको यहाँ पर टाइटल मेंशन करना है।
आपको डिस्क्रिप्शन यहाँ पर मेंशन करना है। डिस्क्रिप्शन में भी आप अपना जो लिंक है वो मेंशन कर सकते हैं। अलॉन्ग विद दैट आपको कैटेगरी बहुत ध्यान से सेलेक्ट करनी है। लेट से अगर मैं पढ़ा रहा हूँ कोई चीज़ या मैं मार्केटिंग के बारे में बता रहा हूँ तो उससे रिलेटेड मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर सकता हूँ। तो हमारी कैटेगरी इज मार्केटिंग और यहाँ पर मैं टैग्स लगा दूंगा, जैसे Digital Marketing हो गया, ठीक है, स्कोप ऑफ Digital Marketing हो गया, राइट। ये सारे टैग्स हम लगा देंगे ताकि हमारा ये जो कंटेंट है ये सही कैटेगरी में पहुंच जाए। जैसे आप यहां पर देख सकते हो ना, add up to twenty keywords to increase discoverability by thirty percent. तो 20 कीवर्ड्स की बात करें, दीज आर बेसिकली टैग्स जिनको आप यूज कर सकते हैं यहाँ पर। उसके बाद पब्लिक करके आपको सिंपली पब्लिश कर देना है, दैट्स इट. और आपकी जो पोस्ट है वो यहाँ पर लाइव हो जाएगी या जो आपका पीपीटी है वो यहाँ पर लाइव हो जाएगी। तो ये एक तरीका है जिसके थ्रू आप कंटेंट की हेल्प लेकर, यानी कि पीपीटीज, पीडीएफ्स और डॉक्यूमेंट्स की हेल्प लेकर आप अपने बैकलिंक्स जो हैं उनको क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, जो मैंने शीट आपको बताई हुई है कि आप किसी भी टाइप के बैकलिंक को बना रहे हैं उसका डेटाबेस आपको ज़रूर बना के रखना है ताकि आपको पता चले कि आपके बैकलिंक्स कहाँ पर बन रहा है। तो जब आप वो डेटाबेस बना कर रखेंगे तो कभी भविष्य में अगर ज़रूरत होगी आपको पता होगा मेरे कहाँ कहाँ पर बैकलिंक्स बने हुए हैं। तो इस तरीके से आप अपने पीडीएफ, पीपीटीज रिलेटेड जो बैकलिंक्स होते हैं वो आप बना सकते हैं। पीबीएन लिंक्स यानी कि प्राइवेट ब्लॉग नेटवर्क्स को यूज करके जो बैकलिंक्स बनाए जाते हैं उसके अराउंड आज के इस वीडियो में चर्चा होगी। सबसे पहले तो हमें यही समझना है कि पीबीएन लिंक्स क्या हैं, पहले पीबीएन लिंक्स को बनाने के लिए कौन सी Strategies यूज होती थी, over the period of time कैसे जो लिंक बिल्डर्स हैं उन्होंने अपने आप को इवॉल्व किया और दूसरे दूसरे तरीकों से भी जो पीबीएन मेथड है उसको यूज करके बैकलिंक्स बनाना शुरू किया, किस तरीके से गूगल आपकी Website को पेनलाइज करता है, गूगल क्या इस चीज़ को चेक कर पाता है कि आपकी Website के ऊपर जो बैकलिंक्स बने वो पीबीएन से बने हुए हैं ताकि वो पेनलाइज कर सके, गूगल का पीबीएन नेटवर्क्स के बारे में क्या सोचना है, इन सभी चीज़ों के बारे में आज की इस वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। गाइस सबसे पहले मैं एक दो चीज़ें आप लोगों को क्लियर कर देता हूं। देखो आज के टाइम में गूगल का ये हंड्रेड परसेंट मानना है कि जो पीबीएन टेक्निक या जो पीबीएन को यूज करके आप बैकलिंक्स बनाते हैं वो गूगल की गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग बैकलिंक्स जो है वो नहीं है, ठीक है। लेकिन एक चीज मैं साथ ही साथ और आपको बताऊंगा, कहीं कहीं पर गूगल के जो बॉट्स होते हैं ना वो पीबीएन नेटवर्क को आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं अगर जो लिंक बिल्डिंग करने वाले लोग हैं वो कुछ स्पेसिफिक चीज़ों का ध्यान रखते हैं तो, यानी कि पीबीएन नेटवर्क बनाकर भी आप कुछ हद तक बच के निकल सकते हो। बट ये भी देखा गया है कि वो इनिशियली तो आप बच के निकल जाते हो बट बाद में कहीं ना कहीं आप ज़रूर फंसते हो और गूगल बड़ी आसानी से आइडेंटिफाई कर लेता है कि आपने पीबीएन नेटवर्क्स के थ्रू यानी पीबीएन के थ्रू आपने बैकलिंक्स बनाए और फिर आपकी Website या तो डी रैंक होती है या फिर पेनलाइज होती है या फिर आपके जो लिंक्स हैं उनकी कोई वैल्यू ही नहीं रहती। देखो बैड लिंक्स का तीन असर मेन होते हैं, ये बात आपको समझनी पड़ेगी। अगर आपने टॉक्सिक लिंक्स या जो अच्छे लिंक्स नहीं उनको बना दिया तो तीन मेन उसके जो कॉन्सिक्वेंसेज हैं वो आपको फेस करने पड़ सकते हैं। पहला जो कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं वो ये होते हैं कि उन लिंक्स की आपको कोई वैल्यू नहीं मिलेगी, वो लिंक्स नॉर्मल पड़े रहेंगे, ठीक है, ना उसकी कोई पॉजिटिव वैल्यू है ना उसकी कोई नेगेटिव वैल्यू, तो कोई फायदा नहीं है, आपके रिसोर्सेज, टाइम, सारी चीज़ें वेस्ट हो गई हैं उस टाइप के लिंक्स को बनाने में। ये पहली चीज़। सेकंड जो चीज़ ये है कि आपकी वेबसाइट की जो रैंकिंग है वो डाउन हो सकती है, ये सेकंड कॉन्सिक्वेंसेज है। थर्ड कॉन्सिक्वेंसेज ये होते हैं कि आपकी वेबसाइट जो है वो पेनलाइज भी हो सकती है। बट इन सब चीज़ों को रिव्यू करने के लिए गूगल के पास दो मेथड्स हैं। एक होता है उसके बॉट का मेथड, यानी कि ऑटोमेटेड मेथड, जो उसके बॉट जो चीज़ें समझ पाते हैं कि आप गूगल की गाइडलाइंस को जो है वो फॉलो कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, जो गूगल के अकॉर्डिंग आप बैकलिंक्स जो बनाने थे वो आप बना रहे हैं या नहीं बना रहे हैं, ये सारी चीज़ें बॉट जो है वो एक बार वेरीफाई करते हैं, बॉट जो है उसको स्क्रूटनी करते हैं। सेकंड जो मेथड होता है वो होता है जो गूगल के अपने ह्यूमन एम्प्लॉयज हैं, यानी ह्यूमन जो रिव्यूअर्स हैं, वो भी कंटेंट को रिव्यू करते हैं, वो भी आपकी वेबसाइट को देखेंगे कि इसके ऊपर कौन-कौन से बैकलिंक्स पॉइंट हो रहे हैं। अच्छा, ये वाला जो बैकलिंक है वो इस वेबसाइट से है, ये वाला जो बैकलिंक है वो इस वेबसाइट से है। अब इन दोनों वेबसाइट में कोई कनेक्शन तो नहीं है, अगर दोनों वेबसाइट में कोई कनेक्शन है, देयर इज हाई प्रोबेबिलिटी कि ये पीबीएन के अंदर है। और भी बहुत सारे जो लिंक्स आपकी वेबसाइट को पॉइंट कर रहे हैं उनको स्टडी करते हैं, तो उसके बेसिस पर ह्यूमन रिव्यूअर्स भी इस चीज़ को चेक करते हैं। तो बच के निकल पाना बड़ा मुश्किल है। अगर आप निकल भी गए किसी तरीके से तो लॉन्ग रन में ये चीज़ काम नहीं करने वाली है। बहुत ही डिबेटेबल टॉपिक है ये पीबीएन का। बहुत सारे लोग अलग-अलग तरीकों से पीबीएन को यूज़ करते हैं, पीबीएन की जो टेक्निक है उसको यूज़ करते हैं और लोगों का अलग-अलग तरीके का एक्सपीरियंस है। मैं आपको क्लियर बता देता हूं कि हम वो चीज़ नहीं फॉलो करते हैं जो गूगल की गाइडलाइंस के अगेंस्ट है। देखो, ब्लैक हैट करके, थोड़ा बहुत ब्लैक हैट करके या ब्लैक हैट Strategies को यूज करके थोड़े टाइम के लिए रैंक करना, मैं इसके फेवर में कभी नहीं रहता हूं। थोड़े टाइम के लिए देखो आप चीज़ों को टेस्ट जरूर कर सकते हो। आपके पास 10, 15, 20 वेबसाइट्स हैं तो आप चीज़ों को टेस्ट करो। आपके लिए अगर ये चीज़ वैल्यू नहीं रखती कि ठीक है मेरी वेबसाइट ये डाउन हो जाएगी, तो फिर आप उसके ऊपर ब्लैक हैट SEO टेक्निक्स जो है वो टेस्ट कर सकते हैं। बट हम अपने क्लाइंट के ऊपर कभी भी ब्लैक हैट SEO टेक्निक्स नहीं टेस्ट करते हैं, या अगर हमारी वेबसाइट्स हैं तो हम उनके ऊपर भी ब्लैक हैट SEO टेक्निक्स नहीं टेस्ट करते हैं। हो सकता है बच के निकल जाएं, हम भी ऐसा हो सकता है कि बच जाएं और पीबीएन जो स्ट्रैटेजी उसको गूगल ना कैच कर पाए, बट लॉन्गर रन में थोड़े समय बाद आप ये मान के चलो कि उसका नुकसान आपको होना ही होना है। तो सीधे मुद्दे की बात यह है कि मैं इसको अवॉइड करने को कहता हूं सीधे सीधे। अब ये समझ लेते हैं कि पीबीएन क्या है। Over the period of time लोगों ने क्या जुगाड़ या क्या टेक्निक लगाई है ताकि वो जो गूगल है वो उनको पकड़ ना पाए, और आज के टाइम में हमें किन चीज़ों का ध्यान रखना है, इन सभी चीज़ों को हम लोग समझेंगे। तो जैसे नाम से आपको क्लियर हो रहा है, देखो मैंने बड़ा बड़ा पॉइंट यहां पर लिख रखा है, PBN are now considered as a pure black hat tech टैक्टिक, ठीक है। तो अब पीबीएन का मतलब क्या होता है? देखो ये हमारी मेन साइट है। मेन साइट वो होती है या मेन जो हमारी वेबसाइट का पेज है वो ये पेज होता है जिसको हम रैंक करना चाहते हैं। कहीं कहीं पर आप देखोगे इसको मनी साइट भी कहा जाता है, तो कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। ये मेन वेबसाइट है। अब हमने क्या किया, हमने एक होस्टिंग के ऊपर बहुत सारी जो वेबसाइट्स है खुद बना के, जो डोमेन्स है खुद खरीद करके, ठीक है, बहुत सारे जो वेबसाइट्स हैं, ब्लॉग्स हैं, उनको मैंने एक होस्टिंग के ऊपर होस्ट करा दिया। जैसे यहाँ पर एक मैंने वेबसाइट बना दी डब्ल्यू वन, ये एक दूसरी, तो ये सब पीबीएन है, मतलब private blog network. Private blog network इसलिए इसको कहा जाता है क्योंकि हम ही इसको ओन करते हैं, ये हमारे ही ब्लॉग्स का नेटवर्क है। तो मैंने एक वेबसाइट बना दी डब्ल्यू वन, एक दूसरी वेबसाइट बना दी डब्ल्यू टू। ये बना पाना ईजी है, इसमें कोई बहुत ज़्यादा वो चीज़ नहीं कि बहुत टेक्निकलिटीज़ की आपको ज़रूरत है या चीज़ पॉसिबल नहीं है, बड़ी आसानी से, क्योंकि जैसे ब्लॉग्स बनाए जाते हैं वैसे आप अपने वर्डप्रेस के ऊपर वेबसाइट जो है वो फटाफट फटाफट आप बना सकते हैं। एक नया डोमेन खरीदा, फटाक से एक वेबसाइट बनाई, तो ये वेबसाइट बना दी गई, एक दूसरी वेबसाइट, ऐसे बहुत सारी लेट से ये दस वेबसाइट जो है हमने बना दी। अब ये जो दस वेबसाइट्स थी, क्या किया गया, इसके ऊपर कंटेंट लिखा गया, ठीक है, कंटेंट लिखने में भी मेहनत करी गई, और कंटेंट लिखने के बाद यहाँ से जो एक लिंक है वो इस वेबसाइट के ऊपर दे दिया गया, यहाँ से भी एक लिंक दे दिया गया, यहाँ से भी, यहाँ से भी, यहाँ से भी, यहाँ से भी। तो आप देखो ये दस वेबसाइट या पंद्रह वेबसाइट जितनी भी आपने अपने प्राइवेट ब्लॉग नेटवर्क के अंदर वेबसाइट्स बनाई, इनसे जो है आपने अपनी मेन वेबसाइट को जो है वो लिंक दे दिया। अब एक बात समझो, ये पंद्रह वेबसाइट्स कोई रेगुलरली नहीं रन करेगा। क्या आप ऐसा करोगे कि हर पंद्रह वेबसाइट्स को आप प्रॉपरली उनके ऊपर जो कंटेंट है वो डालेंगे, यूनिक जो कंटेंट है वो डालेंगे, रेगुलर बेसिस पे कंटेंट डालेंगे, उन वेबसाइट्स की भी अथॉरिटी को आप इंक्रीज करने की कोशिश करेंगे? ऐसा कोई नहीं करता है ना। तो जब आप ऐसा नहीं करोगे तो ये वेबसाइट जो है इनकी अपनी अथॉरिटी कुछ बढ़ेगी नहीं। अब जब इन वेबसाइट्स की अथॉरिटी नहीं बढ़ रही है, ठीक है, और इससे आपकी वेबसाइट को जो बैकलिंक है वो मिला हुआ है, ठीक है, और अब जब गूगल आपकी वेबसाइट के लिंक्स को क्रॉल करेगा, लिंक्स को स्टडी करेगा, तो आइडेंटिफाई करेगा, अच्छा भाई ये एक वेबसाइट है, इसके ऊपर एक लिंक आ रहा है, इस वेबसाइट से आ रहा है, डब्ल्यू वन वेबसाइट से, ठीक है, अच्छी बात है। वो देखेगा कि एक डब्ल्यू टू वेबसाइट से भी यहां पर लिंक आ रहा है, एक देखेगा ये डब्ल्यू थ्री वेबसाइट से भी लिंक आ रहा है। तो गूगल को ज्यादा टाइम नहीं लगेगा ये आइडेंटिफाई करने में, क्योंकि आप ही लोग बहुत सारे फुटप्रिंट छोड़ आते हो कि ये वेबसाइट और ये वेबसाइट और ये वेबसाइट और ये वेबसाइट, ये सारी वेबसाइट्स आपस में कनेक्टेड है, मतलब ये एक प्राइवेट ब्लॉग नेटवर्क का पार्ट है। अब बोलेंगे भाई सारी वेबसाइट्स कनेक्टेड है, ठीक है, बट कैसे गूगल को कैसे पता चल गया? भाई साहब आपने होस्टिंग तो एक ही ले रखी थी, आपकी आईपी तो एक ही थी, तो उसको वो आइडेंटिफाई कर लेगा। सारी वेबसाइट्स को आपने एक ही एनालिटिक्स से कनेक्ट कर दिया तो वो आइडेंटिफाई कर लेगा। बहुत सारे ऐसे फुटप्रिंट्स होते हैं जिनके हेल्प से बड़ी आसानी से ये आइडेंटिफाई कर लेते हैं गूगल की ये एक वेबसाइट जो है वो पीबीएन नेटवर्क से लिंक्स को ले रही है, ठीक है। ये टेक्निक चली, शुरुआत में बहुत चली, बट ये समस्या तब आई जब पेंगुइन जो है वो अपडेट आई गूगल की, जब पेंगुइन अपडेट आई गूगल की, तब ये चीजें काम करनी बंद कर दी। क्यों काम करनी बंद कर दी? क्योंकि पेंगुइन का मेन काम ही था कि जो लिंक स्कीम्स हैं उनको पकड़ना, जो लोग फेक इस टाइप के लिंक्स बना रहे हैं उस उन लिंक्स को पकड़ना और उन लिंक्स की वैल्यू वेबसाइट पे ट्रांसफर ना होने देना, मतलब उन लिंक्स की कोई वैल्यू ना रखना। तो ये काम था पेंगुइन का। लिंक स्पैम से बेसिकली डील करता था पेंगुइन का जो एल्गोरिदम था। तो पेंगुइन एल्गोरिदम आने के बाद ये जो लिंक्स बन रहे थे और लोग और पेंगुइन के थ्रू ये बात गूगल के सिस्टम को पता चल गया तो एल्गोरिदम के थ्रू कि भाई ये जो लिंक्स बन रहे हैं ये लो अथॉरिटी के लिंक्स बन रहे हैं, ठीक है। अब लोगों ने क्या सोचा कि अब क्या करा जाए कि हाई अथॉरिटी से लिंक्स बने। तो लोगों ने इसको थोड़ा सा मॉडिफाई किया। <laughs> लोगों ने क्या किया, इस बार उन्होंने एक्सपायर डोमेन्स बाई करना शुरू कर दिया, ठीक है। बहुत सारे डिफरेंट सोर्सेज हैं जहां से लोगों ने एक्सपायर डोमेन्स को बाई करना शुरू किया। अब लोगों ने क्या किया, एक्सपायर डोमेन्स बाई किए, उसके ऊपर नई वेबसाइट जो है वो बनाई, थोड़ा बहुत कंटेंट डाला, पाँच दस पोस्ट डाली, यहां से एक बैकलिंक ले लिया, फिर दूसरे जो एक्सपायर डोमेन से वहां से एक बैकलिंक ले लिया, फिर तीसरे एक्सपायर डोमेन से बैकलिंक ले लिया, चौथे एक्सपायर डोमेन से बैकलिंक ले लिया। इस तरीके से लोगों ने जो है अपने पीबीएन नेटवर्क्स को यूज करना शुरू किया और वहां से बैकलिंक्स जो है वो लेना शुरू कर दिया। बट गूगल के लिए ये चीज़ भी पता कर पाना बहुत मुश्किल नहीं था। थोड़े टाइम के बाद ये Strategies भी फेल होने लगी और गूगल काफ़ी ईजिली आइडेंटिफाई करने लगा कि इस टाइप की चीज़ें भी पीबीएन नेटवर्क्स में यूज हो रही हैं, ठीक है। ये भी बात गूगल को समझ में आने लगी। अच्छा, इस चीज़ ने एक नए टाइप के बिजनेस को भी जन्म दे दिया। लोगों ने फाइवर पे, लोगों ने और दूसरे जो फ्रीलांसर्स मार्केट प्लेस वेबसाइट्स हैं उनके ऊपर लोगों ने अपनी सर्विसेज बेचनी शुरू कर दी कि देखो भाई मेरे पास 50 वेबसाइट्स का एक प्राइवेट ब्लॉग नेटवर्क है, मैं आपकी वेबसाइट के लिए जो है इन वेबसाइट से लिंक्स दे देता हूं और मेरे को कुछ सम ऑफ अमाउंट आप दे दो। ऐसी सर्विसेज भी मार्केट में आ गई। बट ये सारी चीज़ें ना आज नहीं तो कल गूगल धीरे धीरे इनको आइडेंटिफाई करने लगा और आज के टाइम में भी ये सर्विसेज अवेलेबल हैं। और ताज्जुब की बात यह है कि अगर आप ऐसी सर्विसेज लेते हैं तो हो सकता है कुछ टाइम के लिए आपको दिखे कि आपकी रैंकिंग जो है वो इंप्रूव हुई है, but over the period of time जैसे ही वो रिव्यू में जाएगा आपकी रैंकिंग जो है वो फिर वापस आप देखोगे डिक्रीज हो जाएंगी या उन लिंक्स की कोई वैल्यू नहीं रहेगी और एक खतरा आपकी वेबसाइट पे पेनलाइज होने का भी है। तो मैं आपसे कभी नहीं कहूंगा कि आप खतरों के खिलाड़ी बनो। अगर आपको टेस्ट करना ही है तो किसी ऐसी वेबसाइट पे आप टेस्ट करो जो अगर जा भी रही है तो आपको कोई दुख ना हो, ठीक है। तो लोगों ने इस टाइप से बैकलिंक्स को खरीदना भी शुरू कर दिया। अब वो भी पकड़े जाने लगे गूगल के थ्रू। तो लोगों को ये समझ में आया कि हम लोग ये करते हैं कि जो गूगल फैक्टर्स को पकड़ता है जिन फैक्टर्स की हेल्प से गूगल ये आइडेंटिफाई करता है कि अच्छा ये वेबसाइट ना प्राइवेट ब्लॉग नेटवर्क का पार्ट है, उन फैक्टर से थोड़ा सा प्ले करना शुरू करते हैं। तो आज के टाइम में जो लोग पीबीएन को यूज कर रहे हैं ना, वो इस तरीके से यूज करते हैं कि वो फुटप्रिंट्स ना छोड़ें। तो एक टर्मिनोलॉजी यूज होती है फुटप्रिंट्स, पीबीएन के लिए बहुत ज्यादा यूज होती है कि कहीं पर आप फुटप्रिंट्स ना छोड़ें। फुटप्रिंट्स का मतलब क्या है? मतलब ऐसे सिग्नल्स आप गूगल को ना दें जिससे गूगल को ये बात समझ में आ जाए कि ये दोनों जो वेबसाइट्स है ना, ये दोनों वेबसाइट्स एक, एक ब्लॉग नेटवर्क का पार्ट है, कोई रिलेशन उसमें ना हो पाए। ठीक है, जैसे आपने पता चला एक ही एनालिटिक्स पे, जैसे मैंने बताया वो कर दिया आपने, एक ही होस्टिंग से कर लिया आपने। तो अब अगर आप इन सभी फैक्टर्स को ध्यान देंगे, होस्टिंग अलग लेंगे, बहुत सारी चीज़ों का अगर आप ध्यान देंगे तो कॉस्ट भी ज़्यादा की आएगी। तो प्राइवेट ब्लॉग नेटवर्क बनाकर उसको सक्सेसफुली रन करना, इसकी भी अपनी कॉस्ट होती है। चलिए शुरू करते हैं और ये भी देख लेते हैं हम लोग वो फैक्टर्स कौन से हैं जिनकी हेल्प से गूगल ये आइडेंटिफाई कर लेता है कि ये वाली वेबसाइट जिससे इसको बैकलिंक मिल रहा है ये प्राइवेट ब्लॉग नेटवर्क का पार्ट है। ठीक है, देखो यहां पर लिखा हुआ है later people started buying expired domains to pass that link juice to their main website, क्योंकि एक्सपायर्ड डोमेन्स के ऊपर पहले से बैकलिंक्स बने होते थे और प्रॉपर ना रिसर्च करके लोग एक्सपायर्ड डोमेन्स जो है उनको बाय करते थे। ऐसे नहीं कि नॉर्मल कोई भी एक्सपायर्ड डोमेन है बाय कर लिया, नहीं, देखते थे कि उस जो एक्सपायर्ड डोमेन है उसके ऊपर पहले कौन सी वेबसाइट थी, उसके ऊपर कितने बैकलिंक्स बने हैं, किस टाइप के बैकलिंक्स बने। जितनी ज़्यादा हाई अथॉरिटी की वो वेबसाइट एग्जिस्ट करती थी उस एक्सपायर्ड डोमेन्स के ऊपर, जितने अच्छे बैकलिंक्स उस एक्सपायर्ड डोमेन के ऊपर पॉइंट करते थे उतना अच्छा था उनके लिए। तो वो अथॉरिटी या लिंक जूस वाला जो कॉन्सेप्ट है कि हाई अथॉरिटी वेबसाइट से बैकलिंक मिल रहा है, रिलेवेंट वेबसाइट से बैकलिंक मिल रहा है, तो वो वाली जो पार्ट था उसमें वो टिक कर देते थे, मतलब वो चीज़ वो फुलफिल कर लेते थे अगर एक्सपायर्ड डोमेन्स को सही तरीके से बाय करते थे। तो पीबीएन नेटवर्क को सही तरीके से रन करना आज भी पॉसिबल है, लेकिन मैं फिर से वही बात कह रहा हूं, लॉन्ग टर्म के लिए नहीं, मैं नहीं रिकमेंड करूंगा कि आप पीबीएन नेटवर्क के ऊपर जाएं। ठीक है, अब जैसे गूगल कैसे आइडेंटिफाई करता है, अगर मैं इसकी बात करूं तो पहला पॉइंट आप देख रहे हो उसे hosting on the same IP. ठीक है, जैसे हु इज से सब पता चल जाता है, है ना, हु इज से कि इसका जो रजिस्ट्रार है वो कौन सा है, बहुत सारी डिटेल जो है वो पता चल जाती है। तो उसकी हेल्प से भी गूगल को पता चल जाता है कि जो कुछ डोमेन्स हैं वो सेम डे पे जो है वो रजिस्टर किए गए, सेम उनका जो रजिस्ट्रेशन नेम वगैरह है, जो भी डोमेन से रिलेटेड इंफॉर्मेशन है वो सेम है। तो ये सारे सिग्नल्स हैं जो गूगल को मिल जाते हैं बड़ी आसानी से। सेकंड, साइट डिजाइंस, ऐसी जो वेबसाइट जो पीबीएन नेटवर्क के अंदर बनाई जाती है ना, जनरली लोग उनके एस्थेटिक्स पे और इन सब चीज़ों पे बहुत ज़्यादा काम करते नहीं है। ठीक है, सेम टाइप की थीम, सेम टाइप का लेआउट, सेम टाइप की सारी चीज़ें, सेम टाइप का कंटेंट पोस्ट करते हैं, क्योंकि उन्हें जल्दी से जल्दी ना बैकलिंक चाहिए होता है, उसके कंटेंट, उसकी क्वालिटी, इन सब चीज़ों पे कोई भी काम नहीं करता। ठीक है, सिमिलर थीम्स जैसे मैंने थर्ड पॉइंट लिखा, साइट ओनरशिप अगर कॉमन है तो, तो भाई ये तो आपने एक ना परोस के दे दिया गूगल को कि भाई देख लो यही जो डोमेन्स हैं ये सब मैंने ही खरीदे हुए हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें गूगल को सिग्नल दे देती हैं, बड़ी आसानी से वो पीबीएन नेटवर्क आइडेंटिफाई कर लेता है। कंटेंट डुप्लीकेशन, मतलब वही कंटेंट आपने मल्टीपल वेबसाइट्स के, क्योंकि यूनिक कंटेंट बना पाना लोगों के लिए चैलेंजिंग हो जाता है, और अगर यूनिक कंटेंट उनको बनाना ही है तो फिर वो आठ दस प्रॉपर वेबसाइट्स ही रन करें ना, और वहां से बैकलिंक ले लें। लेकिन अगर आप बार बार उन्हीं वेबसाइट से बैकलिंक्स लोगे, जैसे मैंने कहा कि सर ठीक है आप ये बोल रहे हो, ये सारी चीजों को हम इग्नोर करते हैं, एक काम करते हैं हम लोग ना प्रॉपर दस वेबसाइट्स बनाते हैं, अलग डोमेन्स लेते हैं, अलग होस्टिंग लेते हैं, सब कुछ अलग लेते हैं, टीम दस लोगों की अलग बिठा देते हैं और उन दस वेबसाइट से फिर बैकलिंक्स हम लेना शुरू करते हैं। बट आपको ये बात पता है कि जैसे आपने जो बैकलिंक्स लेने हैं वो यूनिक डोमेन से लेने हैं। यूनिक डोमेन्स का क्या मतलब हुआ कि अगर आप एक वेबसाइट से एक बैकलिंक लेते हो और अगर आप उसी वेबसाइट से दोबारा बैकलिंक लेते हो, उसी वेबसाइट से तिबारा बैकलिंक लेते हो, तो जो एक्चुअल वैल्यू है वो आपको पहले बैकलिंक से ही मिल चुकी है, दूसरे और तीसरे बैकलिंक से आपको कोई उतनी ज्यादा वैल्यू मिली नहीं है। तो आप दस वेबसाइट्स बनाकर उसके ऊपर बार बार कंटेंट लिखकर बार बार अगर उससे बैकलिंक्स आप लोगे तो क्या गूगल इस चीज को आइडेंटिफाई नहीं कर सकता कि क्या चल रहा है भैया, इन दस वेबसाइट से रेगुलर इनको बैकलिंक्स आ रहे हैं, यही दस वेबसाइट्स हैं जिनसे इनको रेगुलर बैकलिंक्स आ रहे हैं। तो अगर दस वेबसाइट से रेगुलर बैकलिंक्स आ रहे हैं तो गूगल को सिग्नल नहीं जाएगा कुछ गड़बड़ी है, क्यों इन्हीं दस से आ रहे हैं। तो फिर फिर वही बात आ गई कि फिर आपको बहुत सारी मल्टीपल जो वेबसाइट्स हैं वो क्रिएट करनी पड़ेंगी। तो जितने आपको यूनिक लिंक्स लेने हैं, जितने ज़्यादा आपको यूनिक लिंक्स लेने हैं, उतनी ज़्यादा आपको जो वेबसाइट्स हैं वो क्रिएट करनी पड़ेंगी। अब जब आप ज़्यादा वेबसाइट्स क्रिएट करोगे तो वहाँ रिसोर्सेज भी तो लगेंगे भाई, पैसा भी तो खर्च होगा, डोमेन खरीदना है, कंटेंट मेंशन करना है, बहुत सारी चीज़ें, ठीक है। और उसके बाद भी अगर कहीं गूगल ने आइडेंटिफाई कर लिया कि आप पीबीएन नेटवर्क का सहारा ले रहे हैं तो सारी मेहनत बेकार, ठीक है। सेम टाइप ऑफ बैकलिंक जो मैंने बताया कि सेम बैकलिंक्स जो आपको मिल रहे हैं वो बार बार उसी टाइप की वेबसाइट से मिल रहे हैं। Seventh point, using same Google for Google Analytics, मतलब जीमेल आईडी जिसको हम लोग बोलते हैं गूगल आईडी, ठीक है। गूगल एनालिटिक्स, एक ही गूगल एनालिटिक्स पे सारे कनेक्ट करे हुए हो आप। All domains linking to same main website, ठीक है। ऐसा कैसे हो सकता है, ये सारे जैसे डोमेन्स हैं ये सारे एक ही वेबसाइट को लिंक कर रहे हैं और बार बार ये एक ही वेबसाइट को लिंक कर रहे हैं। तो चलो ये एक तो फैक्टर हो गया जो उसको थोड़ी सी सिग्नल दे देगा गूगल को कि हाँ भाई कुछ गड़बड़ी जरूर है, बट ऐसे बहुत सारे फैक्टर्स हैं ना। तो आज के टाइम में अगर किसी तरीके से ये सारे जो जुगाड़ हैं, लूप होल्स हैं, इनको ध्यान में रख कर अगर आपने पीबीएन नेटवर्क क्रिएट कर भी लिया तो बहुत ज़्यादा समय तक उसको आप सस्टेन कर नहीं पाएंगे, ठीक है। क्योंकि ये किसके अंदर आता है, ये आता है ब्लैक हैट टेक्निक के अंदर। अब ब्लैक हैट टेक्निक क्या होती है? ब्लैक हैट टेक्निक का सीधा सा मतलब ये होता है कि ये वो टेक्निक है जो गूगल रिकमेंड नहीं करता है, बट इसमें कुछ लूप होल्स ऐसे हो सकते हैं जिससे आपको टेम्परेरी रैंकिंग मिल जाए, या अगर आप बच जाओ तो थोड़े ज़्यादा समय के लिए आपको रैंकिंग मिल जाए। तो बहुत सारी एजेंसीज ने भी ये किया over the period of time, उन्होंने अपने क्लाइंट्स के लिए फाइवर वगैरह से और ऐसी जगहों से जो है इस टाइप के बैकलिंक्स खरीदे, जो कि मैं कभी नहीं रिकमेंड करता हूँ। बैकलिंक्स हमेशा मैनुअली बनाने चाहिए, प्रॉपर बनाने चाहिए। और जो बैकलिंक्स बनाने के बेसिक्स हैं, relevancy, high authority website, content based backlinks, इन चीज़ों को आप ध्यान रखेंगे तो आप बैकलिंक्स बना लेंगे। एक और चीज़ मैं जो बिजनेस ओनर्स हैं उनको भी मैं थोड़ा सा यहाँ पर रिकमेंड करूंगा। देखिए, उनको भी इस बात को समझना चाहिए कि एजेंसी वाले लोगों को, एजेंसी ओनर्स को और जो आपको सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, बैकलिंक अगर आपको क्वालिटी बैकलिंक्स बनाने हैं तो उसमें टाइम ज़रूर लगेगा। कोई भी बिजनेस ओनर प्लीज़ आप पुश मत करें कि मेरे को तो 50 बैकलिंक्स रोज चाहिए, 30 बैकलिंक्स रोज चाहिए, 40 बैकलिंक्स रोज चाहिए। क्वालिटी के साथ अगर आप बैकलिंक्स के केस में कॉम्प्रोमाइज़ करेंगे तो मैं अपने इतने सालों का एक्सपीरियंस बता रहा हूं, हमने देखा है टॉक्सिक बैकलिंक्स के साथ कई बार वेबसाइट छः-छः महीने तक रैंक करी, ज़बरदस्त रैंक करी, उसके बाद उसमें डाउनफॉल देखने को मिला। तो उसके पीछे जो रीज़न था वही था, क्योंकि हम कंटेंट अगर लगातार वेबसाइट के ऊपर डाल रहे हैं, वेबसाइट के कंटेंट को लगातार इंप्रूव कर रहे हैं, उसके बाद वेबसाइट के डाउन होने का रीज़न क्या हो सकता है? इसका मतलब हमारी बैकलिंक की जो प्रोफाइल है वो ठीक नहीं है, हमारी जो बैकलिंक की प्रोफाइल है वो किसी तरीके से करप्ट हो गई है। तो आप लॉन्गर रन के लिए अगर किसी वेबसाइट को रन करना चाहते हैं, मेक श्योर करें कि आप क्वालिटी बैकलिंक्स ही बनाएं। I believe आपको ये पीबीएन का जो कॉन्सेप्ट है वो समझ में आ गया होगा। मैंने यहाँ पर जो फैक्टर्स वगैरह हैं वो भी आपको मेंशन कर दिया और किस टाइप से पीबीएन इवॉल्व हुआ वो भी मैंने मेंशन कर दिया। और अभी भी ये टॉपिक काफ़ी डिबेटेबल है, कुछ लोगों के लिए काम करता है, बट ये बात 200% गारंटी के साथ सही है कि लॉन्गर रन में काम नहीं करेगा। ठीक है, आज नहीं तो कल गूगल और अच्छे तरीकों से आइडेंटिफाई कर लेगा कि ये आपका पीबीएन नेटवर्क है। और खरीदे तो बिल्कुल ना, मतलब जो फाइवर पे और जो दूसरे जगहों पर आपको पीबीएन लिंक्स खरीदने को मिलते हैं ना, उनको तो बिल्कुल अवॉइड करें। ठीक है, I believe बहुत सारी चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी दोस्तों। टीयर लिंक बिल्डिंग स्ट्रैटेजी क्या है, क्यों इतनी ज्यादा पॉपुलर है और क्यों इसको ब्लैक हैट SEO टेक्निक में रखा गया है। गाइस, बहुत सारे लोग ये क्लेम करते हैं कि हम लोग टीयर लिंक बिल्डिंग को यूज कर रहे हैं और हम सक्सेसफुली अपनी वेबसाइट को रैंक कर पा रहे हैं। गाइस, टीयर लिंक बिल्डिंग ना एक बहुत ही एडवांस्ड लिंक बिल्डिंग की टेक्निक है, आपको इस तरीके से समझना, या जब तक आपको लिंक बिल्डिंग के बारे में बहुत सारी चीजें ना पता हो तब तक आपको इस टाइप की टेक्निक के ऊपर नहीं जाना चाहिए। और मैं तो बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप लोग टीयर लिंक बिल्डिंग करें, क्योंकि मेरे लिए जो भी ब्लैक हैट टेक्निक है मैं कभी भी उसको रिकमेंड नहीं करता हूं। पर जैसे मैंने बताया, जो लिंक बिल्डिंग है ना, ये काफ़ी सब्जेक्टिव टॉपिक है, मतलब हर पर्सन की अपनी अलग-अलग स्ट्रैटेजी होती है और कुछ लोगों को उस स्ट्रैटेजी से रिजल्ट मिलते हैं और कुछ लोगों को उस स्ट्रैटेजी से रिजल्ट नहीं मिलते। मैं कभी भी ग्रे या ब्लैक हैट स्ट्रैटेजी को प्रमोट नहीं करता हूं, उसकी बात नहीं करता हूं, ना ही मैं उन सब चीज़ों को पढ़ाता हूं। बट एक्चुअली आपको पता होना चाहिए कि जो ये टीयर लिंक बिल्डिंग है ये किस तरीके से काम करती है और जो लोग टीयर लिंक बिल्डिंग कर रहे हैं वो किस तरीके से कर रहे हैं। मैं फिर से एक बात ये कह दे रहा हूं, मैं रिकमेंड नहीं करता हूं, क्योंकि ये एक ब्लैक हैट या आप इसको बोल ले ग्रे हैट SEO टेक्निक जरूर है। चलिए शुरू करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये किस तरीके से काम करती है। देखो, ये जो टेक्निक है ये बेस्ड है इस चीज के ऊपर कि आप अपने बैकलिंक्स के लिए बैकलिंक्स क्रिएट कर रहे हैं। अब इस बात को समझते हैं हम लोग थोड़ा सा डिटेल में। देखो, मान के चलते हैं ये आपकी Website है, या हम लोग इसको मनी Website भी बोल सकते हैं, ठीक है। ये मनी Website है या आपकी Website है। आपने क्या किया, पहले अपनी Website के लिए कुछ बैकलिंक्स बनाए। फॉर एग्जाम्पल हम मान के चलें कि ये बैकलिंक्स आपने हाई क्वालिटी जो बैकलिंक्स है वो बनाए in the form of guest post या दूसरे जो टेक्निक्स हैं हाई क्वालिटी बैकलिंक्स बनाने की, उनको आपने यूज किया और आपने कुछ बैकलिंक्स बनाए। फॉर एग्जाम्पल यहां पर हम लोग गेस्ट पोस्ट ही मान के चलते हैं। तो यहां पर एक आपने जो गेस्ट पोस्ट है वो कराई और यहां से आपने जो बैकलिंक है वो ले लिया। अब ये बैकलिंक आपकी Website को पॉइंट कर रहा है। ध्यान रहे कि ये जो टीयर वन बैकलिंक होते हैं ये हाई क्वालिटी बैकलिंक्स होने चाहिए, या जो लोग बनाते हैं इस टाइप के बैकलिंक्स वो हाई क्वालिटी बैकलिंक्स ही बनाते हैं यहां पर। तो ये हो गया हमारे टीयर वन बैकलिंक्स। अब ध्यान से समझना, जैसे हमने एक Website से बैकलिंक लिया, फाइन, वो Website थी a dot com slash A, ये एक पोस्ट लिखी गई, गेस्ट पोस्ट लिखी गई और इसके बीच में हमने बैकलिंक ले लिया जो हमारी Website को पॉइंट कर रहा था। अब ये आप समझने की कोशिश करो, देखो हो सकता है कि ये वाला जो डोमेन है ये पावरफुल हो, मतलब डीए के पॉइंट ऑफ व्यू से, डोमेन अथॉरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से ये डोमेन पावरफुल हो, लेकिन क्योंकि ये पेज अभी क्रिएट किया गया है, नया पेज क्रिएट किया गया है, हम लोगों ने गेस्ट पोस्ट करी है, गेस्ट ब्लॉग लिखा हुआ है, तो इस पेज की अगर देखा जाए एज सच तो कोई स्ट्रांग पेज अथॉरिटी नहीं होगी। ये बात क्लियर है कि यहां पर इसकी कोई भी स्ट्रांग पेज अथॉरिटी नहीं होगी। तो जिस कॉन्सेप्ट पे ये tier link building strategy built है वो कॉन्सेप्ट मैं आपको बताने जा रहा हूं। कहा क्या जाता है कि हम क्या करेंगे, हम दूसरे जो है पोस्ट बनाएंगे, दूसरे जो बैकलिंक्स बनाएंगे जो बेसिकली इस पेज को पॉइंट करेंगे, ठीक है, इस लिंक को पॉइंट करेंगे ताकि इस पर्टिकुलर पेज की जो अथॉरिटी है वो बड़ी हो सके, वो बिल्ट हो सके। और जब इस पेज की अथॉरिटी बिल्ट होगी तो यहां से लिंक जूस है वो हमारी Website के ऊपर पास होगा और इस लिंक जूस के पास होने की वजह से हमारी जो Website है वो रैंक करेगी। यही एक कॉन्सेप्ट है, ठीक है। अब जैसे आप देख रहे हो यहाँ पर टीयर वन, टीयर टू, टीयर थ्री मैंने मेंशन किया हो, बट ऐसा नहीं कि केवल टीयर थ्री तक ही मेंशन किया जाता है, बहुत सारे लोग टीयर एट, टीयर नाइन, टीयर टेन तक भी जो है वो बनाते हैं। बट ये स्ट्रैटेजी भी कुछ कॉस्ट इन्वॉल्व करती है, ठीक है। ऐसे ही नहीं आप इतनी आसानी से नहीं ये बैकलिंक्स बना पाएंगे। हर टीयर के बैकलिंक्स बनाने के पीछे कुछ ना कुछ कॉस्ट जरूर इन्वॉल्व होती है, ठीक है। तो हम लोगों ने क्या बात करी कि भाई सबसे पहले हमने क्या किया, एक जैसे फॉर एग्जाम्पल गेस्ट पोस्ट यहां पर लिख दी, ठीक है, या लिखवा लिया गेस्ट ब्लॉग, और यहां से हम लोगों ने एक जो बैकलिंक है वो अपनी Website के ऊपर ले लिया। अब क्योंकि ये पोस्ट जो अभी बनी हुई है, नया पेज बना हुआ है, इसकी कोई अपनी पेज अथॉरिटी नहीं है, कोई बहुत ही जबरदस्त पेज अथॉरिटी नहीं है, तो इसको इंक्रीज करने के लिए हमने एक सेकंड लेवल ऑफ लिंक्स बनाए। हमने कुछ और यहां पर कंटेंट बनाया, ठीक है, दूसरी जगहों पर कुछ और कंटेंट बनाया और वहां से इस वाले पोस्ट को जो है वो लिंक दिया हमने, राइट, इस वाले पोस्ट को लिंक दिया इस एंटिसिपेशन में कि यहां से जो लिंक जूस है वो यहां फ्लो होगा और यहां से जो लिंक जूस है वो यहां फ्लो होगा। और इस चीज को ध्यान में रखते हुए कि कोई भी हमारी Website ना इसको पॉइंट नहीं कर रही है Website को, जैसे ये वाली Website डायरेक्टली Website को नहीं पॉइंट कर रही है, यहां पर जो टीयर टू में दूसरी Website है ये भी नहीं पॉइंट कर रही है, टीयर टू में जो तीसरी Website है वो भी नहीं पॉइंट कर रही है। तो यही पूरा होल पर्पज होता है, यही पूरी होल जो स्ट्रैटेजी इसके पीछे होती है, किस टाइप से हमको लिंक जूस को जो है वो पास कराना है। तो टीयर वन के जो हमारे बैकलिंक्स होते हैं वो बहुत ही हाई अथॉरिटी बैकलिंक्स होने चाहिए, क्वालिटी बैकलिंक्स होने चाहिए। उसके बाद जो टीयर टू के हम लोग बैकलिंक्स बनाते हैं वो थोड़े से मॉडरेट क्वालिटी के होते हैं, और जो टीयर थ्री के बैकलिंक्स बनाए जाते हैं, अब टीयर थ्री का बैकलिंक का क्या मतलब हुआ कि भाई इस वाला जो बैकलिंक है इसको भी लिंक जूस पास करने के लिए हमने एक और बैकलिंक कहीं बना दिया। और ये वाले जो बैकलिंक्स होते हैं जनरली बहुत सारे जो स्पैम टाइप के टूल्स आते हैं ना, या फिर बैकलिंक्स क्रिएट करने वाले बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, बहुत सारे टूल्स हैं, बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स हैं, जिनको यूज करके यानी कि ऑटोमेटेड बैकलिंक्स जो हैं वो यहाँ पर बनाए जाते हैं, ऑटोमेटेड बैकलिंक्स जो है वो फायर कर दिए जाते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे बैकलिंक्स बना दिए गए, इनका जो लिंक जूस है वो यहाँ जा रहा है और इसका जो लिंक जूस है वो वहां जा रहा है, और अल्टीमेटली इसकी अथॉरिटी बढ़ गई ना, पेज अथॉरिटी इसकी काफी बढ़ गई। तो अगर इसकी पेज अथॉरिटी बढ़ गई तो ये माना जाता है कि जब इसकी पेज अथॉरिटी बढ़ गई और यहां से आपकी Website को लिंक मिल रहा है तो आपकी Website को भी कुछ जो लिंक की वैल्यू है वो मिलेगी और देयर इज हाई प्रोबेबिलिटी कि आपकी जो Website है वो रैंक हो जाए। तो यही पूरा आइडिया है टेयर लिंक्स के पीछे। बट यहां पर आप देखो ना, यहां पर टूल्स यूज किए गए हैं, ऑटोमेटेड टूल्स यूज किए गए हैं। यहां पर जो है मॉडरेट क्वालिटी और लो क्वालिटी के बैकलिंक्स इस जगह पर बनाए गए हैं। और भी बहुत सारे लोग ना इस चीज से बचने के लिए कि गूगल इतनी जल्दी उनको पकड़ ना पाए, इस चीज से बचने के लिए वो और भी बहुत ज्यादा जो टीयर्स हैं वो बनाते जाते हैं, और भी बहुत ज्यादा जो लेवल्स हैं वो बनाते जाते हैं और लिंक जूस को पास करने शुरू कर देते हैं। अब इस चीज को ना बहुत सारे लोगों ने बिजनेस बना लिया, ठीक है। जैसे ये मेरी Website है, बात समझिएगा आप, ये मेरी Website है, लेट से ये उमर की Website है। तो ऐसे ही मैंने क्या किया, मैंने इस तरीके से लिंक जूस पास कर करके ना यहां पर मैंने हमारा जो डीए है और जो हमारा पीए है उसको हमने काफी इंक्रीज कर दिया। उसके बाद मैं फाइवर पे चला गया और मैंने कहा देखो भाई मेरी ये Website है और इसका डीए पीए इतना ज़्यादा है, अगर आपको मेरी ऐसी ही Website से बैकलिंक चाहिए तो ये रहा अमाउंट और इतने रुपीस अगर आप हमको दे देंगे तो फिर हम आपको ऐसी ही बहुत सारी Website से बैकलिंक्स दे देंगे। बट ये सारी Strategies आप मान के चलो ना गूगल के अगेंस्ट है, और मैं वो कोई चीज़ आपको रिकमेंड नहीं करूंगा जो गूगल के अगेंस्ट है। भाई मेहनत करके हम लोग अगर प्रॉपर गेस्ट पोस्ट लिख सकते हैं, गेस्ट ब्लॉगिंग कर सकते हैं, पीआर रिलेटेड बैकलिंक्स बना सकते हैं तो बहुत है, ठीक है। बट बहुत सारे लोग जिनको बहुत क्विकली रैंकिंग चाहिए होती है वो इस टाइप की जो टैक्टिक्स है उसको यूज करते हैं। बहुत सारे लोग यहाँ पर जैसे गेस्ट पोस्ट से बैकलिंक लिया अपनी वेबसाइट के ऊपर, उसके बाद बहुत सारे लोग यहाँ पर अपने पीबीएन से भी बैकलिंक्स ले लेते हैं। मैं ये टीयर वन की बात कर रहा हूँ कि टीयर वन पे वो किस टाइप के जो बैकलिंक्स हैं वो बनाते हैं। जैसे ये गेस्ट पोस्ट हो गया, साथ ही साथ पीबीएन हो गया, और दूसरे जो हाई क्वालिटी बैकलिंक्स है वो बना दिया टीयर वन के ऊपर, और उसके बाद दूसरे मॉडरेट क्वालिटी के बना दिया। और लो क्वालिटी में तो आप ये मान के चलो 90% लोग जो हैं वो स्पैम बैकलिंक्स को ही यूज करते हैं, और यहां पर भी लगभग 40% जो है वो स्पैम बैकलिंक्स ही यूज करते हैं। बट ये बैकलिंक्स डायरेक्टली आपकी जो वेबसाइट है उसको पॉइंट नहीं कर रहे होते हैं, बस इसी वजह से उनको लगता है कि वो थोड़ा सा बच गए। But now Google is capable of tracing back things, उसको समझ में आ जाता है कि जो सोर्स है वो क्या है और ये किस टाइप की जो वेबसाइट्स है वहां से आपको बैकलिंक्स मिल रहे हैं। तो अगर हमने कहीं से गेस्ट पोस्ट लिखवाई, उसके बाद उनकी गेस्ट पोस्ट को बूस्ट करते हैं, उसका पीए बढ़ाते हैं अपनी वेबसाइट की रैंकिंग को बढ़ाने के लिए। बस यही थ्योरी है टीयर लिंक बिल्डिंग की, कुछ यूनिक नहीं है इसके अंदर। किस चीज को बेस मान के आप समझ रहे हो ना कि टीयर्स बनाए जाते हैं और उसके बाद अपनी वेबसाइट को रैंक करने की कोशिश करी जाती है। मैं नहीं रिकमेंड करूंगा, ये ठीक चीज नहीं है, ठीक है। और बिल्कुल भी आपको परचेज वगैरह तो बैकलिंक्स कहीं से करने ही नहीं है। फाइवर वगैरह पे आप लोगों को बहुत सारे ऐसे लोग मिल जाएंगे जो आपको ये दिखा देंगे कि देखो भैया मेरे वेबसाइट की डीएपीए कितनी हाई है। तो डीएपीए मैनिपुलेट करी जा सकती है, देखो इस तरीके से मैनिपुलेट करी जा सकती है। भाई इस वेबसाइट के ऊपर बहुत सारे टीयर्स बनाकर हम अगर बैकलिंक्स दें तो इस वेबसाइट का जो पेज अथॉरिटी है वो बड़ी क्विकली जंप तो हो ही जाएगी, क्योंकि पेज अथॉरिटी कोई ऐसी चीज नहीं है जो गूगल देता है। पेज अथॉरिटी तो मॉज नाम का एक टूल दे रहा है, और मॉज नाम का टूल किस बेसिस पे पेज अथॉरिटी दे रहा है उसके अलग-अलग पैरामीटर्स हैं कि भाई अगर ये चीज अच्छी होगी, ये चीज ऐसी होगी तो आपकी जो पेज अथॉरिटी है वो इंक्रीज हो जाएगी। उसी में से एक बैकलिंक्स है, तो वो जब बैकलिंक्स बहुत सारे हो जाते हैं तो डेफिनेटली कुछ टाइम में जो है पेज अथॉरिटी इंक्रीज हो जाती है। अब पेज अथॉरिटी इंक्रीज हो गई तो मैं गया दूसरे लोगों के पास, देखो भाई मेरी वेबसाइट है, इसकी पेज अथॉरिटी इतनी है, इसके जो डोमेन अथॉरिटी वो इतनी है, अगर आपको बैकलिंक चाहिए तो इतने पैसे दे दो। तो ये सारा खेल जो है वो चल रहा है। और अगर आप रिसर्च करेंगे तो आप देखेंगे कि जो टियर लिंक बिल्डिंग है ये एक ब्लैक हैट SEO टेक्निक है। आप नॉर्मल कंटेंट बनाइए, आप पीआर लिंक्स बनाइए, आप गेस्ट पोस्टिंग करिए, गेस्ट ब्लॉगिंग करिए, वहां से जो है आप ईमेल आउटरीच करके दूसरे ब्लॉग्स के ऊपर जो है अपना कंटेंट लिख के लिखवा के वहां से बैकलिंक्स लेने की अगर आप कोशिश करेंगे तो वो ज़्यादा बेहतर होगा, बशर्ते इस टाइप की जो टेक्निक्स है उनको यूज़ करके अपनी वेबसाइट को रैंक करने के पीछे पढ़ने के। बट बहुत सारे लोग क्यों करते हैं, क्योंकि उनके बहुत सारे एफिलिएट ब्लॉग्स होते हैं, उनका अगर ब्लॉग बंद हो जाएगा तो वो दूसरा ब्लॉग खोल लेंगे। तो बहुत सारे लोग ऐसे एक्सपेरिमेंट्स करते रहते हैं। बट अगर आप ये सारी चीज़ें कर रहे हैं तो आप हमेशा गूगल के रडार पे हैं, कभी भी आपकी वेबसाइट जो है वो पेनलाइज हो सकती है। इसीलिए मैं आप लोगों को ये चीज़ें रिकमेंड नहीं करता, बट पता होना चाहिए हमें कि ये सारी चीज़ें किस तरीके से काम करती है, जिसको हम लोग ब्लैक हैट SEO बोलते हैं, वो है क्या आखिर। दोस्तों आशा करता हूँ ये क्विक वीडियो आपको समझ में आया होगा।
पीआर टाइप ऑफ बैकलिंक्स, यानी कि प्रेस रिलीज करके किस तरीके से हम लोग बैकलिंक्स क्रिएट करते हैं, इसकी हम लोग बात करेंगे। गाइज एक चीज मैं आपको स्टार्टिंग में ही क्लियर कर देना चाहता हूं, press release type of backlink creation strategy her type की वेबसाइट और हर टाइप के बिजनेस के लिए नहीं है। जब आपका बिजनेस थोड़ा फ्लरिश हो जाता है और कुछ पैसे आप खर्च कर सकते हैं, तब आपको पीआर Strategies की तरफ जाना चाहिए। बहुत सारे SEO से जब आप बात करेंगे और उनसे पूछेंगे कि किस टाइप की बैकलिंक Strategies को वो यूज़ करते हैं, तो आपको समझ में आएगा कि बहुत सारे SEOs आपको बताएंगे कि हम पीआर स्ट्रैटेजी को बहुत कम यूज़ करते हैं, मतलब बहुत कम यूज़ होने वाली बैकलिंक Strategies में से पीआर स्ट्रैटेजी है। इसके दो रीज़न है। एक तो ये कि ये एक टाइप से पेड स्ट्रैटेजी ही है, सबसे पहला रीज़न ये, और प्रेस रिलीज करने के लिए जिस टाइप के कंटेंट की हमें ज़रूरत पड़ती है वो कंटेंट जनरली लोगों के पास नहीं होता, इसलिए वो उस चीज़ को कर ही नहीं पाते। तो दो बड़े मुद्दे हैं जिसकी वजह से ये जो बैकलिंक क्रिएट करने की स्ट्रैटेजी है ये सभी टाइप की वेबसाइट्स और सभी टाइप के बिजनेसेस के लिए नहीं है। अब समझते हैं कि प्रेस रिलीज का मतलब क्या है। तो आप लोग इस चीज़ को देखते होंगे कि कभी आप जब न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो तो आपको जोमैटो की न्यूज़ दिख रही है, आपको अनअकैडमी की न्यूज़ दिख रही है और भी बहुत सारे बिजनेसेस की आपको न्यूज़ दिखती है, फाइन। तो उन बिजनेसेस के कोई इवेंट्स होते हैं तब वो न्यूज़ वहां पर दिखती है। तो ऐसा नहीं है कि आप जिस वेबसाइट के लिए काम कर रहे हो, जिस बिजनेस के लिए काम कर रहे हो, हमेशा उस बिजनेस की कोई ऐसी न्यूज़ हो या उस बिजनेस के कुछ ऐसे इवेंट्स हों जिनको कि प्रेस रिलीज के हेल्प से जो है वो पब्लिश कराया जा सके न्यूज़पेपर्स में या ई न्यूज़पेपर्स में। तो चैलेंज यहां पर भी आता है क्योंकि वो इवेंट्स होते ही नहीं है ऑर्गेनाइजेशन में, तो आप प्रेस रिलीज किस तरीके से करोगे। और अगर कुछ इवेंट्स होते भी हैं तो फिर वहां पर बजट जो है वो एक कांस्टेंट आ जाता है, क्योंकि जब आप प्रेस रिलीज करने जाओगे तो वो जो प्रेस के लिए आप जो कंटेंट बनाओगे प्रेस रिलीज करने के लिए, उसको बनाना, उसको प्रॉपर तरीके से ऑडिट करवाना, उसको एडिटोरियल टीम से पास कराना और उसके बाद उसको प्रेस रिलीज वेबसाइट के ऊपर सबमिट करना और उसके बाद कुछ एफर्ट्स लगाकर उसको दूसरे चैनल्स तक या दूसरे जो हमारे न्यूज़ पब्लिशिंग वेबसाइट्स हैं उन तक डिस्ट्रीब्यूट करना, उनको भी हो सकता है कुछ अमाउंट की ज़रूरत हो तो उनको भी अमाउंट देना। तो ये एक ऐसी प्रोसेस है जो बेसिकली कंपनीज तब करती हैं जब वो थोड़ा सा ग्रो हो जाती हैं, और जब वो प्रेस रिलीज करती हैं तो उनको बेसिकली दो तरीकों से फायदा होता है। एक तो ये कि उनकी ब्रांडिंग होती है, जैसे अगर मेरी कोई कंपनी है और उसकी प्रेस रिलीज हो रही है तो उसका नाम जो है वो न्यूज़पेपर में जा रहा है, लोगों के सामने जा रहा है, तो मेरी एक ब्रांडिंग हो रही है। सेकंड चीज़ कि मुझे उस प्रेस रिलीज से बैकलिंक भी मिलता है, फाइन, तो वो बैकलिंक भी हमारी वेबसाइट के लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो कुल मिला के बात यह है कि प्रेस रिलीज एक ऐसी बैकलिंक बनाने की स्ट्रैटेजी है जिसको आप हर टाइप के बिजनेसेस के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। वही चीज़ मैंने यहाँ पर लिखी हुई है, एक बार हम लोग इस चीज़ को भी देख लेते हैं।
It's a way of publishing news insights related to your organization, industry to press, and how it can be done. Three methods हैं। फ्री वेबसाइट्स के थ्रू भी आप प्रेस रिलीज कर सकते हैं, जैसे कि हम नॉर्मल बैकलिंक्स बनाते हैं। अगर आप गूगल के ऊपर जाएंगे और यहाँ पर अगर आप टाइप करेंगे, अगर मैं गूगल के ऊपर जाता हूँ और यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ free PR websites, right, free PR websites, तो आप देखोगे बहुत सारी आपको वेबसाइट्स जो हैं वो फ्री पीआर जहां पर आप सबमिट कर सकते हैं, प्रेस रिलीज दे सकते हैं, वो मिल जाएंगे। बट उन वेबसाइट्स की अगर आप देखेंगे तो अथॉरिटी आपको बहुत ज़्यादा नहीं दिखेगी, और जिस भी वेबसाइट की authority in terms of DA PA आपको थोड़ी सी भी अच्छी दिखेगी, आप देखोगे कि वो वेबसाइट आपसे कुछ ना कुछ अमाउंट जो है वो चार्ज करेगी। फाइन, तो ये हो गया हमारी फ्री वाली बात। अगर मैं वापस आऊं तो कुछ वेबसाइट्स ऐसी हैं जो पेड वेबसाइट्स हैं। अब वही पेड वेबसाइट्स आपकी प्रेस रिलीज को सबमिट करती हैं और वही दूसरी जगहों पर भी आपकी जो प्रेस रिलीज है उसको डिस्ट्रीब्यूट करती है, मतलब दूसरे न्यूज़ चैनल्स के ऊपर भी डिस्ट्रीब्यूट करती हैं। और तीसरा जो तरीका है वो है हमारी एजेंसीज का तरीका। बहुत सारी मार्केट में पीआर एजेंसीज हैं, आप उनके पास जाएंगे, उनके पास प्रॉपर पैकेजेस होते हैं। अभी मैं आपको दिखाता हूँ इस चीज़ को। प्रॉपर पैकेजेस होते हैं उनके पास कि भाई देखो ये आपकी जो प्रेस रिलीज है ना, ये पांच न्यूज़पेपर्स में जाएगी या पांच ई पेपर्स में, डिजिटल न्यूज़पेपर्स में ये आपकी जो प्रेस रिलीज है ये जाएगी। तो इस टाइप से उनके पास पैकेजेस होते हैं कि आप छः महीने का पैकेज लेना चाहते हैं तो इस महीने हम दो प्रेस रिलीज करेंगे, इस महीने एक प्रेस रिलीज करेंगे, इस महीने तीन प्रेस रिलीज करेंगे, डिपेंडिंग ऑन कि आपके जो इवेंट्स हैं वो किस तरीके से आपकी ऑर्गेनाइजेशन में हो रहे हैं। अब किसी ऑर्गेनाइजेशन में रोज के रोज तो इवेंट्स होते नहीं हैं, it's a costly link building technique. तो कहने का एक मतलब यह है कि प्राइमरी जो प्रेस रिलीज है वो लोगों को अपनी कंपनी के बारे में इंफॉर्मेशन, अपनी वेबसाइट, अपनी ब्रांड के बारे में इंफॉर्मेशन देने के लिए as well as branding perspective से यूज होती है। बट क्योंकि उस आर्टिकल के साथ हम लोग लिंक्स भी लगा सकते हैं, इसलिए हम हमें वहां से एक बैकलिंक्स भी मिल जाता है। उसके अलावा वो बहुत सारी आपको फ्री वाली वेबसाइट मिलती है, अगर उन पर बनाएंगे भी आप तो आपको कोई बहुत ज़्यादा खास फायदा होगा नहीं उससे, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर वापस आ जाता हूँ एंड अगर मैं आपको दिखाऊं यहाँ पर, जैसे मैं गूगल पे जाकर digital marketing agency press release ये मैं टाइप करता हूँ, फाइन। और मैं यहाँ पर अगर न्यूज़ पे आ जाऊँ और न्यूज़ पे आने के बाद मैं कुछ लिंक, जैसे यही वाला पहला ही जो लिंक है एक जर्नल है, उसको मैं ओपन करता हूँ तो आप देखोगे ये एक टाइप से पीआर है। और यहाँ पर देखो यूआरएल से आप समझ गए होगे digital journal dot com slash P R and this is the title of this P R, ठीक है। और किसके द्वारा पब्लिश किया गया वो आप देख रहे हो। और यहाँ ज़रूर आपको कहीं ना कहीं एक बैकलिंक दिखेगा, जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो बैकलिंक, और अगर आप लेफ्ट में देख रहे हो तो बैकलिंक किस वेबसाइट को पॉइंट करा है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हो। तो इस टाइप से पीआरस करे जाते हैं, आर्टिकल्स के तरीके से ही होते हैं, बिल्कुल इस टाइप से पीआरस करे जाते हैं और फिर इनसे आप बैकलिंक्स ले सकते हैं, ठीक है। इसी तरीके से अगर मैं यहाँ पर गूगल के ऊपर जाऊँ यहाँ पर और जाने के बाद मैं यहाँ पर पीआर या press release agencies in India, मैं सिंपल से यही चीज़ टाइप करता हूँ। तो यहाँ पर आप देखो बहुत सारी आपको यहाँ पर वेबसाइट्स दिख रही हैं, ठीक है। अगर मैं किसी एक पर्टिकुलर वेबसाइट को ओपन कर लेता हूँ, मैंने ये वाली वेबसाइट ओपन कर ली और ये भी वेबसाइट मैं ओपन कर लेता हूँ एक बार। बहुत सारी यहाँ पर वेबसाइट्स आपको दिख रही हैं। एक और ये वेबसाइट्स जो ऑर्गेनिक में आ रही है ये भी मैं ओपन कर लेता हूँ। और यहाँ पर अगर हम लोग चलें तो आप देखो इनके प्रॉपर पैकेजेस हैं। India PR distribution, India first comprehensive PR distribution service, और प्रॉपर इन्होंने उनको आपको जो आपकी प्रेस रिलीज है उसको आपको सबमिट करना पड़ेगा एंड then ये उसको ऑडिट करेंगे and you can buy their package also, और ये आपको गाइडलाइंस भी देंगे। प्रॉपर पैकेज है यहाँ पर देखो। तो यहाँ पर आप देख रहे हो वन प्रेस रिलीज आप कर सकते हैं, यहाँ पर टू कर सकते हैं, यहाँ पर थ्री कर सकते हैं और अमाउंट आपको दिया हुआ है। तो इनिशियली बहुत सारे बिजनेस ओनर्स के लिए फीजिबल नहीं होता है कि वो इस टाइप के जो पैकेजेस हैं उनको बाई कर सकें। कितनी बड़ी आपको प्रेस रिलीज रखनी है और सारी इंफॉर्मेशन उससे रिलेटेड आपको यहाँ पर मिल जाएगी। फाइन, किस तरीके की इंडस्ट्री के अकॉर्डिंग आप प्रेस रिलीज कर सकते हैं, लगभग लगभग सभी इंडस्ट्रीज कवर हो जाती है, उसमें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और भी अगर आपको कोई इंफॉर्मेशन इनसे चाहिए होगी तो you can go ahead and contact over here, right. तो this is basically your PR distribution. तो हम लोग पीआर को एज बैकलिंक स्ट्रेटजी यूज तो करते हैं, क्योंकि जब हमारा पीआर जाता है तो बैकलिंक्स लगा लेंगे बीच में, बट एक्चुअली पीआर ब्रांडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से ज्यादा यूज होता है। तो कहीं अगर आप PR backlink type of strategy सुने और आपको लगे चलो मैं अपनी भी वेबसाइट के लिए बनाता हूं, जरूरी नहीं है आपकी वेबसाइट के लिए भी वो चीज लागू हो। साथ ही साथ जब आप प्रेस रिलीज करते हैं तो उसमें भी आपको कुछ चीजों का ध्यान रखना है। जिस भी पीआर डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क को आप फॉलो करेंगे या जिसके थ्रू भी आप सर्विस लेंगे वो आपको कुछ गाइडलाइंस देंगे कि आपका टाइटल किस तरीके से होना चाहिए, आप अपनी ब्रांड को कंटेंट में कितनी बार मेंशन कर सकते हैं, कितने बैकलिंक्स आप दे सकते हैं। तो ये सारी जो गाइडलाइंस हैं ये वो आपको पीआर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी या एजेंसी जो है वो दे देगी। अगर आप इंडिविजुअल लेवल पर करना चाहते हैं, जैसे मैंने बताया, अगर आप गूगल के ऊपर जाएंगे यहाँ पर और जैसे मैंने आपको बताया था कि फ्री पीआर वेबसाइट्स अगर आप यहाँ पर टाइप करेंगे यू will see बहुत सारी आपको वेबसाइट्स यहाँ पर मिल जाएंगी। जैसे नॉर्मल जब हम लोग बैकलिंक्स बनाते हैं तो वेबसाइट्स ढूंढते हैं तो आप देखोगे बहुत सारी आपको मिल जाएंगी। जैसे यहाँ पर एक फ्री पीआर न्यूज़ यूके की है एक वेबसाइट, ठीक है, प्रेस रिलीज ऑनलाइन भी एक फ्री बोल रहे हैं। तो ऐसी भी बहुत सारी वेबसाइट्स आपको मिल जाएंगी जहाँ पर आप रजिस्ट्रेशन करके आप अपना जो फ्री पीआर रिलीज है उसको आप सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। गाइस, जब कभी भी हम लोग अपने बैकलिंक्स बनाते हैं ना तो हमारा ज़्यादातर फोकस इस चीज़ के ऊपर रहता है कि हम नए नए बैकलिंक्स जो है ना वो जल्दी जल्दी बनाते रहें। कभी भी हम लोग अपनी बैकलिंक्स प्रोफाइल की ठीक तरीके से स्टडी नहीं करते हैं और इस चीज़ को समझने की कोशिश नहीं करते हैं कि over the period of time हम नए बैकलिंक्स तो बनाते ही जा रहे हैं, बट उसके साथ साथ जो हमारे पुराने बैकलिंक्स बनते हैं ना वो भी हमारे लूज होते हैं, उन बैकलिंक्स को भी हम लॉस्ट करते जाते हैं। तो किन तरीकों से हम जो हमारे पुराने बैकलिंक्स हैं जो हमने खो दिए उनको हम वापस क्लेम कर सकते हैं, रिक्लेम कर सकते हैं। बस इसी को हम लोग बोलते हैं रिक्लेमेशन। अब इसके लिए आपको क्या समझना होगा, सबसे पहले आपको अपनी बैकलिंक्स प्रोफाइल ठीक तरीके से देखनी आनी चाहिए। आपको ये समझना पड़ेगा कि बेसिक्स को ध्यान में रख के आप किस टाइप से जो है अपने 404 पेजेस को आइडेंटिफाई करेंगे, उन 404 पेजेस के ऊपर कौन से जो लिंक्स है वो पॉइंट कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें मतलब बेसिक्स जो है कि बैकलिंक्स प्रोफाइल को किस तरीके से स्टडी किया जाता है वो आपको क्लियर होना चाहिए, तभी आप लिंक रिक्लेमेशन को सक्सेसफुली कर पाएंगे। तो चलिए यहाँ पर मैंने कुछ पॉइंट्स लिखे हैं और जो रीजंस हैं लिंक लूज होने के उनकी भी हमने बात करी यहाँ पर। तो आप देखो यहाँ पर लिखा हुआ है building new link is always tougher than retaining old links. जो पुराने लिंक्स हैं ना, जो आपने पहले ही बना रखे हैं, अगर आप उनको ही नहीं रिटेन कर पा रहे हैं तो नया लिंक्स आप बनाएंगे और जो पुराने लिंक्स है वो आपके जा रहे हैं, तो जो लिंक जूस वाला कॉन्सेप्ट है वो आपका हैम्पर हो रहा है, right. It is also important not to lose any link juice on our website currently है। जैसे ये हमारे वेबसाइट का एक पेज है, ठीक है, और यहाँ पर एक कोई एक्सटर्नल पेज है जहाँ से हमें बैकलिंक मिला हुआ था, ठीक है। अब अगर ये वाला जो हमारा पेज है ये 404 हो जाता है तो हमारे डोमेन के ऊपर जो लिंक जूस पास हो रहा था ना वो तो अब लूज हो जाएगा, क्योंकि ये वाला जो लिंक है अगर ये ब्रोकन लिंक हो गया तो ये वाला लिंक हमने लूज कर दिया। अगर लिंक लूज कर दिया तो उसके साथ साथ जो लिंक जूस हमारे डोमेन को पास हो रहा था, हमारे पेज को पास हो रहा था, वो भी हम लूज कर देते हैं। तो एक तरफ तो हम लोग नए बैकलिंक्स बनाते जा रहे हैं, मेहनत करते जा रहे हैं, और जो पुराने बैकलिंक्स हैं उनको हम संभाल नहीं पा रहे हैं। तो इन्हीं चीज़ों को हमें समझना पड़ेगा। तो यहाँ पर जो लिंक रिक्लेमेशन की बेसिक डेफिनेशन है वो आप समझ लो। It is a process of finding broken और removed links to your site and fixing and replacing them with updated URLs. अब अलग अलग रीजंस हो सकते हैं, जैसे the author removes your link from the linking page. जैसे ये आपका पेज था जिसका लिंक यहां पर किसी दूसरे एक्सटर्नल पेज के ऊपर प्रेजेंट था। अब यहां पर आपने लिंक लगाया, अब ऑथर ने ही इस लिंक को रिमूव कर दिया यहां से या इस पेज को डिलीट कर दिया, तो आपका जो लिंक है वो लूज हो गया। तो एक तो ये तरीका है। दूसरा क्या है कि जो आप ही का पेज है वो एग्जिस्ट नहीं करता है। तो अगर आपका ये वाला पेज था जिसका आपने लिंक कहीं पर दूसरे पेज के ऊपर बनाया था, अगर यही पेज 404 हो गया और यही एग्जिस्ट नहीं करता है तो भी जो है आप लिंक जो है वो लूज कर देंगे। तो ये सारे रीजंस हैं जो बेसिकली लिंक लॉस के कॉज बनते हैं। थर्ड जो है the link page gets 301 redirected. जो लिंकिंग पेज है, ठीक है, जिसको आपने लिंक किया हुआ है, इसका बैकलिंक आपने बनाया, तो अगर इसका 301 रिडायरेक्शन होता है तो भी जो इसकी लिंक जूस की जो वैल्यू है वो दूसरी जगह पास हो जाएगी। तो इस पेज को लिंक करने का फिर क्या फायदा था? आप बात समझिए। देखिए ये वाला पेज है हमारा, जैसे मैं अगर आपको समझाऊं, यहाँ पर ये हमारा एक पेज था और इस पेज का लिंक मैंने यहाँ पर दे रखा था, दिस वाज पेज 2। ये कोई दूसरा पेज है दूसरी वेबसाइट का, बड़ी मेहनत से हमने बैकलिंक बनाया और यहाँ पर हमारा एक लिंक था, ठीक है, और लिंक जूस इस पेज के ऊपर आता। अब इस पेज को अगर हम 301 में रिडायरेक्ट कर देंगे, ठीक है, तो यहाँ पर जो लिंक जूस आ रहा था वो तो यहाँ चला गया ना। आपको पता है 301 रिडायरेक्शन परमानेंट रिडायरेक्शन होता है। परमानेंट रिडायरेक्शन के केस में जो लिंक की वैल्यूज हैं वो भी ट्रांसफर हो जाती है, वो यहाँ पर चली जाएगी।
तो इस पेज के जो लिंक जूस जो मिल रहा था वो तो चला गया ना एक तरीके से, फाइन। इसी तरीके से fourth is linking page is no longer indexed in Google. ये सिचुएशन वैसे आती नहीं है, बट हाँ ये भी एक रीजन हो सकता है कि जो लिंकिंग पेज है अगर ये गूगल में इंडेक्स ही नहीं हुआ, गूगल को आपके लिंक के बारे में पता ही नहीं चला तो। तो ये रीजंस हैं जिनकी वजह से आपके जो लिंक्स हैं वो लूज हो सकते हैं। जैसे आप देख रहे हो मैंने एक रैंडम से यहाँ पर बैकलिंक प्रोफाइल जो है वो ओपन कर रखी है ऊबर सजेस्ट के अंदर। तो आप देख सकते हो यहाँ पर जो नए लिंक्स हम बनाते जा रहे हैं, मतलब 350 नए लिंक्स बने और 290 लिंक्स को हमने लूज कर दिया। अगर आप इसको देखेंगे तो कहीं पर भी ना रेशियो कम नहीं है। यहाँ हमने तीन सौ छियासी नए लिंक्स बनाए 24 जून को और 232 लूज कर दिए। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो लगभग चार सौ छाछठ नए लिंक्स बने और 342 जो है ना रेफरल डोमेन से जो लिंक्स हमें मिल रहे थे वो हमने लूज कर दिए। तो एक तरीके से जो हमारी वेबसाइट को या हमारे पेजेस को जो लिंक जूस मिल रहा है हम उससे कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं, पुराने लिंक्स को ही नहीं संभाल पा रहे हैं, राइट। तो हमें क्या करना चाहिए, किस टाइप के स्टेप्स हमें लेने चाहिए, वो भी मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखो सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें हमारे जो इंटरनल ब्रोकन लिंक्स हैं उनको सबसे पहले हमें सॉल्व करना है। अब इंटरनल ब्रोकन लिंक्स की मैं बात क्यों कर रहा हूं, क्योंकि देखो इंटरनल जो लिंक्स होते हैं आपके वो आपकी वेबसाइट के ऊपर होते हैं, उनके ऊपर आपका पूरा कंट्रोल है। तो सबसे पहले हमें ऐसी चीजों को फिक्स करना है जिसके ऊपर हमारा कंट्रोल है। तो फॉर एग्जाम्पल यहां पर ये आपका एक इंटरनल पेज था, मैं आईपी लिख रहा हूं, और ये आपके एक दूसरे कुछ पेजेस थे, आप ही की वेबसाइट के दूसरे ब्लॉग पेजेस हम मान लेते हैं। ये एक ब्लॉग पेज 1 था, ये एक ब्लॉग पेज 2 था, ये एक ब्लॉग पेज जो आप समझ रहे हैं ब्लॉग पेज 3 था। हमने एक दूसरे पेज को इससे लिंक्स जो है वो प्रोवाइड किए, ठीक है। अब मान लेते हैं ये वाला हमने डिलीट कर दिया, 404 कर दिया, ठीक है। अगर ये डिलीट हो गया तो फिर ये जो लिंक्स इसको पॉइंट कर रहे थे ये एक तरीके से ब्रोकन लिंक हो गए। तो अब आपको क्या करना है, कोई भी टूल जिसमें आप कंफर्टेबल हो, चाहे वो आपका SEMrush हो, चाहे Ahrefs हो, चाहे वो डीप क्रॉल आप यूज़ कर रहे हो, स्क्रीमिंग फ्रॉग यूज़ कर रहे हैं, कोई भी टूल आप यूज़ कर रहे हो, आपको सबसे पहले क्या फाइंड करना है कि आपकी जो वेबसाइट है उसके ऊपर आपको 404 पेजेस आपको फाइंड करने हैं और उसके बाद आपको ये फिल्टर आउट करना है कि इन पेजेस के ऊपर कौन से जो लिंक्स हैं वो पॉइंट कर रहे थे, ठीक है। तो उन फिर लिंक्स को आपको, जो ब्रोकन लिंक्स हैं उनको आपको फिक्स करना है, ठीक है। This is first thing. Second thing, इसी तरीके से आपको जो आपके एक्सटर्नल लिंक्स, मतलब आपको अपनी वेबसाइट के 404 पेजेस ही देखने हैं, बट उन पेजेस के ऊपर जो अब एक्सटर्नल लिंक्स पॉइंट कर रहे थे उनको आपको फिक्स करना है। थर्ड, आप ये भी देख सकते हैं, जैसे कई बार ऐसा होता है, जैसे लेट्स से कि अगर मेरी ब्रांड है Umar Tazkeer, तो बहुत सारी जगहों पर इंटरनेट के ऊपर Umar Tazkeer ब्रांड को मेंशन किया गया, बट मेंशन करने के साथ साथ ना वहां पर जो लिंक है वो नहीं डाला। जैसे किसी ने अपने एक आर्टिकल में Umar Tazkeer नेम लिख दिया, बट अगर मेरी वेबसाइट है तो वो हमारी वेबसाइट का जो लिंक है वो भी दे सकता था, बट उसने वो लिंक दिया नहीं। तो हम बहुत सारे जो हमारे ORM के टूल्स होते हैं, चाहे वो गूगल अलर्ट्स की हम बात करें और भी बहुत सारे पेड ORM के टूल्स आते हैं, जिनको आप यूज़ करके आप ये फिगर आउट कर सकते हैं कि आपकी ब्रांड को कहाँ कहाँ पर मेंशन किया जा रहा है, आपकी ब्रांड को कहाँ कहाँ पर मेंशन किया जा रहा है। फिर आप उनसे कनेक्ट कर सकते हैं कि देखो भाई आपने हमारी ब्रांड को यहाँ पर मेंशन किया था और यहाँ पर अपॉर्चुनिटी है कि आप हमको बैकलिंक्स दे सकते हैं। तो ये भी आपके लिए एक बैकलिंक्स की जो अपॉर्चुनिटी है वो बन जाती है। तो नए लिंक्स बनाते जाना है, बट साथ ही साथ इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि जो हमारे पुराने लिंक्स हैं जिनको हमने लूज़ किया, हम देखें कि हम उनको 100% लूज़ ना करें, अगर उन्हें वापस रिक्लेम करने का अपॉर्चुनिटी है तो हम उसको करें। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसीलिए मैंने इसके ऊपर अलग से वीडियो बनाया है। Reclamation is very important, right. तो गाइस क्योंकि नाम थोड़ा सा नया आपको लग रहा होगा, लिंक राउंडअप्स, वैसे बहुत सारी बैकलिंक्स क्रिएट करने की Strategies हैं जिनके नाम आपने सुने होंगे, बट बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जिन्होंने ये नाम नहीं सुना होगा। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि लिंक राउंडअप्स बैकलिंक्स एक्चुअली किस तरीके से दिखते हैं। तो यहाँ पर मैंने सर्च करके रखा हुआ है, मैं आपको दिखाता हूँ। देखो यहाँ पर हम लोग आते हैं एक पेज के ऊपर और अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पर एक स्पेसिफिक निश या एक स्पेसिफिक कैटेगरीज के बैकलिंक्स को एक साथ क्यूरेट करके जो है वो यहाँ पर दिखाया गया है। तो बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स होती हैं इंटरनेट के ऊपर जो बेसिकली अपने वीकली लिंक राउंडअप्स करती हैं या मंथली लिंक राउंडअप्स करती हैं। बहुत सारी ऐसी भी वेबसाइट्स हैं जो डेली लिंक राउंडअप्स करती हैं। तो अब इसका मतलब क्या है, देखो यहाँ पर ये एक वेबसाइट है जिसने वीकली लिंक राउंडअप का ये एक पेज जो है वो क्रिएट किया हुआ है। जैसे ऊपर अगर आप यूआरएल देखो ध्यान से तो आपको समझ में आएगा, वीकली लिंक राउंडअप्स नंबर 16 और latest web design and marketing से रिलेटेड जो लिंक्स हैं वो इन्होंने एक साथ क्यूरेट किए हुए हैं। तो ऐसी बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जो डिफरेंट डिफरेंट निशेस के ऊपर काम करती हैं, डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज के ऊपर काम करती हैं और उस कैटेगरी और उस निश से रिलेटेड जो और भी बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, बहुत सारा कंटेंट है, उनको वो अपने ये जो वीकली लिंक राउंडअप होता है उसमें क्यूरेट करते हैं, मतलब लेकर आते हैं एक साथ, ताकि कोई भी अगर इस पर्टिकुलर पेज के ऊपर आ रहा है, यहाँ पर आ रहा है, तो उसे एक जगह पर ही एक टाइप के जो लिंक्स हैं वो दिख जाएं। तो ये जो चीज़ है ये लिंक राउंडअप्स कहलाती है। तो हम लोग भी यहाँ पर जैसे आप देख रहे हो यहाँ पर 5 टैक्टिक्स टू अपीयर यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है और अगर मैं इस पर होवर करता हूँ तो आप देखो नीचे क्विक स्प्राउट का आपको लिंक दिख रहा होगा। उसी तरीके से मैं नीचे आता हूँ, एंटरप्रेन्योर का आपको लिंक दिख रहा है, उसी तरीके से और नीचे आता हूँ बिजनेस टू कम्युनिटी का लिंक आपको दिख रहा है। तो इस तरीके से आप भी अपना लिंक्स इस टाइप की जो वेबसाइट्स हैं उनके ऊपर क्रिएट कर सकते हैं। तो ये बात तो हमें समझ में आ गई। अब ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ है समझना कि आखिर इन लिंक्स में कोई दम है या नहीं है। देखो लिंक राउंडअप्स एक ऐसी लिंक बिल्डिंग की स्ट्रैटेजी है जो 2018-19 के आसपास बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुई थी। एक्चुअली एक और चीज़ है, अगर आप बैकलिंक्स की पॉपुलैरिटी की बात करेंगे ना, ओवरऑल बैकलिंक्स की पॉपुलैरिटी की, तो अगर आप थोड़ा सा भी स्टडी करेंगे तो आपको समझ में आएगा 2012, 13, 14 इन टाइम के अराउंड ना बैकलिंक्स बहुत ज़्यादा पॉपुलर थे। इंटरनेट के ऊपर बहुत ज़्यादा सर्च किया जाता था कि बैकलिंक्स किस तरीके से बनाए, मतलब बैकलिंक्स एक बहुत ही ज़्यादा सर्च होने वाला टर्म था इंटरनेट के ऊपर। But over the period of time जैसे लोगों को समझ में आया कि बहुत सारे एल्गोरिदम्स अपडेट्स आ चुकी हैं गूगल के अंदर, अब उतना आसान नहीं रहा कि आप कोई भी बैकलिंक बनाएंगे, क्वालिटी बैकलिंक नहीं बनाएंगे और आपकी वेबसाइट जो है वो रैंक हो जाएगी। तो लोगों ने थोड़ा सा जो है ना इस चीज़ की तरफ ध्यान देना कम किया और जो बाकी के फैक्टर्स थे, जैसे गूगल ने अपने एल्गोरिदम को अपडेट किया और बाकी की चीज़ों को भी प्रायोरिटी देना शुरू किया, बेहतर कॉन्टेंट, ठीक है, ईट का कॉन्सेप्ट हो गया और ऐसे बहुत सारी मोबाइल ऑप्टिमाइजेशन, स्पीड ऑप्टिमाइजेशन, ऐसे बहुत सारे फैक्टर्स जो प्रायोरिटी में और आगे निकल गए। तो इस केस में हुआ ये कि लोगों ने उन सब चीज़ों के ऊपर भी ध्यान देना शुरू कर दिया। और इसका मैं अगर आपको प्रूफ दिखाऊं तो यहाँ पर आउट ऑफ क्यूरियोसिटी ही मैंने सर्च किया हुआ था। अगर आप देखें तो मैंने सर्च किया हुआ था यहाँ पर हाउ टू क्रिएट बैकलिंक्स, और अगर आप देखेंगे यहाँ पर ध्यान से तो आप देखेंगे 2012 से 14-15 के आसपास जो सर्चेज हैं इंटरनेट के ऊपर वो काफ़ी हाई रही, over the period of time ये कम होता गया। अगर मैं यहाँ पर चेंज करके भी दिखाऊँ आपको, जैसे मैं सिंपली यहाँ बैकलिंक्स मेंशन करता हूँ तो भी आप देखोगे यहाँ पर देखो आप ये वाला जो एरिया आपको दिख रहा है यहाँ पर बहुत ज़्यादा पॉपुलर थे लिंक बिल्डिंग, ठीक है। तो ये अगर आप देखो 2010 से लेकर 2013 के बीच में ये जो है, है ना, और यहाँ पर पीक में था। और उसके बाद over the period of time यहाँ पर लोगों का जो इंटरेस्ट है वो थोड़ा सा कम हुआ। बट ऐसा नहीं है कि बैकलिंक्स की वैल्यू कम हुई है, जो अच्छे बैकलिंक्स नहीं थे उनकी वैल्यू कम हुई। अगर आप अच्छे बैकलिंक्स लेते हैं, अच्छे सोर्स से बैकलिंक्स लेते हैं, रिलेवेंट बैकलिंक्स है, तो वो एनी डे है ना वो यूजफुल है आपके लिए। तो गाइज हमें ये बात समझ में आ गई कि अच्छा लिंक राउंड अप ये चीज़ होती है। अब अगर हमें हमारी वेबसाइट के लिए लिंक राउंड अप करना है तो हमें क्या करना होगा? देखो इसके लिए पहले तो आपको वेबसाइट्स ढूंढनी पड़ेंगी, जैसे ये एक वेबसाइट है, और फिर इस वेबसाइट को अप्रोच करना पड़ेगा कि भाई हम आपके वीकली जो लिंक राउंड अप है उसके अंदर हम अपना लिंक जो है वो मेंशन करना चाहते हैं। तो ये थोड़ी सी एक प्रोसेस है जिसको आपको करना पड़ेगा। उसके लिए आप गूगल के जो सर्च ऑपरेटर्स हैं उनकी आप हेल्प ले सकते हैं। तो गाइज मैंने क्विकली ना यहाँ पर digital marketing link roundup जो है वो टाइप कर दिया। अब अगर आप देखोगे तो जैसे मैं इसको ओपन करता हूँ, इसको ओपन करता हूँ यहाँ पर, तो आप देखोगे इन पेजेस के ऊपर आपको बहुत सारे लिंक्स दिखेंगे। जैसे डिजिटल अटेंशन स्पैन है, यहाँ पर आप देख रहे हो बहुत सारे लिंक्स आपको दिख रहे हैं। तो अगर आपको ये वेबसाइट रिलेवेंट लगती है, इसकी निश रिलेवेंट लगती है और आपको लगता है कि आपका कंटेंट अगर इस वेबसाइट के ऊपर जाएगा तो वो बेनिफिशियल होगा, बट इन सब चीज़ों के लिए एक चीज़ तो आपको ध्यान रखनी पड़ेगी कि आपकी जो वेबसाइट है वो जेन्युइन हो, वो प्रॉपर हो, वो ऑथेंटिक हो, उसके ऊपर जो आपने कंटेंट मेंशन किया है वो ऑथेंटिक हो। तो उस चीज़ का तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा। और यहाँ पर इस वेबसाइट का भी डीए वगैरह आपको चेक करना पड़ेगा यहाँ से, क्योंकि आपको बैकलिंक मिलने वाला है। अगर मैं पॉपुलैरिटी की बात करूं तो 2019 के आसपास ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर थे, बट अभी उतने ज़्यादा पॉपुलर नहीं है। बट स्टिल आप बैकलिंक वेरिएशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, बैकलिंक प्रोफाइल की डाइवर्सिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको कंसिडर कर सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे मैंने ये वाला जो है एक पेज ओपन किया, आप देख रहे हो यहाँ पर भी लिंक राउंड अप्स हैं। यहाँ पर मैं आ जाता हूँ अगर, तो आप देखोगे यहाँ पर भी आपको लिंक राउंड अप्स देखने को मिलेंगे। थोड़ा सा आपको स्टडी करना पड़ेगा और मैं आपको एक टेम्पलेट भी दिखाऊँ, एक बहुत ही बेसिक सी टेम्पलेट है। सीरियल नंबर और आप वेबसाइट मेंशन करते हैं, वेबसाइट का क्या कॉन्टैक्ट है, वेबसाइट का क्या ईमेल कॉन्टैक्ट है, वेबसाइट का डीए क्या है और अपने रिमार्क्स। तो इस टाइप से आप एक शीट टाइप की बना सकते हैं। जिन भी वेबसाइट्स को आप ढूंढ रहे हैं लिंक राउंडअप के पॉइंट ऑफ व्यू से, उनकी आप एक शीट बना लें, उसके बाद उनको आपको आउटरीच करना पड़ेगा। तो आउटरीच के लिए अगर आप किसी टूल को यूज़ करना चाहते हैं, आउटरीच रीच के बहुत सारे जो मार्केट में टूल्स हैं वो भी अवेलेबल हैं, वो अगर आप प्रेफर करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। लिस्ट छोटी है तो आप मैनुअली भी उसको जो है ईमेल्स भेज सकते हैं, बट इस चीज़ का ध्यान रखें आप कि जो आप ईमेल्स क्राफ्ट कर रहे हैं वो सही हो, जेन्युइन हो, प्रॉपर हो, वो सारी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। कभी और हम लोग आउटरीच ईमेल्स क्या होते हैं, किस तरीके से उनको क्राफ्ट करना चाहिए ताकि आपको सक्सेस मिल सके, उन सब चीज़ों के ऊपर हम कभी नेक्स्ट वीडियो में है बहुत डिटेल में जो है बात करेंगे। अभी जो हमें समझना था वो लिंक राउंडअप्स क्या होते हैं। गाइस, बहुत सारे लोग हमेशा ये पूछते हैं कि किस तरीके से हम लोग जो बड़े मीडिया पब्लिकेशंस हैं, मीडिया हाउसेस हैं, उनसे हम लोग बैकलिंक्स ले सकते हैं, क्या ये पॉसिबल भी है? हाँ, ये बिल्कुल पॉसिबल है और आप ये कर सकते हैं यूजिंग हैरो स्ट्रैटेजी। तो समझेंगे हम लोग सबसे पहले यही चीज़ कि हैरो बैकलिंक्स बनाने का जो एक इकोसिस्टम है वो क्या है, कितनी चीज़ें इसके अंदर इन्वॉल्व होती हैं और फिर कैसे ये बैकलिंक्स बनते हैं। तो गाइस, जैसे अगर हमें हमारी वेबसाइट का जो बैकलिंक है वो बनाना है तो एक वेबसाइट ओनर तो होगा ही होगा, वो हम खुद को मान लेते हैं कि हम वेबसाइट ओनर हैं जिस वेबसाइट के लिए हम लोग बैकलिंक्स बनाना चाहते हैं। और हम क्या चाहते हैं कि बड़े पब्लिकेशन हाउसेस के ऊपर जो है वो हमारा कॉन्टेंट जाए और वहाँ से मुझे बैकलिंक मिले, ठीक है। तो पहला जो यहाँ पर इन्वॉल्वमेंट हो गया वो वेबसाइट ओनर का हो गया और इसका नाम मैं यहाँ पर सोर्स लिख देता हूँ, ठीक है, क्योंकि अभी ये सोर्स टर्म से बहुत जगह जो है आप देखोगे आपको दिखाई देगा, तो अभी मैं स्टार्टिंग में ही आपको बता दे रहा हूँ यहाँ पर सोर्स, ठीक है। तो वेबसाइट ओनर जो कि अपनी वेबसाइट के लिए बैकलिंक बनाना चाहता है वो एक सोर्स हो गया। उसके बाद बहुत सारे मीडिया हाउसेस हैं, मीडिया पब्लिकेशंस है, ठीक है। अब इन लोगों को कंटेंट चाहिए होता है तो इनके पास क्या होते हैं, जर्नलिस्ट होते हैं। बट जर्नलिस्ट के पास भी बहुत सारी डेडलाइंस होती है कि बहुत जल्दी ना इतने टाइम के अंदर इनको ये कंटेंट लिखना है, इतने टाइम के अंदर इनको ये आर्टिकल देना है। तो ऐसे केसेस में जर्नलिस्ट भी बाहर निकल के आते हैं और दूसरे लोगों को अप्रोच करते हैं, मतलब इस वेबसाइट ओनर को अप्रोच करेंगे, क्या आप हमारे लिए जो कंटेंट है वो लिख सकते हैं, अगर आप कंटेंट लिख देंगे तो हम आपको एक जो बैकलिंक है वो प्रोवाइड कर देंगे। अब बात समझना, यहाँ पर यहाँ पर तीन चीज़ें हैं, मीडिया हाउसेज हैं, जर्नलिस्ट हैं और यहाँ पर सोर्स है। जो जिस वेबसाइट ओनर को चाहिए बैकलिंक्स वो सोर्स वाला बंदा है, तो वो जर्नलिस्ट की हेल्प करेगा, इसीलिए इसका नाम हेल्प अ रिपोर्टर आउट है। वो इस रिपोर्टर, जर्नलिस्ट बोल लीजिए आप, रिपोर्टर बोल लीजिए, वो इस रिपोर्टर की हेल्प करेगा कंटेंट को क्रिएट करने में, ताकि वो अपनी डेडलाइंस को मीट कर पाए और इस मीडिया हाउस में या मीडिया पब्लिकेशन में आपका आर्टिकल या जो कंटेंट है वो यहाँ पर पब्लिश हो जाए और वहां से आपको बैकलिंक मिल जाए। तो ये पूरी प्रोसेस है। अब समस्या ये है कि ये तीनों मिलेंगे कहां पर, ऐसा क्या प्लेटफॉर्म है जहां पर तीनों मिलेंगे, है ना। तो गाइस हमारे पास एक ऑफिशियल वेबसाइट है, अगर आप देखो यहां पर तो हेल्पर रिपोर्टर डॉट कॉम या हैरो, अगर आप गूगल पे जाकर हैरो टाइप भी करेंगे, जैसे मैं सिंपली यहाँ गूगल पे आ जाता हूँ और मैं हैरो टाइप करता हूँ यहाँ पर, तो आप देखो यही वाली Website के ऊपर आप जाएंगे, ठीक है। तो आप इस Website के ऊपर आ जाएं और ये वो Website है जो बेसिकली यहाँ पर आप समझो कि एक तरीके का ब्रिज बनाती है जर्नलिस्ट और सोर्स के बीच में। तो जर्नलिस्ट अपनी रिक्वायरमेंट यहाँ पोस्ट करते हैं और एज अ सोर्स आपको वो रिक्वायरमेंट मिलती है। अगर आप उन रिक्वायरमेंट में को फुलफिल कर देते हैं, मतलब कंटेंट उनको दे देते हैं, तो फिर आपको वहां से एक बैकलिंक्स भी मिल जाएगा, ठीक है। अब ये Website पेड Website भी है एक तरीके से, बहुत सारे इनके पास ऑप्शंस हैं, प्लान्स हैं। अगर आप सब्सक्रिप्शन वाले सेक्शन के अंदर जाएंगे तो आप देखेंगे, बट आपका काम फ्री वाले से हो जाएगा एक बार के लिए। तो आपको क्या करना है, आपको इस Website के ऊपर आप, आप लोग खुद ही मुझे बताइए, कमेंट में करके मेरे को बता दीजिएगा आप कि आपको इस Website पे जर्नलिस्ट की तरीके से साइन अप करना है या सोर्स की तरीके से। तो हम लोग किसकी तरीके से करेंगे, सोर्स की तरीके से हम लोग साइन अप करेंगे यहाँ पर। तो क्योंकि हम Website ओनर, तो हम सोर्स की तरीके से यहाँ पर साइन अप कर लेंगे। नॉर्मली आप जब साइन अप के ऊपर जाएंगे यहाँ पर, तो जैसे नॉर्मली आप आ, बहुत सारे अकाउंट्स बनाते हैं उसी तरीके से first name, last name, email, phone number, company, country, password, ये सारी चीज़ें डाल के आप यहाँ पर साइन अप कर देंगे तो आपको एक छोटा सा डैशबोर्ड जो है वो मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप एज अ सोर्स यहाँ पर साइन अप कर देंगे। अब क्या होगा, देखो रिक्वायरमेंट्स पोस्ट करने वाला बंदा कौन है, जर्नलिस्ट है। तो जब आप अपना सब्सक्रिप्शन यहाँ पर डाल देते हैं और अपना ईमेल वगैरह डाल देते हैं तो आपके पास उन जर्नलिस्ट की तरफ से ईमेल्स आते हैं, ठीक है। उन जर्नलिस्ट की तरफ से आपको ईमेल्स आएंगे और डेली तीन ईमेल्स आएंगे। अब उस ईमेल में क्या होगा, मेरे पास एक स्क्रीनशॉट है वो मैं आपको दिखा देता हूं पहले। जैसे अगर आप यहां पर देखें तो इस टाइप का आपको एक ईमेल दिखेगा कि यहां पर देखिए बायोटेक एंड हेल्थ केयर में ये रिक्वायरमेंट्स हैं, बिजनेस एंड फाइनेंस में ये रिक्वायरमेंट्स हैं। तो इस टाइप के ईमेल्स आपको मिलेंगे जहां पर जो जर्नलिस्ट या रिपोर्टर्स हैं वो अपनी रिक्वायरमेंट्स थ्रू मेल आपको भेजते हैं। और जब आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, जैसे ये आपको दिख रहा है ना, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो प्रॉपर उसमें चीजें होंगी कि भाई भेजने वाला पर्सन कौन है, उनकी एक्सपेक्टेशन क्या है, वो किस टाइप का कंटेंट चाहते हैं, कितने वर्ड्स का कंटेंट चाहते हैं, कितनी उसकी डेडलाइन है, क्या डेडलाइन है बेसिकली, कब तक तुमको वो कंटेंट देना है। तो आप उनको वापस मेल करेंगे। बट इस बात का ध्यान रखें वो आपके रिलेवेंट होना चाहिए। ऐसा ना हो कि आप फिनांस कैटेगरी के हैं भी नहीं, आपकी Website भी फिनांस कैटेगरी की नहीं है, आपकी जो अथॉरिटी है वो भी फिनांस कैटेगरी में कुछ भी नहीं आपको आता जाता कुछ नहीं, बट आपको बैकलिंक्स के लालच में आपने कहा मैं इसके ऊपर लिख दूंगा। ऐसा मत करें, आप अपना एक्सपर्टाइज के अकॉर्डिंग जो है वो रिप्लाई करें, ठीक है। तो जब आप उनको रिप्लाई करते हो that is basically a pitch. और जब आप उनको पिच करते हो तो ऐसा नहीं है नॉर्मली कि आप बोल दोगे हाँ भाई मैं करना चाहता हूँ। आपको क्या करना पड़ेगा, आपको मेल में एक चार पांच लाइन का अपना इंट्रोडक्शन देना पड़ेगा कि myself Umar, I am owner of this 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 website which is having this much of traffic and this much of DA on PA, whatever metric you want to share. कुछ बेसिक उनको बताना पड़ेगा कि हाँ भाई ये कोई एक ऑथेंटिक पर्सन है और उसकी क्रेडिबिलिटी है अगर वो इस कॉन्टेंट के ऊपर लिख रहा है। देन आपको जो भी उनकी रिक्वायरमेंट थी उसके हिसाब से आपको प्रॉपर कंटेंट जो है वो मेंटेन करके उनको सेंड करना है। जितना ऑर्गेनाइज, जितना बेहतर कंटेंट आप लिखेंगे उतना अच्छा है। उसके बाद नीचे आके आप छोटी सी एक लाइन लिख सकते हैं कि अगर आप हमारे इस कंटेंट का कोई भी पार्ट जो है, कंटेंट कैसा होगा, प्रॉपर होगा, टाइटल है उसका, प्रॉपर जो कंटेंट है स्ट्रक्चर के साथ की हेडिंग्स क्या होंगी उसमें, वो सारा आप उनको सेंड कर देंगे। उसके बाद सबसे लास्ट में आप क्या मेंशन करेंगे कि अगर आप हमारे कंटेंट का कहीं पर भी यूज़ करते हैं, देखो कई बार ऐसा होता है कि ज़रूरी नहीं कि पूरे का पूरा कंटेंट ही यूज़ कर लिया जाए, कई बार थोड़ा कंटेंट यूज़ किया जाता है, तो आप उनको बोलेंगे कहीं पर भी अगर आप हमारे कंटेंट को यूज़ करते हैं तो ये रहा लिंक, आप ये हमें प्लीज़ क्रेडिट जो है वो दे दीजिएगा। तो this is actually called as a pitch. तो ज़रूरी नहीं है कि वो पिच का आपको रिप्लाई आए, ठीक है, अगर वो यूज़ कर लेंगे, वो एक्सेप्ट कर लेंगे उसको, तो आपका जो हैरो का, जो मैंने अभी आपको ऑफिशियल Website दिखाई है, उस हैरो के डैशबोर्ड के अंदर आपको दिख जाएगा कि वो एक्सेप्टेड है। अगर नहीं एक्सेप्टेड है, उनको नहीं समझ में आया आपका कंटेंट, आपकी इंफॉर्मेशन, तो कोई बात नहीं। बट मीडिया हाउसेस से बैकलिंक्स लेने का ज़बरदस्त तरीका, जेन्युइन और ज़बरदस्त तरीका। लेकिन होता क्या है, हम लोग मेहनत नहीं करते, ये एफर्ट्स नहीं करना चाहते। हम तो ये चाहते हैं कोई हमको लिंक दे दे, Website बता दे और हम जाकर बस लिंक को उस Website पे पेस्ट कर दें। हम ये चाहते हैं, इतना आसान काम हम चाहते हैं। ऐसे नहीं बनेंगे बैकलिंक्स 2021-22 में तो बिल्कुल नहीं बनेंगे और आने वाले टाइम में तो नहीं ही बनेंगे। कंटेंट बेस्ड बैकलिंक्स का टाइम है, कंटेंट के साथ ही जो बैकलिंक्स होते हैं, जेन्युइन जो बैकलिंक्स हैं वही हैं। तो ये सारे जेन्युइन सोर्सेस हैं। थोड़ा सा मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट जरूर करूंगा Website को ब्राउज करें। अब देखो मीडिया हाउसेज यूजिंग हैरो, अगर आप देखो तो बड़े-बड़े मीडिया हाउसेज हैं, शिकागो ट्रिब्यून, टाइम, ठीक है, मैशेबल, एनवाईटी, ठीक है, द न्यूयॉर्क टाइम्स, तो बड़े-बड़े यहाँ पर जो है मीडिया आउटलेट्स हैं। अभी आपको ये जो मैंने आपको यहाँ पर इकोसिस्टम बताया था वो आपको अब समझ में आ गया होगा कि हमें जो लिंक मिलना है वो यहाँ से लिंक मिलना है, ठीक है। और कब मिलेगा? जब हम जो हमारा कंटेंट है वो एक रिपोर्टर को हेल्प करने के लिए हम दे रहे हैं और अगर वो उस सेक्शन को यूज करते हैं तो वो हमें लिंक करेंगे। इसीलिए इसका नाम हेल्पर रिपोर्टर आउट है, हारो बोलते हैं, और ये इसकी Website है एक तरीके से, यहाँ से आप लोग इसको कर सकते हैं। तो प्लीज इसको ट्राई करिए, आप लोग साइन अप करें, वो कोई बहुत मुश्किल नहीं, बहुत ही सिंपल सा इंटरफेस है। जब साइन अप करके आप लॉग इन करेंगे तो बहुत ही इंटर, सिंपल सा इंटरफेस है। और हमें रजिस्टर कहाँ पर करना है? सोर्स में, जर्नलिस्ट में नहीं, सोर्स में हमें रजिस्टर करना है, राइट। आई बिलीव अभी आपको ये चीज़ क्लियर हो गई हो। डेटा भी देख लें आप, बहुत सारे सोर्सेज हैं यहाँ पर, बहुत सारे जर्नलिस्ट और ब्लॉगर्स हैं यहाँ पर। तो ये जर्नलिस्ट और ब्लॉगर्स अपनी रिक्वायरमेंट्स पोस्ट करते रहते हैं। आखिर ये resource page link building tactic क्या है और किस तरीके से हम लोग इसको यूज करते हैं और इसको यूज करके किस तरीके से हम लोग बैकलिंक्स जो है उनको गेन करते हैं। गाइस, जब कभी हम लोग कोई नई लिंक बिल्डिंग स्ट्रैटेजी की बात करते हैं या लिंक बिल्डिंग स्ट्रैटेजी की जब कभी भी कोई चर्चा होती है ना, दो तीन क्वेश्चन सबसे कॉमन होते हैं, वो मैं आपसे पहले डिस्कस कर लेता हूँ। सबसे पहला क्वेश्चन ये होता है कि ये जो बैकलिंक बनाने की स्ट्रैटेजी है ना, ये सही है या नहीं है। कहीं ऐसा तो नहीं कि हम कोई ब्लैक हैट टैक्टिक को या कोई ब्लैक हैट अप्रोच जो है उसको हम यूज कर रहे हैं।
तो इस पर्टिकुलर केस में आप इस बात से श्योर हो जाएं कि रिसोर्स पेज लिंक बिल्डिंग एक पावरफुल बैकलिंक स्ट्रैटेजी है और कहीं से भी इसके अंदर ब्लैक हैट जैसा कुछ भी नहीं है। तो एक चीज तो ये क्लियर हो गई। दूसरा जो क्वेश्चन आता है लिंक बिल्डिंग स्ट्रैटेजी से रिलेटेड, टैक्टिक्स से रिलेटेड, वो ये होता है कि जो भी लिंक बिल्डिंग की अप्रोच हम यूज करें वो स्केलेबल हो। मतलब ऐसा ना हो कि हम उस स्ट्रैटेजी के थ्रू एक ही दो बैकलिंक्स बना पाएं, उससे ज्यादा हम बैकलिंक्स ना बना सकें या ना बना पाएं, राइट। तो रिसोर्स पेज लिंक बिल्डिंग की जो स्ट्रैटेजी है ये स्केलेबल भी है। यहां पर जो आप इमेज देख रहे हो ये बेसिकली एक मॉज जो हमारा टूल है, मॉज रिसर्च की ये कुछ इंसाइट्स हैं जो आप देख रहे हो। 2017-18 के आसपास मॉज ने एक रिसर्च करी थी और बहुत सारे लोगों से पूछा था कि वो किस टाइप के जो बैकलिंक्स हैं वो आज के टाइम में क्रिएट कर रहे हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखो तो बहुत सारे लोगों ने बताया था कि वो रिसोर्स पेजेस को और लिंक लिस्ट पेजेस जिनको भी बोला जाता है, रिसोर्स पेजेस का ही एक तरीके से दूसरा नाम लिंक लिस्ट पेजेस है, तो उनको यूज करके बहुत सारे जो लोग हैं वो बैकलिंक्स जो है वो क्रिएट कर रहे हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो हमें समझनी है कि आखिर सर ये रिसोर्स पेज का मतलब क्या है और रिसोर्स पेज की हेल्प से किस तरीके से बैकलिंक्स बनाए जाते हैं और आप प्रैक्टिकली किस तरीके से बनाएंगे, तो इन सब चीजों को आप डिस्कस करते हैं, राइट। तो गाइस देखो, यहां पर हम मान के चल रहे हैं कि एक थर्ड पार्टी Website है, मतलब कोई दूसरी Website है। यहां पर हम आसान शब्दों में ये समझें कि एक थर्ड पार्टी या कोई दूसरी Website है, या और आसान तरीके से समझना चाहें तो कोई दूसरा ब्लॉग है, ठीक है, ये एक ब्लॉग है। अब ये लेट से कंटेंट लिखता है Digital Marketing के अराउंड, इसने अपनी Website के ऊपर एक रिसोर्स पेज बना रखा है, ठीक है। अब रिसोर्स पेज है तो मैं मान के चलता हूं जैसे ये Website है a.com, तो यहां पर इसके पास एक पेज है resources.html करके या रिसोर्सेज करके एक पेज है। अब इस पेज के ऊपर इसने, क्योंकि ये जो ब्लॉग है ना, ये ब्लॉग है रिलेटेड या ये Website जो है रिलेटेड है Digital Marketing से रिलेटेड, तो बहुत सारे लोग इस Website के ऊपर आते होंगे जिनको Digital Marketing का जो कंटेंट है वो कंज्यूम करना है। तो यहां पर इन्होंने और एडिशनल रिसोर्सेज जो हैं वो प्रोवाइड कर रखी ताकि लोग इस रिसोर्स पेज के ऊपर जाएं और दूसरे ब्लॉग्स या दूसरे वेबसाइट्स या दूसरी जो रिसोर्सेज हैं उनको भी एक्सेस कर सकें। कहने का मतलब कि यहाँ पर जैसे इस पेज के ऊपर कोई आता है, यहाँ पर SEO का सेक्शन है, यहाँ पर पीपीसी का सेक्शन है, यहाँ पर लेट से Google Ads का सेक्शन है, यहाँ पर कंटेंट मार्केटिंग का सेक्शन है और बहुत सारे लिंक्स SEO के सेक्शन में। अभी प्रैक्टिकली आप इस चीज़ को देख भी लोगे समझ में आ जाएगा। यहाँ पर बहुत सारे लिंक्स जो हैं वो पीपीसी रिसोर्सेज को पॉइंट करते हैं। ये कोई दूसरी Website है, आपकी Website नहीं है। अब यहाँ पर आपकी Website है जिसके लिए आप क्या कर रहे हो, जिसके लिए आप बैकलिंक्स बनाना चाह रहे हो, और आप भी SEO के बारे में लिखते हैं, आप भी पीपीसी के बारे में लिखते हैं, और आपने बहुत ही अच्छा कंटेंट ना SEO के अराउंड लिखा हुआ है, SEO के बारे में लिखा हुआ है, SEO के ऊपर लिखा हुआ है, आपने बहुत ही सॉलिड कंटेंट प्रॉपर रिसर्च करके आपने जो कंटेंट है वो पीपीसी के बारे में लिखा हुआ है। तो आपका जो कंटेंट है वो एक एज अ रिसोर्स है बहुत सारे लोगों के लिए, ठीक है। तो आप ऐसी बहुत सारी जो रिसोर्स वेबसाइट्स हैं उनको आप सर्च करोगे, जो यहां पर आप देख रहे हो, और आप आइडेंटिफाई करोगे कि आपकी निश की ऐसी कौन सी वेबसाइट्स हैं जिनके अपने रिसोर्स पेजेस हैं और वहां पर आप अपना लिंक जो है वो डाल सकते हैं। अब ये थोड़ी सी मेहनत का काम है। क्यों? वो इसलिए क्योंकि जब कभी भी हम लोग इस टाइप से अप्रोच करने की बात करते हैं, यानी कि आउटरीच करने की बात करते हैं, एफर्ट्स लगते हैं और अगर हमने सही तरीके से जो हमारे आउटरीच कैंपेन्स है, आउटरीच ईमेल्स हैं, आउटरीच अप्रोच है, उसको नहीं डिवाइस किया तो सक्सेस परसेंटेज बहुत कम होता है। बट इस टाइप के बैकलिंक्स भी बहुत पावरफुल होते हैं। जैसे हम गेस्ट ब्लॉगिंग की बात करते हैं तो गेस्ट ब्लॉगिंग में भी आपके जो आउटरीच के ईमेल्स हैं ना वो काफ़ी पावरफुल होने चाहिए। ब्रोकन बैकलिंक स्ट्रैटेजी की जब हम बात करते हैं तो आपकी जो आउटरीच ईमेल्स हैं वो काफ़ी पावरफुल होने चाहिए, वरना आपका जो सक्सेस रेट है ना वो एक परसेंट से भी नीचे आ सकता है। तो इस चीज़ का हमें थोड़ा सा ध्यान रखना है। मतलब पूरा गेम क्या है कि आपको ऐसी वेबसाइट्स आपकी ही निश की, आपकी ही कैटेगरीज की ढूंढनी है जिनमें रिसोर्स पेज एग्जिस्ट करता हो, और अगर आपको वहां पर रिसोर्स पेज मिल गया तो फिर आप उस वेबसाइट को ऑडिट करेंगे। ऑडिट वही SEO के बेसिक्स आप चेक करेंगे, वेबसाइट मोबाइल फ्रेंडली है या नहीं है, वेबसाइट का स्ट्रक्चर ठीक है या नहीं है, जिस कंटेंट को वो यहाँ पर as a resource page mention कर रहा है वो उसी की वेबसाइट का कंटेंट नहीं होना चाहिए। देखो इस बात को समझो, जैसे यहाँ पर कोई वेबसाइट है A B C dot com और इसने अपने ही रिसोर्स पेज के ऊपर अपनी ही दूसरी रिसोर्सेज का लिंक डाल दिया, तो वो तो आपके काम का है नहीं। तो आपको ये समझना पड़ेगा कि उस वेबसाइट के ऊपर जो है आउटबाउंड लिंक्स होने चाहिए, दूसरे वेबसाइट्स के जो लिंक्स हैं वो होने चाहिए एक तरीके से। ये थोड़ी सी आपको रिसर्च करनी पड़ेगी, जो SEO के बेसिक्स हैं, जैसे डीए है, पीए है, इन सब चीज़ों की थोड़ी सी आपको समझ होनी चाहिए ताकि आपको ये लगे कि हाँ भाई ये वेबसाइट ठीक है, अगर हमें यहाँ से एक बैकलिंक मिल जाता है तो हमारे लिए बेनिफिशियल जो है वो बैकलिंक होगा। अब दो जो चीज़ें हैं वो हमारे सामने आ जाती हैं कि इसको हम लोग किस तरीके से करेंगे, ठीक है। सबसे पहला जो फेज है वो क्या है, प्रोस्पेक्टिंग का। मतलब दो फेजेस में ये होगा। प्रोस्पेक्टिंग मतलब वेबसाइट्स ढूंढनी है, और दूसरा जो होता है वो क्या है, आउटरीच करना है, ठीक है। तो वेबसाइट किस तरीके से ढूंढेंगे, यहां पर आप देखो हम लोग जो यूज करने वाले हैं वो गूगल के सर्च ऑपरेटर्स को यूज करने वाले हैं, ठीक है। बहुत ही सिंपल तरीका है और अभी आप देखेंगे कितने आपको रिसोर्स पेजेस यहां पर दिख जाएंगे। तो मैं इस चीज को यूज करने वाला हूं एक चीज के लिए, ठीक है। तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूं, ये जो हमारा सिंटेक्स है यहाँ पर, और इसको मैं यहाँ पर पेस्ट करता हूँ, ठीक है। अगर आप देखोगे तो मैं चाहता हूं कि मेरे टाइटल में रिसोर्सेस हो और यूआरएल में रिसोर्सेज डॉट एच हो। तो रिसोर्सेज डॉट एच का मतलब कि हम रिसोर्सेज वाले पेज को फाइंड करना चाह रहे हैं। तो ये हमने एडवांस सर्च ऑपरेटर्स को यूज किया। और अगर हमारी कैटेगरी Digital Marketing है तो मैं Digital Marketing लिख देता हूँ, हेल्थ होती तो मैं हेल्थ लिख देता, SEO होती तो SEO, what ever it is, ठीक है। तो मैं मोटा माटी जो हमारी निश है उसको मैंने मेंशन कर दिया। नाउ हम एंटर जो है वो मेंशन करते हैं। अब एंटर मेंशन करने के बाद यहाँ पर अगर आप देखो तो हमें बहुत सारे जो पेजेस हैं वो दिख रहे हैं। जैसे एक पेज ये है, मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। एक पेज ये है, मैं इसको भी ओपन कर लेता हूँ, इसको भी ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर भी एक पेज है, इसको भी मैं ओपन कर लेता हूँ। तो कुछ पेजेस मैंने आपके सामने ओपन कर लिए। अब अगर हम यहाँ पर जाएं तो अब देखो ये रिसोर्सेज हैं, है ना, मार्केटिंग प्रॉफ्स का मेंशन है यहाँ पर, ई मार्केटर का मेंशन है।
और ये इस वेबसाइट के लिंक नहीं है। अगर आप देखो ध्यान से तो देखो नीचे आपको लेफ्ट में दिख रहा होगा ई मार्केटर डॉट कॉम, यहाँ पर ट्रेंडस्पॉटर डॉट कॉम आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर हबस्पॉट ब्लॉग डॉट कॉम दिख रहा होगा, यहाँ पर पेपर्स गियर डॉट कॉम दिख रहा होगा आपको। तो आपको डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पर जो है लिंक्स दिख रहे हैं। तो इस तरीके से आप भी अपनी वेबसाइट का जो लिंक है यहाँ पर मेंशन करा सकते हैं अगर आपके रिसोर्सेज में दम है तो, ठीक है। तो आपको इनसे आउटरीच करना पड़ेगा प्रॉपरली, इनको मेल भेजना पड़ेगा, इनका जो पर्सन होगा उससे कनेक्ट करना पड़ेगा और उसके बाद अपनी बात आप कह सकते हैं कि you have resources pages. जैसे यहाँ पर देखें आप एसेंशियल्स ऑनलाइन मार्केटिंग के रिसोर्स हैं इनके पास, ऐसे बहुत सारे। अगर जो हमने सर्च रिजल्ट्स मैं दिखाने की कोशिश करूँ तो पंद्रह हजार सर्च रिजल्ट्स हैं यहाँ पर। अगर आप इन यूआरएल्स को स्क्रैप करना चाहते हैं तो इन यूआरएल्स को स्क्रैप करके आप किसी टूल के अंदर, एचरेफ वगैरह के अंदर भी इन वेबसाइट्स को एक साथ स्टडी कर सकते हैं। ये भी आप काम करना चाहें तो कर सकते हैं, बट बेसिक्स क्या है वो समझनी जरूरी है कि जैसे मैं यहां पर आता हूं वेबएफएक्स पे, तो यहां पर भी देखो ये रिसोर्सेज हैं, बट अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये रिसोर्सेज इन्हीं की वेबसाइट की, तो एक बार के लिए हम इग्नोर करेंगे, है ना, क्योंकि भाई अगर ये अपनी खुद ही की वेबसाइट को यहाँ पर एज अ रिसोर्सेज मेंशन कर रहे हैं तो ये हमारी वेबसाइट को तो मेंशन नहीं करेंगे। इसी तरीके से यहाँ पर भी हमें कुछ रिसोर्सेज दिख रही, देख रहे हैं आप SEO रिसोर्सेज यहाँ पर दी हुई है, SEO रिसोर्सेज, यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी एंड यूएक्स से रिलेटेड बहुत सारी रिसोर्सेज दी हुई हैं, वेबसाइट डिजाइनिंग से रिलेटेड बहुत सारे रिसोर्सेज दी हुई हैं, और ये सारे डिफरेंट डिफरेंट पेजेस हैं। अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ आपके पास अपॉर्चुनिटी बन जाती है। तो ऐसी अपॉर्चुनिटीज को ढूंढ के वहां से प्रॉपर बैकलिंक्स लेना ही बैकलिंक्स कैंपेन्स होते हैं, जिसको आप बोलते हो कि हमें बैकलिंक्स के कैंपेन्स क्रिएट करने, यही सारे बैकलिंक्स के कैंपेन है। एक और वेबसाइट हम लोगों ने ओपन करी थी, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर। जैसे ये वेबसाइट थी, अब यहाँ पर भी देखिए आप रिसोर्सेज हैं, यानी आप देख लेंगे इसको, जैसे यहाँ पर हैं, ये देखिए बहुत सारी हैं फ्री Digital Marketing रिसोर्सेज। तो ऐसे आप अपनी निश में, जैसे मैंने यहाँ पर तो Digital Marketing मेंशन किया था, आप फिटनेस मेंशन करना चाहें फिटनेस कर दें, आप स्पोर्ट्स मेंशन करना चाहें आप स्पोर्ट्स कर दें, जैसे मैं स्पोर्ट्स कर दे रहा हूँ तो आप देखेंगे स्पोर्ट्स से रिलेटेड बहुत सारी आपको रिसोर्सेज मिल जाएंगी यहाँ पर। अगर आप फिटनेस करना चाहते हैं तो फिटनेस कर दें, आप ट्रैवल करना चाहते हैं आप ट्रैवल कर दें, जो भी आपकी निश है वो आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं, उससे रिलेटेड बहुत सारी आपको रिसोर्सेज जो है वो मिल जाएंगी। ये नंबर काफ़ी हाई होता है, बट थोड़ा सा आपको SEO के बेसिक्स के जब समझ होती है तो वो चीज़ आप कर पाएंगे। इस चीज़ का अगर आप चाहें तो स्क्रीनशॉट भी ले लें, ठीक है। मैंने सिंपल सा एक आपको गूगल का सर्च ऑपरेटर बताया, और भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के गूगल के सर्च ऑपरेटर्स होते हैं। अगर आप गूगल के ऊपर सर्च करेंगे तो गूगल के सर्च ऑपरेटर्स भी आपको बहुत ज़्यादा मिल जाएंगे। तो थोड़े से एडवांस सर्चिंग के लिए इन सब चीज़ों का यूज़ होता है। Over the period of time आपको धीरे धीरे ये चीज़ें भी समझ में आने लगेंगी। दोस्तों आशा करता हूँ ये भी एक आपको जो लिंक बिल्डिंग की स्ट्रैटेजी समझ में आई होगी कि इसका पर्पस क्या है और ये लिंक्स बनते कैसे हैं। अब बनाने की जो प्रोसेस है उसके लिए जो मैंने प्रोसेस आपको बताई वही आपको फॉलो करना है। आउटरीच एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, मैं आपको क्लियर कर दूं। आउटरीच का मतलब होता है कि आप किसी को रीच आउट कर रहे हैं फॉर सम पर्पस, जैसे नाम से ही पता चल रहा है आउटरीच, ठीक है। तो आउटरीच की क्या Strategies होती हैं बैकलिंक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, उसके ऊपर सेपरेट वीडियो आएगा, ठीक है। किस तरीके से आपको आउटरीच ईमेल्स लिखने चाहिए ताकि आपको बैकलिंक्स मिले और चांसेस हो कि आपका जो आउटरीच ईमेल है वो कंसीडर हो, सक्सेस रेट बढ़ सके, ठीक है। चाहे वो हमारा गेस्ट ब्लॉगिंग के लिए हो, चाहे हमारा लिंक बिल्डिंग के लिए हो, आउटरीच ईमेल्स का जो कंटेंट है वो काफ़ी मैटर करता है। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.